हमारे चैप्टर का नाम फर्स्ट चैप्टर यूनिट वन चल रहा है हमारा, जिसका नाम है issue of shares. तो हम थोड़ा सा बैकग्राउंड लेके चलेंगे और मैं ये मान के चलूँगा कि बारहवीं क्लास में आपने शेयर कैपिटल अच्छे से नहीं पढ़ा है, उसी के अकॉर्डिंग मैं लेके चलूँगा। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि थोड़ा सा स्पीड भी बना के चले और पूरा का पूरा सिलेबस कवर भी, मतलब सारे टॉपिक्स भी होने चाहिए। सर सबसे पहले बात करते हैं, चैप्टर का नाम issue of shares है। शेयर्स का मतलब क्या होता है? टुकड़ा। और दूसरे शब्द में बोले तो यहां पे मतलब है हिस्सेदार, हिस्सेदार, ठीक है ना। यहां पे मतलब है हमारा हिस्सेदार से है। तो बड़ी सीधी सी बात है, हम पढ़ रहे हैं issue of shares, और सिर्फ ये इशू नहीं रहने वाला, इसमें शेयर्स फोरफीचर यानी कंपनी से रिलेटेड सारी बातों को देखेंगे, कंपनी से रिलेटेड सारी बातों को हम देखेंगे। ठीक है, सभी पहुंच गए हैं। नॉट विजुअल क्लियरली, बच्चे कह रहे हैं सर विजुअल क्लियरली नहीं है, एक बार बता दीजिए फटाफट से क्लियर है या नहीं है, मैं रिफ्रेश मार देता हूं। हेडिंग इज हेडिंग नहीं दिख रहा, ओके चलिए अब बताइए दिख रहा है आपको? बता दीजिए फिर मैं स्टार्ट करूं। यस, चलिए सर हम बात कर रहे हैं issue of shares का। तो शेयर्स इशू करने का हम बात करें ना, अभी हमने रिसेंटली सेमेस्टर थ्री पढ़ा है, तो वहां पे हमने देखा है कि नंबर ऑफ पर्सन यानी टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। एक तो क्या रहता था हमारा, मिस्टर राम है, राम ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया और बिजनेस करे जा रहे हैं अपना, यहां पे कोई पार्टनर नहीं होगा, इसको बोलते हैं सोल प्रोपराइटर। क्या बोलते हैं? Sole proprietor. सेकंड पॉइंट आता है हमारा सर क्या? सर सेकंड पॉइंट था राम था और मोहन था। राम और मोहन दो लोगों ने मिलके काम किया जिसे बोलते हैं पार्टनरशिप फर्म।
तो ना तो सोल प्रोप्राइटर ना ही पार्टनरशिप फर्म, दोनों में से कोई भी शेयर इशू नहीं कर सकता। शेयर इशू करने का अधिकार सभी को नहीं है। सर फिर कौन-कौन शेयर इशू कर सकता है? तो कुछ ऐसे पर्सन है जो कि शेयर इशू कर सकते हैं, उसकी हम बात कर लेते हैं। सर कौन इशू कर सकता है? तो बोला गया भैया शेयर अगर आपको इशू करना है ना तो सिंपल सी बात है, आपको पहले कंपनी बनना पड़ेगा। मैं भी चाहता हूं कि मेरी कंपनी का शेयर इशू हो, तो बोला गया पहले आपको क्या बनना पड़ेगा सर? आपको सीधी सी बात है, पहले क्या बनना पड़ेगा? कंपनी बनना पड़ेगा। मैंने बोला कि कंपनी बनने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कंपनी कैसे बना जाए बताइए। तो बोला कंपनी बनने के लिए आपको कंपनी का दर्जा तभी दिया जाएगा जब आप क्या करा लेंगे सर? रजिस्ट्रेशन। सर रजिस्ट्रेशन करा लेंगे तो कंपनी बन जाएंगे, लेकिन मुद्दा आता है सर कहां रजिस्ट्रेशन करवाना है? तो जवाब आया सर कंपनीज एक्ट में। यानी सर हमें कंपनीज एक्ट के अंदर अगर हमने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा लिया तो हम कंपनी बन जाएंगे, सिंपल सी बात है। सर कंपनीज एक्ट में जब रजिस्ट्रेशन कराने जाएंगे तो कंपनीज एक्ट के अंदर हमें तीन ऑप्शन दिए जाएंगे कि आपको क्या बनाना है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाना है, या फिर आपको लिमिटेड कंपनी बनाना है, या फिर आपको वन पर्सन कंपनी बनाना है। यानी हमें तीन ऑप्शन दिए गए, प्राइवेट लिमिटेड बनाना है या लिमिटेड बनाना है या वन पर्सन कंपनी बनाना है। तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन होगा कि भैया ये सारी बातें पूछेगा कौन? तो जो पूछता है उसे बोला जाता है registrar of company, registrar of company. और रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को मैं शॉर्ट फॉर्म में आज के बाद बोलूंगा आरओसी। तो मैं कंपनी बनाने के लिए निकला, अपना रजिस्ट्रेशन भी करवाने के लिए निकला, मेरे सामने प्रॉब्लम क्या आ गई कि मैं अपनी कंपनी को कौन सी कंपनी बनाऊं, प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या वन पर्सन कंपनी। तो सबसे पहले समझ लेते हैं, कहा गया कि प्राइवेट कंपनी होगा, यहां पे कुछ रिक्वायरमेंट है सर, मिनिमम दो व्यक्ति होना चाहिए और मैक्सिमम जो हो सकते हैं वो दो सौ हो सकते हैं। वन परसेंट कंपनी में मिनिमम एक व्यक्ति चलेगा और जो मैक्सिमम होगा वो एक ही व्यक्ति होगा। लिमिटेड के अंदर मिनिमम जो होंगे वो सात व्यक्ति होंगे और मैक्सिमम नो लिमिट होगा। तो शेयर हमें प्राइवेट लिमिटेड, और मैं शेयर क्यों इशू करना चाह रहा हूं, क्योंकि जनरली अभी समझिएगा क्योंकि हम शेयर क्यों इशू करना चाह रहे हैं, यहां पे क्या हमारा पर्पस है। मान लेते हैं एक कंपनी हमने बना भी लिया, अब मुझे जरूरत है कितने की, पचास लाख रुपए की। पचास लाख रुपए मैं दो जगह से ले सकता हूं, एक तो मैं बैंक से लोन ले सकता हूं एक मैं बैंक से लोन ले सकता हूं, that is मान लेते हैं कि 10 परसेंट या 12 परसेंट के ब्याज पे मिलेगा, तो हर महीने मुझे इंटरेस्ट देना होगा। दूसरा, मैं इसके शेयर इशू कर सकता हूं सर, यानी मैं बाहर वालों को बोलता हूं कि भैया मेरी कंपनी के अंदर मालिक बन जाओ। तो मालिक जब आप बनते हो तो आप खुद अपना बिजनेस स्टार्ट करते हो, तो क्या आप सोचते हो कि जो पैसे लगाए वो मेरे वापसी मिलने ही चाहिए? वो तो डिपेंड करता है कि मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। तो मालिक जब बनोगे ना तो आप शेयर इशू करोगे, तो कंपनी के ना दिमाग में एक बर्डन नहीं होता। जब शेयर इशू करते हैं ना, पचास लाख रुपए मेरे पास आ गया, फ्रीली हम कहीं भी यूज कर सकते हैं, किसी को देने की टेंशन नहीं होता। इसलिए हम क्या करते हैं, कभी भी पैसे की जरूरत होता है तो शेयर इशू कर देते हैं। लेकिन सर दिक्कत ये आती है, अगर हम शेयर इशू करेंगे तो वहां ऑथेंटिकेशन आएगा, कोई हमें पैसा देगा क्यों? तो इसलिए हमें क्या करवाना पड़ रहा है, रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ रहा है, ताकि हम रजिस्टर्ड हैं तो कोई भी हमें इजीली पैसे दे देगा। अब हमें जब पैसे लोगों से लेने हैं तो मैं एक ही से बोलूं कि भैया पचास लाख रुपए दे दे, वो तो भाग जाएगा। लेकिन मैं एक को बोलता हूं तू दस रुपए दे बस, वो फट से दे देगा। तो हम शेयर को ना बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में बांट के बहुत सारे पब्लिक से इकट्ठा करना चाहते हैं। मान लो जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके एक लाख फ्रेंड है और आपने सभी से पचास पचास रुपए लिए तो इकट्ठा हो जाएगा पचास लाख रुपए, और कोई भी आपको पचास रुपए देने से मना भी नहीं करने वाला। बड़ी सीधी सी बात है। तो यानी टारगेट क्या होता है कंपनी का कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों से छोटे से छोटे पैसे रिसीव कर पाए। तो मुद्दे की बात है सर, यहां पे तो दो सौ लोगों से कर सकते हैं, तो यहां तो फुलफिल होने वाला नहीं है। यहां पे तो एक ही दूसरे से हम बोल ही नहीं सकते, और यहां पे नो लिमिट है पैसे इकट्ठे करने का। तो यानी हम अपने सिलेबस में जो पढ़ेंगे ना वो कौन सा पढ़ने वाले हैं सर, लिमिटेड कंपनी का पढ़ने वाले हैं कि जो भी शेयर इशू किया जाएगा जनरली वो वैसे प्राइवेट लिमिटेड भी इशू कर सकता है, वन परसेंट कंपनी भी इशू करता है, मतलब वो किसी को देता नहीं, अपने जेब में लेकर रख के घूमता है, और लिमिटेड वाला किसी और को भी दे देता है मैक्सिमम केस में। तो सर हमें बोला गया रजिस्ट्रेशन कराओ, कंपनी बनाओ, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं कौन सी कंपनी बनाने वाला हूं। मैंने डिसाइड कर लिया कि सर मैं जो कंपनी बनाऊंगा ना वो कंपनी बनाऊंगा ये वाली। जैसे ही ये कंपनी में बनाने के लिए गया, मैंने कंपनी बनाना था, किसके पास गया, रजिस्ट्रार के पास गया। रजिस्ट्रार ने क्या बोला, भैया कंपनी कौन सी बनाओगे, मैंने उसको ये बता दिया। अब रजिस्ट्रार मेरे से क्या बातें करता है, अब रजिस्ट्रार मेरे से बोलता है जाओ डॉक्यूमेंट लेके आओ, जाइए डॉक्यूमेंट लेके आइए आप, मैं आपके कंपनी को रजिस्ट्रेशन करता हूं। मैंने बोला भैया कौन कौन सा डॉक्यूमेंट, रजिस्ट्रार यानी आरओसी ने बोला सबसे पहले तो आप ये बताइए आपका नाम क्या होगा, यानी आपके कंपनी का नाम क्या रखोगे। नंबर दूसरा आप बताइए कंपनी का ऑब्जेक्ट क्या होगा। नंबर तीन कंपनी का आप एड्रेस बता दीजिए।
नंबर चार, आप कंपनी का आ, यहाँ पे मुझे एड्रेस के साथ साथ मुझे कंपनी का लाइबिलिटी बता दीजिए, कितनी लाइबिलिटी रखोगे। नंबर पाँच, आप कंपनी का शेयर कैपिटल बता दीजिए। नंबर छह, कंपनी के आप मेंबर का नाम बता दीजिए, यानी जिसे बोलते हैं ना फाउंडर है, को फाउंडर, फाउंडर, इस तरीके के शब्द सुने होंगे आपने। तो फाउंडर जो भी होगा उस केस के अंदर ये बोला जाता है कि कंपनी के नाम बता दीजिए। तो ये छह तरीके के डॉक्यूमेंट मांगेगा। पहले मैं नाम, जैसे मैंने लिख दिया, सपोज करो शिक्षा धाम लिमिटेड, मैंने नाम बता दिया। फिर वो क्या करते हैं आरओसी वाले, नाम को चेक करते हैं कहीं इससे पहले ऐसा नाम है या नहीं है। अगर इससे पहले ऐसा नाम ही नहीं है तो बोलेंगे ओके ये ये पॉइंट डन। उसके बाद ऑब्जेक्ट, मैंने बोला कि मैं क्या करूँगा यहाँ पे क्लॉथ बेचूँगा या कुछ ऐसा काम बताऊँगा जो मैं करने वाला हूँ। अगर मैंने यहाँ पे कोई इलीगल काम बोल दिया तो कंपनी मेरा रजिस्ट्रेशन करने नहीं देगा। सपोज करो मैंने बोला मैं गन सप्लाई करूँगा, तो वो मुझे देगा ही नहीं भाई। तो यानी यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी आपको क्लियर बताना पड़ेगा, एड्रेस बताना पड़ेगा। आपने बोला मैं पाकिस्तान में बिजनेस करूँगा, बोलेगा भैया तुम तो वहीं जाओ। तो एड्रेस करने के लिए सबसे पहले क्या होगा आपका कि एड्रेस सबको बताना पड़ेगा कि इंडिया में कहाँ करने वाले हो, और एड्रेस में आपको पूरा पता नहीं देना, आपको सिर्फ स्टेट का नाम देना है यहाँ पे। इसके बाद लाइबिलिटी, भाई तुम कितना कर्जा लेके काम करोगे, यानी पहले ये भी बताना पड़ेगा। जी हाँ, आपको रजिस्ट्रेशन टाइम पे ही सारी बातों को बताना पड़ने वाला है। इसके बाद शेयर कैपिटल, सर आप उसको बताइए कितने शेयर कैपिटल होंगे। यानी सर मैंने बोल दिया, सर मैं बोल देता हूं कि मुझे 50 लाख रुपए जरूरत है, तो मैंने बोल दिया सर यहां पे मैं आज फॉर एग्जांपल 10 रुपए का एक शेयर है, मैंने बोल दिया सर 5 लाख रुपए मैं रजिस्ट्रेशन करा लेता हूं। कंपनी में आरओसी ने क्या बोला, भाई एक बात ध्यान रखना, जितने कैपिटल आप बताओगे ना इतने ही कैपिटल आपके लाइफ टाइम रहने वाले हैं, इसे चेंज नहीं करोगे बाद में। आप चेंज करने का मतलब है बहुत बड़ी सरदर्दी है, बहुत टेंशन में आ जाओगे आप। तो आप मुझे उतना कैपिटल बता दो, आपको आज 50 लाख रुपए की जरूरत है ना, तो आप पहले ही ज्यादा बता दो मुझे, और जितना ज्यादा बता दोगे फिर उसमें से धीरे धीरे आप मुझे देते रहना। तो मैंने सोचा कि मैं इसे बता देता हूं 500 करोड़ शेयर। मैंने जैसे ही उसको बताया कि सर 500 करोड़ शेयर था, उसने बोला लाओ पैसे, फिर जितने शेयर बताओगे उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगेगा, उतने पैसे मुझे दो। तो यानी अपनी औकात में रह के उसको बताना है कि कितने पैसे आप दोगे उसे स्टैम्प ड्यूटी। स्टैम्प ड्यूटी बहुत नॉमिनल सा होता है, मान लेते हैं 1 करोड़ रुपए पे 500 रुपए ले रहे हैं सपोज करो, या 1 करोड़ पे आपका 50,000 रुपए लिया जा रहा है। हम एक स्टैम्प ड्यूटी की बात कर रहे हैं, 1 करोड़ पे कितना लिया जा रहा है, 50,000। तो आप अगर 100 करोड़ कर दोगे तो तब भी तो बहुत सारा अमाउंट आपको पहले स्टेज, इनिशियल स्टेज पे ही देना पड़ेगा। तो यानी सर आप ना कंपनी को यह भी बताओगे कि आपके नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे, यानी जब शेयर कैपिटल बताओगे तो क्या बताओगे sir, number of शेयर्स। मैंने सपोज करो बोल दिया भैया 20 लाख शेयर, अपनी औकात के हिसाब से हमने बात करी और उसे बोला सर 20 लाख शेयर है, दैट इज नंबर है ये। और बोला भैया 20 लाख शेयर है तो ये भी तो बताओ एक शेयर कितने का होगा, यानी उसका फेस वैल्यू बताओ एक शेयर। मैंने बोला भैया 10 रुपए का शेयर होगा। तो मैंने जब रजिस्ट्रेशन कराया तो उनको ये दोनों बातों की जानकारी दी। क्या क्या बातों की जानकारी दी कि कितने शेयर होंगे और कितने रुपए का एक शेयर होगा। तो जो मैंने ये रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे बता दिया ना, दैट इज हम क्या बोलते हैं इसको, हम तीन चार नाम से बुलाते हैं इसको। एक तो इसका नाम होता है हमारा ऑथराइज कैपिटल, एक नाम होता है सर इसका रजिस्टर्ड कैपिटल, एक नाम होता है फ्लोटेड कैपिटल, एक नाम होता है नॉमिनल कैपिटल। ये होता है हमारा जो नंबर की बात कर रहा था ना, उस नंबर की बात कर रहा हूं, ये सारी बातें यहां पे है। लेकिन सर, लेकिन अगर आप बताओ कि जो ये वाला शेयर्स है, जो फेस वैल्यू है, इसको भी कुछ बोलते हैं, बिल्कुल इसको बोला जाता है फेस वैल्यू। फेस वैल्यू मतलब आपकी वैल्यू नहीं, शेयर्स की वैल्यू। दूसरा इसको बोला जाता है नॉमिनल वैल्यू, यानी सर दो चीजें इसको बोलते हैं। तो कुछ नाम टेक्निकल है, मेंबर में राम सीता मोहन जो भी है उसका मेंबर का नाम लिख दो। यानी मेरा बताने का पर्पस है, जब आपको कंपनी बनाना पड़ेगा तो ये छह डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। इन छह डॉक्यूमेंट को अगर मिला दिया जाए ना, जो पूछा जाता है उसे बोलते हैं memorandum of association, that is M O A, memorandum of association जिसको बोलते हैं एम ओ ए। अगर जब तक आप एम ओ ए नहीं दोगे तो आपका कंपनी रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। मैंने ये सारे डॉक्यूमेंट दे भी दिए तो मेरा कंपनी क्या हो गया, रजिस्टर हो गया। जैसे ही रजिस्टर होगा तो मुझे क्या मिलेगा सर, रजिस्टर होते ही मुझे मिलेगा सर्टिफिकेट। सर सर्टिफिकेट किसका मिलेगा सर, कि मेरा कंपनी क्या हो चुका है। और आपको चेक करना है तो आप आरओसी की साइड पे, जिसे बोलते हैं आपका मिनिस्ट्री कॉर्पोरेट अफेयर एमसीए की साइड पे जाके नंबर डालो, मैं एक रजिस्ट्रेशन नंबर दूंगा, पता चल जाएगा। जिस प्रकार आपका मैं आधार नंबर डालूं वेबसाइट पे तो मुझे पता चल जाएगा किस नाम से है ये, तो सेम पता चल सकता है। और जैसे ही मेरा रजिस्ट्रेशन होगा, कंपनी बोलेगा मुबारक हो, अपने कंपनी के नाम के आगे अब आप क्या लगा लो, सिर्फ लिमिटेड शब्द का इस्तेमाल कर लो, यानी आपको लिमिटेड शब्द लगा सकते हो। जैसे मैंने नाम रखा एसकेडी, तो मैं एसकेडी लिमिटेड लगाने लग जाऊंगा जैसे ही मेरा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा। इसका मतलब सर मैंने यहां पे अगर आप ध्यान से देखो तो मैं आपको बता रहा था कि मैंने रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे एक मेजरली क्या किया, मैंने कुछ शेयर्स रजिस्ट्रेशन कराए थे।
सर कुछ शेयर्स रजिस्ट्रेशन कराए थे और शेयर्स जो थे, अब शेयर्स क्या होता है, कुछ बच्चे पूछ सकते हैं कि सर शेयर्स क्या होता है। शेयर्स नॉर्मल एक क्या होता है, कागज का टुकड़ा होता है जिसको हम रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे करते हैं। और अब आज के टाइम पे ना ये फिजिकली बिल्कुल भी नहीं रहा, ये सारा इलेक्ट्रॉनिक मोड में हो गया है, लेकिन स्टिल अभी भी फिजिकल होता है। इसके ऊपर कंपनी का सब कुछ लगा होता है, यानी कंपनी की कॉमन सील लगी होगी, कंपनी का नाम होगा, कंपनी का सिग्नेचर होगा, कंपनी का नंबर ऑफ शेयर्स कितने दे रहे हैं, आपका नाम क्या है, सीरियल नंबर क्या है, ईच एंड एवरीथिंग आपको गिवन होगा। अगर मैं आपको थोड़ा सा शेयर्स का दिखा दूं कि सर शेयर्स कैसा होता है, तो शेयर सर्टिफिकेट आप गूगल करेंगे तो इजीली मिल जाएगा। शेयर सर्टिफिकेट तो देखिए किसी ने किसी का बहुत सारी कंपनी का ये देखिए, ये सारे क्या है हमारे शेयर सर्टिफिकेट है। कोई क्लियर सा दिखा दे भैया, हो जाओ क्लियर। ये कौन सी कंपनी है, चलिए ये दिखा देते हैं। ये रेड कॉन का कोई शेयर है, ये रहा शेयर्स, ये रेड कॉन का कोई शेयर्स है, ये शेयर सर्टिफिकेट है। जब आप खरीदते हो ना किसी कंपनी से तो काइंड ऑफ इसी टाइप का आपको मिल जाता है। इसमें क्या क्या मेंशन होता है सर, ये प्रूफ है कि आपने कंपनी में पैसे लगाए। हो सकता है क्लियर ना हो, यहाँ पे आपका इक्विटी शेयर कितने हैं, कितने नंबर है, जैसे एक उसका फेस वैल्यू कितने हैं, सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे गिवन होगा, registration number, each and everything. और कंपनी का यहाँ सिग्नेचर होता है, डायरेक्टर का सिग्नेचर होता है, मैनेजिंग डायरेक्टर का सिग्नेचर होता है, सब चीजें होता है। और ये प्रिंटेड फॉर्म में होता है। तो जो ये पर्चा फॉर्म फिल करके आपको दे दिया, दैट इज शेयर सर्टिफिकेट. आपको ये क्या मिल जाएगा, शेयर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बड़ी सीधी सी बात है। सर शेयर सर्टिफिकेट मिलेगा तो कंपनी कहां से देगी ये शेयर सर्टिफिकेट, जो कंपनी ने क्या करवाया हुआ है, ऑथराइज कैपिटल। बड़ी सीधी सी बात है, authorise capital. Sir authorise capital क्या होता है? ऑथराइज कैपिटल का मतलब जिस शेयर से कंपनी में अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाया होगा उसको बोला जाएगा sir authorise capital. Sir authorise capital कितने तरीके का होता है, इसके क्या यूज है? जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा लिया 50 लाख शेयर से, ये नंबर है, और इसका फेस वैल्यू कितना है सर? फेस वैल्यू मैंने बोला 10 रुपए, एफ वी फेस वैल्यू क्या है हमारा 10 रुपए। तो शेयर्स कितने का था 50 लाख, फेस वैल्यू कितने का था सर 10 रुपए। इसका मतलब टोटल पैसा मैं कितना इकट्ठा कर सकता हूं, 50 लाख इंटू में 10 रुपए, 5 करोड़। अब मेरा मन नहीं है कि अभी 5 करोड़ जरूरत ही नहीं है कंपनी को, क्यों ले? तो कंपनी ने इस 50 लाख में से सपोज करो क्या करा, इशू कर दिए, यानी पब्लिक को बोला कि भैया आ जाओ मेरी कंपनी के शेयर खरीदो और मैं सिर्फ 1 लाख शेयर बेचना चाहता हूं।
तो कैसे बेचा जाता है? कंपनी क्या करता है? पब्लिक के, पब्लिक को बताने के लिए बैंक के अंदर इंफॉर्मेशन देता है, बैंक के अंदर आपका वहाँ एडवर्टीजमेंट करता है, टीवी में एडवर्टीजमेंट करता है, इंटरनेट पे एडवर्टीजमेंट करता है कि हम अपनी कंपनी का शेयर बेचना चाहते हैं, जिसे खरीदना है वो खरीद सकते हैं, जिसको हम आईपीओ के नाम से भी जाते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफर। मैं बेचने के लिए गया एक लाख शेयर, तो इसको ना टेक्निकल लैंग्वेज में क्या बोलेंगे हम? इशूड शेयर, इशूड शेयर, या फिर बोलेंगे offer to public, offer to public. Sir ये थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है जो कई बार सवाल के बीच में आएगा, आप समझिएगा। जैसे ही मैंने बोला ऑफर टू पब्लिक, अब पब्लिक खरीदने की कोशिश करेगा तो तीन सिचुएशन यहाँ क्रिएट हो सकते हैं सर। सर तीन सिचुएशन कौन से क्रिएट होंगे? या तो पब्लिक पूरे एक लाख खरीद लेगा, या तो पब्लिक क्या करेगा, मेरी कंपनी के एक लाख शेयर पूरे के पूरे बाय कर लेगा, बोलेगा भी जी मुझे शेयर चाहिए, अब एक पब्लिक हो चाहे सौ पब्लिक हो, तो एक लाख अगर बाय करने के लिए तैयार है तो ऐसे केस में कहेंगे ये हो गया हमारा फुल्ली सब्सक्राइब, फुल्ली सब्सक्राइब। इसको क्या कहने वाले हैं हम? फुल्ली सब्सक्राइब। जैसे ही फुल्ली सब्सक्राइब हो जाएगा, मान लेते हैं कुछ पब्लिक ने बोला भैया हम तो एक लाख शेयर लेने वाले ही नहीं है, हम तो आपसे सिर्फ नब्बे हजार ही शेयर लेंगे, सिर्फ नब्बे हजार ही शेयर खरीदेंगे। यानी मैंने पब्लिक को बोला भैया खरीद लो मेरी कंपनी के शेयर, खरीद लो खरीद लो खरीद लो, लेकिन हुआ ही नहीं ऐसा। उसने क्या कहा, भैया हम पूरे शेयर नहीं लेने वाले, सिर्फ नब्बे हजार ही शेयर लेंगे, इससे ज्यादा नहीं लेंगे। इसको बोलेंगे under subscribe, under subscribe. Under subscribe का मतलब क्या हुआ सर? कम। फुल्ली सब्सक्राइब का मतलब पूरा। लॉ ने देखा भैया अंडर सब्सक्राइब हो रहा है, लॉ ने बोला भैया हम एक रूल बनाने जा रहे हैं कि अंडर सब्सक्राइब की भी एक लिमिट होगी, एक हद होगी, इससे कम अगर आपकी कंपनी के शेयर पब्लिक ने डिमांड किया तो मान लेंगे आपकी कंपनी का कोई वजूद ही नहीं और आपकी कंपनी को इशू करने नहीं दिया जाएगा। लॉ ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, कानून ने बोला कि आपका 90% शेयर कम से कम बिकना चाहिए। अगर 90% शेयर बेचने में कामयाब हो गए तभी आप आगे फर्दर प्रोसेस में जा सकते हो, नहीं तो आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन मतलब शेयर इशू करने नहीं दिया जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। सर अगर मैं यहाँ पे बोलता कि एक लाख में से अस्सी हजार शेयर मेरे पास आए हैं तो कंपनी को ये शेयर इशू करने का कोई अधिकार नहीं रहता, क्योंकि मिनिमम कितना चाहिए? 90% मिनिमम सब्सक्रिप्शन। ऐसा भी पॉसिबल है पब्लिक ने बोला कि भैया एक लाख दस हजार दे दो, ऐसा भी पॉसिबल है कि पब्लिक ने बोला कि एक लाख दस हजार शेयर दे दो।
तो हम ऐसा थोड़ी है, जितना हमने पता है क्या, हमने रजिस्ट्रेशन करवाया था पचास लाख, तो मैंने सेबी से हाथ जोड़, सेबी से भी और कंपनी बोर्ड से भी हाथ जोड़ के मैंने प्रार्थना करी थी कि मेरी कंपनी के शेयर को क्या कर दो, रजिस्टर कर दो, ठीक है। अब मैं जब इससे बेचने भी जाऊँगा ना निकाल के, तो ऐसा नहीं रजिस्टर्ड हो गया तो जैसे मर्जी बेच दे। पहले मैंने सोचा कि कितना बेचूँगा, एक लाख, तो मैं आरओसी के पास जाऊँगा और प्रार्थना करूँगा उससे, सर मैं एक लाख शेयर बेचने जा रहा हूँ, जो आपने रजिस्ट्रेशन करा बेच दूँ? वो कहेंगे जी हाँ बेच दो, तो मैं एक लाख बेचने के लिए चला जाऊँगा। लेकिन पब्लिक को बोला जाता है कि सात दिनों के अंदर आप जो जो अप्लाई करेंगे अप्लाई कर सकते हैं, बाद में हम देखेंगे किसको देना है किसको नहीं देना। तो सात दिनों के अंदर हो सकता है मेरी कंपनी की पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा हो और आपने बहुत सारे लोगों ने मिलकर शेयर क्या कर दिया हो, अप्लाई कर दिया हो, तो मेरे पास तो नंबर ऑफ शेयर ज्यादा ही आ जाएँगे, लेकिन मैं देने के लिए सिर्फ कितना मेरे पास राइट है, सिर्फ एक लाख ही मैं दे पाऊँगा। तो जब ज्यादा शेयर आ जाते हैं ना, तो इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं ओवर सब्सक्राइब, इसको बोलते हैं हम ओवर सब्सक्राइब्ड। यानी सर कुछ हमने वर्ड देखे हैं, टेक्निकल वर्ड है जो कि आपको थोड़ा रिमाइंड करा रहा हूं। सबसे पहले देखा ऑथराइज कैपिटल। ऑथराइज कैपिटल क्या होता है? वो शेयर होता है जिससे कंपनी अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा देता है। कहां पे? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास। फेस वैल्यू क्या होता है? एक शेयर का जो प्राइस हम डिसाइड करते हैं उसे क्या बोला जाता है? Face value. ओवर सब्सक्राइब क्या होता है? जितने शेयर हमने ऑफर किया पब्लिक को उससे ज्यादा पब्लिक ने मांग लिया तो ओवर सब्सक्राइब, उससे कम मांग लिया तो अंडर सब्सक्राइब, जितना किया उतना ही मांग लिया तो फुल्ली सब्सक्राइब बोला जाएगा। अच्छा, इसके बाद और कुछ भी है? बिल्कुल, जब आप शेयर को इशू करेंगे ना तो आपके पास दो ऑप्शन है। शेयर्स को जब आप इशू करेंगे ना तो दो ऑप्शन है सर। कौन कौन से दो ऑप्शन है हमारे पास? नंबर वन, आपके पास दो ऑप्शन है सर, या तो आप एक ही बार में उनसे पैसे मांग लीजिए या फिर आप टुकड़ों में मांगिए। यानी एक ऑप्शन है कि पब्लिक से आप शेयर इशू करने का मतलब क्या है, आप कंपनी को बोल रहे हैं कि मेरी कंपनी में पैसे लगाइए, तो या तो हो सकता है जो दस रुपए का एक शेयर था ना, जिसे हम फेस वैल्यू बोल रहे थे, मैंने आपने बोला भैया मुझे पांच शेयर चाहिए, मैंने बोला लाओ भाई पचास रुपए, तो इसका मतलब एक ही बार में मैं दस रुपए मांग रहा हूं, दैट इज लमसम। और एक आप मेरे दस रुपए फेस वैल्यू है और आपने बोला मुझे कितने चाहिए, पांच शेयर चाहिए, मैंने बोला भैया दस रुपए तो मैं एक साथ नहीं मांग रहा हूं, मैं पहले अभी दो ही मांग रहा हूं, दस में से दो ही मांग रहा हूं, तो आप दस रुपए दे दो मुझे। यानी अगर मैं दो या तीन मांग रहा हूं तो आप मुझे कितना दे दो, पंद्रह। यानी जब हम दस रुपए को टुकड़ों में मंगवाएँगे तोड़ तोड़ के, तो दैट इज इंस्टॉलमेंट में। तो हम कैसे मंगवा सकते हैं सर, इंस्टॉलमेंट में। हमारे सिलेबस के अंदर लमसम वाला बहुत कम ही देखने को मिलेगा क्योंकि वो होता नहीं है और रियल लाइफ में इंस्टॉलमेंट होता नहीं है।
ठीक है ना। रियल लाइफ में क्या चलता है सर, लमसम ही चलता है हमेशा। और क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इंस्टॉलमेंट। इंस्टॉलमेंट का मतलब क्या है सर, जैसे मान लेते हैं दस रुपए का शेयर है तो मैं उसको ना तोड़ के मंगवाऊंगा। दस रुपए के शेयर को मैं बोलूंगा भैया थोड़ा धीरे धीरे दो, एक साथ पैसे का क्या करूंगा, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगा। इसके पीछे भी लॉजिक है कि मेरा अंडर सब्सक्राइब होने का डर रहता है ना, तो अंडर सब्सक्राइब होने का डर जब रहता है तो ऐसे सिचुएशन में मैं कोशिश यही करूंगा कि जो मेरा शेयर है वो ज्यादा से ज्यादा बिक जाए। अगर नब्बे परसेंट नहीं बेच पाए तो दिक्कत हो जाएगी। तो आपके पॉकेट में अगर दस रुपए है और मैं एक रुपए मांगू पहले, बोलूं नौ बाद में देना, तो आपकी परचेसिंग पावर बढ़ जाएगी। कितने खरीद पाओगे, दस शेयर। लेकिन मैंने बोला भैया तो मेरे कितने शेयर बिक गए एक तरीके से, दस बिक गए, और आपके पॉकेट में दस था, दस बिक भी गए। अब मेरे को दस बेचना है, अभी इंस्टेंट बेचना है, आपके पॉकेट में ही दस रुपए, मैंने बोला भैया दस रुपए इकट्ठे देने होंगे, तो आप कितने खरीद सकते हो, ज्यादा से ज्यादा एक। तो यानी जितना ज्यादा पैसा मांगूंगा ना मैं, तो उतना कम आने के चांसेस है, लेकिन जितने तोड़ के मांगूंगा उतने ज्यादा आने के चांसेस है। इसलिए अब मोबाइल फोन, टेलीविजन, जो भी कार, मोटर व्हीकल, इतने सारे क्यों आ गए इंडिया के अंदर, क्योंकि ये किस्त पे लेते हैं, इसलिए ज्यादा लोग खरीद लेते हैं। अगर लमसम पेमेंट बोले ना कभी भैया एक साथ पेमेंट हो, तो सड़कों पे से कार नजर आना बंद हो जाए, बहुत रेयर, मतलब लाइफ जो है वो बहुत ज्यादा, इतना ज्यादा नहीं कि हर बच्चे के हाथ में मोबाइल हो या इतना ज्यादा टेक्नोलॉजी फुल नहीं रहने वाला, क्योंकि हम किस्तों पे ज्यादा चीजें ज्यादा खरीद लेते हैं, क्योंकि हम ये सोचते हैं, इंटेंस ही ये रहता है कि भैया हम बाद में दे देंगे ना पेमेंट धीरे धीरे करके, तो ऐसे ही यहाँ पे ज्यादा बिक जाता है। तो सर यहाँ पे पता है मुद्दे की बात ये आती है कि सर आप कितने टुकड़ों में मांग सकते हो, कोई लिमिट विमिट है या नहीं है? तो बोला गया सर हाँ बिल्कुल लिमिट है। यहाँ पे बोला गया कितने टुकड़ों में मांग सकते हो, तो टुकड़ों में मांगने की बात करा जाए तो बोला पहला जो पैसा आएगा ना, पहला पे, पेमेंट आएगा वो आप जो मर्जी मांगिए, हमें मतलब नहीं है, लेकिन लेकिन पांच परसेंट से कम का नहीं होना चाहिए, लेकिन पांच परसेंट से कम का नहीं होना चाहिए। कॉर्पोरेट की बुक, कॉर्पोरेट की बुक भाई जे आर मोंगा है। तो बड़ी सीधी सी बात है कि पांच परसेंट, पांच परसेंट का मतलब क्या है सर कि आप ना पहली बार जो पैसे मांगेंगे ना, दस रुपए का है उसका एक टुकड़ा बोलेंगे भैया जाओ थोड़े कम लियो पैसे, तो पांच परसेंट से कम मत मांगना, यानी आप एक रुपए मांगना चाहते हो मांग लो, दस रुपए का एक रुपए कितना होता है, दस परसेंट के बराबर होता है। अब दस रुपए का पांच परसेंट कितना होता है, पचास पैसे के बराबर होता है। अगर मैं बोलूं कि भैया तीस पैसे दे दो तो अलाउड नहीं है, यानी मैं मिनिमम कितना मांग सकता हूं, पांच परसेंट। मैं यहां पे मैंने सपोज करो क्या दो रुपए मांग सकता हूं, गवर्नमेंट ने बोला जी दो रुपए तो मांगिए, पांच परसेंट से तो ज्यादा ही है, दो रुपए आप मांग सकते हैं। मैंने ठीक है ओके, मैं कितना मांग रहा हूं आपसे, पहली बार दो रुपए, कुछ समय के बाद आप और लेके आइएगा, मैंने बोला कुछ समय के बाद कितना लाना है ये भी बता दो। बोल, मैंने बोला कि तीन रुपए ले आइएगा। फिर बोला कुछ समय के और बाद ले आओ, मैंने बोला एक रुपए ले आओ। फिर मैंने बोला कुछ समय के बाद और ले आओ, मैंने बोला दो और ले आओ। फिर मैंने बोला कुछ समय के बाद और ले आओ, मैंने बोला एक और ले आओ। तो क्या ये टोटल दस हुआ? तीन दो पांच एक सात दो नौ और एक दस हो गया क्या पूरा ये? तीन दो पांच एक छह दो आठ और एक नौ अभी भी बच गया। इसका मतलब सर एक और मांग सकते हैं, मैं इसको दो कर देता हूं, ज्यादा लंबा लेके नहीं जा सकता। तो सर मांगने की बात करें ना कि कितना मांगा जा सकता है, तो नो लिमिट, आप कितने भी इसके टुकड़े करके मंगवा सकते हो। लेकिन पहला टुकड़ा जो होगा वो पांच परसेंट, दूसरे टुकड़े को आप तीस पैसे मंगा लो, बीस पैसे मंगा लो, सौ नंबर कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इन सभी का ना लॉ मेकर ने नामकरण कर रखा है। बोला गया पहली बार जो होगा ना उसे हम बोलेंगे शेयर एप्लीकेशन, उसको बोलेंगे शेयर एप्लीकेशन का पैसा। पहली बार जो होगा उसको बोलेंगे सर शेयर एप्लीकेशन। सर जो दूसरी दूसरी बार होगा ना उसे हम नाम देंगे, हमेशा वही रहेगा, शेयर अलॉटमेंट। शेयर अलॉटमेंट इनका नामकरण है ये। इससे ये अंदाजा होता जाता है कि ये भैया ये मांग रहे हैं। मैंने बोला अलॉटमेंट का पैसा लेके आओ जाओ, तो आप तीन रुपए लेके आओगे। मैं बोलूं एप्लीकेशन का लेके आओ तो आप कितना लेके आओगे, दो रुपए। इसके बाद का जो होगा ना उसे क्या बोलेंगे सर, हम उसे बोलेंगे शेयर, शेयर फर्स्ट कॉल। इसके बाद जो होगा ना उसको बोलेंगे शेयर सेकंड कॉल। इसके बाद जो होगा उसे क्या बोलेंगे सर, शेयर थर्ड कॉल। लेकिन ये लास्ट है तो लॉ मेकर ने इसका एक और नामकरण कर दिया, बोला भैया लास्ट है तो लास्ट वाले का एक और बढ़िया सा नाम दे दिया जाए। बोला इसको या तो आप थर्ड कॉल बोल दो नंबरिंग के हिसाब से, या फिर आप इसे क्या बोल सकते हो सर, फाइनल कॉल। इसे क्या बोल सकते हो आप, फाइनल कॉल बोल सकते हो। यानी जब शेयर्स को हम टुकड़े में मंगवाते हैं ना तो हर टुकड़े का अपना नाम है। पहले क्या होगा शेयर एप्लीकेशन, फिर क्या होगा हमारा शेयर अलॉटमेंट, इसके बाद के जो टुकड़ा होगा वो first second third fourth five six चलता जाएगा। तो यहां तक बातें क्लियर हुई हमें कि सर लमसम हुआ, लमसम का मतलब सर कितने लेके आने हैं घर से आपको बताओ, पूरे दस रुपए। जाइए पूरे दस रुपए लेके आइए अपने घर से, बात खत्म। इसे बोला जाएगा लमसम। और टुकड़ों में मंगाएंगे तो पहले को बोलेंगे एप्लीकेशन, दूसरे को बोलेंगे हम अलॉटमेंट, तीसरे फर्स्ट सेकंड थर्ड चलता जाएगा। अब सर इसकी हमें क्या करनी है, जर्नल एंट्री करनी है। एक्चुअल में हमारे सवाल जो ये चैप्टर है ना वो पूरा जर्नल एंट्री बेस पे, तो इसमें क्या करना है हमें, जर्नल एंट्री करना है। लेकिन कुछ और टर्म्स आपको जानना जरूरी है सर, कुछ और टर्म्स जानना जरूरी है, जैसे कि कुछ और टर्म्स की बात करें, जैसे कि फॉर एग्जांपल कंपनी कंपनी ने, मैं इसको ना इसके लिए बात कर रहा हूं, इसके लिए मैं कोई बात ही नहीं करूंगा क्योंकि ये आता ही नहीं क्वेश्चन है, तो मैं क्वेश्चन एक करके दिखाऊंगा, मैं सारी बातें इसके लिए कर रहा हूं, यानी ये जो मैं लिख रहा हूं ये इसके लिए लिख रहा हूं। कंपनी ने ना आपसे बोला कि आप एक काम करिए, आप मुझे पैसे दीजिए। कंपनी ने बोला आप मुझे पैसे दीजिए। मैंने बोला कौन से पैसे देने हैं? उसने कहा कंपनी ने कि आप ये पैसे दीजिए मुझे, आप यहां का पैसे दे दीजिए मुझे, आप यहां का भी पैसे दीजिए मुझे, मतलब थोड़े थोड़े समय के बाद मांगते गए, और यहां का भी पैसे दीजिए और यहां का भी पैसे दीजिए। यानी देखा जाए तो कंपनी ने क्या करा, हमसे कुछ पैसे मांगे और धीरे धीरे करके कुछ पैसे मांगे गए। तो अगर मैं देखूं धीरे धीरे करके कुछ पैसे मांगे गए तो कितने मांगे गए? सारे मांग लिए उसने, कुछ भी नहीं छोड़ा। अगर धीरे धीरे की बात करें तो कितने मांगे गए सर? सारे ही मांग लिए, कुछ भी नहीं छोड़ा इन्होंने। दिक्कत इसमें नहीं है कुछ नहीं छोड़ा, इसका कोई नाम है क्या? जब ऐसा क्या पता चले कि हम क्या बोले इसको, कुछ तो नाम होना चाहिए ना। तो यही नाम बात करने वाले हम कि जब इसको बोला गया तो क्या नाम होगा और इसको बोला गया तो क्या नाम होगा। तो जब कंपनी से सारे मांग लिए गए तो इसको बोलेंगे कि कंपनी ने कॉल्ड अप किया। तो जब कंपनी पैसे मांगती है किससे, अब आप लोग जैसे ही हमारी कंपनी में पैसे लगाओगे ना तो आपका एक प्यारा सा नाम होगा जिसको बोलेंगे हम शेयर होल्डर। आपका नाम राम मोहन सिंह जो भी है उससे मतलब नहीं है, आपको एक नाम दे दिया गया क्या है, शेयर होल्डर। तो कंपनी जब शेयर होल्डर से पैसे मांगेगी तो क्या बोलेगी, कॉल्ड अप। तो यहां पे कितनी कॉल्ड अप है सर? यहां पे कॉल्ड अप पूरे दस रुपए, यानी आपसे पूरे दस मांग लिए, दो भी मांग लिए, तीन भी मांग लिए, एक भी मांग लिए, ये भी मांग लिया। सपोज करो कंपनी थोड़ा सा आप पे मेहरबान हो जाए, कंपनी ने बोला भैया ये दो, भैया ये दो, और ये भी दे दो, और ये भी दे दो, ये मत दो, ये मांग लेंगे आपसे बाद में। तो यहां पे कॉल्ड अप क्या होगा बताओ? यहां कॉल्ड अप क्या होगा दूसरे वाले केस में सर? आठ रुपए। यानी जितना पैसा कंपनी मांग ले, देने की बारी नहीं कह रहा मैं, जितना पैसा कंपनी मांग ले उसको क्या बोलेंगे, कॉल्ड अप। सर यहां पे जैसे ही कॉल्ड अप हुआ ना तो एक सिचुएशन और यहां जनरेट हो गया सर, जो कंपनी ने नहीं मांगा, अनकॉल्ड। दूसरे वाले केस को देखो तो अनकॉल्ड, मैं अगर यहां पे देखूं तो सर कंपनी ने ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, और ये बोलता है मत दो, मत दो, मत दो, कोई बात नहीं, ये वाला तो मैंने एक्स्ट्रा लगा दिया है। तो तीन कंपनी ने नहीं मांगा, सिर्फ दो मांगा। तो यहां पे अगर मैं कहूं ना, दो चीजें पूछता हूं, अनकॉल्ड कितनी है जो कंपनी ने नहीं मांगा, ये तीनों पार्ट यानी पांच रुपए। अनकॉल्ड कितनी है? पांच रुपए। और कॉल्ड अप कितनी है?
पाँच रुपए। मैं थोड़ा सा चेंज कर दूँ क्योंकि ये पाँच पाँच हो गए, कंफ्यूजन ना बन जाए, ये भी मांग लिया। अब बताइए थोड़ा चेंज हो गया। अनकॉल्ड कितनी बची और कॉल्ड अप छह रुपए, ठीक है ना। अनकॉल्ड को ही पता है हम क्या बोलते हैं, एक और नाम से जाना जाता है अनकॉल्ड को रिजर्व कैपिटल। अनकॉल्ड को ही हम क्या बोलते हैं, reserve capital. Sir reserve capital क्या होता है, जो हम पैसा नहीं मांगते ना इससे, तो उस सिचुएशन के अंदर कंपनी कभी भी आपसे ये पैसा मांग सकती है जब कंपनी को जरूरत लगेगा, तो अपने कैपिटल को इसने रिजर्व कर दिया कि भैया ये तो कभी हम मांग ही सकते हैं, तो इसको बोला जाता है क्या सर, रिजर्व कैपिटल। इसको बोला जाता है रिजर्व कैपिटल। ये हमारा क्रॉस था, राइट था, राइट था। यानी अनकॉल्ड कैपिटल का एक और नाम आ गया सर, क्या नाम आ गया इसका, रिजर्व कैपिटल। अब बात करते हैं शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमने तो मांग लिया, लेकिन शेयर होल्डर का अपना अपना ओपिनियन है कि भैया क्या देना चाह रहा है, क्या नहीं देना चाहिए। शेयर होल्डर ने बोला मैं ये भी दे रहा हूँ, मैं ये भी दे रहा हूँ, मैं ये भी दे रहा हूँ, ये भी दे रहा हूँ, मैं सब दे रहा हूँ, जो जो मांगा आपने मैं सब दे दूँगा। तो शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो यहाँ बनेगा पेड अप, पेड अप बनेगा। तो शेयर होल्डर ने कितने पैसे दे दिए अगर गिनो तो आप टर्म्स में तो पूरे दस रुपए, तो इसे क्या बोलेंगे, पेड अप। पूछ रहे हैं फर्स्ट क्लास जतिन, यस अभी फर्स्ट क्लास है ये, तो पेड अप कितनी है हमारी, दस रुपए। इसके बाद देखा जाए पेड अप के बाद हम आगे की बात करें इसके अंदर, तो जरूरी नहीं है कि पेड अप पूरा ही हो। कई बार शेयर होल्डर क्या कर सकता है, थोड़ा सा पैसे देने से ना हाँ के सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। शेयर होल्डर पैसे देने से ना हाँ की सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। मतलब सर मान लो शेयर होल्डर ने आपको ये दे दिया, ये दे दिया और ये दे दिया और बोला आप पैसे ही नहीं है, अब नहीं दूँगा मैं। तो यहाँ पे अगर सिचुएशन देखें ना तो क्या सिचुएशन बन रहा है यहाँ पे सर, यहाँ पे बन रहा है हमारा पेड अप। बताओ पेड अप कितना है, छह रुपए। और यहाँ पे अनपेड भी बन रहा है, क्या बन रहा है, अनपेड। अनपेड कितना बन रहा है, चार रुपए। सर अनपेड को ना एक बहुत ही अच्छे शब्द में और भी बोला जाता है। अनपेड जब भी होता है ना तो उसको एक नया नाम दे दिया जाता है। लॉ मेकर बोलता है भैया ये अनपेड है ना तो ये इसका मतलब तुम्हारा रह गया कॉल्स इन एरियर। अनपेड और कॉल्स इन एरियर एक ही बात है। मैंने जितने मांगे आपने नहीं दिए तो अनपेड बोल लो या फिर क्या बोल लो, कॉल्स इन एरियर। इस पे एक कहानी है कि सर कॉल्स इन एरियर हो गया तो आपने तो कंपनी का मजाक बना दिया। हम मांग रहे हैं, हम आपको बोलते हैं होमवर्क करके लाइए, आप बोलते हैं हम तो नहीं करके ला रहे, तो क्या हो रहा है ये?
मजाक ही चल रहा है ये तो। तो यहाँ पे क्या है, क्या बोला इसने कि भैया तुम पैसे लाओ, आप नहीं दे रहे, तो इसका मतलब शेयर होल्डर तुम कंपनी के साथ ऐसे करोगे तो हर कोई ऐसे ही करेगा। तो बढ़िया क्या है, आपके ऊपर पनिशमेंट दिया जाए, तो आपसे हम इंटरेस्ट लेंगे, आप मत दो पैसे, हम आपका क्या करेंगे, इस पे इंटरेस्ट लेंगे। सर इस पे इंटरेस्ट भी लेंगे? जी हाँ, इंटरेस्ट लिया जाएगा। लॉ मेकर ने कह रखा है कि इस पे इंटरेस्ट इतना होगा। तो लॉ मेकर कहता है कि भैया अगर किसी ने लॉ के अंदर लिखा हुआ है तो ठीक, नहीं लिखा हुआ तो जो परसेंटेज मैं अभी बता रहा हूँ वही होगा। कहां पे बताया? टेबल एफ में। टेबल एफ के अंदर परसेंटेज बता दिया कि भैया आपसे लेंगे दस परसेंट का ब्याज, बात खत्म, आप मत दो, हम आपसे क्या लेंगे, दस परसेंट का ब्याज। अब अगर आप बोलते हो सर कि मैं ब्याज भी नहीं दूंगा, अगर आप बोलते हो मैं ब्याज भी नहीं दूंगा और मैं पैसे भी नहीं दूंगा, जो करना है कर लो, फिर मैं आपसे सर्टिफिकेट लूंगा, फाड़ दूंगा, बोलूंगा तुम्हारा मेरा कोई रिश्ता बचा ही नहीं, सीधी बात। सर्टिफिकेट ले लूंगा, बोलूंगा आप मेरी बात ही नहीं मान रहे, आप कंपनी को कंपनी नहीं समझ रहे, तो मैं आपके सर्टिफिकेट लेके उस सर्टिफिकेट को फाड़ दूंगा और फिर बोलूंगा राम राम। और ऐसे सिचुएशन में जो आपका शेयर है वो हो जाएगा शेयर फोरफीचर। यानी सर जब आप पैसे नहीं दोगे, बार बार बोलने पे नहीं दोगे, तो हम आपके शेयर सर्टिफिकेट ले लेंगे और आपका रफा दफा करेंगे, रजिस्टर्ड ऑफ मेंबर जहां आपका नाम लिखा था हमने उस नाम को काट देंगे और आपके शेयर हमारे पास आ जाएंगे। तो फोरफीचर का मतलब होता है जब्त करना। तो मैं जब्त क्या कर सकता हूं? तो जो आपने नहीं दिया वो तो मैं आपके पॉकेट से छीन ही नहीं सकता, जो आपने दे दिए वो मेरे पास है। तो शेयर फोरफीचर कितना हो सकता है? ये हो सकता है जिसपे राइट लगा हुआ है। तो यानी इसी क्वेश्चन को मैं आगे लेके चलूं, मैं एरो की कर देता हूं, एक ये फोरफीचर होगा, एक ये फोरफीचर होगा, एक ये फोरफीचर होगा, ये तो हो ही नहीं सकता। तो कितने रुपए शेयर फोरफीचर हो जाएंगे? यानी सर एक बात तो फैक्ट हो गया कि अनपेड जितना हमारा पेड अप होता है उतना ही फोरफीचर होता है। मैच कर लो आप चाहे, यहां जितना पेड अप होगा उतना ही क्या रहेगा हमारा फोरफीचर रहेगा। कुछ शेयर होल्डर बड़े अमीर होते हैं, अमीर मतलब वो बोलते हैं क्या एक रुपए दो रुपए की कहानी लगा रखी है, मेरे से एक बार इकट्ठा पैसे लो ना और खत्म करो कहानी को, ना मैं परेशान हूं ना आप परेशान हो। तो कुछ शेयर होल्डर होते हैं अमीर। अमीर का मतलब सर वो क्या कहना चाहते हैं, मान लेते हैं एक शेयर होल्डर मिला मुझे और मैंने शेयर होल्डर को कहा कि भैया शेयर होल्डर तुम ये पैसे दे दो, तुम ये पैसे दे दो और ये पैसे दे दो, ये अभी जरूरत नहीं है मत दो, अभी जरूरत नहीं है मत दो। यानी शेयर होल्डर से कॉल किया, किसने कॉल किया सर? कंपनी ने कॉल किया। कंपनी ने क्या कॉल किया आपके सामने है, या फिर मैं इसको ऐसे बना देता हूं कि कंपनी ने कॉल किया कंपनी ने कॉल किया, सर ये ये पैसे दो, लेकिन शेयर होल्डर ने बोला भैया हम झंझट में नहीं पड़ना चाहते, आपके इन चक्करों में मेरा समय का बहुत नुकसान होगा, आप बार बार दोगे, फिर ये करो, फिर ये फॉर्मेलिटी, वहाँ साइन वहाँ साइन, हम इन चक्करों में नहीं पड़ेंगे। हम एक काम करते हैं, आपको आपको अभी पैसे दे देते हैं, हमारे पास अभी पैसे की कमी है नहीं, तो चलिए आपको पेमेंट करते हैं। शेयर होल्डर ने बोला भैया तू ये भी ले, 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 बात खत्म। यानी शेयर होल्डर ने जितना कंपनी ने मांगा उससे ज्यादा दे दिया। तो यहाँ शेयर होल्डर का अगर मैं बोलूं पेड अप कितना है, कितना दिया, तो दस रुपए, और कॉल्ड अप कंपनी का कितना था, छह रुपए। यहाँ पे शेयर होल्डर ने एक्स्ट्रा पैसे दिए, यानी जितना मांगा भी नहीं वो भी एक्स्ट्रा दे दिया, तो उसे बोलेंगे calls in advance. Calls in sir कितने होंगे कॉल्स इन एडवांस? चार रुपए। कॉल्स इन एडवांस कितने होंगे? चार रुपए। लॉ मेकर कहता है भैया जब शेयर होल्डर ने पैसे नहीं दिए थे तो आपने बोला था कि मजाक लगा रखा है, पैसे नहीं दे रहे, बार बार मांग रहे, आपने क्या लगवा दिया उसके ऊपर? इंटरेस्ट लगवा दिया। अब आपको जब शेयर होल्डर ने पैसे दे रखे हैं तो आपने मजाक लगा रखा है, उसके रख लिया, उसके वापस करो, उसके क्या करो, आपको कोई एक्स्ट्रा पैसा दे जाएगा तो इसका मतलब आप अपने पास रख लोगे, ईमानदारी तो कुछ दिखाओ। कंपनी ने बोला भैया हम वापस नहीं करेंगे लेकिन आगे उससे नहीं मांगेंगे। बोला अच्छा, यानी उसका पैसा आप इस्तेमाल करोगे, तो जो पैसा आपने उससे लिया है ना, तो अगर वो नहीं देता तो उसके ऊपर हमने फाइन लगाया इंटरेस्ट के रूप में, अगर आप उसके पैसे रख के चल रहे हो तो हम आपसे भी इंटरेस्ट लेंगे। यानी सर जो कॉल्स इन एडवांस होगा ना उसके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। कितना लगेगा? बारह परसेंट। यानी शेयर होल्डर की गलती हो तो देगा दस परसेंट, कंपनी की गलती हो तो देगा, क्योंकि कमाई ज्यादा कंपनी की होती है ना, शेयर होल्डर की कितनी कमाई होगी, तो छोटा मोटा इन्वेस्टर रहता है। तो सर उसको इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा? बारह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये कहाँ लिखा हुआ है सर? टेबल एफ के अंदर, कंपनी लॉ के अंदर ये पहले से प्री डिसाइडेड है। ऐसा नहीं है कि ये ऐसे, ये पहले से डिसाइडेड है। पहले पुरानी किताबों में छह और पांच का चला करता था, वो बंद हो चुका है। तो कुछ बच्चे ऐसे भी हैं, यूट्यूब पे वीडियो डालता हूं तो पुरानी वीडियो अगर देख रहे होंगे तो वहां पे छह पांच मिलेगा, वो छह पांच नोट करके अगर exam में लिख के आ जाएँगे तो छह पांच नंबर हो जाएगा उनका। तो इसलिए भाई कॉर्पोरेट के अंदर, इनकम टैक्स के अंदर सिलेबस दिन पर दिन बदलता जाता है, तो लेटेस्ट क्लासेस को देखिए। मैं बच्चों को यही रिकमेंडेशन करता हूं, गूगल से डरिए, क्योंकि गूगल पे आप लोगों का इतना विश्वास हो गया जितना माता पिता पे विश्वास नहीं रहा है। गूगल पे बच्चे ज्यादा विश्वास करने लग गए हैं आजकल, वो लिख देते हैं। एक जगह मैं क्लिनिक में गया था, तो क्लिनिक में डॉक्टर के पास गया था, तो वहां उन्होंने बड़े अच्छे वर्ड में लिखा था कि कृपया करके गूगल पे आप जो भी मेडिसिन वगैरह देखते हैं उसको देखकर डॉक्टर ना बने, हम इतनी 24 से 25 साल मेहनत के बाद डॉक्टर बनते हैं तो हमारी नॉलेज और गूगल की नॉलेज में आसमान जमीन का फर्क है। गूगल में वही बातें लिखी होती है जो कोई ना कोई टाइप करता है या कोई ना कोई फीड करता है, है तो वो मशीन, ऐसा तो नहीं है। तो सेम ऐसे कई बार हम क्या गलती कर लेते हैं इनकम टैक्स में, कॉर्पोरेट में, गूगल पे लिख दिया साहब। भैया अगर आपको इसकी सही डिटेल जानकारी चाहिए ना तो जिसने बनाया है उसके घर पे जाइए। इसको बनाया किसने? एमसीए ने बनाया है। तो आप मिनिस्ट्री कॉर्पोरेट अफेयर्स के वेबसाइट पे जाइए, कंपनी लॉ के वेबसाइट पे जाइए, वहाँ सारी बातें ऑथेंटिकेटेड और अपडेटेड मिलेंगी। आप गूगल पे जाएँगे तो वहाँ पे शायद ना मिले। जैसे कि आप कई बार एप्लीकेशन पे कितने परसेंट होता है, आप कई बार ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाएँगे, शायद पांच परसेंट वाली बात ना मिले। ओवर सब्सक्राइब क्यों होता है हमारा, इसकी भी बारे में इंफॉर्मेशन ना मिले। तो इस बात का ध्यान रखिएगा आप कि गूगल पे करने से बेटर है कि आप या तो कोई अच्छे राइटर की किताब देख लीजिए और उसके हिसाब से पढ़िए तो ज्यादा बेटर है। चलिए सर, हमने क्या क्या देखा इसमें बेसिक सा, जितना पैसा कंपनी मांग लेती है, कंपनी बोलती है तू इधर मुझे इतने पैसे दे, कॉल्ड अप। अब जितने पैसे मांगे वो कॉल्ड अप। अब कई बार ऐसा हो सकता है कंपनी ने पूरे पैसे मांग लिए दस के दस, जैसे पहले वाले एग्जाम्पल में कंपनी ने कितने मांगे सर, पूरे दस, तो यहाँ बोलेंगे फुल्ली कॉल्ड अप। ये नए नए शब्द हैं, थ्योरी आ जाता है इसमें से, वर्ड को समझिए, कुछ नहीं है ये, बस क्वेश्चन में आ जाता है सर फुल्ली पेड अप क्या बार बार पूछते हैं, इसलिए मैं पहले ही पहले बेसिक टर्म्स खत्म करना चाहता हूँ। और सर जितना शेयर होल्डर ने क्या करा, जितना कंपनी ने अगर कम कॉल्ड किया है तो उसे क्या बोलेंगे, यहाँ पे कॉल्ड अप कितना था हमारा, कॉल्ड अप एट। इसका मतलब जब कंपनी जितने पैसे मांग लेती है दैट इज कॉल्ड अप, और उसके अंदर दो हो सकता है, या तो फुल्ली कॉल्ड अप हो सकता है या पार्टली कॉल्ड अप हो सकता है। अगर फुल्ली कॉल्ड अप हुआ तो कोई बात नहीं, लेकिन पार्टली कॉल्ड अप हुआ तो पार्टली कॉल्ड अप के बाद जो मांगा नहीं गया उसको क्या नाम दे देते हैं हम, अनकॉल्ड कैपिटल, या फिर उसको क्या बोलते हैं, रिजर्व कैपिटल बोला जाता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, उसको क्या बोला जाता है, रिजर्व कैपिटल। जैसे इस एग्जाम्पल के अंदर मैंने लिया, कंपनी ने ये मांग लिया, ये मांग लिया, ये मांग लिया, ये दोनों बोलते हैं मत दो, अभी जरूरत ही नहीं है, तो इसका मतलब कंपनी ने अनकॉल्ड कैपिटल भी किया हुआ है। अनकॉल्ड कैपिटल का मतलब कंपनी ने नहीं मांगा। मैं पूछूँ कि बताओ कंपनी का कितना अनकॉल्ड कैपिटल है, कितना अनकॉल्ड कैपिटल है, तो इसका मतलब जो कंपनी ने नहीं मांगे उसको बताओगे अनकॉल्ड कैपिटल के अंदर। Sir paid up share holder के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं कम शेयर होल्डर ने कंपनी ने मांगे थे, शेयर होल्डर ने सारे दे दिए, तो उसको पेड अप दस रुपए है, तो इसको एक और नाम दे देते हैं क्या, फुल्ली पेड अप भी कह देंगे, फुल्ली पेड अप। अब ऐसा भी हो सकता है कि कंपनी ने मांगे पूरे, शेयर होल्डर ने नहीं दिए, तो उसमें अनपेड बोला जाएगा। अनपेड कितना है हमारा यहां पे एग्जांपल में चार रुपए, और अनपेड का एक मॉडर्न नेम है जो कि लॉ में ज्यादा से ज्यादा हम सवाल में यूज करेंगे, calls in arrear. Calls in arrear में अगर हमारी बातें नहीं मानेगा तो हमसे फाइन लिया जाएगा, और हम गरीब है, कितना फाइन लिया जाएगा, दस परसेंट। इसके बाद शेयर फोरफीचर हो जाएगा। अगर तब भी वो इंटरेस्ट भी नहीं देता तो हम क्या करते हैं, उसका शेयर फोरफीचर कर देते हैं। लेकिन शेयर फोरफीचर करने से पहले प्रायर हम इंटीमेशन देते हैं चौदह दिन का कि भैया तेरे शेयर फोरफीचर होने वाले हैं, फटाफट से तू अपने पैसे जमा करा, नहीं तो हम फोरफीचर कर लेंगे। ये सारे लॉ के लैंग्वेज है, आपने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा होगा कंपनी लॉ के अंदर ये सारी बातें। तो बाकी जो कंपनी लॉ आपने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा है ना, एज इट इज अब सब कुछ हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं किसके अंदर, सेमेस्टर फोर के अंदर। तो सर शेयर फोरफीचर कितना हो गया हमारा, छह रुपए। जितना नहीं दिया उसने, नहीं दे रहा बार बार, तो उसको क्या करेंगे, फोरफीचर कर लेंगे। लेकिन जो नहीं दिया वो फोरफीचर नहीं होगा, जितना उसने पेमेंट कर दिया वो फोरफीचर हो जाएगा। अब कंपनी ने कॉल किया छह रुपए, शेयर होल्डर ने कितने दे दिए, दस रुपए, तो इसका मतलब शेयर होल्डर ने कंपनी को एक्स्ट्रा पैसा दे दिया। कितना एक्स्ट्रा पैसा दे दिया, चार रुपए। इस चार रुपए को बोलेंगे कॉल्स इन एडवांस। जब कॉल्स इन एडवांस कंपनी ने हमारे पैसे रख लिए तो अब हम कंपनी से ब्याज लेंगे, दैट इज कितने परसेंट के हिसाब से होगा हमारा, ट्वेल्व परसेंट। कौन बोलता है ये ट्वेल्व परसेंट वाली बात, टेबल नंबर एफ इस बात के बारे में बताता है। तो कुछ एक बेसिक टर्म्स है यहाँ पे जो कि आपने देखा, और इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। फिर हम आगे जर्नल एंट्री के फॉर्मेट पे जाने वाले हैं। मैं एक जगह इसको दिखाने की कोशिश करता हूं, दिख जाए। चलिए फिर हम जर्नल एंट्री, इसमें किसी को डाउट है तो फटाफट जितने बच्चे बता दीजिए। चलिए सर बेसिक जर्नल एंट्री की बात करते हैं। यानी सर हम बात कर रहे हैं अभी इंस्टॉलमेंट का। कहानी क्या है सर, कहानी ये है कि आपके शेयर जो होगा वो दस रुपए का हो सकता है, और दस रुपए को ही क्या बोला जाएगा, फेस वैल्यू बोला जाएगा। दस रुपए को ही क्या बोला जाएगा, फेस वैल्यू बोला जाएगा। और इस दस रुपए को हम एक साथ नहीं मंगवाने वाले, हम इस दस रुपए को थोड़े थोड़े तोड़ के मंगवाएंगे, दैट इज टुकड़ों में मंगवाएंगे। दस रुपए को टुकड़ों में मंगवाया जाएगा। मैंने बोला कि भैया आप दो रुपए लेके आइए, आप तीन रुपए लेके आइए, आप चार रुपए लेके आइए, और फाइनल आप एक रुपए लेके आइए। अगर कई बार बोल दिया जाए ना लास्ट वाले को कि आप बैलेंस लेके आइए, तो आपको पहले इन टोटल करना पड़ेगा और टोटल में से इसको माइनस करके फिर पता कर लेना चाहिए कि कितना बैलेंस मांगा गया है।
तो यानी कंपनी ने मांगा, पहली बार को क्या नामकरण किया था एप्लीकेशन, दूसरी बार को क्या नाम बोला था अलॉटमेंट, तीसरी बार का फर्स्ट कॉल और लास्ट वाले का या फाइनल बोल लो या फिर सेकंड कॉल बोल सकते हो आप। सर जर्नल एंट्री में पहले वाले की बात करूँ तो क्या जर्नल एंट्री होने वाला है? हर किसी का अपना एक अलग जर्नल एंट्री और हर एक एंट्री के लिए दो जर्नल एंट्री है, इस बात का ध्यान रखिएगा। फॉर्मेट में प्रॉपर सिर्फ जब मैं बना रहा हूँ तो फॉर्मेट रहेगा, बाकी क्वेश्चन में मैं डायरेक्टली करूँगा, आपको exam में यही फॉर्मेट बिल्कुल फॉलो करना है, कोई ऊपर नीचे नहीं करके आना। Sir L F debit amount credit amount, L F debit amount credit amount, particular, और यहाँ पे लिखेंगे जर्नल एंट्री। और अगर आप लिख सकते हैं बहुत अच्छी बात है, इन द बुक्स ऑफ जिस कंपनी का नाम दे रखा है, हालाँकि एलएफ का यूज नहीं होना है, फिर भी आपको बना के आना है exam के अंदर। सर पहली बार जो हुआ था इसको क्या नाम दिया था हमने? एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन जब मिलेगा ना तो सबसे पहले बैंक के अंदर पैसा आता है, और जो बैंक के अंदर पैसा आएगा ना, जो मिलेगा बैंक के अंदर पैसा आएगा, पहली एंट्री क्या करेंगे हम? Bank account debit, bank account debit और टू। अब हम जो सीख रहे हैं ना इस चैप्टर के अंदर, हमारे प्रेफरेंस शेयर के भी सीखे जाएँगे, लेकिन आगे आएगा। अभी हम सिर्फ इक्विटी शेयर को सीखेंगे। शेयर दो प्रकार के होते हैं, एक प्रेफरेंस शेयर होता है और एक इक्विटी शेयर होता है। प्रेफरेंस शेयर को पहले डिविडेंड दिया जाता है, इक्विटी शेयर को बाद में दिया जाता है, बस इतना फर्क है, बाकी आपने लॉ में थोड़ा बहुत पढ़ा है। तो bank account debit to share application, share application पहली entry, bank account debit to share application. मैं एक सवाल ले लेता हूँ ताकि अच्छा हो करने में। मैंने बोला कि मैंने 2000 शेयर इशू किए हुए हैं, तो इसी 2000 से सारी कैलकुलेशन लेके चलेंगे। तो यानी सर पहला एप्लीकेशन का पैसा आ रहा है तो क्या आएगा सर? सर 2000 इंटू में 2000 इंटू में कितने आएँगे? दो। तो यानी मेरे पास कितने पैसे आ जाएँगे सर? 4000 आ जाएँगे। इसके अंदर बीइंग लिखा जाएगा। सर बीइंग क्या होगा? बीइंग के अंदर होने वाला है हमारा share application amount receive, share application, share application amount receive.
पहला क्वेश्चन जो है मैं ये पूरा फॉर्मेट के साथ कर रहा हूं, बाकी आपने भी इसी तरीके से बीइंग लिखना है। चलिए सर अगली जर्नल एंट्री कर लीजिए। अगली जर्नल एंट्री इसी का दूसरा होगा, share application account debit to आपका इक्विटी, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, equity share capital, equity share capital, यानी सर क्या होने वाला है, being, being share application amount transfer to share capital account. मैंने थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर लिया है सर, दो एंट्री। अब इसको समझते हैं सर ऐसा क्यों, इसका मतलब क्या है। देखिए सबसे पहले आप ना मुझे पैसे देंगे, मैंने कहा मेरी कंपनी के अंदर आप शेयर्स को अप्लाई करिए, तो आप ना एक फॉर्म भर के देते हैं। वैसे हालांकि अब तो डिजिटल फॉर्म हो गया है, लेकिन आप क्या करते हैं नॉर्मली आप फिजिकल फॉर्म में आप मुझे फॉर्म भर के देते हैं। तो फॉर्म जैसे भर के देंगे तो मेरे पास पैसा आएगा और मेरे ऊपर लाइबिलिटी क्रिएट होगा। पैसा आया, बैंक मेरा डेबिट हो गया, लाइबिलिटी क्यों क्रिएट हुआ, क्योंकि मेरे पास ये एप्लीकेशन आया, इस एप्लीकेशन के बदले मुझे कुछ देना है, तो एप्लीकेशन मेरा क्रेडिट हो गया। जैसे ही इस एप्लीकेशन के बदले मैं आपको शेयर कैपिटल यानी शेयर सर्टिफिकेट दे दूंगा तो ये एप्लीकेशन डेबिट होकर खत्म हो जाता है और उसके बाद फिर फाइनली क्या हो जाता है, हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल दे दिया जाता है। तो इस तरीके से ये दो एंट्री हमारा यहाँ पे जनरेट होता है। सर इसके बाद अगला नंबर किसका होगा सर, ये है हमारा अलॉटमेंट। हालांकि अलॉटमेंट का मतलब देना भी होता है, लेकिन यहां अलॉटमेंट का मतलब ये भी है दूसरे नंबर वाला। तो अलॉटमेंट की एंट्री क्या करेंगे सर, अलॉटमेंट की एंट्री क्या करेंगे सर, कंटेंट में ट्वेल्थ का मटेरियल डाल दिया है, बेसिक क्लियर हो जाता है उससे, कोई दिक्कत नहीं, मैं फटाफट से शॉर्टकट लेके चल रहा हूं, चिंता मत करिए आप। कंटेंट में डाल दिया ट्वेल्थ वाला, फिर भी ये सारे आपके इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि हम बस ऐसे ही करे जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। आज देखिए थोड़ी सी लंबी क्लास लेके इसको कर देते हैं खत्म। चलिए सर अगले पॉइंट की बात करते हैं। सर क्या रहेगा, शेयर अलॉटमेंट और to equity share capital. Share allotment to equity share capital कितने रुपए, तीन रुपए है, तो यहां हिसाब किताब बनेगा हमारा दो हजार और मल्टीप्लाई तीन यानी छह हजार। सर हिसाब किताब बन गया हमारा छह हजार।
चलिए अब 6000 के लिए बीइंग क्या लिखना है, यहां पे ड्यू हुआ है पैसा, क्या हुआ, शेयर अलॉटमेंट का अमाउंट ड्यू, शेयर अलॉटमेंट का अमाउंट ड्यू, यानी सर पहली बार में आप पैसे देंगे उसके बाद आपका पैसा ड्यू होगा। पहले मैं आपसे बोलूंगा भैया पैसा दे जा और फिर पैसे देंगे, तो ये एंट्री पैसे मंगवाने की है, भाई पैसे दे जा अगली बारी की। फिर आप क्या करोगे, मुझे पैसे दे दोगे तो मेरे बैंक खाते में पैसे आ जाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट और टू शेयर अलॉटमेंट, कितने रुपए आ जाएंगे, सेम अमाउंट 6000 रुपए। इसमें बहुत सारी और भी कहानी है, वो धीरे धीरे हम निपटेंगे उनसे। सर बीइंग क्या होगा, बीइंग होगा share allotment amount received, share allotment amount receive. हमने दो एंट्री कर दिया और दो, हम अगली एंट्री पे अगर आए तो देखते हैं क्या रहता है। चलिए हम आ जाते हैं नेक्स्ट एंट्री पे, यानी फर्स्ट कॉल। एक बार एडजस्ट कर दें इसको, ठीक है सर। हम आ जाते हैं अगली पे। सर मैंने इसका भी एंट्री कर दिया, इसका भी कर दिया, अब इसका ये क्या है, फर्स्ट कॉल, इसका नाम क्या है, share first call. Share first call में क्या एंट्री करेंगे सर, सबसे पहले एंट्री होगी हमारी share first call account debit और टू आ जाएगा इक्विटी शेयर कैपिटल, टू आ गया इक्विटी शेयर कैपिटल। इसका बीइंग क्या होगा सर, सर बीइंग वही रहेगा जैसे पहले लिखते थे, share first call amount due, due का मतलब बाकी। अब आप मुझे पैसे दोगे और सर पैसे दोगे तो मेरे खाते में पैसे आ जाएंगे बैंक के अंदर, तो एंट्री करूंगा bank account debit to share first call. और सर ये अमाउंट अगर मैंने लिखा नहीं तो चार रुपए हैं, तो क्या आएगा सर, दो हजार गुणा में चार, यानी आठ हजार, आठ हजार, आठ हजार, आठ हजार। सर ये एंट्री भी हो गया डन। बीइंग क्या होगा, बीइंग होगा share first call amount receive, share first call amount receive.
चलिए सर इसके बाद आगे की कहानी देखते हैं। फर्स्ट कॉल, इसके बाद आ गया हमारा, इसे लास्ट बोल लो, जिसको मैं नाम दे देता हूं फाइनल कॉल, जिसको नाम दे देते हैं फाइनल कॉल। एंट्री क्या होगा sir? Share final call account debit to equity share capital. इसका बीइंग मैं नहीं लिखूंगा, मैं बता दूंगा आपको लिखना है इसको, ठीक है। जो बच्चे बाद में देखेंगे पॉज करके लिख लेंगे वीडियो को। क्या रख रखा है? Share final call account due, तो इसका होगा share final call amount due हो जाएगा इसका। अगली बार में क्या आने वाला है? हमारे पैसे आ जाएंगे, अगली बार में पैसे आ जाएंगे हमारे। सर कितने पैसे आ जाएंगे बैंक में? Bank to equity share capital, नहीं share final call, share final call थोड़ा ऊपर कर देते हैं, शेयर फाइनल कॉल। ये मिट कैसे गया? अच्छा वो पहले का है। चलिए लिख देते हैं। क्या एंट्री होने वाला है? Share final bank account debit to share final call. Sir final call देखो एक रुपए का, तो एक इंटू में दो हजार, that is two thousand rupees, two thousand rupees और दो हजार और दो हजार। मैं सिंपल सी बात करूं, अब देखना एंट्री को थोड़ा समझने की कोशिश करना आप। सर क्या समझे हम एंट्री में? पहला था हमारा एप्लीकेशन, एप्लीकेशन की दो एंट्री, पहले पैसे मंगाए फिर सर्टिफिकेट दिया, पहले पैसे मंगाए फिर सर्टिफिकेट दिया। उसके बाद अलॉटमेंट, अलॉटमेंट की दो एंट्री, पहले आप जब एक बार आपने पैसे मांग लिए एप्लीकेशन तो आपकी जान पहचान होगी, फिर अगली बार पहले पैसे मांगोगे फिर आप उस वो आपको पैसे देगा। तो यहां पे भी पहले आपने मांगा है फिर पैसे दिए हैं, यानी सिंपल सी बात है सर, ये किसकी एंट्री है? मांगने की, आपने मांगा है पैसा, और ये आपका क्या है? पैसे रिसीव करने का, आपको पैसे मिल गए हैं। उसके नहीं, मैंने ऊपर नीचे कर दिया, अच्छा ऊपर नीचे हो गया है। तो ये किसका था सर? मांगने का, और ये रिसीव करने का था, ये लो आ गया, ठीक है। अब अगर अगली बार भी देखें तो फिर से पहले हमने मांगा है, ड्यू किया है, फिर रिसीव किया है, फिर मांगा है, फिर रिसीव किया है। लेकिन पहले एंट्री के अंदर क्या था? पहले आपको मिला है फिर आपने उसको शेयर्स दिए हैं। तो ये कुछ बेसिक एंट्री है जो कि हर सवाल में मुझे करने पड़ सकते हैं। किसी को कोई दिक्कत यहां तक बताइए फटाफट, ये बेसिक एंट्री आपको पता होना बहुत जरूरी है। चलिए सर अगले पॉइंट की हम बात करते हैं, क्या है नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, हम पहले सीखेंगे under subscribe. Sir under subscribe का मतलब क्या है, जब हमने शेयर जितने भी इशू किए उतने शेयर नहीं बेच पाए, ठीक है ना, जितने शेयर इशू किए उतने शेयर अगर नहीं बेच पाए, that is called under subscribe. चलिए अंडर सब्सक्राइब का एक क्वेश्चन मैं लिख लेता हूं। मैंने कहा कि हमारा ऑथराइज कैपिटल, ऑथराइज कैपिटल जो है दैट इज हमारा एक लाख शेयर का है। इसके बाद हम बात करते हैं ऑथराइज कैपिटल के बाद issued capital, issued capital sir दस हजार at the rate ten each, and मैंने कहा एप्लीकेशन रिसीव, एप्लीकेशन रिसीव, मैंने कहा एप्लीकेशन रिसीव है हमारा नाइन्टी फाइव हंड्रेड। क्वेश्चन में कहता है पेबल एज, पेबल एज, सर कैसे पेमेंट करना है, ये दस रुपए की मैं पेमेंट की डिटेल आपको बता देता हूं किस तरीके से करना है। सर दस रुपए की पेमेंट की डिटेल, जो पेमेंट करना है कुछ इस तरीके से करना है, जिसके अंदर आपका रहेगा दो रुपए, पांच रुपए और तीन रुपए। यानी पहली बार को क्या बोलेंगे, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फाइनल कॉल कह लो। अब हम पहली एंट्री जो करेंगे, bank account debit, bank account debit. Sir हमने इशू किया है, ऑथराइज कैपिटल का कभी भी कोई रोल नहीं रहता हमारा जर्नल एंट्री करने में, किसी काम का नहीं है, तो ये बस आपको डराने के लिए दे रखा है, तो मैंने कट मार दिया। इशूड कैपिटल कितने हैं सर हमारे, दस हजार। हम इशूड कैपिटल से सारी जर्नल एंट्री करते, बट हमारा जो सब एप्लीकेशन रिसीव है नाइन्टी फाइव, यानी कॉन्सेप्ट हमारा हो गया कौन सा, ये अंडर सब्सक्राइब का। जब अंडर सब्सक्राइब का हो गया ना, तो जितने शेयर आए हैं बस उसी से एंट्री की जाएगी आपकी। जैसे नाइन्टी फाइव है तो नाइन्टी फाइव इंटू में टू, यानी आपका आ जाएगा उन्नीस हजार। इसके बाद आपका आ जाएगा क्या सर, टू शेयर एप्लीकेशन। यहां इक्विटी शेयर एप्लीकेशन लिखिए या शेयर एप्लीकेशन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सर ये क्या आएगा हमारा, हम्म ये आएगा अगेन उन्नीस हजार। बीइंग वही पुराना जो हमने सीखा हुआ है, बीइंग वही लिखेंगे। शेयर एप्लीकेशन अमाउंट रिसीव्ड। अगली एंट्री, अगली एंट्री क्या करेंगे, शेयर सॉरी इधर साइड में कर देते हैं, यहाँ दिखेगा नहीं। ओ, ओ। अगली एंट्री कर देते हैं, share allotment account debit to equity share capital, to equity share capital. Here amount आएगा हमारा कितना, पांच रुपए है, तो नाइन्टी फाइव हंड्रेड इंटू में पांच कितने आ गए, forty seven thousand five hundred, forty seven five hundred. मैं ना अब बीइंग नहीं लिख रहा ताकि मैं जल्दी जल्दी पुराना रिकॉल कर पाऊं, तो बीइंग किसी का नहीं लिखूंगा, मैं फटाफट करता जाऊंगा। इसके बाद अगली एंट्री क्या होगा sir, bank account debit to share allotment, again same आ जाएगा हमारा। सर कितने रुपए आना है, forty seven five hundred, forty seven five hundred. उससे अगली एंट्री क्या होगा हमारा, share final call to equity share capital. यहां पे अगर हम अमाउंट निकालें तो अमाउंट क्या होने वाला है सर, नाइन्टी फाइव हंड्रेड इंटू में तीन कितने आएंगे, सत्ताईस अट्ठाईस पाँच सौ, यही आएगा ना अट्ठाईस पाँच सौ। सर बैंक में क्या पेमेंट आएगा, bank to share final call. देखिए बेसिकली मैं इस पे अभी इतना ज्यादा फोकस नहीं कर रहा, इतनी ज्यादा मैं डिटेल में नहीं जा रहा, क्योंकि ये जितनी भी एंट्री करी है ये एंट्री हमें क्या सिखाता है कि जो एंट्री होता है उसका क्या एंट्री करना होता है, एक तरीके से एंट्री याद करने वाला काम है। दूसरा, अंडर सब्सक्राइब होगा तो हम ना तो ऑथराइज से एंट्री करेंगे ना तो एप्लीकेशन इशू से एंट्री करेंगे, किससे करेंगे, एप्लीकेशन सारी एंट्री करेंगे एप्लीकेशन रिसीव से। सर सेकंड एंट्री रह गई, एप्लीकेशन की सेकंड एंट्री रह गई, कौन सी रह गई, ओके ये वाली रह गई, सही बोल रहे हैं। तो share application to equity share capital, ये लीजिए, ये एंट्री भी हमने डन कर दिया। किसी को इसमें कोई दिक्कत समस्या नहीं है तो हम आगे बढ़े फिर। ये था हमारा अंडर सब्सक्राइब का केस, किसी को कोई दिक्कत समस्या नहीं तो आगे बढ़े। चलिए अगले पार्ट पे आ जाते हैं, over subscribe. Sir over subscribed अगर हम ओवर सब्सक्राइब्ड की बात करें तो ओवर सब्सक्राइब का मतलब पता ही है आपको, क्या पता है आपको कि जितने हमने इशू किए कहीं उससे ज्यादा एप्लीकेशन आ गया, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ इशूड तक ही दे सकते हैं, उससे ज्यादा तो दे ही नहीं सकते। चलिए इसके अंदर मैं केसेस बना देता हूं। When full amount refund, when full amount, sorry full नहीं, व्हेन, हाँ ठीक है, फुल अमाउंट एडजस्टेड। तीसरा case when partly adjusted and partly refund. ये चार तीन केसेस हैं और इसके अंदर थोड़ा सा हम टाइम लगाना चाहेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है, कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है। पहले केस के लिए एग्जाम्पल, पहले केस के लिए एग्जाम्पल, सर एग्जाम्पल मैंने कहा इशूड किया मैंने, इशूड किया मैंने ten thousand share and application receive eleven thousand share, ठीक है। पेबल एज दस रुपए का एक ही है, पेबल होगा दस रुपए का जो है उसका मैं कुछ डिटेल दे देता हूं। जनरली मैं ज़्यादा लंबी कॉल नहीं रख रहा, खूब सारे इसके अंदर हम ऑप्शन ले लेते हैं। मेरे मन में बहुत सारे क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चन मैं यहाँ कर देता हूँ। सर दो रुपये, छः रुपये और दो रुपये, ठीक है। Case number one, when full amount, या मैं इसको पूरे बुक के लैंग्वेज में लिख देता हूं, excess application rejected. Case number two, excess application adjust towards on allotment. Case number three, 500 share, 5 के जगह पे और कुछ रखते हैं कंफ्यूजन ना रहे, 200 share were rejected and balance adjusted. तीन केसेस मैंने बनाए, एक ही सवाल रहेगा, एक ही सवाल को हम तीन तरीके से करेंगे जिससे कि हमारा तीनों केसेस क्या हो जाए, फटाफट कंप्लीट हो जाए। चलिए सर यहां से स्टार्ट करते हैं। केस नंबर वन, सबसे पहली entry bank account debit to क्या आएगा बताओ, शेयर एप्लीकेशन। अब सारी एंट्री ना जो एप्लीकेशन रिसीव हुआ पहली एंट्री हम उससे करेंगे। तो यहां पे क्या आने वाला है सर, ग्यारह हजार गुना में दो, यानी सर बाईस हजार। बीइंग मैं किसी का नहीं लिखूंगा क्योंकि ऑल्दो आपको पता है कि बीइंग किसका क्या होने वाला है, that's it. Share application to equity share capital, और क्योंकि पहले केस में बोला एक्सेस एप्लीकेशन रिजेक्टेड, तो जैसे आपने पैसे लिया ना वैसे आपको रिफंड करना होगा। ये तो बाईस हजार आ गए आपके, आपके पास राइट ही नहीं है इक्विटी शेयर में ज्यादा क्रेडिट कर दे दस हजार से, तो आप दस हजार इंटू में दो सिर्फ बीस हजार ही रख सकते हैं यहाँ पे। बाकी के जो आपके एक हजार एक्स्ट्रा आए हैं ना, एक हजार इंटू में दो, उसको रिफंड करेंगे और रिफंड करने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा आपको बैंक। सर रिफंड करने के लिए बैंक क्यों भाई, लिया था तो डेबिट किया था ना आपने, तो रिफंड करेंगे तो क्या करेंगे, अपने बैंक को क्या कर देंगे आप सर, क्रेडिट कर देंगे। क्लियर है ये? इसके बाद कौन सी एंट्री है sir, share allotment to equity share capital. Share allotment to equity share capital कितने रुपए आ जाएगा सर, सिंपल सी बात है छह रुपए इंटू में, अब सारी एंट्री दस हजार से होगी, ध्यान रखनी है आपको ये बात। तो यानी साठ हजार, हर जगह पे मैं बता रहा हूं जो आपके डाउट हो सकते हैं। फिर क्या होगा सर, बैंक में पैसा आ जाएगा किसके टू, शेयर अलॉटमेंट, बैंक में पैसा आ जाएगा शेयर अलॉटमेंट का। सर कितना आएगा बैंक में पैसा, सेम साठ हजार रुपए हमारे बैंक में पैसा आ जाएगा। किसी को कोई दिक्कत? इसके बाद क्या करें, इधर कर देते हैं दो एंट्री बाकी के, ठीक है, क्योंकि मैं उधर कोशिश करूंगा कि तीनों केसेस एक ही जगह दिखा दूं आपको। Share final call Share final call to equity share capital, share final call to equity share capital. Sir कितने आ जाएंगे यहाँ पे? सर यहाँ पे फाइनल कॉल भी दो का है, तो अब जो एंट्री होगा वो दस हजार से ही होगा इंटू में दो, यानी सर बीस हजार। और अगली एंट्री क्या होगी? Bank to share final call, यानी सर बीस हजार। एक चीज मैं नोटिस कर पा रहा हूं, शायद आप कर रहे हो या नहीं कर रहे, कि सर इसके अंदर ना जो बदलाव आ रहा है ना वो सिर्फ सेकंड एंट्री में आ रहा है, बाकी तो वही है जो हम सीखते आ रहे हैं। जो बदलाव आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ सेकंड एंट्री में आ रहा है, बाकी तो वही है जो सीखते आ रहे हैं। तो यानी आपको मेजरली चेंजेस पता है कहाँ देखने को मिला मुझे, और शायद आपको भी मिल रहा होगा वो इस एंट्री में, बाकी तो सब सेम ही है। और चेंजेस भी क्या देखने को मिला कि जो एक्स्ट्रा एप्लीकेशन थे उसके रिफंड कर दिए। रिफंड करने के लिए हमने इस्तेमाल क्या कर लिया सर? बैंक। बताइए किसी को कोई डाउट है यहां तक? यहां तक किसी को doubt? Case number one done कर चुके हैं हम। अभी हैंड रेज का मैं किसी का भी आंसर नहीं दूंगा, हैंड रेज का भी टॉकिंग नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे फटाफट सिक्योरिटी प्रीमियम सारे कॉल्स इन एरियर वगैरह देखो जल्दी जल्दी निपटाते हैं आज, क्योंकि इस चैप्टर में मैं इतना टाइम नहीं देना चाहता बीइंग, क्योंकि ऑलरेडी ट्वेल्थ का एक फोल्डर ना मैंने डाल दिया। एक बच्चे का आज डाउट भी आया था, सर मैं साइंस स्ट्रीम से हूँ तो मुझे क्या देखना चाहिए, तो मैंने ना ट्वेल्थ वाले फोल्डर क्लासेस ही बताए हैं, वो आपको क्लास देखनी पड़ेगी पूरी पूरी डिटेल में, उसके बाद फिर आगे फर्दर बढ़ पाएंगे जो भी टाइम है आपके पास अवेलेबल। सर चलिए case number two. Case number two में क्या कहता है सर? एक्सेस एप्लीकेशन को क्या कर दो आप, वापसी मत करो, उसे क्या कर दो, एडजस्ट कर दो। तो हमारी पहली एंट्री जो होगी और वो होगी हमारी bank account debit to share application, ठीक है, टू शेयर एप्लीकेशन। कितने रुपए से होने वाली है पहली एंट्री सर? अगेन आपका ग्यारह हजार, यानी पहली एंट्री ग्यारह से, ये तो बाईस ही रहेगी। फिर share application to equity share capital, अब जो जिसको हम वापसी नहीं करेंगे ना, ये तो बाईस आ जाएगा सर, और ये हम दस हजार से ऊपर लॉ अलाउड ही नहीं करता इशू करना, क्योंकि परमिशन ही दस का लिया है, तो दस हजार से जब अलाउड ही नहीं कर रहा तो ये मैक्सिमम कितना आ जाएगा सर, बीस हजार। बाकी हम इसे एडजस्ट कर देंगे, एक हजार को आगे ले जाएंगे, कितने रुपए, दो रुपए, यानी दो हजार रुपए, कहाँ एडवांस चला जाएगा ये।
एडवांस ऑन अलॉटमेंट दो हजार रुपए। सर ये चला गया एडवांस ऑन अलॉटमेंट दो हजार रुपए। चलिए अगली entry, share allotment to equity share capital. हमने भैया यहां पे share allotment to equity share capital किया और अगली एंट्री अगेन दस हजार से होनी है, दस हजार इंटू में आपका छह रुपए यानी सर साठ हजार होना है। लेकिन अब थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा कि बैंक के अंदर अब साठ हजार थोड़ी आएंगे, कुछ व्यक्ति ऐसे थे जिनके पैसे मैंने दिए नहीं, जिन्होंने एडवांस दे रखा था। तो मैं एडजस्टमेंट अलॉटमेंट का मतलब क्या है कि भाई आप जो पैसे हैं ना एक्स्ट्रा दे रहे हो ना, अब हम आपसे अलॉटमेंट पे आपके पैसे अभी वापसी नहीं देंगे। मान लेते हैं कि आपने, मुझे पता है, सिंपल सा एक एग्जांपल लेते हैं कि आप जो है वो मेरे से, मान लेते हैं कोई एप्पल आप लेते हो मेरे से, डेली कोई फ्रूट लेते हो, ठीक है, और आपने एक दिन मुझे डेली के दो फ्रूट, आप फ्रूट पता नहीं कितना लेना, आपने मुझे चार एप्पल के पैसे दे दिए चार रुपए, और आपको डेली एप्पल लेना ही लेना है, लेकिन मेरी दुकान में बचा हुआ सिर्फ दो एप्पल है, तो मैंने आपको दो एप्पल दिए, इसका मतलब दो सेब दे दिया, मेरे पास आपके पैसे एडवांस रह गए। कितने एडवांस रह गए? दो। अगले दिन फिर आए, आपने बोला भैया चार एप्पल और दो, तो अगली बार फिर से मैं आपसे चार रुपए ना मांग के मैं कितने मांगूंगा आपसे? दो रुपए। समझ रहे हो क्यों दो रुपए मांगूंगा? क्योंकि दो रुपए आपके क्या थे? एडवांस थे। तो सेम इसी तरीके से आपसे मैंने कुछ पैसे एडवांस ले रखे हैं अलॉटमेंट के नाम के, कितने? दो हजार। और अलॉटमेंट पे मैं मांग कितना रहा हूं सर? साठ हजार। तो आप क्या कहोगे सर पहले के दो हजार एडवांस भी तो हमने दे रखे हैं, तो इसका मतलब मैं अब देने वाला हूं कितना? फिफ्टी एट थाउजेंड। और यहां पे हम एंट्री कर देंगे advance on allotment that is two thousand और to share allotment that is sixty thousand rupees. अगली एंट्री, अगली एंट्री बिल्कुल सेम रहने वाली है, same as case number one. मैं करने में ज्यादा टाइम नहीं लगा रहा क्योंकि मुझे तीनों केस करना है, ठीक है। फाइनल कॉल की एंट्री, यहां तक किसी को डाउट है, आप ध्यान से अगर फोकस करना चाहते हैं और देखना चाहते हो तो मेरी बात को ध्यान से देखिएगा। मैं एंट्री को वहां पे अलग कलर में कर देता हूं आपके लिए, सो that आप अच्छे से देख पाए। कौन सा कलर करें ये, एक तो इस एंट्री को थोड़ा गौर से देखिएगा और ठीक है, और एक इस एंट्री को देखिएगा, मेजरली चेंजेस यहां पे देखे गए हैं, और एक इस एंट्री को। केस नंबर टू में तो दो जगह इंपैक्ट आया है इसका, लेकिन केस नंबर वन में सिर्फ एक जगह इंपैक्ट। इसको फोकस करिए, बाकी तो सारा आपका सेम ही है। समझ में आ रहा है आपको बात? कोई दिक्कत है यहाँ तक? यानी सर जब एडवांस होगा तो हमारा एप्लीकेशन रिसीव जब करते हैं वहाँ पे भी एक कुछ माइनस प्लस देखना पड़ेगा, और व्हेन पेमेंट रिसीव करेंगे हम आगे जहाँ के लिए एडवांस है वहाँ के लिए भी हमें देखना पड़ेगा। चलिए सर इसके बाद अगले पॉइंट पे आ जाते हैं हम फटाफट से। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा केस नंबर थ्री। तीनों केस के बाद फिर हम एडवांस केसेस पे जाएँगे। एंट्री क्या होगी हमारी, पहले bank account debit, colour change करते हैं। एंट्री होगी bank account debit to share application. Sir again बाईस हजार रुपए। अब तो आपको पता चल गया होगा कि जितना पहली एंट्री एप्लीकेशन रिसीव से करेंगे हम इन केस ऑफ एडवांस, और बाकी की एंट्री हम किससे करेंगे, इशूड से करेंगे। अगली एंट्री होगी share application to equity share capital, और टू बैंक से पैसे वापस करना है सर, और टू एडवांस भी लेना है हमें, एडवांस ऑन अलॉटमेंट। समझिएगा इसको। देखिए यहाँ पे तो आपके कितने आ जाएँगे सर, बाईस हजार। इक्विटी शेयर में कितने आ जाएँगे, दस हजार गुणा में दो, इससे ऊपर तो हो ही नहीं सकता। दैट इज थर्ड केस कहता है दो सौ शेयर को रिजेक्टेड करें, तो जिसको आपने रिजेक्टेड करे उसके बैंक से पैसे वापस कर दीजिए, यानी दो सौ इंटू में दो, दैट इज आपका चार सौ। और बाकी को हमने एडजस्ट कर लिया टुवर्ड्स अलॉटमेंट, तो आगे का कितने थे हमारे, कितने एक्स्ट्रा थे, हजार, हजार में से कितने को वापसी कर दिए, दो सौ को वापसी कर दिए, तो कितने शेयर के एडजस्ट कर सकते हैं बताइए, आठ सौ का। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सर बाकी एडजस्ट करेंगे, दैट इज एट हंड्रेड इंटू में टू, और वो आ जाएगा हमारा सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज। शायद लाइव वाले बच्चों को कुछ को ना दिख रहा हो तो ये लीजिए, अब दिख जाएगा आपको। कोई डाउट इसमें? अगली एंट्री करते हैं, एक बार मुझे करने दीजिए, फिर फटाफट एक बार क्विकली समझा देंगे सारा। फिर अगली एंट्री क्या होगा हमारा, share allotment to equity share capital, कितने रुपए सर, साठ हजार। कितने रुपए, साठ हजार। लेकिन जब बैंक में पेमेंट लेने आएँगे तो कौन बच्चा बताएगा बैंक में कितना पेमेंट आएगा? बैंक में आना चाहिए हमारा साठ हजार। क्या पूरे साठ हजार आएँगे या कट के आएँगे? कट के आएँगे। बताइए कितना पेमेंट कट के आएगा, दिमाग लगाइए कितने पेमेंट कट के आएगा।
बच्चे कह रहे हैं सर जब 2000 एडवांस था तो अट्ठावन हजार रुपये कॉल करना चाहिए था ना। देखो ग्यारह बारहवीं क्लास के अंदर ऐसे किया जाता था, लेकिन लॉजिकली मैं अभी थोड़ा डिस्कस करूंगा, मैंने कमेंट देख लिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फिर मैं आपको बिल्कुल क्लियर करूंगा कि क्यों मैंने ऐसे किया है। फटाफट से बताइए आप यहाँ, यहाँ पे बताइए कितने पेमेंट आएंगे। सभी ने जवाब दे दिया सर, कितने सर? इसमें से माइनस हो जाएगा जितना एडवांस है, एडवांस कितना है 1600, तो 1600 माइनस कर देंगे तो अट्ठावन चार सौ। एडवांस ऑन अलॉटमेंट कितने 1600, और टू शेयर अलॉटमेंट कितने 60,000, बाकी सेम होगा एज, अरे एट रेट लिख दिया, एज केस नंबर 1। ठीक है, अब एक बच्चे का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, मैं बता देता हूं, जिसको इंपॉर्टेंट लगे रिटेन कर लेगा, जिसको नहीं इंपॉर्टेंट लगता वो छोड़ देगा। मैं एक बड़ी सीधी सी बात पूछता हूं, मान लो मैंने इशू किया, इशू किया 10,000 शेयर, ठीक है, ध्यान देना, और मैं 10 रुपए का इशू कर रहा हूं, तो इसका मतलब सर शेयर कैपिटल जो है वो कितने का होगा, दैट इज 1 लाख। ठीक है, आपके सामने मैं बैलेंस शीट में प्रैक्टिकल बता रहा हूं, कुछ बच्चे ना ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं, हाँ ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा ट्वेल्थ में गलत पढ़ रहे हैं, लेकिन वो कुछ आधे पार्ट कर लेते हैं। तो मेरे हिसाब से सर शेयर होल्डर फंड जो होता है, यानी शेयर कैपिटल जो होना चाहिए बैलेंस शीट में, वो कितना होना चाहिए, 1 लाख रुपए। ठीक है, लेट सपोज एग्जाम्पल के इसको दो टुकड़े में बांट देते हैं, मैंने कर दिया 8 रुपए और 2 रुपए। क्लियर, मैंने क्या कर दिया 8 रुपए और 2 रुपए। साथ के साथ इधर हमारा बैंक में भी पैसा आ जाएगा कितना, सेम 1 लाख रुपए। चलिए अब मैं इसको क्या करूं, जर्नल एंट्री करूं। क्या करूंगा मैं, बैंक से पहले स्टार्ट करता हूं। मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, 5 मिनट में क्लियर हो जाएगा। To share application, that is आपका कितना आ जाएगा, 8 रुपए हमारा एप्लीकेशन का है और 2 रुपए आपका अलॉटमेंट या फाइनल कॉल कह रहे हो। तो सर ये कितना आ जाएगा आपका 80,000, और share allotment application to equity share capital कितने आ जाएंगे, 80,000। उसके बाद देखिए share allotment to equity share capital कितने आ जाएंगे, 80,000 और 80,000। इसके बाद सर बैंक में पेमेंट आ जाएगा to equity share allotment, bank to share allotment. रफली करूंगा, बस आप अमाउंट को फोकस रखिए। हाँ, मैंने गलत लिख दिया है ना, 20 आएगा ना, 20,000 और 20,000।
अब देखिए बैंक बैंक वालों को जोड़ लेते हैं। सर बैंक बैंक वाले में कितने पैसे आए? एक बैंक में ये आया और एक बैंक में आया, तो बैंक एक लाख पूरे हो गए। शेयर कैपिटल जोड़ लेते हैं, एक ये शेयर कैपिटल आया, एक शेयर कैपिटल, इस तरीके से ये एक लाख रुपए हमारे शेयर कैपिटल में बन गया। चलिए अगर मैं यहाँ पे एडवांस लिख दूँ, ठीक है, एक बात समझना, मैंने कहा दस हजार था सर, एट द रेट आपका टेन रुपीज ईच है और एप्लीकेशन रिसीव सपोज करो मैं ग्यारह हजार लिख दूँ, करेक्ट, और आपका रेशो है ये एट और दो का, ठीक है, यही कहानी फिर से लेके चलते हैं। तो हमारे बैंक में कितना पैसा आएगा, और सारा मैं एडजस्ट करने वाला हूं, रिफंड नहीं करूंगा, सारा क्या करूंगा, एडजस्ट करूंगा। तो bank account debit to share application क्या लिखोगे सर आप? Sir bank account debit to share application आप लिखने वाले हो ग्यारह हजार, क्योंकि एप्लीकेशन ये रिसीव है, ग्यारह हजार इंटू एट कितने, एटी एट थाउजेंड। मैंने बोला सारा मैं एडजस्ट करूंगा, और मैंने क्या करा फिर शेयर एप्लीकेशन और to equity share capital, equity share capital में तो अभी भी कितना आएगा अस्सी हजार, और ये कितना है एटी एट थाउजेंड, और टू एडवांस कर दूंगा, एडवांस ऑन अलॉटमेंट कितने कर दिए मैंने, चलो मैं एक बार हाँ एडवांस ऑन अलॉटमेंट कितने कर दिए, आठ हजार, करेक्ट है। अब बच्चे बोलते हैं सर एक काम करिए ना आप, हमने थोड़ा सा शॉर्टकट मारा है, क्या करा है sir, bank account debit, sorry bank से पहले मैं कॉल कर लूं अलॉटमेंट का, share allotment to equity share capital, sir share allotment to equity share capital कितने बोलूं मैं, दस हजार गुना में दो यानी सर बीस हजार। बिल्कुल फोकस करके सीखिएगा। सर एक काम करिए ना, मैंने बोला ठीक है आपको जो समझ रहे हैं ना वही काम कर देते हैं। बैंक टू शेयर अलॉटमेंट कितने आ गए, बैंक टू शेयर अलॉटमेंट में, बैंक टू शेयर अलॉटमेंट में कितने आ गए, कितने, बारह हजार माइनस करके ना बारह हजार। चलिए फोकस करिएगा, ध्यान से सुनिएगा मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं और मैं क्यों करता हूं। अब यहां पे कैपिटल कैपिटल जोड़ो, अब एक बार इस पे आ जाए फिर अगेन, ये बैंक बैंक यहां आ गया, शेयर कैपिटल शेयर कैपिटल यहां आ गया। अब ध्यान से देखना, शेयर एप्लीकेशन यहां पे क्रेडिट और शेयर एप्लीकेशन यहां पे क्रेडिट, कट गया ये, मैं काट दूं इसको। यहां पे देखना शेयर अलॉटमेंट क्या है डेबिट, और यहां शेयर अलॉटमेंट ये भी कट गया, यानी बैलेंस शीट में से वही अमाउंट उठ के आया है जो कि नहीं कटा, सीधी सी बात है। यहां पे काटने की कोशिश करते हैं, यहां पे देखिए बैंक, ठीक है सर, और बैंक को जोड़ लेते हैं, तो बैंक बैंक कितना हो गया ये 88 और ये कितना हो गया 12, यानी बैंक में तो एक लाख पूरा हो रहा है। शेयर कैपिटल को ऐड करते हैं, एक शेयर कैपिटल 80 ये और शेयर कैपिटल ये, ये भी पूरा हो गया। अब काटने की बारी आ गई, आपका शेयर एप्लीकेशन यहां डेबिट और यहां शेयर सॉरी क्रेडिट और यहां डेबिट, ये आपस में क्या हुए कैंसिल आउट। अब आ जाते हैं एडवांस, एडवांस जो है कहीं कैंसिल आउट हो रहा है हमारा, नहीं हो रहा, ये रह गया। शेयर एप्लीकेशन अलॉटमेंट यहां कितने का और यहां कितने का, तो ये कैंसिल आउट होगा क्या? नहीं होगा। अगर मैं कैंसिल करना भी चाहूं तो यहां पे एक्स्ट्रा कितना बच जाएगा हमारा, आठ हजार रुपए बच जाएगा, है ना, बारह और आठ, यानी अल्टीमेटली हमारे दो अकाउंट कैंसिल नहीं हो पाए। ये अकाउंट कैंसिल नहीं हो पाया, ठीक है, समझ में आता है, बैंक में बैलेंस चला गया। दो अकाउंट ऐसे हैं जो कि कैंसिल नहीं हो पाए, वो स्टिल ओपन रह गए। जब मैं इसका लेजर बनाऊंगा ना तो ये लेजर में स्टिल मुझे दिखेगा अलॉटमेंट का पैसा दिखेगा और एडवांस भी दिखेगा। जबकि सच्चाई क्या है, ना तो अब अलॉटमेंट बचा और ना ही मेरे पास क्या बचा, एडवांस बचा। इसलिए मैं क्या करता हूं, उसको टैली करने के लिए मैं यहां पे एक दूसरी एंट्री कर देता हूं। अगर मैं यहां पे एंट्री करता हूं सर शेयर आपका अलॉट, बैंक में पैसा अगर मैं कर दूं ऐसे, मैं ऐसे करूं कि bank account debit thirty, thirty eight नहीं, ट्वेल्व थाउजेंड और एडवांस ऑन अलॉटमेंट कर दूं मैं एट थाउजेंड और टू शेयर अलॉटमेंट अगर मैं कर दूं पूरे बीस हजार, तो आप ध्यान दोगे कि एडवांस यहां पे क्रेडिट है और एडवांस यहां पे डेबिट है। अगर ये एंट्री करते हैं तो ये वाला एडवांस भी यहां से यहां से कैंसिल हो सकता है, समझ रहे हो, यानी इसका तो कोई बता ही नहीं बचा ही। और अब शेयर अलॉटमेंट देखो, ये पूरा कैंसिल आउट हो सकता है यहां से यहां पे, यानी जो एंट्री हमारा बचा हुआ था बैंक वाला बचा हुआ है। तो देखो ये बात ठीक है कि आप चाहो तो ऐसे एंट्री कर सकते हो, लेकिन जो सही तरीका है एंट्री करने का वो ये है, जब जाके आपका बैलेंस शीट या ट्रायल बैलेंस जर्नल से जब लेजर बनाओगे ट्रायल बैलेंस तभी आपका मैच हो पाएगा, नहीं तो एक रेक्टिफाई एंट्री मारना पड़ जाता है सबसे लास्ट में जाके। तो सीधी सी बात है सर, क्या ऐसे करें या ऐसे करें, दोनों कर सकते हैं। एग्जामिनर कई बार आपको बोलेगा open a calls in advance या calls in arrear account, open a calls in advance या कॉल्स इन एरियर अकाउंट, तब तो आपको आपको ऐसे करना होगा। कॉल्स इन एरियर या calls in advance account open करने का मतलब ये नहीं है कि आपको लेजर बनाना है। जब कभी भी लेजर बनाने को आएगा ना तो बोला जाएगा prepare a calls in advance account. तो अगर प्रिपेयर बोला जाए तो आपको इस फॉर्मेट में बनाना है। ओपन करने को कहा जाए तो कहां दिखाना है आपको, journal entry के अंदर दिखाना है। जो भी ये वाला है इसके अंदर आपने कॉल्स इन एडवांस को ओपन कर दिया। Without open a calls in advance account तो आपका ये एंट्री ठीक है। विदाउट ओपन, यहां पे क्या कॉल्स इन एडवांस को मैंने ओपन किया है? नहीं किया है सर, वहां पे मैंने कॉल्स इन एडवांस को ओपन किया है। तो कई बार एग्जामिनर इस तरीके का सवाल पूछ लेता है विदाउट ओपन या विद ओपन। मैं जितने भी सवाल करूंगा मैं अपने आंसर को टैली करने के लिए मैं ये वाला फॉर्मेट फॉलो करूंगा जो कि मैंने यहां पे किया हुआ है। तो अब आपको होपफुली ये क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से करेंगे। सर दस हजार इंटू दो क्यों ग्यारह हजार दो होगा, किस वाले की बात करते हैं, अलॉटमेंट में? नहीं, अलॉटमेंट में नहीं, जैसे कि हमने एक बार एप्लीकेशन पूरा एक बार फटाफट क्विकली देखिए, पहली एंट्री एप्लीकेशन रिसीव से, उसके बाद की एंट्री आपकी जितनी भी होगी, पहली एंट्री का मतलब एप्लीकेशन का, उसके बाद की जितनी भी एंट्री होगी वो किससे होगी सर? वो सारी एंट्री होगी आपकी इशूड से। हम एप्लीकेशन रिसीव से नहीं चल सकते, किससे होगा? इशूड। यहाँ भी देखिए दस हजार है और आने वाली एंट्री ये भी दस हजार और ये भी दस हजार। सेम केस नंबर टू में भी देखिए सेम, पहली एंट्री ग्यारह हजार, एप्लीकेशन बाकी किससे हो रहा है सर? दस हजार। केस नंबर थ्री में भी पहली एंट्री किससे? ग्यारह, बाकी दस। यानी जब ओवर सब्सक्राइब का केस होता है ना, तो पहली जितना एप्लीकेशन रिसीव हुआ है उससे एंट्री करो, एप्लीकेशन वाली बाकी जितना इशूड किया है उससे। अंडर सब्सक्राइब वाले केस में क्या होता है सर? अंडर सब्सक्राइब वाले केस में जितना एप्लीकेशन रिसीव हुआ है सारी एंट्री उसी से करो, इशू का कोई मतलब यहाँ पे नहीं रह जाता। तो ये दो डिफरेंशिएट है जो कि आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे मैंने क्या करा है सर, यहाँ पे एक तो सबसे पहले पहले केस के अंदर सारे पैसे रिफंड कर दिया तो टू बैंक करके हो गया। दूसरे केस के अंदर सारे पैसे एडजस्ट कर दिए तो दो जगह इंपैक्ट आ गया, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तीसरे केस में पार्टली रिफंड और पार्टली एडजस्ट, तो देखो यहाँ पे मैंने क्या करा, पार्टली रिफंड बैंक से हो गया, पार्टली एडजस्ट हो गया, लेकिन अलॉटमेंट के टाइम पे जो एडजस्ट हुआ है सिर्फ उसके पैसे कम करे जाएँगे, ना कि आप आठ सौ रुपए ये चार सौ रुपए भी कम कर दोगे। यहाँ तक बताइए किसी को कोई डाउट? क्लियर है? फिर से एडवांस क्वेश्चन ले कुछ, यहाँ तक हर किसी को क्लियर? कुछ हम एडवांस क्वेश्चन करने जा रहे हैं सर, किसका एडवांस क्वेश्चन करने जा रहे हैं? एडवांस वाले का, जो कि ओवर सब्सक्राइब का। सर ओवर सब्सक्राइब के कुछ एडवांस क्वेश्चन। एडवांस क्या है, बस कॉन्सेप्ट मुझे क्लियर करते जाना है। एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया चैप्टर खत्म हो जाएगा तीन से चार दिन में ये। चलिए सर, मैंने इशूड किए दस हजार और हेयर एप्लीकेशन रिसीव है, मैं ए आर लिख रहा हूं, ठीक है, एप्लीकेशन रिसीव वो है पंद्रह हजार और जो पेबल है दस रुपए, उस दस रुपए पेबल को क्या करना है और कैसे करना है? मैं सिंपली एक रुपए, दो रुपए और सात रुपए करना चाह रहा हूं। एक रुपए, दो रुपए और सात रुपए। चलिए पहली एंट्री, या फिर मैं दो केस बनाऊंगा इसमें भी, मैं कर देता हूं तीन रुपए एक रुपए, ठीक है, और इसको कर देते हैं हम छह रुपए। पहली एंट्री क्या होगा, bank account debit to share application. चलिए सर बताइए, bank account to share application कितने रुपए आएंगे? एप्लीकेशन रिसीव से, दैट इज आपका 15 के मल्टीप्लाई बाय तीन, कितने आ गए? 45। सवाल में एक लाइन मैंने लिख दिया, एडवांस अमाउंट या excess application adjust towards on allotment, ये लाइन लिखा, एडजस्ट टुवर्ड ऑन अलॉटमेंट, ये लिखा मैंने। अगली एंट्री क्या करेंगे हम, share, share application to equity share capital और टू, चलिए सर शेयर एप्लीकेशन कितने आएंगे, 45, इक्विटी शेयर कैपिटल कितने आएंगे, हम कितने से कर सकते हैं इसको, 10,000 इंटू में 3, दैट इज 30,000, ठीक है। मैंने आगे करा क्योंकि पैसे एडजस्ट करने कहां पे, अलॉटमेंट पे। अब एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे बताइएगा, अलॉटमेंट पे मैं टोटल कितना अमाउंट मांग सकता हूं, 10,000 गुणा में यानी 10,000। पहले ये बात समझ में आया कि अलॉटमेंट पे मैं कितने रुपए मांग सकता हूं, क्योंकि अलॉटमेंट कितने रुपए का है, एक रुपए का, नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, 10। मैं बोलूंगा भैया 10,000 के हिसाब से एक। लेकिन यहां एडवांस देखा जाए तो सर एडवांस तो अगर मैं लिखूं यहां पे एडवांस ऑन अलॉटमेंट, अगर मैं यहां पे लिखूं 15,000 तो सर ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि सर अलॉटमेंट पे तो 10 से ज्यादा मांग ही नहीं सकते, और आपके एडवांस कितने आ रहे हैं अलॉटमेंट पे, 15,000 का एडवांस कितना आ रहा है, समझ रहे हो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं? इसका मतलब सर वेरी वेरी सिंपल, यानी जो ये हमारा है अलॉटमेंट पे एडवांस सारा नहीं जाएगा। अब यहां पे दो सिचुएशन बनते हैं। नंबर वन सिचुएशन ये बनता है कि हम बाकी के पैसे उसके रिफंड कर दे जितने एक्स्ट्रा बन रहे हैं अलॉटमेंट के बाद, या दूसरा उसको हम फर्दर कहां ले जाएं, आगे कॉल के ऊपर। तो मैं यहां पे नोट देके कॉल पे ले जाऊंगा, और यहां पे क्वेश्चन में मैं लिख भी देता हूं and balance ऑन कॉल, ये लिख दिया मैंने वर्डिक। अब देखिए पता ही क्या होगा, आप कैलकुलेशन, ये कैलकुलेशन कैसे समझ में आएगा आपको, मैं ट्रिक भी बताऊंगा और सोचने का तरीका भी मैं बताऊंगा। तो advance allotment, advance allotment, sir advance allotment कितना होगा? सर हम एक रुपए से ज्यादा ले ही नहीं सकते, दैट इज टेन थाउजेंड, जबकि हमें तीन रुपए मिला हुआ है। सॉरी मैंने यहां ज्यादा लिख दिया, यहां लिखेंगे हम एडवांस अलॉटमेंट सिर्फ लिखेंगे दस हजार, इंटू नहीं करना हमें, सिर्फ दस हजार। और to calls in advance, calls in advance, calls in advance क्या होगा हमारा सर, बाकी जो बच गए, यानी तब जाके आप देखो डेबिट क्रेडिट क्या हो पाएगा, टैली हो पाएगा, ध्यान रखना। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर ये क्यों नहीं आप कॉल्स इन एडवांस सीधा पंद्रह हजार रुपए लिख के खत्म करें, कर सकते हो, दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो कॉल पे भी चला जाएगा और अलॉटमेंट पे भी चला जाएगा, लेकिन वो कैलकुलेशन हमारा आगे थोड़ा सा बिगड़ जाता है, इसलिए मैं अलग अलग करूंगा। सर आपको कैसे पता चला कि ये सिचुएशन होने वाला है? देखो एप्लीकेशन का अमाउंट तीन, उसका अगला अमाउंट और डिफरेंस इसके बीच का भी ज्यादा है, अप्लाई और अलॉटेड का बीच का डिफरेंस भी क्या है। तो जब कभी भी अप्लाई और अप्लाई अलॉटेड, मैंने गलत शब्द यूज कर लिया, बाद में बताएंगे, जब एप्लीकेशन रिसीव और ऑफर पब्लिक दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो ज्यादा होगा, सर कितना ज्यादा, अप्रॉक्स फिफ्टी परसेंट, और एप्लीकेशन का अमाउंट ह्यूज है और उससे आगे वाले का अमाउंट कम है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, ये पैसा जो है वो अलॉटमेंट तक ना रुक के उससे आगे भी एडवांस चला जाएगा। इसका मतलब सर प्रूफ कर सकते हो क्या? बिल्कुल प्रूफ कर सकते हैं। मान लो दस रुपए में मैं यहां पे रखता हूं कितना, एक रुपए, और यहां पे रखता हूं मैं छह रुपए, और यहां पे रखता हूं मैं कितने, तीन रुपए। अब इसकी पहली एंट्री तो यही रहने वाली है सर। सेकंड एंट्री पे आ जाए हम। सेकंड एंट्री क्या होगा हमारा, share application to equity share capital, और अगली बात करें तो टू एडवांस ऑन अलॉटमेंट। एक बार मन में सोचो मैं एडवांस कितना ले सकता हूं इस केस के हिसाब से, तो मन में सोचोगे तो सर हमारे शेयर हैं दस हजार और टोटल पैसा कितना आएगा छह के हिसाब से, यानी सर साठ हजार आ सकते हैं। लेकिन इसका एडवांस बन कितना रहा है सर? एडवांस तो इसने सिर्फ यहां के हिसाब से ही दिया होगा, तो पांच हजार शेयर ही तो एक्स्ट्रा थे, तो एडवांस बन कितना रहा है पांच हजार, जबकि अलॉटमेंट पे कॉलिंग कितनी की हो सकती है साठ हजार के। अलॉटमेंट का पैसा कितना लेना चाहिए मुझे साठ हजार, और उसके एडवांस कितने बन रहे हैं पांच हजार। तो क्या ये एडवांस अलॉटमेंट पे जाएगा पांच हजार, पंद्रह हजार रुपए, नहीं सॉरी पांच हजार रुपए, और बाकी यहां पे कितना जाएगा सर, मैंने पहला एग्जांपल ले लिया। यहाँ पे कितने जाएंगे आपके? पंद्रह हजार, और यहाँ पे कितने जाएंगे आपके? दस हजार। क्या अलॉटमेंट के बाद भी इसका अलॉटमेंट क्या पूरा दे पाएगा या इस पैसे से नहीं दे पाएगा, इसको और भी बाद में देने पड़ेंगे। सर ऐसा यहां पे क्यों नहीं हुआ, यहां क्यों हुआ? यहां पे देखो एडवांस के बीच का गैप जो है ज्यादा है और प्लस यहां पे पहला छोटा अमाउंट है और अगला बड़ा अमाउंट है। यानी सर अगर पहला बड़ा अमाउंट हो और अगला छोटा अमाउंट हो और एप्लीकेशन के बीच का डिफरेंस हो, तब ये सिचुएशन हमारे पास आ जाता है कि एडवांस पैसा अलॉटमेंट को भी क्या कर जाता है, क्रॉस कर जाता है। ये पता लगाने का एक तरीका है सिंपल सा, नहीं तो आपको पूरा कैलकुलेशन करके एक बार देखना होगा। बात बाकी आप अगर इसमें क्या करते हो, यहाँ पे आपने सीधा कॉल्स एडवांस में सारा पैसा डाल दिया और उसके हिसाब से आगे कर दिया, जर्नल एंट्री आपकी पूरी मैच रहेगी, लेकिन एग्जामिनर मार्क्स काट लेगा वहां पे, क्योंकि आप सब पैसे कहां एडजस्ट कर दोगे जाके अलॉटमेंट पे। और अलॉटमेंट पे एक बड़ी दिक्कत भी आ जाएगी, आपका नेगेटिव में आ जाएगा अलॉटमेंट। सोचो मैं यहाँ पूरा अलॉटमेंट कितना डाल दूं, पंद्रह का डाल दूं, सोचो एक बार को, और अगली एंट्री करूंगा मैं क्या, शेयर अलॉटमेंट इस वाले केस के हिसाब से टू इक्विटी शेयर कैपिटल कितना करूंगा, दस, और अगली एंट्री करूंगा बैंक में तो कुछ पैसा ही नहीं है, बल्कि किसमें चला जाएगा, ये माइनस में चला जाएगा। समझ रहे हो आप, कैलकुलेशन माइंड में करते जाओ। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये थोड़ा सा मैं इसलिए लेके चल रहा हूं, किसी को डाउट है तो बताइए यहां तक, फिर हम आगे चलें इसको। किसी को डाउट है क्या? यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है ना मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं? यानी सर एडवांस का मतलब सिर्फ अलॉटमेंट तक एडवांस नहीं जाता, उससे कहीं आगे भी जा सकता है। अगर मैं इसमें एक लाइन ऐड कर दूं कि balance amount should be refunded, तो यहां पे जहां पे कॉल्स इन एडवांस पांच हजार लिखा है वहां पे हम क्या लिखेंगे, बैंक कर देंगे रिफंड। सर अगली एंट्री कर देता हूं इसका, तो ये पार्ट भी हमारा हो जाएगा खत्म। अगली एंट्री सर, नेक्स्ट एंट्री क्या होगा हमारा, share allotment to equity share capital कितने होंगे सर, दैट इज टेन थाउजेंड, है ना, क्योंकि रुपया और नंबर ऑफ शेयर दस, अब एप्लीकेशन रिसीव से कुछ भी नहीं होगा, तो ये आ गया हमारा टेन थाउजेंड। और फिर क्या बैंक में कितने पैसे आएंगे बताओ, बैंक टू शेयर कुछ भी नहीं आएगा, ये तो सारा ही एडवांस है, है ना। तो यहां पे अब मैं जो एंट्री करने वाला हूं देखिए ध्यान से, ऑल्दो आप कोई एंट्री नहीं करो तब भी चलेगा। बैंक कितने पैसे चाहिए थे, दस, एडवांस कितने आ गए दस, तो बैंक में कितने आ गए जीरो। अब एडवांस अलॉटमेंट आ जाएगा, एडवांस अलॉटमेंट कितने आ गए दस, और टू शेयर अलॉटमेंट पूरे। अब जो बच्चा ऐसा डायरेक्ट कर दो ना, क्यों ऐसा दिमाग इसमें लगा रहे हो, तो उस केस में ना हमारा अलॉटमेंट पूरा का पूरा क्रेडिट यहां पे, डेबिट यहां पे पेंडिंग रह जाता, जो कट नहीं पाता हमारा। अगली एंट्री किसकी करेंगे sir, share Final call account debit to equity share capital. कितने रुपए सर बताओ सर? दस हजार इंटू में छह, दैट इज साठ हजार। इसके बाद अगली एंट्री हम क्या करने वाले हैं, बैंक में पैसा। जब हम बैंक में पैसा लेने जाएंगे तो बैंक में पूरे पैसे थोड़ी ना आएंगे, साठ हजार और जो एडवांस है वो माइनस हो जाएगा, तो एडवांस कितना है यहाँ पे पांच हजार। मैं इसलिए इसको सेपरेट कर रहा हूं ताकि मुझे कैलकुलेशन करने में ना इजी रहे। ये वाला अलॉटमेंट पे चला जाएगा और ये कहाँ चला जाएगा हमारा अगले पे चला जाएगा। तो ये आ जाएगा पांच हजार माइनस करते ही आपका पचपन हजार रुपए। और कॉल्स इन एडवांस कितने, पांच हजार और टू शेयर फाइनल कॉल। और एक बात का आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा। अगर आपने यहां एडवांस ऑन अलॉटमेंट लिखा है तो यहां पे भी आपको लिखना होगा एडवांस ऑन अलॉटमेंट। अगर यहां पे आपने लिखा है अलॉटमेंट एडवांस, जो भी यहां शब्द लिखोगे वही वहां लिखना होगा आपको, तभी कैंसिल आउट होता है टेक्निकली। बाकी पेपर के पर्पज से एग्जामिनर जाने दे सकता है कि चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। मान लो मैंने यहां लिखा क्या, एडवांस ऑन अलॉटमेंट, यहां पे लिख दिया अलॉटमेंट ऑन एडवांस, तो दोनों अकाउंट अलग अलग है। यहां पे आप अगर ट्रायल बैलेंस बनाया होगा तो राम का अलग अकाउंट बनता है और रामा का अलग अकाउंट बनता है, दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो अगर मैं कॉल्स इन अलॉटमेंट एडवांस कर दूं, एडवांस अलॉटमेंट, दोनों शब्द अलग हो जाएगा और दोनों का लेजर अलग हो जाएगा और लास्ट में मैच नहीं होगा वहां पे। तो इसलिए इसका ध्यान रखें टेक्निकली कि आप ऐसे, बाकी आप exam में कर भी देते हैं ना एडवांस या एडवांस अलॉटमेंट, तो एग्जामिनर इग्नोर कर देता है, चलता है। तो यहां तक बताइए, इसमें कोई डाउट है तो बताइए, बताइए कोई डाउट क्लियर है यहां तक? अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पे डिस्कस कर लेते हैं। एक कंपनी है और कंपनी ना अपने शेयर का फेस वैल्यू रखती है। शेयर का क्या रखती है, फेस वैल्यू। और जनरली कंपनी अपने शेयर का वैल्यू दस रुपए रखती है, एक रुपए रखती है या सौ रुपए रखती है, जो भी व्हाटएवर कंपनी की इच्छा है और जो उसके मन में है वो रख रहा है। और ज्यादा से ज्यादा कंपनी का फेस वैल्यू एक ही रहता है, दस रुपए। आपने सवाल भी इसलिए जितने ज्यादा से ज्यादा किए होंगे वो कौन से किए होंगे सर, दस रुपए वाला। कंपनी एक शेयर का प्राइस दस रुपए, लेकिन आप शेयर मार्केट में जाओ तो मैं आपको किसी का भी शेयर का प्राइस याद हो तो शायद जैसे मैं बात करूँ एसबीआई का तो इसका शेयर का प्राइस है छह सौ रुपए। रिलायंस का मैं एक बार दिखाई देता हूँ ताकि आपको विश्वास भी हो जाए। एसबीआई का प्राइस देख रहे थे ना, एसबीआई शेयर प्राइस आ गया, आ गया, ये देखिए पाँच सौ चौरानवे रुपए का प्राइस है, यानी 600 के अप्रॉक्स, वो घटता बढ़ता रहता है, ठीक है। और भी देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो, ऑल्दो किसका देखना है और देख लेते हैं किसी नामी कंपनी जो आपको पता हो, क्या है, रिलायंस का है ना, रिलायंस शेयर प्राइस सर पच्चीस सौ, चौबीस सौ पिछहत्तर, यानी आज इक्यावन रुपए तो नीचे आ गया, शायद शेयर बाजार नीचे रहा होगा तो इसलिए इसका पच्चीस सौ रुपए। यानी सर एक बात तो इससे आपको समझ में आ गया कि शेयर का प्राइस तो 600 और 700 भी है, लेकिन आप तो कहते हो दस रुपए। हमें अगर आज रिलायंस का शेयर खरीदना है तो कितने का खरीदना पड़ेगा, लगभग पच्चीस सौ। एसबीआई का खरीदना है तो कितने का खरीदना पड़ेगा, लेकिन सर फेस वैल्यू तो कितना है, दस है। समझ में आई बात। और मैं ये कहता हूं कि ये आज 600 है, हो सकता है कल के दिन ये 400 हो जाए, हो सकता है ये कल के दिन एक हजार रुपए हो जाए, ये भी पॉसिबल है। एसबीआई का शेयर मैंने साठ रुपए भी देखा हुआ है और आज मैं 600 भी देख रहा हूं। रिलायंस का शेयर मैंने 500 भी देखा हुआ है, आज मैं 2500 भी देख रहा हूं। तो ये शेयर मार्केट का फ्लक्चुएशन होता रहता है। सर बताना क्या चाहते हैं आप, टोटल मिला के ये बताइए। मैं ये कहना चाहता हूं कि कंपनी अपने जो शेयर्स का प्राइस है ना खुद डिसाइड करता है। शेयर का प्राइस कंपनी खुद डिसाइड करता है कि मेरे शेयर का प्राइस एज पर वैल्यूएशन कितना होना चाहिए। वैल्यूएशन का मतलब क्या होता है सर, मान लेते हैं मेरा एसेट्स है पांच करोड़ या पचास लाख रुपए का और नंबर ऑफ इक्विटी है मेरा जो मान लेते हैं वो है मेरा एक हजार रुपए का। तो अगर मेरा पचास आज मैं कंपनी बर्बाद भी हो जाऊं तो पचास लाख रुपए का एसेट्स है और एक हजार लोगों में बट जाएगा, ये यही होगा। ऑनर कौन होते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर, बच जाएगा। तो एक शेयर होल्डर के हिस्से में कितना जाएगा, मोटा मोटी देखें तो पांच सौ रुपए, पांच सौ जाएगा, पांच हजार जाएगा, पांच सौ रुपए कितना जाएगा। यानी मैं आज बर्बाद भी हो जाऊं, मैं कंपनी बंद भी कर दूं तो आपको पांच सौ रुपए तो मिलना तय है। तो मेरे शेयर का वैल्यू जो डिसाइड होना चाहिए कितना होना चाहिए, 500 से नीचे मैं बेचूंगा ही नहीं। तो जब आप एज एन इन्वेस्टर कंपनी में इन्वेस्ट करोगे, मैं बोलूंगा भैया मेरा शेयर का फेस वैल्यू 10 है लेकिन मैं बेचूंगा आपको 400 रुपए में। मेरा शेयर का प्राइस कितना है, फेस वैल्यू 10, बेचूंगा 400 में। आप कैलकुलेशन करोगे भाई कंपनी डूब जाए, आप बहुत बुरा बुरा सोचोगे कंपनी के बारे में, तब भी आपको कितना मिल जाएगा, पाँच सौ रुपए तो आपके जेब में आ ही जाएँगे। लेकिन कंपनी कितने में ऑफ़र कर रहा है? चार सौ। तो आप अंदाज़ा लगाओगे कंपनी कम वैल्यूएशन पे शेयर को ऑफ़र कर रहा है तो ले लो। ये कंपनी आगे जाएगा। तो इस तरीके से कुछ डिसीज़न लिए जाते हैं। कभी भी फेस वैल्यू पे नहीं किया जाता इशू। और कई बार कंपनी की रेपुटेशन ही इतनी नहीं है। मान लेते हैं कि नंबर ऑफ़ शेयर्स भी कितने हैं सर इसके? पचास, पाँच लाख हैं। तो एक शेयर का प्राइस क्या हुआ? दस रुपए। वैल्यूएशन में आपको कितना मिल रहा है? दस रुपए। और आप आगे चल के अगर उससे लेना भी चाहते हो तो आप बीस रुपए में बेचेगा तो नहीं लोगे। यानी सर, मैं सिंपल सी बात आपको यह बताना चाहता हूँ कि company can be share issue more than the face value और वो उसके वैल्यूएशन पे डिपेंड करता है। तो कंपनी ना जब आपका सिक्योरिटी प्रीमियम सिक्योरिटी प्रीमियम का मतलब होता है, प्रीमियम का मतलब क्या होता है? एक्स्ट्रा कि when company issue share more than face value, more than face value, तो उसे बोलते हैं प्रीमियम। तो क्या सर कंपनी डिस्काउंट पे भी इशू कर सकता है शेयर? यानी 10 का शेयर है और उसका वैल्यूएशन डिक्रीज हो रहा है तो क्या वो आठ रुपए पे करेगा? तो गवर्नमेंट ने पहले ये था, अब गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया है। बोला कि कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो अपने शेयर्स को शेयर बाज़ार में लाने के लिए सस्ते में पब्लिक को दे, और जो अनएजुकेटेड इन्वेस्टर है वो शायद इस सस्ते वाले शेयर को खरीदने में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाए और उनका पैसा बर्बाद हो जाए। तो लॉ ने इसको मना कर दिया कि भैया आप कभी भी शेयर्स को सस्ते में इशू नहीं कर सकते फेस वैल्यू से, और फेस वैल्यू से सस्ते को बोला जाता है डिस्काउंट। यानी फेस वैल्यू से ऊपर होगा तो क्या होगा? प्रीमियम। फेस वैल्यू से नीचे होगा तो क्या होगा? डिस्काउंट। दस वाला शेयर है, मैं बोलता हूँ मैं तो पंद्रह का बेचूँगा, तो किस पे बेच रहा हूँ? एट प्रीमियम। दस वाला शेयर है, मैं बोलता हूँ आठ रुपए का, तो ये डिस्काउंट है, लेकिन मैं कर ही नहीं सकता ये। समझ रहे हो बात? ये मैं कर ही नहीं सकता। तो इसका मतलब सर मैं क्या दस रुपए वाले फेस वैल्यू के लिए क्या मैं एक हज़ार का बेच सकता हूँ शेयर? बिल्कुल एक हज़ार का बेच सकते हैं। मैं सिंपल सी बात करूँ ना तो दस रुपए वाला शेयर ना पचास हज़ार रुपए का भी बेच सकते हो, आपकी इच्छा है। सर ऐसा कोई शेयर है क्या पचास हज़ार? इंटरेस्टिंग है, मैं दिखा देता हूँ आपको। एक सबसे बड़ा जो शेयर मैंने 2008 में लिया था, इसे छह हज़ार रुपए का एक शेयर, एम आर एफ 2008 में लिया था, आज देखिए कितने का है ये एक शेयर का प्राइस।
तो 2008 में था ये 6000 रुपए का। आज इसका प्राइस है एक शेयर का कितना? नब्बे हजार रुपए। सिर्फ एक शेयर का प्राइस है नब्बे। आप ज्यादा डिटेल में जाएंगे ना तो इसका फेस वैल्यू आपको एक रुपए मिलेगा, एक या दस रुपए होगा मेरे ख्याल इसका फेस वैल्यू, मैंने देखा नहीं है। तो आपका शेयर का प्राइस कितना हो सकता है? नो लिमिट सर, कोई लिमिट नहीं है। तो मैं बस ये समझाना चाहता हूं कि प्रीमियम का कितना आगे तक जाएंगे कोई लिमिट नहीं है। कंपनी कहती है सर, कंपनी कहती है भाई, सॉरी लॉ क्या कहता है? लॉ कहता है भाई कंपनी, लॉ कहता है कि कंपनी तुम अपने शेयर को इशू करो। और जब कंपनी ने पूछा भैया कितने का इशू करें, तो लॉ मेकर ने कहा भैया दस रुपए से ऊपर पे तुम्हारी मर्जी है तो करो, लेकिन नीचे मत कर देना। कंपनी ने पूछा सर दस रुपए से ऊपर कितना? बोला तुम्हारी इच्छा है, दस का सामान आप ग्यारह में बेचो, दस का सामान आप हजार में बेचो, दस का सामान आप कितने का बेचो, पचास हजार में बेचो, ये तुम्हारी इच्छा है सर, ये तुम्हारी इच्छा है जितने का भी बेचो। मतलब सर हम दस रुपए का सामान अनलिमिटेड रुपए में इशू कर सकते हैं। लॉ मेकर यानी गवर्नमेंट ने बोला जी सर आप इसे अनलिमिटेड में इशू कर सकते हो, लेकिन एक बात का ख्याल रखना, एक बात का ध्यान रखना कि दस रुपए का सामान अगर आप पंद्रह रुपए में बेच रहे हो ना, तो आपने शेयर होल्डर से एक्स्ट्रा कितना लिया? पांच रुपए। आप ऐसा क्यों कर रहे हो, एक्स्ट्रा पांच रुपए ले रहे हो? उसने बोला हमें कंपनी के ग्रोथ एक्सपेंशन के लिए जरूरत है इसलिए ले रहे हैं, या हमारी मर्जी है इसलिए ले रहे हैं। लॉ मेकर कहता है कि आप दस रुपए को तो यूज कर सकते हो और ये आपके मन के ऊपर डिपेंड है कहां करोगे, और ये हमारे मन के ऊपर है आप कहां करोगे। यानी ये जो एक्स्ट्रा पैसे ले रहे हो ना, इसको यूज करने के लिए आपको परमिशन लेना पड़ेगा किससे सर? लॉ से। इसको यूज करने के लिए परमिशन लेना पड़ेगा किससे? यानी share can be issue at par और share can be issue at premium, और प्रीमियम के केस में कितना होगा? प्रीमियम के केस में कितना होगा? यार आपको शेयर खरीदने की पड़ी हुई है अभी, यहां देख लो शेयर का चल रहा है।
शेयर का नाम भी बता दो, मार्केट में इन्वेस्ट भी समझा दो। इनकी अपनी कहानी चल रही है यहाँ तो। भाई आप ग्रुप में बातें कम किया करो। तो मेरा क्या कहना है कि बड़ी सिंपल सी बात है कि शेयर को जो इशू है ना वो फेस वैल्यू से ऊपर पे कर सकते हैं, जिसको हम क्या बोलेंगे, प्रीमियम पे। अब ये प्रीमियम यानी मैंने क्या समझाया अभी कि आप दस रुपए वाले शेयर को आप पंद्रह में बेच सकते हो, और जो आपने एक्स्ट्रा लिया है, जो आपने एक्स्ट्रा लिया है वो कितना एक्स्ट्रा लिया है, पांच रुपए। इस पांच रुपए को हम बोलेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम। और ये पांच रुपए आपके बैंक खाते में जरूर आएंगे, लेकिन आप इस पांच रुपए का इस्तेमाल नहीं कर सकते, लॉ मेकर ये कहता है। तो इसका मतलब सर इस पैसे को लेने का फायदा क्या हुआ जब हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते? लॉ मेकर कहता है कि इसको इस्तेमाल करने के लिए मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक सेक्शन लिखता हुआ जाता हूं, सेक्शन 52 सबसेक्शन 2, सेक्शन 52 सबसेक्शन 2, मैंने कुछ जगह परमिशन दे रखी है, अगर आपको ये खर्चने हैं पैसे पांच रुपए तो जहां पे मैंने बताया हुआ है उन्हीं जगहों पे आप खर्च कर सकते हो, उसके अलावा कहीं भी नहीं खर्च कर सकते। अगर आपको इसके अलावा कहीं भी खर्च करना है तो कानून कहता है, लॉ कहता है, गवर्नमेंट कहता है, पहले मेरे पास एप्लीकेशन दीजिए, मुझे बताइए कि इसके अलावा आप कहां खर्च कर रहे हैं और क्यों खर्च कर रहे हैं, और मैं अगर इससे सहमत होऊंगा तो मैं आपको परमिशन अलाउड करूंगा, अदरवाइज नहीं अलाउड करूंगा। तो वो कौन-कौन से जगह पे बोला? पहला पॉइंट बोला fully paid, fully paid bonus issue. दूसरा पॉइंट बोला राइट ऑफ या रिटर्न ऑफ प्रिलिमिनरी एक्सपेंस और अंडरराइटर कमीशन। तीसरा point redemption ऑफ डिबेंचर। चौथा point, security premium payment on redemption of debenture, मैं डिबेंचर को शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, पीएसएच कर दिया मैंने, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। पांचवा पॉइंट बोला buyback, buyback of share. बोला भाई ले, मैंने तेरे को पांच पॉइंट बता दिया है, इस पांच पॉइंट पे तू खर्च कर ले और इसके अलावा कहीं खर्च करने से पहले मेरे से परमिशन और मेरी सहमति बनी तो खर्च कर पाएगा या तो नहीं कर पाएगा। पहला पॉइंट लिखा बोनस शेयर। बोनस शेयर मतलब तू अपने शेयर होल्डर से एक्स्ट्रा पैसा ले रहा है ना, और उसी को तू फ्री में और भी शेयर देना चाहते हो तो अलाउड है, इसमें से ही आप खर्च कर लो। दूसरा कहता है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस या फिर अंडरराइटर कमीशन। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कौन से होते हैं? बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले जो खर्चे होते हैं उसे बोलते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। सवाल आता है सर बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले कोई ख-, क्यों खर्चा करेगा? आपको याद होगा मेरी कंपनी को रजिस्ट्रेशन करने से पहले मैंने कुछ डॉक्यूमेंट बनाए थे, याद होगा क्या डॉक्यूमेंट बनाए थे? ये सारे डॉक्यूमेंट, इसके क्या पैसे नहीं लगे होंगे? लगे होंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट बना के आरओसी को पास जमा के आरओसी ने बोला जा तेरी कंपनी रजिस्टर्ड नहीं होगा। कंपनी तो बनानी, लेकिन खर्चा हो गया। तो ऐसे खर्चे को बोलते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, यानी कंपनी बनने से पहले। अगर आरओसी बोल भी देता है कि तेरी कंपनी बन गया, तो एक महीने बाद बोल रहा है ना तेरी कंपनी बनी, एक महीने पहले तो हम खर्चा करके बैठ गए। तो ऐसे खर्चे को क्या बोलते हैं हम? Preliminary expense. Sir underwriter commission क्या होता है? एक यहाँ पे डर मैंने बताया था, और डर ये था सर 90%, अगर 90% से कम आप अपने शेयर बेचोगे तो ऐसे सिचुएशन में आपकी कंपनी का शेयर इशू नहीं होगा। तो हम क्या करते हैं, एक ठेकेदार ढूंढते हैं, कोई मेरा शेयर बिकवाने का ठेका ले लो। और क्यों मैं ठेकेदार ढूंढ रहा हूं? ताकि मेरा सारा शेयर बिक जाए। मैंने ठेकेदार को बोला भाई मेरी कंपनी के शेयर बेचेगा? उसने बोला हाँ बेचूंगा, मैं 1% कमीशन लूंगा। मैंने बोला ठीक है भाई तेरे को 1% कमीशन है, जा मेरी कंपनी के 5 लाख शेयर बेच दे। ठेकेदार वापस आता है और बोलता है सर आपकी कंपनी के शेयर तो बड़े घटिया निकले, 5 लाख क्या 5000 शेयर भी नहीं बिके। मैं बोलूंगा भैया तूने गारंटी लिया था पूरे शेयर बिकवाएगा, अब तेरी जिम्मेदारी है तू खरीद और मुझे तो पूरे पैसे दे, मैं तो जाके गवर्नमेंट को बोल रहा हूं मेरे 5 लाख शेयर पूरे बिक गए और 1% के हिसाब से कमीशन पकड़। तो जो ठेकेदार मेरी कंपनी के शेयर को बिकवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है उसको बोलते हैं अंडर राइटर। और ये ठेकेदार बैंक होते हैं बेसिकली, जैसे कि आपका आईसीआईसीआई बैंक है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, एसबीआई, सभी बैंक इस तरीके का काम करती है। उनका काम ही इस बेस पे चलता है, कमीशन के बेस पे। उनके पास इतना सारा पैसा होता है कि कभी शेयर ना बेच पाए तो वो क्या करते हैं कि वो अपने तरफ से पैसे दे देते हैं, हालांकि शेयर लगभग लगभग सभी बिक जाता है। तो उसको क्या बोलते हैं सर? Underwriter commission.
तीसरा पॉइंट है redemption of debenture. Redemption of debenture का मतलब क्या है? हम आपसे पैसे दो वे में ले सकते हैं। एक तो हम आपसे शेयर इशू करके पैसे ले सकते हैं जिसको जिंदगी भर नहीं लौटाना। दूसरा कर्जे के रूप में ले सकते हैं जिसे बोलते हैं डिबेंचर या बॉन्ड। गवर्नमेंट कहता है जब तुम्हें कर्जा लोगे ना किसी से, तो अगर उससे आप ये बोलोगे ना तुम्हारा कर्जा जिंदगी भर नहीं लौटाएँगे तो तुम्हें कभी देगा नहीं वो। तो इसलिए हम एक रूल बना रहे हैं, जब कभी भी किसी से कर्जा लो तो आपको 20 साल से पहले पहले उसके पैसे लौटाने होंगे। तो जब मैंने आपसे कर्जा लिया तो मैं बोलूँगा इशू ऑफ डिबेंचर, और जैसे ही आपके पैसे मैं लौटाने के लिए जाऊँगा तो उसे बोलूँगा रिडम्पशन ऑफ। तो रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर जब करोगे तो पैसा चाहिए ना आपको, तो ये पांच रुपए का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने पांच रुपए एग्जाम्पल लिया, ये 500 करोड़ भी हो सकता है। उसके बाद क्या कहता है, security premium payment on redemption of debenture. मैंने आपसे सौ रुपए उधार लिए और मैंने बोला मैं एक सौ पांच रुपए रिटर्न करूँगा, यानी अब मैं आपको प्रीमियम वापसी कर रहा हूँ डिबेंचर होल्डर का, तो उस प्रीमियम को पेमेंट करने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाय बैक ऑफ शेयर्स, मेरे मार्केट के अंदर शेयर्स पड़े हुए हैं और मैं चाहता हूं अपने शेयर को मैं खुद ही खरीद लूँ। लॉ के हिसाब से ये हमारा नहीं होता, हम खरीद नहीं सकते, लेकिन हम चाहते हैं कि हम खुद ही खरीद लें, तो कुछ एक्सेप्शन केस में खरीदा जा सकता है, उसे बोलते हैं बाय बैक ऑफ शेयर। और मजे की बात है, जितने भी ये शेयर, जितने भी ये टॉपिक्स देख रहे हो ना, ये सारे आपके bcom सेकंड ईयर का जो फोर्थ सेमेस्टर में सारे एक अलग अलग चैप्टर बनेंगे और हर किसी में से एक एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। बोनस शेयर आपका अलग चैप्टर है sir, security premium redemption of preference share अलग चैप्टर है, बाय बैक आपका अलग चैप्टर है, और आपका रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर एक अलग चैप्टर है। ये अभी कुछ टाइम के बाद ये सारे चैप्टर में कन्वर्ट हो जाएँगे और पूरा पूरा चैप्टर आपको करना पड़ेगा, तो वहाँ पे भी आपको ध्यान रखना होगा। सर रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर एक बार फिर से बता दो। रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर होता है जब कभी भी मैं, अब डिबेंचर वाला चैप्टर आएगा तो बहुत क्लियर हो जाएगा, मैं आपसे पैसे उधार माँगता हूँ, उधार माँगता हूँ और आपने मुझे उधार दिया और एक परसेंटेज पे दिया और मैंने एक कोई डॉक्यूमेंट दे दिया तो उसे बोलेंगे डिबेंचर मैंने इशू कर दिया, और जब मैं आपके पैसे लौटाऊँगा तो वो कागज मैं आपसे ले लूँगा, तो जब कागज लेंगे तो क्या बोलेंगे, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर हो गया। यहाँ कोई दिक्कत यहाँ तक बताइए, यहाँ तक कोई परेशानी नहीं? तो सर हमने क्या क्या कर लिया आज की क्लास में, एक बार फटाफट से देख लेते हैं आज की क्लास में क्या क्या कर लिया है, क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। सर हमने आज अंडर सब्सक्राइब का केस देख लिया। अंडर सब्सक्राइब का मतलब क्या है, जितने का शेयर इशू हमने किया था उससे कम एप्लीकेशन रिसीव हुए। मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितना होता है सर, 90%। इसके बाद हमने ओवर सब्सक्राइब के तीन केसेस देख लिए, जब सारे पैसे हम रिफंड कर देंगे, एडजस्ट कर देंगे, और पार्टली वाला केस भी देख लिया। एक क्वेश्चन और देखा, जब आपके पैसे सिर्फ अलॉटमेंट पे एडजस्ट नहीं होते, अलॉटमेंट से आगे भी चला जाता है। पहचानने का तरीका क्या है, एप्लीकेशन का अमाउंट क्या हो, ज्यादा हो, और अलॉटमेंट का जो कॉलिंग हो वो बहुत कम हो, और अप्लाई और रिसीव के बीच में हमारा बहुत ज्यादा का डिफरेंस हो, तब ऐसा सिचुएशन आता है।
इसके बाद क्या देखा sir, utilization of security premium कहां कर सकते हैं, पांच जगह। Number one buy back of share, number two bonus, number three preliminary expense write off, number चार रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, नंबर पांच security premium payable on redemption of debenture और या फिर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। यहां तक किसी को कोई डाउट है तो बताइए। डिबेंचर एक लोन होता है, बच्चे बता रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब, कोई दिक्कत यहां तक क्लियर? तो आज की क्लास हम यहीं तक रखते हैं। अगली क्लास के अंदर हम सिक्योरिटी प्रीमियम को कैसे एंट्री के अंदर करते हैं और एडवांस के तो कर लिया, अब कॉल्स इन एरियर और एडवांस को मिक्स करके पूरा पार्ट खत्म कर लेंगे अगली क्लास के अंदर। तो आज की क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं, अगली क्लास में हम आगे करेंगे, ठीक है। चलिए सर, एक सवाल, मान लीजिए मैंने इशू किए दस हजार शेयर और एट टेन ईच, ठीक है, इशू दस हजार share at ten, ten rupees each, application receive twelve thousand share, excess application rejected, जितने भी एक्स्ट्रा हैं यहां पे जोड़ देते हैं at premium ten percent, payable as two on application, five on allotment, including premium, including premium, balance on final call. Call. ये हमारा सवाल है, ये क्वेश्चन है। बिल्कुल मैं मान सकता हूं। तो आज की क्लास सिर्फ और सिर्फ बैकअप क्लास है, ये कंफ्यूजन मैं एग्री करता हूं कि सिर्फ और जो कल वाली क्लास थी उसको मैं बैकअप दे रहा हूं। कल क्लास साढ़े सात बजे आपके टाइमिंग फिक्स रहेगी, बीच में और कोई भी टाइमिंग नहीं रहेगी, तो उस कंफ्यूजन के थोड़ी देर के लिए रहेगा। आज आज के लिए मान लीजिए, इसके बाद बीच में आपका कोई नहीं रहेगा। जो साढ़े सात वाली टाइमिंग फिक्स करिए ना, वही रहेगी परफेक्ट फिक्स टाइम, और आपको कोई कंफ्यूजन नहीं किया जाएगा। <clears throat> चलिए सर, इसका मतलब सर ये मेरा टेन वाला शेयर है और इनफैक्ट अब मैं टेन वाला नहीं बोलूँगा, इसके अंदर सिक्योरिटी प्रीमियम दस परसेंट है, तो सर दस परसेंट टेन प्लस वन हो जाएगा, यानी दस परसेंट का मतलब फेस वैल्यू पे है। इसका पेमेंट करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है सर। पेमेंट करने का तरीका क्या दिया है इसने? पेमेंट करने का तरीका है आपका, कहता है टू ऑन एप्लीकेशन, पाँच अलॉटमेंट पे कहता है, लेकिन पाँच जो अलॉटमेंट पे कहता है इंक्लूडिंग प्रीमियम, इसका मतलब सर फोर रुपए तो शेयर कैपिटल के होंगे और एक रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम के होंगे, तो टोटल ग्यारह होना चाहिए, पाँच दो सात, तो बाकी बच गए हमारे चार रुपए यहाँ। ठीक है, हमेशा याद रखना, अगर मैं ये लाइन कहता नहीं ना इंक्लूडिंग प्रीमियम, तब भी हम मानते कि प्रीमियम का पैसा अलॉटमेंट पे ही है। जब कुछ भी ना बोला जाए तब भी हम कंसीडर करते हैं प्रीमियम का पैसा कहाँ होगा, अलॉटमेंट को। बहुत बेसिक सा फंडामेंटल है। अगली एंट्री बैंक अकाउंट डेबिट, मैं एंट्री स्टार्ट कर रहा हूं to share application, share application. Sir application receive हुआ बारह हजार, तो एंट्री करेंगे बारह हजार इंटू में, अब दो रुपए का पहला था तो टू यानी चौबीस हजार, चौबीस हजार। इसके बाद आ जाते हैं share application to equity share capital to bank से रिफंड कर देंगे, टू बैंक से रिफंड कर देंगे। बीइंग वही रहेगा जो हम पहले लिखते थे, तो ये तो आ जाएगा चौबीस हजार। कैपिटल में हम कितना दे सकते हैं सर, दस हजार गुणा में दो यानी बीस हजार। बैंक से रिफंड क्या होगा, दस हजार, सॉरी दो हजार, दो हजार गुणा में दो चार हजार। इसके बाद अगले पे आ जाते हैं share allotment To equity share capital. अब जो सिक्योरिटी प्रीमियम की बात कर रहे थे ना, वो आएगा यहाँ पे to security premium. Security premium को ना मैं थोड़ा सा डिफरेंट वर्ड लिख रहा हूँ, एसपी, ठीक है। यहाँ पे हम मांगेंगे भैया दस हजार से। अब याद होगा जब ओवर सब्सक्राइब था तो मैंने कहा था पहली एंट्री आपका होता है किससे, रिसीव से, उसके बाद सारा इशूड से। तो दस हजार मल्टीप्लाई बाय दस हजार मल्टीप्लाई बाय आपका एप्लीकेशन पाँच का है ये अलॉटमेंट, सॉरी, पचास हजार, ten thousand multiply by four capital में फोर्टी थाउजेंड और ten thousand multiply by premium one है तो दस हजार रुपये। इस वाले सवाल में हम सिर्फ ये सीख रहे हैं कि प्रीमियम को कैसे एडजस्ट किया जाता है और कोई खास नहीं है। बैंक में पेमेंट आ जाएगा, bank account debit to share allotment, share allotment. Sir कितने रुपए आएँगे? पूरे पचास हजार, कोई फेलियर वगैरह तो है नहीं, पूरे पचास हजार। इसके बाद share final call to equity share capital, last हमारा बचा है चार रुपए, तो हम दस हजार इंटू में चार कर लेंगे, that is forty thousand, forty thousand. इसके बाद देखें तो बैंक में पेमेंट आएगा, कहानी खत्म। Bank account debit to to share final call और ये फोर्टी थाउजेंड। तो हमने क्या सीख लिया बेसिकली कि सिक्योरिटी प्रीमियम कहाँ करते हैं। मैं नोट भी लिख देता हूँ, नोट भी लिख देता हूँ आपके लिए। Note, in case of question is silent regarding, regarding sir, in case question is silent regarding, sir किसके रिगार्डिंग, सिक्योरिटी प्रीमियम, then it will be adjust on share allotment. किस पे एडजस्ट करेंगे सर? सर बड़ी बेसिक सी बात है, शेयर अलॉटमेंट पे। ये नोट हो गया। बताइए इसमें किसी को doubt? To solve written book question to practice, corporate account हो तो रही है, तो रही है शो, पता नहीं। देखिए इसमें किसी को डाउट? अभी बुक पे आएँगे जो जे आर मोंगा की, उसके क्वेश्चन भी करेंगे, पहले बेसिक कॉन्सेप्ट तो बिल्डअप कर लें। इसमें डाउट किसी को? क्लियर है? चलिए, calls in arrear. Calls in arrear क्या कहता है, कैसे करना है? सबसे पहली बात, कई बार पूछ लिया जाता है कि भैया कॉल्स इन एरियर का नेचर बताइए। इसका नेचर होता है personal account. Sir personal account है तो कॉल्स इन एरियर होता क्या है? ये बिजनेस के लिए होगा एसेट। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो क्या होगा, क्योंकि हमने पैसे उससे लेने हैं। कॉल्स इन एरियर क्या था, हमने आपसे मांगे, आपने नहीं दिया तो क्या हो गया कॉल्स इन। अब मुझे आपसे पैसे जब लेने हैं तो मेरे लिए क्या होगा, बाकायदा एसेट्स होगा ये। तो कॉल्स इन एरियर हमेशा स्टार्टिंग में कहाँ जाएगा, डेबिट में जाएगा, क्योंकि ये क्या है हमारे लिए एसेट्स है, ठीक है ना। यहाँ पे दो केसेस बन सकते हैं। एक कॉल्स इन एरियर आपको बताया जाएगा ना, तो sir sir calls in arrear एक तो होगा व्हेन नेम ऑफ या name, when name given, name given, जब आपको नाम ना दे रखा हो। सर इसका मतलब क्या है, एग्जाम्पल देख लीजिए। एग्जाम्पल मान लेते हैं हमने इशू किया दस हजार share and here application receive दस हजार शेयर, दस रुपये का शेयर है और दो रुपये, छः रुपये और दो रुपये। यहाँ पे एक व्यक्ति फेल हो गया राम 300 शेयर के साथ। यहाँ पे एक व्यक्ति फेल हो गया मोहन 400 शेयर के साथ। तो यहाँ पे एग्जाम्पल आप जब देखेंगे ना तो नाम दे रखा है फेलियर का। फेल का मतलब क्या है सर, यहाँ पैसे दिए ही नहीं उसने, पैसे नहीं दिए। अब जर्नल एंट्री क्या होगा इसका, पहली एंट्री करोगे आप bank account debit, bank account debit to share application. तो सर टेन थाउजेंड इंटू में टू, बीस हजार। इसके बाद अगले पॉइंट पे जाएंगे, share application to equity share capital. कितने आएंगे पूरे, बीस हजार। इसके बाद share allotment to equity share capital, to equity share capital. अगर हम इसको देखें तो भैया यहाँ पे हमारे छः रुपए हैं, तो छः इंटू में दस के नंबर, दैट इज सिक्सटी थाउजेंड। अगली एंट्री करेंगे बैंक में, तो सर बैंक में ना पूरे पैसे नहीं आएंगे सर। सर क्यों बैंक में पूरे क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि साठ हजार में से ये जो राम है इसने ये पैसा नहीं दिया, तो राम ने कितने नहीं दिए, अठारह सौ, तो बैंक में अठारह सौ कहां से आएंगे? तो माइनस कर देंगे, दैट इज आपका फिफ्टी एट टू हंड्रेड, और जो बाकी रह गया ना उसे बोलोगे allotment arrear, allotment arrear. Sir कितने का अलॉटमेंट एरियर? और टू शेयर अलॉटमेंट।
सर कितने रुपए? इसकी ना एक और ऑल्टरनेटिव एंट्री है, कुछ बच्चे कर लेते हैं और वो भी ठीक है। सर क्या है? Direct entry, bank to share allotment और सीधा 58,200। अगर आपसे सवाल में बोला जाए ना कि open a calls in arrear account, तो, तो आपको पहले वाला ऑप्शन ही करना है। अगर कुछ नहीं बोला जाए तो ये ऑप्शन भी चूज कर सकते हो और ये भी कर सकते हो, किसी में दिक्कत नहीं है। अब आगे हम मांगेंगे share final call, share final call to equity share capital, तो दस हजार और फाइनल कॉल भी दो का है, कितने के हो जाएंगे? बीस हजार के। अब यहां पे देखा जाए अगली एंट्री, जब बैंक में पैसे रिसीव करेंगे और तो टोटल बीस हजार लेने हैं, लेकिन ध्यान रखिए यहां पे अपना एक तो ये जो फेलियर है ना, तो कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ये अगर एक जगह फेलियर होगा वो कंटिन्यू आगे भी जाएगा। तो यहाँ पे फेलियर की संख्या एक चार सौ तो यहाँ फेल हुआ और ये तीन सौ पुराना भी आ जाएगा, तो टोटल फेलियर यहाँ पे हो जाएंगे सात सौ। यहाँ जो फेलियर पीछे होता है वो आगे भी जाता है, तो सात सौ गुणा में दो, चौदह सौ रुपये नहीं आएंगे, तो माइनस कर देंगे चौदह सौ, तो अकाउंट डेबिट सर चौदह सौ माइनस करेंगे तो क्या आएगा, उन्नीस अठारह, अठारह छः सौ, और कॉल्स इन एरियर चौदह सौ और टू शेयर फाइनल कॉल बीस हजार। Done sir, done sir. Calls in arrear entry में इन्वॉल्व हुआ है क्या? बीइंग के अंदर कोई फर्क आएगा? बीइंग के अंदर कॉल्स इन एरियर वगैरह का कोई फर्क नहीं आएगा। एक तो ये कॉन्सेप्ट हो गया सर। दूसरा क्या कॉन्सेप्ट है? दूसरा कॉन्सेप्ट है when name is not given, जब आपको फेलियर का नाम ही नहीं दे रहा, मतलब सर अभी एक एग्जांपल लेंगे, क्लियर करेंगे। जब आपको नहीं दे रहा सर एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल यहां से स्टार्ट कर रहे हैं सर। एग्जाम्पल में मान लीजिए मैंने इशू किए हैं दस हजार शेयर, एप्लीकेशन रिसीव भी है दस हजार शेयर, दस रुपए का शेयर है, और पेमेंट का कुछ डिटेल ये है, दो रुपये, छः रुपये और दो रुपये। यहाँ पे फेलियर जो है तीन सौ और यहाँ फेलियर क्या है चार सौ। देखने में दोनों सवाल ना एक जैसे लगते हैं, लेकिन एक्चुअल में है नहीं, अभी पता चल जाएगा क्यों नहीं है एक्चुअल में। एक्चुअल में इसलिए नहीं है। पहली एंट्री क्या होगी सर, बोलिए? Bank account debit to share application. मैंने जानबूझ के सेम सवाल रखा है ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर पाओ। टेन थाउजेंड गुना में, यानी ये भी बीस हजार, बीस हजार। अगली एंट्री थोड़ा जगह बना लेते हैं, ध्यान दीजिए। अगली entry share application to equity share capital. Sir ये भी कितने आएंगे? बिल्कुल सही जवाब, ये भी बीस हजार। इसके आगे जैसे बढ़ेंगे हम तो आएगा शेयर अलॉटमेंट का number, share allotment to equity share capital. Sir कितने होंगे? दस हजार गुना में देखिए छः है, साठ हजार। सर पहले और इसमें तो कोई फर्क ही नजर नहीं आ रहा। अगली एंट्री करेंगे बैंक, लेकिन साठ हजार पूरे पैसे नहीं आएंगे, इसमें से माइनस हो जाएंगे। कितने माइनस होंगे सर? जो इसने पैसे नहीं दिए होंगे छः सौ इंटू तीन यानी अठारह सौ रुपये, ये रुपए है, माइनस हो जाएंगे। सर ये भी पहले जैसा अट्ठावन हजार, और यहाँ पे एरियर लिख सकते हैं कितने सर? अठारह सौ। सिर्फ एरियर चलेगा नहीं, एरियर और अलॉटमेंट लिखना है आपने। शेयर अलॉटमेंट साठ हजार, कोई दिक्कत? अब आगे share final call, final call to equity share capital, to equity share capital. Sir कितने रुपए?
ये आ जाएगा हमारा दो इंटू में टेन के, यानी बीस हजार। इसके बाद शेयर नहीं बैंक, अब बैंक में पेमेंट नहीं आएगा तो बैंक अकाउंट डेबिट। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, जो फाइनल कॉल पे फेलियर है ना, वो कितने फेलियर हैं? मैंने कहा पुराने वाला भी आगे जाएगा, जैसे यहाँ पे पुराने वाला भी आगे गया, तो यहाँ फाइनल कॉल पे जो फेलियर होगा ना, दैट इज टोटल 400, यानी पीछे वाला 300 ना जुड़ के 400 है। यानी यहाँ पे अगर मैं बैंक में पैसे माइनस करूँ ना तो 20,000 में से सिर्फ और सिर्फ 800 ही माइनस करूंगा, यानी 400 गुणा में 2 सर उन्नीस दो सौ। सर ऐसा क्यों? क्योंकि जब नाम नहीं मेंशन होता तो आगे का जो फेलियर बताएगा ना वो पिछला जोड़ के बताएगा, और जब नाम मेंशन होगा ना तो आपस में अलग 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 यूनिट है वो, समझे बात? तो जो डिफ्रेंशिएट मैं बताना चाहता था वो यही था। Calls in arrear, calls in arrear 800 to share final call 20,000। ये हमारा सवाल और ये टॉपिक भी होता है खत्म। तो चलिए फटाफट से हमने क्या क्या कर लिया था सर? सर हमने यहाँ पे ऑथराइज कैपिटल वगैरह देख लिया था, और जो लास्ट क्लास हुई थी मैं एक बार फटाफट क्विकली उसको रिमाइंड करा दूं, और रिकॉर्डेड भी मैंने डाल दिया है वीडियो। सिक्योरिटी प्रीमियम यहाँ पे छोड़ा था हमने, फिर एक क्वेश्चन किया था कि सिक्योरिटी प्रीमियम को किस तरीके से किया जाए। तो क्वेश्चन में ये था कि सर सिक्योरिटी प्रीमियम ना ऑलवेज ऑलवेज अलॉटमेंट पे होता है अगर क्वेश्चन कुछ ना कहे तो। और इनकेस सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री की हम बात करें सर कहाँ जाएगा, तो एंट्री बहुत आसान है सर। सिक्योरिटी प्रीमियम की जो एंट्री जाने वाली है वो जाने वाली है कहाँ पे, अलॉटमेंट की एंट्री के टाइम पे क्रेडिट हो जाएगा, दैट्स इट, और कहीं पे भी नहीं जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम, ठीक है। इसी के साथ साथ हमने क्या देखा था सर, कॉल्स इन एरियर को भी देखा था। कॉल्स इन एरियर में हमने क्या सीखा था, नई बातें। कॉल्स इन एरियर की हम बात करें तो नई बातें ये थी कि अगर हमारा नेम दे रखा हो तो उस केस में आगे जो फेलियर होगा उसमें जुड़ के टोटल फेलियर होगा, नेम नहीं दे रखा है तो आगे का जो फेलियर बताएगा वो टोटल फेलियर होगा। जैसे कि हमने क्या देखा था, यहाँ पे नेम नहीं था तो यहाँ पे टोटल फेलियर कितने थे, 400, और यहाँ पे टोटल फेलियर ये हो गए। यहाँ तक आपको क्लियर होना चाहिए, जिन बच्चों ने नहीं देखा था लास्ट क्लास तो आप देख लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें एरियर और एडवांस दोनों आने वाले हैं, उसके अकॉर्डिंग लेके चलेंगे। तो सर आज का टॉपिक है calls in arrear and advance.
Calls in arrear and advance. और आज भी मैं बताऊं ना तो कुछ बच्चे मैथ्स स्टेट्स के हो सकते हैं मे भी इसमें, तो इंटरनेट का इशू था उस टाइम पे, तो वो सॉल्व हुआ, अभी अभी जस्ट इंटरनेट कनेक्ट हुआ है, तो मैं आपका लाइव क्लास अभी ले रहा हूँ। सर इसके अंदर एरियर और एडवांस दोनों जब एक साथ मिल जाता है ना तो थोड़ी सी समस्या आ जाती है। आज हम इससे रिलेटेड ना कुछ क्वेश्चंस भी देख लेंगे, थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, प्रॉब्लम मतलब कंफ्यूजन हो जाता है। तो सर सवाल क्या है हमारा, एरियर और एडवांस जब दोनों आ जाए तो ध्यान दीजिएगा। मैं बेसिक सिर्फ कुछ क्वेश्चंस करा रहा हूं, इसके बाद हम सीधा सीधा बुक के क्वेश्चंस पे आ जाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने इशूड कैपिटल है, मान लीजिए इशूड इशूड कैपिटल है सर पचास हजार शेयर, ठीक है ना। एप्लीकेशन रिसीव है सर साठ हजार share, excess application, excess application adjust, adjust application adjust on allotment. अब दस रुपए का कुछ डिटेल बना रहा हूं मैं, बिल्कुल सिंपल सिंपल लेके चलूंगा। देखो मैं नहीं चाहता कि जो हम सीख रहे हैं रिदम टूट जाए, और टेस्ट का भी जो नया एप्लीकेशन आ रहा है ना तो उस टेस्ट का भी उसमें सारा प्रोविजन डाल दिया मैंने, सब चीज आप आपको उसमें मिलने वाला है। जो सारी दिक्कतें थी छोटी मोटी वो सब उसमें सॉल्व कर रहे हैं हम अब। सर मान लेते हैं दो रुपये, मान लेते हैं पांच रुपये और मान लेते हैं तीन रुपये, ठीक है। यहां पे एक यहां पे राम है और राम ना फेल हो जाता है सर, कितने शेयर, तीन सौ शेयर में। अब जर्नल एंट्री हमें करके दिखाना है, तो देखिएगा इसका जर्नल एंट्री बड़े आसानी से हो जाएगा। क्वेश्चन समझ में आ गया आप सभी को? सवाल क्लियर है आप सभी को? बताइए हाँ या ना। क्वेश्चन क्लियर है जो मैंने लिखा है? मैं एक एक स्टेप करके आज एडवांस और एरियर को मैं पूरा खत्म ही करने वाला हूं। सर आप एनी कॉल्स इन एरियर नहीं कराया, कॉल्स इन एरियर नहीं कराया जी, करवा दिया है। आप कंटेंट में जाके देखेंगे, मैंने कहा था अपलोड कर देंगे, आप जाके उसको कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी मैं इस हिसाब से लेके चल रहा हूं, मैं मान रहा हूं कि लास्ट क्लास के बच्चों ने क्लास नहीं देखी होगी तो उसके अकॉर्डिंगली मैं आज कराऊंगा, जिससे आपको प्रॉब्लम ही नहीं होगी। सर यहाँ फेल हो गया, जब फेल होता है तो कॉल्स इन एरियर होता है और डेबिट हो जाता है, ठीक है। एंट्री देखिए सर, एंट्री है हमारा यहाँ पे सर, क्या एंट्री है, और एंट्री होगा पहली entry bank to share application, to share application, bank to share application, और ये है बैंक टू शेयर एप्लीकेशन में आपके कितने नंबर ऑफ शेयर्स हैं सर? नंबर ऑफ शेयर्स हैं हमारे साठ हजार और इनटू में दो, एक सौ बीस, एक लाख बीस हजार, है ना। Share application to equity share capital और टू क्या आएगा बताओ? To advance, advance on allotment, sorry. चलिए सर, अमाउंट ये आएगा हमारा बारह हजार एक बीस, ये आ जाएगा एक लाख, क्योंकि यहाँ तो हम लेंगे दस हजार गुना में बीस हजार, और यहाँ आ जाएगा हमारा दस हजार गुना में आपका कितना एडवांस, दस हजार नहीं दो हजार, सॉरी यहाँ ठीक है दस हजार, हाँ बिल्कुल ठीक, यहाँ पचास आएगा भाई, यहाँ दस हजार आएगा, दस हजार गुना में दो दैट इज ट्वेंटी के। चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। अगली एंट्री किसकी होगी sir? Share allotment, share allotment to equity share capital और टू आपका सिक्योरिटी प्रीमियम होता तो यहाँ पे क्या हो जाता, क्रेडिट हो जाता, ठीक है, सिक्योरिटी प्रीमियम होता तो यहीं पे क्रेडिट कर देते हैं। एंट्री देखते हैं क्या होगा सर। अलॉटमेंट कितने का है सर? यहाँ पाँच रुपए का, तो अब सारी एंट्री पचास हजार इंटू में पाँच, दैट इज आपका ट्वेंटी फाइव यानी दो लाख पचास हजार। सर अगले बात करते हैं हम, आगे की बात करें बैंक में पैसा। सर बैंक में ना सारे पैसे नहीं आएंगे सर, ऐसा क्यों? क्योंकि ढाई लाख में से जिन्होंने एडवांस दे रखे हैं हमें ऊपर बीस हजार, वो तो नहीं आएंगे ना, तो कितने पैसे आ जाएंगे हमारे बैंक में? टू थर्टी। और एडवांस कितने हो गए? एडवांस हो गए सर बीस हजार, और टू क्या हो जाएगा सर? Share allotment two fifty. यहां तक तो हम पहले भी कर चुके हैं, कोई बदलाव ही नहीं है। अगली एंट्री पे आ जाते हैं। नेक्स्ट एंट्री है sir share final call to equity share capital. Sir to equity share capital.
यहाँ पे आएगा फिर से पचास हज़ार इंटू में तीन, यानी सर डेढ़ लाख। अब यहाँ की पैसे की हम बात करें तो जो बैंक में पेमेंट आएगा सर वो डेढ़ लाख नहीं आएगा। सर ऐसा क्यों? कि जो फेलियर हो गए वो नहीं देंगे। सर जो फेलियर हो गए वो नहीं देंगे, वो कितने हैं? आप इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, यानी सर नौ सौ रुपये। तो नौ सौ बैंक में नहीं आने वाले, that means one forty nine, one hundred आएगा। और यहाँ लिखेंगे calls in arrear debit, calls in arrear, क्योंकि हमें लेने हैं ना उनसे, तो एसेट्स है, डेबिट नौ सौ रुपये और to share, to share final call, final call. Sir लीजिए ये एंट्री हो गया डन, लीजिए ये एंट्री हो गया डन। कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत इसमें बताइए, किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल बेसिक बेसिक से लेके चल रहा हूँ, जितने बच्चे लाइव में बता दीजिए फटाफट, किसी को कोई दिक्कत? No, clear, okay sir. Sir final call में अमाउंट नहीं लिखा, अच्छा ये आ गया 150, ठीक है। अब इस सवाल में एडवांस था जी था, एरियर था था। अब हम एडवांस और एरियर को थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड यानी थोड़ा और एडवांस लेवल पे लेके चलते हैं। मान लीजिए मैंने इशू किए, इशू किए दस हज़ार एंड हेयर एप्लीकेशन रिसीव बारह हज़ार सपोज करो। एक्सेस जो भी है, excess application adjust on, sir किस पे एडजस्ट करोगे? एडजस्ट ऑन अलॉटमेंट, ठीक है। चलिए दस रुपये का शेयर है, अभी मैं सिक्योरिटी प्रीमियम को ना इनकॉर्पोरेट कर नहीं रहा, हालाँकि दस रुपये का शेयर है और यहाँ देखिए, चलिए सर दस रुपये के शेयर के बाद दो रुपये सर, पाँच रुपये और सर तीन रुपये। यहाँ पे राम जिसके पास कितने शेयर है सर? जिसके पास दो सौ शेयर है, जिसके पास, या बोल देते हैं एक शब्द को समझिएगा, यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगा। राम जिसके पास है शेयर, कितने सर? हंड्रेड शेयर है, हंड्रेड मान लेते हैं, है हंड्रेड शेयर यानी सर होल्ड। तो आप एक बात नोटिस करिएगा कि इस वाले ऐसे सिचुएशन जो होते हैं ना कि आपको मैंने बता दिए कि भैया इतने शेयर हैं, कुछ ऐसे सिचुएशन होते हैं ना कि मैंने बता दिया आपके पास इतने शेयर हैं, उसे होल्ड बोल देते हैं, है ना, होल्ड बोल देते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, कंपनी ने बोले ऑफर किए, कंपनी ने ऑफर किया कि भैया मैं 500 शेयर बेचना चाहता हूं, दस रुपए का एक है। आपने यहां अप्लाई कर दिया, मान लेते हैं कि भैया मुझे 600 दे दो प्लीज। आपने मांग कितने लिए मुझसे? तो जब आप मांगते हो ना उसको बोलते हैं अप्लाई। कंपनी ने बोला भैया हम 600 तो आपको दे ही नहीं सकते, हम सिर्फ आपको अलॉट कर सकते हैं, अलॉट कर सकते हैं। अलॉट का मतलब होता है सर देना, दे सकते हैं सिर्फ कितना, 500। तो अब मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं कि आपने मांगे कितने? आपने मांगे 600, तो ये हो गया अप्लाई, और मैंने आपको कितने दिए? 500, ये हो गया अलॉट। यानी सर यहां दो शब्द हैं, अलॉट का मतलब आपको मिल चुका है, अलॉट का मतलब आपको मिल चुका है, अप्लाई का मतलब आपने मांगा है। तो यहां बेसिक सी चीज देखें, और अलॉट मैं यहां पे लिख दूं अलॉट, और या फिर मैं लिख दूं होल्डर, इसका मतलब होता है सर मिल चुका है। इसका मतलब क्या होता है? मिल चुका है आपको, इसका मतलब आपको मिल चुका है। बड़ी बेसिक सी, बड़ी सिंपल सी बातें हैं, ठीक है ना। और सर अप्लाई का मतलब क्या होता है, लिख लीजिए, बड़े काम की चीज है, बार बार पूछते हैं बच्चे। अप्लाई या फिर एप्लीकेंट मतलब होता है आपने मांगा है, आपने मांगा है, ठीक है, आपने मांगा है। इसको कहां ले जाएं, नीचे ले जाते हैं। इस सवाल की जर्नल एंट्री स्टार्ट करते हैं। क्या ट्विस्ट है इस सवाल में देखेंगे। पहले एंट्री बैंक अकाउंट डेबिट। मैं देखो पूरे पूरे सवाल आपको इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे सिखाना है आपको। एप्लीकेशन, शेयर एप्लीकेशन आएगा, और कुछ बच्चे चिंतित हो रहे हैं कि सर क्या होगा, नहीं होगा, तो फरवरी आने दीजिए, आपकी क्लासेस देखिए बढ़ने वाली है, मतलब लेट होने वाली है ये क्लास, टाइम बढ़ने वाला है इसका। तो सर यहाँ पे जो है ना बारह हज़ार और गुणा में दो, चौबीस हज़ार, कितने आ गए? चौबीस हज़ार। इसके बाद आगे चलें, अगर आगे चलें तो share application to equity share capital to advance, advance चौबीस हज़ार और ये आएगा बीस हज़ार और ये चार हज़ार। चलिए सर और आगे चलिए, share allotment to equity share capital, share allotment to equity share capital. यहां तक सभी को समझ में आ रहा है एकदम परफेक्ट। अब मेन कैच ना यहां आने वाला है, कितने आएंगे सर? मैंने बोला भैया दस हजार शेयर हैं और गुणा में पांच है तो पचास हजार। अब मुद्दे की बात आप देखिएगा, अब मैं एंट्री करूंगा बैंक, बैंक अकाउंट डेबिट। जब बैंक अकाउंट डेबिट मुझे मिलना कितना चाहिए? पचास हजार। तो सर जिसने एडवांस दिया था वो नहीं देगा, दैट इज फोर थाउजेंड। और सर जो फेल हो गया वो भी नहीं देगा, जो फेल हो गया वो भी नहीं देगा। तो नॉर्मली हमें जो समझ में आता है ना, सिंपल सी भाषा एक, सर फेल हुआ सौ पाँच सौ, यानी हमें कितना नहीं देगा? पाँच सौ, जबकि यहां पे ऐसा नहीं है। अब यहां पे ध्यान से सुनिएगा, जिस व्यक्ति ने दस हजार शेयर मांगे थे क्या उसे पूरे दस मिले? नहीं मिले। यानी हर शेयर होल्डर ऐसा है इस कैटेगरी के अंदर जिसने कि मांगे जितने उससे थोड़े से कम मिले। तो चलो मान लेते हैं आपने यहाँ पे दस शेयर, आपने यहाँ पे कितने मांगे होंगे? बारह। तो आपको पता है कितने मिले होंगे? दस। यही कहानी है। आपने मांगे होंगे बारह शेयर दो दो सर, मैंने बोला सर आपको तो मिल सकता है कितना? दस। और जो भी एक्स्ट्रा दो शेयर के आपने मुझे पैसे दिए हैं, मैंने बोला आपके एडजस्ट कहाँ हो जाएंगे? अलॉटमेंट पे। कहाँ एडजस्ट हो जाएंगे आपके? अलॉटमेंट पे। यानी अगर मैं बात करूं तो आप जितने शेयर मांग रहे हो उतने तो आपको मिल ही नहीं रहा। पहली बात, आप मांग रहे हो ज्यादा और मिल कम रहा है, तो आपके पैसे मेरे पास ज्यादा आए और आपको मैंने दिए कम, और जो आपका एडवांस पैसा है उसे कहाँ एडजस्टमेंट करने की बात कर रहा हूं मैं? अलॉटमेंट पे। तो बड़ी बेसिक सी बात है, अगर मैं यहां पे लेके चलूं ना, आपकी कैलकुलेशन में बिठाऊं राम की, मैंने बोला राम भैया आपकी कैलकुलेशन कर रहे हैं हम, क्या कैलकुलेशन कर रहे हैं कि आपको अलॉटेड अलॉटेड शेयर की बात करें, कितने हुए राम? राम आपको कितने अलॉटेड हुए? तो उसने कहा कि सर सौ शेयर अलॉटेड हुए। मैंने बोला ओके। मैंने कहा आपने मांगे कितने थे, अप्लाई कितने किए थे? तो बोला अप्लाई आपको रेशो आप खुद देख लो कितना होगा। तो ऐसे सिचुएशन में इसने अप्लाई कितने किए थे, यानी मैं अप्लाई जानना चाहता हूं। अप्लाई जानने के लिए रेशो निकाल लेते हैं इशू और एप्लीकेशन रिसीव के बिटवीन का। तो अगर रेशो मैं इन दोनों के बीच का निकालूं ना तो रेशो क्या बनेगा? अगर मैं इन दोनों के बीच का रेशो निकालूं, जैसे मान लो ये अप्लाई है और अलॉटेड है, यानी बड़ी बेसिक सी बात है, आपने मांगे कितने और मिले कितने? दस हजार। तो मैं कह रहा हूं सर मैं ना इसका रेशो निकालना चाह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि मैं इसका रेशो निकालना चाहता हूं। तो इसका रेशो अगर मैं कट पिट के निकालूं ना तो तीन जीरो से तीन जीरो कट गए, दस है और भी कट जाएगा ये है ना, तो पांच और छः, यानी मांगने का रेशो छः है और मिलने का रेशो पांच है। तो मुझे अप्लाई निकालना है तो ये मैं तो सौ तो रख ही दूंगा। अब यहां पे मांगने का रेशो क्या है, जो यहां पे मैं निकालना चाहता हूं उसको डिवाइड करेंगे, सॉरी जो निकालना चाहता हूं मैं उसको मल्टीप्लाई करूंगा, यानी मांगने का रेशो क्या है छह, और जो दे रखा है उसे डिवाइड करूंगा पांच, यानी कितने आगे 120, कितने आगे 120। पहले तो इस बात को समझिए, यानी अगर आपका सर पिछले क्वेश्चन में क्यों नहीं किया ऐसा, पिछले क्वेश्चन में यहां पे सिचुएशन ऐसा आके गया है कि यहां वाला एडवांस आके टपका कहां पे, यहां का एडवांस यहां पे आ गया है ना, यही है ना कहानी, यहां का एडवांस यहां आया और यहीं फेल हो गया। लेकिन पिछले सवाल में यहां का एडवांस गया कहां, यहां, लेकिन फेल यहां कोई भी नहीं है। फेल कहां है, आगे है, जहां पे पैसा कोई एडवांस गया ही नहीं, तो बड़े सिंपल तरीके से हो गया, इतना मैं सोच ही नहीं रहा था। समझ रहे हो कहानी? जबकि इस वाले में क्या हुआ, यहां का पैसा यहां एडवांस आया और यहीं फेल हो गया, तब भैया हमें यह कहानी कहनी पड़ रही है। तो एक बार फिर से देखो, कहता है कि अलॉटेड, अलॉटेड तो सवाल में दे रखा था सौ, अगर हमें अप्लाई निकालना हो ना तो हम क्या करते हैं, रेशो निकालते हैं जो कि है सिक्स इस टू फाइव। इसको काट दिया मैंने बारह सौ को और दस हजार को काटा तो छह सिक्स इस टू फाइव आया। तो हमें कैसे निकालना है, अप्लाई दे रखा है तो इनटू में अप्लाई करिए, यानी सर अप्लाई इनटू कर दिया डिवाइड, तो 120 शेयर आपने मांगे, यानी बड़ी सिंपल से वर्ड में कहूं ना कि आपने 120 शेयर मांगे होंगे और आपको मिले कितने होंगे सर, 100 शेयर। तो अब थोड़ा और हिसाब लगा ले कि आपका टोटल पैसा कितना आया होगा, आपका टोटल अमाउंट थोड़ा और हिसाब लगा लें, आपका टोटल अमाउंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो सर आपके टोटल अमाउंट अगर आपने एक सौ बीस रुपए एक सौ बीस मांगे और आप मुझे दे के जा रहे हो दो रुपए के हिसाब से, तो आपने सिंपल सी बात है कितने दिए होंगे। यहां से हम माइनस कर देते हैं, आपके कट कितने गए, एडजस्ट कितने हो गए।
एडजस्ट कितने हो गए? तो बड़ी सीधी सी बात है सर, आपको मैंने सौ ही दिए और दो रुपए के हिसाब से आपके एडजस्ट हो गए दो सौ। इसका मतलब सर आपका एडवांस भी था मेरे पास, आप फेलियर हो लेकिन आपके एडवांस भी कितने हैं? फोर्टी। आप फेलियर हो, आपके एडवांस भी कितने हैं सर? फोर्टी। आपका फेलियर और एडवांस तो माइनस कर देंगे यहाँ से क्या सर? आपका एरियर, एरियर मतलब आपका सर आपसे मैंने मांगने गया, पहले यहाँ देखिए मैं दोबारा बोल रहा हूँ कि टोटल पैसा आपके आए 240, कैसे 240 आपने मांगे 120 थे, टोटल पैसा 240 आया जिसमें से एप्लीकेशन के पैसे काट लिए मैंने 200 के, क्योंकि मैंने आपको दिए ही 100 थे, तो 100 इंटू में दो, 200 काट लिए 40। मैंने बोला भैया कॉल कर लेते हैं, मैंने बोला भैया अलॉटमेंट के पैसे लेके आओ, तो कितने मांगे होंगे आपसे मैंने 100 गुना में अलॉटमेंट कितने का है 5, तो दैट इज मैंने आपसे 500 मांगे होंगे, आपने बोला नहीं दूँगा, तो आप हो गए फेल। तो आप जब फेल हुए ना तो आपने पूरे 500 नहीं, सिर्फ मुझे कितने देने में फेल हुए 460। तो कहानी ये है, यहाँ पे, यहाँ पे 500 रुपए नहीं लिखना होगा, यहाँ पे लिखना होगा कितने 460। ये कॉन्सेप्ट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन मैं इसके जैसा अभी तीन और एग्जांपल लूँगा, बस आप ध्यान से देखते जाइए और समझते जाइए, आपको क्लियर हो जाएगा। सर अगर अलॉटमेंट, सर अगर अलॉट निकालना हो तो अलॉट मल्टीप्लाई करें। अभी मैं बोल रहा हूँ तीन से चार, जैसे जैसे मैं करा रहा हूँ ना, बस थोड़ा पेशेंस आधे घंटे का रखिए, सब क्लियर हो जाएगा। जब मैं बोलूँगा अब इस टॉपिक में डाउट है तो पूछ लो, तब पूछ लेना आप, ठीक है। इसका मतलब सर 50 में से चार गए तो बचे 46, और 46 में से 400 माइनस कर लेंगे तो क्या आ जाएगा तिरतालीस हजार पांच सौ चालीस। यहां आ जाएगा आपका एरियर हम्म फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड फोर्टी ना सर, एरियर आ जाएगा ऑन अलॉटमेंट। सर एरियर कितने हैं सर 460। एडवांस यही है, एडवांस ऑन अलॉटमेंट 4000, और ये आ जाएगा to share, to share allotment that is आपका पचास हजार। बीइंग पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा बच्चे, इसके लेके कोई भी चिंतित ना हो और ना परेशान हो। अगली बात करते हैं share final call, share final call, final call account, account debit to equity share capital है ना, टू इक्विटी शेयर कैपिटल। मैं थोड़ा डिटेल में लेके ही चल रहा हूँ, आप करा रहे हैं तो क्या है ऊपर नीचे से क्या निकलना, सीधे डिटेल में करा दो भाई, खत्म करो कहानी को। तो सर यहाँ पे आ गया हमारा कितने सर, अभी भी हम कॉल पता है किससे करेंगे, पूरे दस हजार से ही। ऐसा नहीं फेलियर हो गया तो बोलेंगे अब तेरे से हम मांगेंगे नहीं, मांगेंगे तो जरूर हम तीन रुपए, यानी सर कितने मांगेंगे, लेकिन जो फेलियर होता है ना, जब तक सवाल कहे ना कि वो दे दे रहा है पैसे, तब तक मान लो ढीठ है, वो आगे तक फेल होता रहेगा, ठीक है। तो अब बैंक में जब पैसा लेने जाएंगे तो अगेन बैंक के अंदर पैसा जब लेंगे ना तो हमें मिलना कितना है, तीस हजार। अब सिंपली हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं कि तीन सौ सौ शेयर होल्डर, अब हम सिंपली मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे एडवांस आया है क्या इसका, नहीं आया, तो अब सिंपली मल्टीप्लाई इसको इससे कर सकते हैं, दैट इज हमारा आ जाएगा माइनस का तीन सौ रुपये। अब ये आ जाएगा हमारा account debit, account debit sir कितने आ जाएंगे, उनतीस हजार सात सौ, और यहाँ आ जाएगा calls in arrear, calls in arrear, और ये आ गया तीन सौ, और टू में आ जाएगा हमारा share final call, final call पूरे तीस हजार, टू में आ गया शेयर फाइनल कॉल पूरे तीस हजार। विजुअल है नीचे तक नहीं है तो और छोटा कर देते हैं फिर। यहां पे बताइए किसी को डाउट, चार सौ साठ समझ में नहीं आया, कैसे आया सर? चार सौ साठ पता है कैसे आया? चार सौ साठ जो एडवांस था हमारा पहले पैसे, आप ऐसे समझो, आपने मुझे दिए कितने टोटल पैसे, दो सौ चालीस, मैंने आपको सामान कितने का दिया, दो सौ का, आपके चालीस मेरे पास एक्स्ट्रा पड़े हैं। फिर मैंने बोला ला भाई अपने घर से पांच सौ रुपए लेके, आपने बोला मैं नहीं दूंगा, तो आप कितने पैसे देने में नाकामयाब हो गए, चालीस तो था ही, और आपसे कितने मांगे थे मैंने, पांच सौ टोटल मांगूंगा मैं, ऐसा नहीं कि मैं ऐसा बोलूंगा कि चा-, चालीस थे, ऐसा नहीं होगा, मैं ऐसा कभी भी नहीं कहूंगा कि चालीस मेरे पास है तो तू एक काम कर चार सौ साठ दे दे, ऐसा नहीं बोलूंगा, मैं मांगूंगा हमेशा पूरे। तो मैंने बोला जा अपने घर से पाँच सौ लेके आ, तो आपने बोला कि भैया मैं तो नहीं दूंगा, तो मैं बोलूंगा भाई देख तेरे से पाँच सौ मांगे तूने नहीं दिया, तो असलियत में तू चालीस तो मेरे पास थे ही, तू चार सौ साठ देने में फेल हो गया, तो वो फेल हो गया, इसमें से माइनस कर दिया पाँच सौ में से चालीस को, तो चार सौ साठ आ गया। ठीक है, एक और अनदर सवाल पे चलते हैं सर, अनदर सवाल पे चलते हैं। इशू अभी देखते जाइए, बस एक और सवाल का मेरा जवाब दे दीजिएगा आप, बस इस सवाल को करने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर। बारह हजार, और सर एक्सेस हमने एडजस्ट कर दिया है, मैं टेन रुपीज का थोड़ा शॉर्ट में लिखना हूं, टेन रुपीज का मैंने सीक्वेंस बना देता हूं मैं यहाँ, वही सीक्वेंस रखेंगे, पुराना ही, पुराना ही सीक्वेंस रहने वाला है सर। इसका मतलब दो रुपए, यस, और सर पांच रुपए, और सर तीन रुपए। अब मैं यहां पे लिखने वाला हूं राम जिसने अप्लाई किए हैं, जिसने अप्लाई किए हैं एक सौ बीस शेयर, या दो सौ चालीस कर देते हैं, थोड़ा डिटेल में जाएंगे ना, टू फोर्टी शेयर, ये हो गए सर जनाब फेल, ये हो गए फेल।
इस जगह पे। एक और फेल करते हैं यहाँ पे, चलो एक एक करके धीरे धीरे अगले सवाल जब करेंगे ना एग्जांपल, वहाँ दो फेल कर देंगे, ठीक है। तो अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे एडवांस भी है। पहली एंट्री क्या करोगे सर? सर पहली एंट्री बहुत बेसिक्स है, वही करेंगे जो पहले करते हैं, bank account, bank account debit to share application. Sir कितने रुपए, मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूं, देखो बारह इंटू में दो चौबीस हजार, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, बारह इंटू में दो चौबीस हजार, ठीक है। चलिए सर, इसके बाद अगली entry share application to equity share capital और टू शेयर एडवांस या advance on allotment, advance on allotment sir, sir कितने होंगे, चौबीस हजार, चौबीस हजार के बाद माइनस कर दो सर कितने, यहाँ बीस, और एडवांस हो जाएंगे कितने सर, दो हजार इंटू चार हजार, जो पहले वाली कहानी थी रिपीटेड है। चलिए सर आगे, आगे की बात करते हैं हम। Share allotment to equity share capital, security premium अभी ले नहीं रहा, उसका कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है, फटाफट से हो जाना है वो तो। तो सर यहाँ पे कितने आएंगे सर? सर दस हजार इंटू में पाँच, that is fifty thousand, that is fifty thousand. अब जब बैंक में पैसे लेने जाएंगे ना हम, बैंक अकाउंट जब डेबिट करने वाले हैं तो आप ध्यान दीजिए, बैंक के अंदर आने चाहिए मेरे पचास हजार, लेकिन एक एडवांस जिसने दे रखा है वो नहीं आएगा। सर एडवांस कितना दे रखा है आप देखिए चार हजार, और फेलियर का भी नहीं आएगा। अब मुद्दा ये है कि फेलियर का क्या कैलकुलेशन करना है या मैं डायरेक्ट दो सौ चालीस इंटू पांच कर दूं। तो जवाब है कि यहां का पैसा एडवांस कहां तक घूम के गया, यहां तक गया घूम के, और ये यहीं फेल हो गया तो सर कैलकुलेशन बनता है इसका। तो कैलकुलेशन पिछले वाले सवाल के अंदर ये कौन था सर, पिछले वाले सवाल के अंदर ये अलॉटेड या होल्डर था, इस वाले सवाल के अंदर क्या है, ये अप्लाई है। तो अब इसका कैलकुलेशन देखेंगे, बोलेंगे राम भाई साहब, राम आपने कितने अप्लाई किए? राम ने बोला सर सर मैंने अप्लाई किए कितने, दो सौ चालीस। मैंने बोला मैं निकाल के दिखाता हूं तुमने कितने मिले होंगे, अलॉटेड, अलॉटेड कितने मिले होंगे। तो मैंने कहा भैया तेरा पहले रेशो निकालते हैं। तो अब मैंने इसका रेशो निकाला तो ये फाइव और सिक्स का आ गया रेशो, है ना। रेशो सबको क्लियर होना चाहिए, जिसको नहीं होना चाहिए वो बोल देना। तो दो सौ चालीस है, तो डिवाइडेड बाय हम किसका रेशो रखेंगे सर, ये अप्लाई दे रखा है तो अप्लाई का रेशो रखेंगे, मतलब जो दे रखा उसका रेशो नीचे आएगा। तो डिवाइडेड बाय छः और इंटू में पाँच, जो चाहिए इंटू, तो ये आ गया सर कितना सर दो सौ। ये कितने आ गए दो सौ। यानी अब इससे टोटल पैसे बोलेंगे राम तेरे टोटल पैसे कितने हैं ये बता दे मुझे। तो राम का टोटल पैसा आया होगा, टोटल अमाउंट आया होगा सर, टोटल अमाउंट आया होगा दो सौ चालीस के हिसाब से दिए होंगे दो रुपये, यानी चार सौ।
अस्सी। मैंने बोला भैया तेरा सामान मैं दे रहा हूँ कुछ, तो एडजस्टमेंट लग गया। मैंने बोला भैया तेरे को 200 शेयर ही दूंगा दो रुपए के हिसाब से, तो तेरे कितने हो गए 400। बोला ठीक है भाई 800 एडवांस है। जब मैं कॉल करने गया इससे, बोला भैया ला पैसा अलॉटमेंट का, ला पैसा अलॉटमेंट का, तो उसने बोला मैं नहीं दे रहा। मैंने बोला ठीक है भाई मैं एक बार बता दूं तू कितने तेरे अलॉटमेंट बनते थे, 200 गुना में 5 तेरे अलॉटमेंट बनते थे, दैट इज 1000। अब तू नहीं दे रहा तो पता है तू कितने देने में फेल हो गया, तो सिर्फ 920 रुपए देने में फेल हो गया। यानी यहाँ पे सर इसका माइनस होगा 920 रुपए। पहले तो आप इस बात को समझिए। अब जैसे ये माइनस होगा, मैं पूरा एक बार कर लूँ फिर मैं आपसे डाउट भी पूछूंगा। तो 4000 है ये सर, ये कितना है 4000 है। तो फिर से 46 और 46 यानी 45080 ठीक है। और यहाँ एरियर हो जाएगा हमारा, एरियर ऑन अलॉटमेंट। कुछ बच्चे बोलते हैं सर कॉल्स इन एरियर लिखेंगे चलेगा, लिख दो, अब क्या कर सकते हैं। और advance on allotment, advance on allotment sir कितने, नाइन नहीं चार हजार, और to share allotment that is कितने का होगा सर, शेयर अलॉटमेंट हो जाएगा हमारा पचास हजार का, शेयर अलॉटमेंट हो जाएगा हमारा पचास हजार का। चलिए सर अगले में आ जाते हैं, share allotment, sorry share final call, share final call to equity share capital कितने जाएंगे सर, यहां पे आ जाएगा सर दस हजार और multiply by three that is thirty thousand, that is thirty thousand. अगले जब बैंक में पैसा रिसीव करेंगे तो फेलियर के पैसे नहीं आएंगे। यहाँ कुछ बच्चे गलती कर सकते हैं, जब बैंक में पैसे लेने जाएंगे तो फेलियर के नहीं आएंगे। आने कितने चाहिए सर, तीस हजार, माइनस कर दो जितने नहीं आएंगे तो माइनस कर दो कितने। अब आपको ऐसा नहीं करना कि यहाँ पे भी दो सौ चालीस और मल्टीप्लाई ये कर दो, क्योंकि ये कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपके पास दो सौ चालीस तो शेयर ही नहीं थे। तो मल्टीप्लाई पता है किससे करेंगे, हमेशा अलॉटेड से करते हैं हमेशा। तो छः सौ रुपये नहीं आएंगे इसके, दैट इज आपके आ जाएंगे यहाँ पे अकाउंट डेबिट, और अकाउंट डेबिट कर दे तो हम आ जाएगा हमारा सत उनतीस चार सौ। और calls in arrear, calls in arrear, calls in arrear कितना आएगा सर, छः सौ रुपये, और to share allotment, share share allotment लिख रहा हूँ बताओ, share final call, final call पूरे तीस हजार। तो मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहा हूँ, आपको ऐसे कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। बताइए मैंने दोनों करा दिए, बच्चे पूछ भी रहे थे सर अप्लाई दे रखा हो तो क्या होगा अलॉटेड, मैंने अप्लाई वाला भी एक सवाल करवाया, एक अलॉटेड। अब जो अगला सवाल मैं लेने वाला हूँ ना एग्जाम्पल, वो मिक्स करके लेने वाला हूँ। मैं अपने एग्जाम्पल इसलिए ले रहा हूँ कि किताब में ऐसे गिवन नहीं होता, किताब में क्या होता है डायरेक्टली गिवन होता है, एक में सब कुछ पूछ लेते हैं वो। तो मैं धीरे धीरे बिल्कुल लेके चल रहा हूँ आपको। अगर क्वेश्चन में एडवांस बताया गया, बताया गया क्या सर, हर क्वेश्चन में एडवांस बताए, अगर बताएगा तो भाई बताएगा, नहीं बताएगा तो रिजेक्टेड हो जाएगा। पहले बताइए किसी को डाउट, सर मुझे डीप में इसका सॉल्यूशन चाहिए। मुस्कान को क्या डाउट है आप बताइए, किसी को दिक्कत है बताइए इसमें। अब इससे एडवांस थोड़ा सा और लेके चलें, बस आपने घबराना नहीं है। अब मैं दोनों मिक्स करने वाला हूं, क्या एक तो अप्लाई वाला भी मिक्स करूंगा और अलॉटेड वाला भी मिक्स करूंगा, दोनों मिक्स करेंगे, ठीक है। चलिए आ जाते हैं, आ जाते हैं। सर एप्लीकेशन रिसीव, सीधा मैं रिसीव लिख रहा हूं बारह हजार। मैं सवाल ऐसा रख रहा हूं ना कि आप कंपैरिजन कर पाएंगे, और इसको रजिस्टर में इतने सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखिएगा आप, और कंपैरिजन करिएगा कि ऐसे ऐसे हो रहा है, ऐसे ऐसे हो रहा है, तो आप समझ जाएंगे इसके क्या क्वेश्चन कहना चाहता है, तो हमें क्या करना है। लेकिन आप अगर क्लास के बाद सिर्फ रजिस्टर बंद कर देंगे और नोटिंग नहीं करेंगे तो जब exam आने वाला होगा ना तो उस टाइम पे आपको कोई नहीं बचा सकता। फिर फिर कहानी एक ही आएगी, यार कुछ नहीं आता, फिर ये चैप्टर नहीं आता। इस बात का ध्यान रखना। Sir application receive issue, again मैं कहूंगा दस रुपए का एक है, दस रुपए का एक है, दस रुपए का एक है। और ये सिर्फ गलती पता ही क्या है आपको, जो बारहवीं में फ्री फंड के नंबर बांटे जाते हैं ना, उसकी कहानी नतीजा आप सेकंड ईयर में आके भुगतते हो। आपको अगर बारहवीं में ही एकदम से टाइट कर दिया जाए कि भाई सब बच्चे पढ़ेंगे और इसका मैंडेटरी कर दे, तो फिर मजा आ जाए। देखिए दो रुपये, पाँच रुपये और दो पाँच के बाद तीन रुपये, दो पाँच तीन। सर इसकी बात करें, अब फेलियर को लेके आते हैं सर। अब मेरे कितने फेलियर हैं सर, यहां पे फेलियर हुए एक राम तीन सौ शेयर अलॉटेड, और एक हुए मोहन, मोहन, मोहन छह सौ शेयर अप्लाई। यानी सर दोनों को मैंने यहीं फेल कर दिया, दोनों को मैंने कहां फेल किया, यहीं फेल कर दिया। अब राम अलॉटेड है, मोहन अप्लाई है। अब ध्यान देना, तो सबसे पहली बात तो हम बेसिक बेसिक एंट्री कर लेते हैं सर। बेसिक एंट्री तो कर ही लेते हैं। क्या होगा sir, bank account debit, bank account debit to share application, share application.
Bank account debit to share application. Sir कितने आएंगे bank account debit to share application? कहानी वही है ना, मैं एग्जांपल ऐसा ही ले रहा हूँ ना कि आपको मतलब कंफ्यूजन ना हो ज़्यादा, नहीं तो मैं अमाउंट अटपटा भी ले सकता हूँ। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर टेन ईयर नहीं आएगा, अभी आएगा, अपडेशन कर रहा हूँ मैं, अभी मार्केट के अंदर आ जाएगा। अभी अपडेट होने में मान के चलो ये हफ्ता तो मैं उसमें सारा लिखूंगा ही, फिर से अरेंज करूंगा सारा आपके लिए, फिर आएगा। चलिए sir, share application, share application to equity share capital और टू आपका advance, advance on allotment. Sir कितने? चौबीस, सर बीस और चार। यानी सर पहले कहानी में तो कुछ है ही नहीं, सारा सिंपल ही चल रहा है। अगले पे आ जाइए। अब मेन युद्ध तो यहां पे है, शेयर अलॉटमेंट करा, टू इक्विटी शेयर कैपिटल करा, और सर यहां पे हमने बोला भैया दस हजार इंटू में पांच, that is आपका पचास हजार है ना, पचास हजार, दस हजार इंटू में पांच, पचास ही होते हैं। अब बैंक में जब पैसा लेने गए, ध्यान दीजिएगा, जब बैंक में पैसे लेने के लिए गए तो बैंक में हमें मिलने चाहिए थे, वैसे पचास हम सोच के बैठ रहे हैं, लेकिन जिसने एडवांस दिया वो पागल थोड़ी है, बोलेगा मैं क्यों दूं, तो मैंने बोला तेरा हटा देते हैं। अब यहां दो दो फेलियर, दो दो फेलियर, क्या इसका एडवांस यहां गया? जी गया, और यहीं फेल हुआ तो यानी अब आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। सबसे पहले राम का मामला देखते हैं क्या है। मैंने बोला राम भाई तूने क्या करा है, तो राम ने बोला मुझे अलॉटेड है, मुझे अलॉटेड है। कितने अलॉटेड है राम तुम्हें? तो जवाब आया सर राम मुझे अलॉटेड कितने हैं, तीन सौ। मैंने बोला अभी अप्लाई निकालेंगे पहले तुम्हारा हम, तो राम तुम्हें अप्लाई कितने किए, तो तीन सौ। रेशो क्या आएगा सर, वही रेशो अगेन आ जाएगा छः और पाँच का, याद रखिएगा। तो सर अप्लाई निकालना है तो अप्लाई निकालने के लिए इंटू में छः डिवाइडेड बाई पाँच। सर समझ में नहीं आता ये क्या करते हैं, तो मैं यहाँ फॉर्मूला बना देता हूँ। जब भी आपको नंबर निकालना हो ना, नंबर निकालना हो, नंबर निकालना हो तो क्या होता है सर, जो चाहिए, जो निकालना है, निकालना है उसका रेशो ऊपर, और जो दिया है उसका नीचे, रेशो नीचे। यानी सर अलॉटेड है तो हम अलॉटेड थोड़ी निकालेंगे, अलॉटेड अगर दे रखा हो तो क्या हम अलॉटेड निकालेंगे? नहीं, ये तो पागलपन है भाई, जो दे रखा है उसको निकाल कैसे सकते हैं, वो तो पहले से पता है। तो अलॉटेड दे रखा है तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, अप्लाई। तो जो निकालना है वो अप्लाई है, और जो दिया है नीचे, तो अप्लाई का रेशो ऊपर आ जाएगा। और इस वाले सवाल में दे अलॉटेड रखा है तो इंटू किससे करेंगे हम, अप्लाई के रेशो से, और डिवाइडेड बाई है। आप रट लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, वैसे रट्टा नहीं है, ये सिंपल सा लॉजिक वाली बात है। रेशो को जब आप करते हैं ना, इस रेशो को जब मैं बोलूंगा ना फ्रिक्वेंटली आप करिए एक्स लेट करके, जैसे आपको मैं बोलूं कि हमारा रेशो बन रहा है क्या सर, सिक्स इस टू फाइव है ना, तो सिक्स बाय फाइव बन रहा है। और ये आपको मैंने दे दिया सपोज करो कितना तीन सौ, या मैंने दे दिया एक्स डिवाइडेड बाई तीन सौ, तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यही हो जाएगा हमारा। नहीं नहीं आ, मैंने मान लिया कि अप्लाई जो है लेट एज्यूम ये क्या है हमारा अप्लाई, तो अप्लाई हमें निकालना क्या है, अप्लाई अप्लाई को क्या मान लेते हैं हम, कुछ भी मान लेते हैं एक्स, और डिवाइड जो अलॉटेड दे रखा है उसको करेंगे जब क्रॉस मल्टीप्लाई तो वही आ जाएगा। तो मैं ये कहूँगा कि मैंने एक फार्मूला तो लिख ही दिया है, उसके अकॉर्डिंग आप चलिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चलिए सर, अब भाई तेरे टोटल पैसे कितने आए ये भी बता दो राम सर। राम ने बोला total amount, Ram total amount, Ram ने कहा सर टोटल अमाउंट है मेरा, आपको जो मैंने दिया मैं वो बताने जा रहा हूँ, तो इसका मतलब सर शेयर तो निकाल ले, तो कितने आ गए इसके 360। उसने बोला भाई मेरे को 360 मैंने मांगे थे और दो रुपए के हिसाब से तो आपको कितने दिए होंगे, मैंने 720 दिए। मैंने बोला हाँ तुमने कितने दिए 720। अब मैं तुम्हारे एडजस्टमेंट कर रहा हूँ, मैंने बोला तुम्हारे एडजस्ट हो जाएंगे। सर कहाँ एडजस्ट होंगे, एप्लीकेशन पे। कितने एडजस्ट, 300 ही तो दिए तुम्हें, 300 इंटू में दो यानी 600, यानी तुम्हारे एडवांस कितने थे 120। मैंने कहा कि भैया कॉल करूंगा अगर मैं तुमसे अलॉटमेंट पे तो पैसे दोगे? उसने कहा ना मैं तो बिल्कुल भी नहीं दूंगा पैसे। तो मैंने बोला भैया तुम्हारे बनते थे तीन हज़ार रुपये, एक सौ बीस एडवांस थे, यानी तुम देने में फेल हो गए सिर्फ अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये। इसका मैंने कैलकुलेशन करके, और ये कैलकुलेशन लंबा आपको इसलिए करके दिखा रहा हूँ ताकि समझ में आए, बाकी आप मन में भी शॉर्ट फॉर्म में भी कर सकते हो जब जब आपको आ जाएगा। पंद्रह सौ आएगा, अच्छा तीन है ना, चलो पंद्रह सौ होगा। बच्चे कह रहे हैं कि सर पंद्रह सौ होगा, पंद्रह सौ होगा, और यहाँ क्या होगा तेरह सौ अस्सी, तेरह सौ अस्सी, कोई बात नहीं। अब ये राम का हिसाब हो गया। अब आ जाते हैं किस पे सर, मोहन। मैंने बोला मोहन तुम्हारा भी हिसाब होगा अब तो, क्योंकि तुम भी फेल हो गए। सर मोहन का हिसाब, मोहन ने क्या करा है सर अप्लाई। मैंने बोला मोहन तुमने तो अप्लाई बता दिया मुझे, और अप्लाई कितने हैं मोहन तुम्हारे, अप्लाई तुम्हारे 600। मैंने बोला अलॉटेड हम बताएंगे तुम्हें, अलॉटेड बताएंगे 600, 600 अप्लाई है इंटू में 5 डिवाइडेड बाई 6, रेशियो यही बन रहा है, तो आ जाएगा हमारा कितना 500 करें। तो मैंने कहा भैया मोहन तुमने टोटल पैसे कितने दिए मैं बताऊं आपको, तो मोहन ने बोले भैया टोटल पैसा मैंने 600 इंटू में 2 यानी कितने दिए हैं 1200। मैंने कहा एडजस्ट भी होगा तुम्हारा, ये तुम्हें मिला है, तो बोला कितने, मैंने बोला 500 गुणा में 2 मिल गए, एडजस्ट हो गए आपके, यानी 1000, यानी आपके एडवांस कितने बच गए सर 200। मैंने बोला कॉल करता हूं मैं तुमसे किस पे, ऑन अलॉटमेंट पे, कितने मांगूंगा, मैं बोलूंगा 500 इंटू में 5, जाओ घर से लेके आओ, यानी 2500। आपने बोला नहीं दूंगा, तो मैंने बोलूंगा अब एक्चुअल आप 2300 देने में फेल हो गए। तो यहाँ पे फेलियर को अगर मैं माइनस करूँ ना तो एक राम का माइनस होगा, और राम का कितना माइनस होगा सर, राम का माइनस होगा 1380, और मोहन का कितना माइनस होगा आपका 2300। आप फटाफट से इसको माइनस प्लस करके बता दीजिए, forty one thousand three hundred twenty. अब यहाँ आ जाएगा sir calls in arrear, calls लिख देता हूँ या एरियर लिख देता हूँ सिंपल।
एरियर ऑन अलॉटमेंट सबको जोड़ दो, तेरह सौ अस्सी और तेईस सौ। और एडवांस ऑन अलॉटमेंट ये तो सर फिक्स है चार हज़ार। एरियर आप बता दो, चार हज़ार छः सौ अस्सी। और आ जाएगा टू शेयर अलॉटमेंट। कितने आ गए सर शेयर अलॉटमेंट? पचास हज़ार। कहानी यहीं खत्म नहीं है, हर जगह ट्विस्ट है सर शेयर कैपिटल में, और इस पूरी किताब में इतने ट्विस्ट है ना कि मज़ा आएगा आगे। मज़ा उनको भी आता है जो पढ़ते हैं, जो नहीं पढ़ते उनको भी आता है। जो नहीं पढ़ते उनको रिजल्ट में आ जाता है, जो पढ़ते हैं उसको पूरे टाइम ही आता रहता है। चलिए, share final call to equity share capital, calls in arrear कितना है? ये तीन हज़ार छः सौ अस्सी। भाई गलत सलत मत बताऊं मुझे, तीन हज़ार ही तो होगा, दो हज़ार एक तीन हज़ार, ठीक है। Share final call to equity share. और देखिए आपके सीनियर इतने सारे होंगे ना, जिनके लिए ना ये एक तरीके से मान के चलो एक ऐसा पॉइंट बन गया जो कॉर्पोरेट का पेपर जिनका रुक गया है, वो दिन रात पूजा भी कर ले तब भी नहीं उनका पेपर पास होगा। अब वो कितना भी वो पल याद कर लेना कि काश मैं उस टाइम पढ़ लेता, काश साथ में दे देता, अब हमारे साथ में कोई नहीं है, कोई दोस्त पास हो गया कोई नहीं हुए, और वो भी ईयर आना था तो किसी और में आ जाता कॉर्पोरेट में। अब तो भाई आ गया, अब तो करना पड़ेगा तुम्हें। अब तीस हजार आने थे, अब फेलियर को माइनस कर दें सर, ये वाले दोनों फेलियर यहाँ पे जाएंगे तो राम के तो कितने माइनस होंगे पता है? देखिएगा लॉजिक समझिएगा और ट्विस्ट भी समझिएगा। राम के अलॉटेड है तो डायरेक्ट मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो राम के तीन सौ गुना में तीन सौ गुना में तीन नौ सौ, और इसके ना डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं कर सकता क्योंकि इसके पास तो पांच सौ ही शेयर है, तो इसके हो जाएंगे पांच सौ गुना में तीन, यानी सर देखा जाए तो चौबीस सौ टोटल माइनस। तो चौबीस सौ माइनस अगर कर दे तो कितना आ जाएगा सर, छब्बीस छह सौ। Calls in arrear, calls in arrear चौबीस सौ कितने आएंगे, सत्ताईस, सत्ताईस छह सौ, चलो सत्ताईस कर देते हैं फिर। और बैंक में फोर्टी टू आएगा यहाँ, फोर्टी टू, और टू, टू क्या आएगा, share final call, final call तीस हजार। देखिए मैं तो हर एक स्टेप बता रहा हूं, आप कंपैरिजन करने वाला इतने अच्छे से कंपेयर कर लेगा ना कि जिंदगी में भूल नहीं सकता इस बातों को, नहीं करने वाला भाई घूमता रहेगा। पहला कौन सा किया, पहला कौन सा किया आज हमने, जहां पे अलॉटेड वाला दे रखा था, फिर मैंने सिखाया अप्लाई वाले के साथ क्या ट्रीटमेंट होगा, फिर मैंने दोनों को मिक्स करके कर दिया। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं, एक को यहां फेल कर देते हैं, एक को यहां फेल कर देते हैं, बड़ी सीधी सी बात है, तो आपका सीक्वेंस में चलता जाएगा। तो सर एप्लीकेशन आपका इशूड या आपका एप्लीकेशन रिसीव कह लूं, अगेन मैं लूंगा दस हजार, ना ना बारह, अगेन लूंगा मैं बारह हजार, और इशू कह लो आप, इशू दस हजार और दस रुपए का एक। कहानी वही है, क्या कहानी है सर इसमें? कहानी ये है इसमें, अब तो याद भी हो गया, दो पांच और तीन, जिसको याद हो गया समझो। यहां पे फिर से हम बोलते हैं, अब राम को नहीं बुलाते, अब बुलाते हैं मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स कौन है? मिस्टर एक्स पांच सौ, पांच सौ शेयर, ये होल्डर है। यहां पे मिस्टर एक्स 500 शेयर होल्डर है, और इधर एक यहां भी फेल करते हैं सोनू। एक टाइम पे सोनू बहुत चर्चा में रहा था। सोनू, सोनू ने अप्लाई किए, और सोनू ने अप्लाई किए कितने शेयर? 60 शेयर। ये भी फेल हो गया, लो जी लो, ये भी फेल हो गया। ठीक है, चलिए bank account debit, bank account debit to share application. मैं थोड़ा फास्ट फास्ट जरूर लिख रहा हूं, लेकिन समझ में आना चाहिए क्योंकि मेरा एग्जाम्पल सेम ही है, तो मेरे हिसाब से दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए sir, share application to equity share capital और to advance, to advance sir चौबीस हजार, बीस हजार और चार हजार। कोई दिक्कत यहाँ तक? चलिए आगे चलते हैं। मेन कहानी अलॉटमेंट पे, share allotment, share allotment to equity share capital. Sir share allotment to equity share capital कितने? दस हजार और गुणा में पांच, दैट इज फिफ्टी थाउजेंड, यानी हमारे पचास हजार तो आने चाहिए, उम्मीद।
है ना। बट बैंक में जो पैसा है, ऐसा नहीं है कि जो सोचा वो आ गया। तो बैंक में पचास हज़ार आने चाहिए, लेकिन पचास हज़ार में सबसे पहले तो जो एडवांस दे के गए हैं वो साफ साफ मना करेंगे भैया हम तो नहीं देंगे। तो एडवांस कौन दे के गया सर? चार हज़ार। उसके बाद फेलियर ने बोला हमसे भी नहीं हो पाएगा, यानी मिस्टर एक्स। तो मिस्टर एक्स देखो एडवांस कहाँ के लिए है, एडवांस यहाँ के लिए, फेल भी यही है, तो इसका वर्किंग नोट मैं बता दूँ एक बार। तो मैंने बोला मिस्टर एक्स इधर आओ, कितने शेयर तुमने मांगे? बोला मांगे नहीं पता, मुझे मिला, यानी मैंने कितने मुझे अलॉटेड है ये मैं बता सकता हूँ सर, मुझे अलॉटेड 500 है। मैंने बोला अभी निकालते हैं क्या अप्लाई, तो क्या करेंगे 500 गुणा में 6 डिवाइडेड बाय 5 और आ गए हमारे 600। मैंने बोला टोटल पैसे कितने दिए मैं बताता हूँ, टोटल अमाउंट तुमने दिए सर कितने, 600 गुणा में 600 गुणा में 2, यानी कितने दिए सर 1200, 600 गुणा में 2 1200। मैंने बोला भाई एडजस्ट हो गए तुम्हारे, एडजस्ट हो गए कितने, 600 गुना में, अरे 600 कहां से आएगा, 500 आएगा है ना, 500 गुना में 2 कितने एडजस्ट हो गए 1000, टोटल आपके 200 एडवांस। मैंने बोला भैया अलॉटमेंट के पैसे, मैंने कहा अलॉटमेंट के पैसे दिए क्या आपने? तो बोला अलॉटमेंट के पैसे कितने हैं, तो अलॉटमेंट के पैसे होंगे हमारे 500 गुना में 5 दैट इज 2500 और माइनस कर दें तो 2300 हमारा हो जाएगा इसका फेलियर। फेल है ये, फेल फेल, ये क्या हो गया 2300 से फेलियर। तो यानी सर एक तो इसके पैसे नहीं आएंगे 2300, बड़ी सीधी सी बात है ना। क्या ये भी यहीं फेल है? नहीं, ये तो आगे फेल है ना, तो आगे इसका हिसाब लगाएंगे। तो चार छियालीस में से दो गए, तो छियालीस में से दो गए तिरतालीस, और एडवांस कितना है सर, एडवांस कितना है और एरियर कितना है, एरियर कितना है, और to share allotment, share allotment पचास हजार। इतने एग्जाम्पल हम इस सेम क्वेश्चन से कर लेंगे ना कि आपको याद हो जाना चाहिए कि करना क्या वाले हैं और करवाना क्या चाहते हैं। अब share final call to equity share capital, share final call to equity share capital, sir कितने आएंगे? सर वही सेम कहानी, दस हजार गुना में तीन, यानी सर तीस हजार और तीस हजार। देखो ये जितने भी सवाल कर रहा हूँ ना, तो आने वाले जो बच्चे मेरे से नहीं पढ़ रहे वो तो बुक में पढ़ेंगे, आपको पहले ही पता चल गया, क्योंकि यही सारे एग्जाम्पल मैं डाल दूंगा नई वाली बुक में। तो इसके बाद क्या होगा हमारा, Bank account debit, bank account debit तीस हजार माइनस, माइनस सर क्या, फेलियर। अब यहां भी फेलियर है, जी हां, यहां दो दो फेलियर है। फेलियर नंबर वन, भाई तू अलॉटेड है ना तो तेरे को तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे हैं, यानी तू अलॉटेड है तो तेरे लिए कोई कैलकुलेशन नहीं है, 500 गुणा में तीन तूने 1500 नहीं दिया। फेलियर नंबर टू सोनू, भाई सोनू का 60 है और फेलियर सबसे पहले क्या एडवांस यहां पे रुक गया या इससे आगे भी गया? तो जवाब है सर इससे आगे तो एडवांस नहीं गया। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? मैंने फेलियर किया, एक तो यहां पे यहां पे आके रुक गया, चलो तुम्हारा सारा कैलकुलेशन किया, एक यहां के बाद क्या यहां से यहां एडवांस भी गया, क्या सोनू तूने इतना एडवांस दिया कि तेरा फाइनल कॉल पे एडजस्टमेंट हो? सोनू ने बोला नहीं। तो इसका मतलब इसका कोई कैलकुलेशन बनता ही नहीं है। बस हमें क्या निकालना है सर इसका, इसका बस एक ही बात निकालना है कि सर तुम्हारे पास शेयर कितने हैं ताकि मैं फेलियर निकाल लूं, क्योंकि इसके क्या गिवन है हमें अप्लाई। अगर मैं यहां पे करता हूं साठ इंटू में तीन, एक सौ अस्सी तो गलत है क्योंकि इसको साठ तो मिले ही नहीं, तो साठ देने में थोड़ी फेल होगा, आपको जितने शेयर्स मिले हैं उतने को ही देने में फेल होगे ना। तो सोनू को बोला भाई सोनू रुक जा, और सोनू का मैंने निकाला, सोनू का निकालना पड़ेगा सर अलॉटेड, ऐसे बात नहीं बनेगी। सोनू सिक्सटी इंटू में फाइव इंटू में डिवाइडेड बाय सिक्स, यानी कितने आगे पचास, यानी सोनू तूने पता है कितने पैसे नहीं दिए, डेढ़ सौ रुपए। यानी सर यहां पे एक तो पांच सौ गुना में तीन समझ में आता है, और पचास गुना में, पचास गुना में कितने तीन, मल्टीप्लाई थ्री, तो सर कितने हो गए सर ये अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास। Calls in arrear, calls in arrear कितने, डेढ़ सौ और पंद्रह सौ, सोलह सौ पचास, और टू शेयर फाइनल कॉल कितने तीस हजार, टू शेयर फाइनल कॉल तीस हजार। अब मैं बताऊं ना सबसे इंपॉर्टेंट क्लास कौन सी होती है शेयर कैपिटल में, सर यही होती है सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि बच्चा शुरू से शुरू से आता है यहाँ गिर जाता है आके, फिर उठ ही नहीं पाता आगे, फोर फीचर भी आता है, फिर वहां से भी गिरता गिरता फिर खत्म हो जाता है चैप्टर। अब यहां से जो संभल गया, इस कॉन्सेप्ट को जो समझ गया अच्छे से, फिर आगे वो फिर कोई नहीं रोक सकता उसको, फिर सब कुछ समझ में आता रहेगा कि कैलकुलेशन क्या है। पहले बताइए यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट? सर पहले वाला एग्जाम्पल, अभी बहुत सारे एग्जाम्पल लूंगा है ना। I can purchase only live classes, क्या कह रही है? I can purchase only live classes. नहीं मुस्कान, सिर्फ लाइव क्लास का कोई नहीं है, हम रिकॉर्डेड फ्री में देते हैं, रिकॉर्डेड आपको मिलेगा ही मिलेगा उसके साथ। रिकॉर्डेड तो रहेगा, उसमें समस्या क्या है, चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है।
एक बच्चा कह रहा है सर इट्स प्रोराटा, ये शब्द ना प्रोराटा वाला बच्चों को डरा देता है। तो वैसे अगर पूछोगे आप कि सर सच सच बता दो क्या प्रोराटा है, मैं बोलूँगा हाँ ये प्रोराटा है। लेकिन पूछोगे सर प्रोराटा मुश्किल होता है, तो आप ही देख लो कितना मुश्किल है, है नहीं। वैसे मैं प्रोराटा के नाम से कोई सवाल ही नहीं लेता ताकि आपको दिक्कत ना हो। अभी तक आपको समझ में आ रहा है तो बोलोगे कोई दिक्कत नहीं। अब मैं बोल दूं ना कि प्रोराटा है, ये प्रोराटा है, बोलोगे समझ नहीं आ रहा सर मुझे, अब अब नहीं आ रहा मुझे समझ। <laughs> ठीक है, एक और एग्जाम्पल सर, अब क्या करने वाले हो नए एग्जाम्पल में, ऐसे क्या कहानी है? अब ना मैं एग्जाम्पल थोड़ा सा बदलने वाला हूं, मैं थोड़ा एग्जाम्पल अब मैं चाहता हूं कि बदल दिया जाए। एक और एग्जाम्पल, अब मैं ना फेलियर पता है कहां करना चाहता हूं। एडवांस पहले क्या हो रहा था, अलॉटमेंट में जा रहा था, फिर उसके बाद फाइनल कॉल तक पहुंच ही नहीं पाता। अब एडवांस को हम थोड़ा आगे ले जाते हैं दूर, यानी मैं सवाल बदलना चाह रहा हूं, ठीक है। तो सर इशू है दस हजार और एप्लीकेशन रिसीव है सर बारह, ये नहीं बदलेंगे, देखो कैसे बदलेगा हमारा सवाल। और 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 दो दस अगर मैं रखूं, ठीक है बदल देते हैं सवाल को, मतलब ये थोड़ी बदलेंगे, अब देखिए बस कैलकुलेशन है, थोड़ा सा बदल देते हैं। <clears throat> सर सर इसके बाद ये मान लेते हैं ये आठ रुपये, ये मान लेते हैं एक रुपया, ये मान लेते हैं एक रुपये, तो दो हज़ार इंटू आठ सोलह और सोलह हज़ार और दस यहाँ कट गए, छः जाएगा, ठीक है, बन जाएगी कहानी यहाँ तक। जो कहानी मैं बनाना चाहता हूँ इस एग्जाम्पल से बन सकता है, ठीक है ना। यहाँ पे अब फील करते हैं सर, यहाँ पे फील करते हैं, मिस्टर एक्स आ जाओ, मिस्टर एक्स होल्ड करता है, मिस्टर एक्स होल्ड करता है तीन सौ शेयर। अरे इसके भाई एग्जाम्पल करा था ना हमने, वही वाला लेते हैं ना, पहले वाला एग्जाम्पल, सबसे पहले वाला आसान वाला, सिंपल बन गया था आपकी लाइफ का ये, है ना, ये वाला बड़ा आसान था। तीन सौ राम को लेके आते हैं वापस से, राम की जगह पे क्या ले लिया, मिस्टर एक्स ले लिया, और ये भी तीन सौ रखा है, तीन सौ रखा है, परफेक्ट। वो भी होल्डर ही था और ये भी होल्डर ही है, ठीक है, या कुछ और था, होल्डर ही था। चलो अब आप ना एक बार पहले वाले एग्जाम्पल रजिस्टर में लिखेंगे ना तो प्लीज पेज पलट पलट के मैच करिएगा उसको कि क्या दिक्कत है, मतलब कि कहाँ कहाँ से क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं। मैं आप सभी को कहना चाहूँगा। तो आ जाइए फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं। अब हम ये थोड़ा सा चलिए। अब एक कहानी आप देखिए, एक मन की भी कैलकुलेशन होती है जो आपको सीखनी होगी। मन की कैलकुलेशन देखते हैं कि भाई टोटल पैसा आया होगा हमारे पास बहुत सारा। मन की कैलकुलेशन मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं कि भाई पैसा आया होगा बारह हजार गुना में आठ, दैट इज एक लाख कितने होंगे, नाइन्टी सिक्स। अच्छा नाइन्टी सिक्स, बहुत सारा पैसा आया, जिसमें से भैया हिसाब किताब देखा जाए तो दस हज़ार इंटू में आठ, तो आठ करेंगे दस हज़ार इंटू में, तो सर अस्सी हज़ार तो बराबर ही हो गए। एडवांस दिमाग लगाते हैं सर तो कितने आएंगे हमारे, दो हज़ार गुना में, दो हज़ार गुना में आठ, है ना, सोलह हज़ार। अगर मैं अलॉटमेंट पे मांगता हूं तो अलॉटमेंट पे मेरे कितने शेयर है, मन में कैलकुलेशन करो, दस और गुना में एक, यानी अलॉटमेंट पे कितना मांग सकता हूं मैं, दस। लेकिन एडवांस कितना है, यानी एडवांस यहां से यहां टप्पा खा के आया और यहां भी चले गया, समझ रहे हो ना, हो रहा है ऐसा कुछ। तो ये आपके पहले कैलकुलेशन आपको जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तभी पता चल सकता है। ऐसा नहीं है कि आपको कोई सर बता देगा कि ऐसा हो रहा है, नहीं, पहले आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा फिर आपको पता चलेगा। सर बड़ी बेसिक सी बात है कि इतना आपका एडवांस है। अब मेरा एक सवाल है, यहां पे मैं अगर लिखूं कि मोहन फेल हो गया, मोहन फेल हो गया दो सौ शेयर, क्या ये मोहन यहां पे फेल हो सकता है? पहला सवाल मेरा, क्योंकि यहां पे सभी ने एडवांस दे रखे हैं, यहां पे तो कोई फेलियर ही नहीं है, तो यहां पे कोई व्यक्ति फेल हो ही नहीं सकता। कई बार आपका केस स्टडी टाइप का, क्योंकि ना सेकंड ईयर का ट्रेंड बदल चुका है, बोलेगा बताइए कि कितने नंबर ऑफ शेयर फेलियर हो सकते हैं यहां पे, तो जवाब है नो, कोई भी फेलियर। अगर मैं बोलूं कैन इट पॉसिबल कि राम यहां पे अगर फेल हो जाए तो उसका कॉल्स इन एरियर निकाल के बताइए, बता दिया उसने तो आंसर भी दे देंगे ये ये और जीरो, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो यहाँ कोई फेल ही नहीं हो सकता। पहले ये बात समझ रहे हो ना, मन से समझो, ये बात समझ रहे हो कि यहाँ फेल क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि सभी ने यहाँ पे एडवांस दे रखा है। चलिए अब कम टू द पॉइंट, यानी इसलिए मैं इस सवाल को लेके आया हूँ कि आपके मन में कहीं ये ना चले कि सर हमेशा ही क्या अलॉटमेंट पे होता है। वो सवाल की एक मजबूरी है, एग्जामिनर ने अभी तक देखा है हमने, ज़्यादा क्वेश्चन यहीं का होता है। अब सर बैंक अकाउंट, अब बैंक बदल जाएगा, bank account debit to share application, sir bank account debit to share application कितने लिखे, बारह हजार इंटू में eight, ninety six thousand, ninety six thousand. चलिए सर इसके बाद क्या करें, share application to equity share capital और टू एडवांस, नाइन्टी सिक्स, अस्सी हजार और सोलह हजार। अब सोलह तो नहीं जाएगा ना अलॉटमेंट पे, अब ये भी ट्रिक समझिए, क्योंकि अलॉटमेंट पे सोलह कर दिया तो गलत हो जाएगा। तो अलॉटमेंट पे एडवांस, अलॉटमेंट पे एडवांस जाएगा मैक्सिमम दस हजार और टू कॉल्स इन एडवांस जाएगा छः हजार। इसमें भी काफ़ी बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, मे बी आप देख लीजिए, जिसको कंफ्यूजन है मैं बता दूंगा कैसा क्यों हो रहा है। देखिए किसी को डाउट इसमें, यहाँ पे बताइए किसी को डाउट बता दो फटाफट, किसी को डाउट है तो। जतिन, निशा, मुस्कान सर नो, यहां तक समझ में आ रहा है आपको जितने बच्चे लाइव हैं? आपने लिखा नो सर, मैंने पूछा समझ में आ रहा है, आप बोल रहे हैं नो सर या फिर डाउट नहीं है। सर फाइनल कॉल एडवांस भी लिख सकते हैं, हाँ फाइनल कॉल एडवांस भी लिख सकते हैं। राजलक्ष्मी का क्या कहना है बता दो, एक ने आंसर दे दिया no doubt, okay sir final call भी लिख सकते हैं। देखो यहाँ क्या क्या लिख सकते हैं, मैं ऑप्शन दे देता हूँ। कॉल्स इन एरियर लिख के, कॉल्स इन एडवांस लिख के सीधा सोलह हजार भी लिख सकते हो, वो भी चलेगा। अलॉटमेंट एडवांस दस और कॉल्स इन एडवांस छह सौ भी, फाइनल कॉल भी आप लिख सकते हो, आपकी इच्छा है। मैं इसलिए इसको तोड़ के लिख रहा हूं ताकि मुझे बाद में माइनस करने में थोड़ी सी आसानी हो। जब फोर फीचर पे आएंगे ना तो देखना इससे थोड़ा हेल्प मिलता है, बाकी आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। अब सर कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर समझ में नहीं आ रहा, तो देखो सीधी सी कहानी है ना, अभी समझ में आ जाएगा। अगर मैं कहूँ भैया शेयर अलॉटमेंट के पैसे लाओ और इक्विटी शेयर के लिए हम मांग रहे हैं आपसे पैसे, तो आप कहोगे सर शेयर अलॉटमेंट के कितने देने हैं, तो मैं कहूँगा कि भैया दस हज़ार और गुना में एक ही है, आप दस हज़ार लेके आओ मैक्सिमम। अब आप खुद सोचो भैया मैं शेयर अलॉटमेंट पे सभी से दस ही मांग सकता हूं और मेरे पास एडवांस कितने हैं सोलह, तो मींस वेरी वेरी क्लियर कि अलॉटमेंट पे दस जाएगा, उसके बाद कुछ पैसा बचेगा और वो कहाँ चला जाएगा, फाइनल कॉल पे। कहाँ चले जाएगा, फाइनल कॉल पे। इसलिए यहाँ पे इस तरीके से हुआ। अब यहाँ बैंक में अगर मैं पैसे लेने जाऊं, मैं सारा करके दिखाऊंगा सर, बैंक में पैसे लेने जाऊं दस हजार रुपए, आपने बोला सर एडवांस दस का, काहे का बैंक में देंगे, तो मैंने कहा ठीक है बैंक अकाउंट जीरो तो लिख देते हैं। अब एडवांस आ जाएगा सर, एडवांस ऑन अलॉटमेंट पूरे दस हजार और टू शेयर अलॉटमेंट कितने, दस हजार।
To share allotment कितने? दस हजार। चलिए सर आगे बढ़े, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं और करते जाते हैं। सर अगले पॉइंट पे आएंगे, share final call to equity share capital, final call to equity share capital कितने मांगेंगे सर? अगेन दस हजार गुना में एक, दस हजार, ठीक है ना। अब जब बैंक में पेमेंट लेने जाएंगे तो सर एक बंदा तो फेलियर ही है दस हजार में से, और कुछ एडवांस भी है, तो एडवांस पहले हटा दूं मैं, एडवांस कितना है छह हजार, और फेलियर को भी माइनस करेंगे। तो सर भाई आजा भाई, कौन है भाई? मिस्टर एक्स आजा। मिस्टर एक्स ने होल्ड करे थे यानी अलॉटेड थे। सर मिस्टर एक्स के अलॉटेड कितने थे? तीन सौ। मैंने बोला अभी निकालते हैं, तूने अप्लाई कितने किए? अप्लाई तीन सौ गुना में छः डिवाइडेड बाय पाँच, तो तीन सौ साठ। तो तेरे टोटल पैसे आए होंगे, टोटल आए होंगे तीन सौ साठ और गुना में आठ, है ना? बता दो जल्दी से गुना करके। कह रहे हैं सर इतना ही रहने दो, कंफ्यूज हो जाएंगे। इस टॉपिक को खत्म करते हैं ना, फिर आपकी किताब वाले भी तो क्वेश्चन करने। कुछ बच्चे सोच रहे हैं पता नहीं क्यों किताब खरीदवाए हमसे। तीन हजार चालीस। कुछ बच्चे तो इनकम टैक्स में भी बोलते होंगे बेकार में किताब खरीदवा दिया और लगता अब भी ऐसे ही जाएगा साल। माइनस एडजस्ट दो हजार है, दो हजार क्या है? अट्ठाईस सौ अस्सी, ठीक है। और यहां पे आ जाएगा सर तीन सौ गुना में आठ, that is चौबीस सौ, चार सौ अस्सी एडवांस है। मैं आ गया सर कॉल, मैंने बोला भैया अलॉटमेंट पे पैसे तेरे से मांगे गए थे, बोला हाँ मांगे गए थे ना तीन सौ, मैंने दे तो रखे हैं, बार बार क्या दूंगा, एक सौ अस्सी एडवांस है। मैंने बोला कॉल करूंगा तेरे से फाइनल कॉल पे, देगा क्या पैसे? उसने बोला फाइनल कॉल पे तो मैं दे नहीं सकता। मैंने बोला भैया तेरे तीन सौ बन रहे थे और एक सौ अस्सी एडवांस था, यानी तू एक सौ बीस देने में क्या हो गया, फेल। तो यहाँ पे माइनस कितना होगा, एक सौ बीस फेल होगा। माइनस प्लस कर लीजिए, यहाँ पे calls in advance, calls in arrear, calls in advance कितने होंगे सर? कॉल्स इन एडवांस है छः हज़ार, एरियर एक सौ बीस और to share final call, final call कितना दस हज़ार, माइनस करो चार हज़ार उनतालीस अड़तीस सौ आठ सौ अस्सी होगा।
ठीक है, बीइंग भैया सबका सेम रहता है, यहाँ तक कोई दिक्कत समझ में आया? यहाँ तक कोई दिक्कत? सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत? बता भी दिया था बच्चों ने। 300x क्यों किया सर आपने 300 को 3 से गुना क्यों किया? भैया फाइनल कॉल जो है, क्योंकि इसके पास 300 शेयर है तो 300 को इससे भी गुना किया मैंने, और फिर एक बार 300 को इससे भी गुना किया, तो अलॉटमेंट का अलॉटमेंट के हिसाब से देख लिया और फाइनल कॉल का फाइनल कॉल के हिसाब से देख लिया। ये वाला जो है ना कॉल जो मैंने किया है, मैं मार्क कर देता हूँ, ये वाला जो किया है ना ये अलॉटमेंट के हिसाब से लिख देते हैं, अलॉट लिखा है भाई, लिखा है। और ये वाला जो दूसरा है ना ये फाइनल कॉल के हिसाब से, इसलिए दो बार 300 300 हो गया। बताइए कोई डाउट? यहां तक कोई डाउट? एक और सवाल देखें, यहां तक सब कुछ समझ में आ रहा है। 180 कैसे आया अलॉटमेंट में? भाई 180 ऐसे आया अलॉटमेंट में, 480 आपके एडवांस थे जिसमें से 300 रुपए अलॉटमेंट के कट गए, तो आपके एडवांस फिर से और बच गए, और बच गए आपके 180 एडवांस। ठीक है, अब सपोज करिए इसी एग्जांपल के अंदर मैं ट्विस्ट देता हूं, अगर मान लो मैं इसके पैसे रिजेक्ट कर देता, कई बार ऐसा होता है कि adjust on allotment in excess amount will be refunded, यानी सर समझ में नहीं आया, एप्लीकेशन रिसीव 12,000 और इशू सर 10,000, थोड़ा रफली लिखूंगा, 8 1 1, ठीक है। मैंने कहा excess amount will be adjusted on allotment and excess over allotment will be refunded, will be refunded। ये एक लाइन लिख दिया। इसका कहने का मतलब है भैया जो एडवांस है उसको आगे ले जाओ, यानी यहां ले जाओ, इसके बाद आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, यहीं पैसे उसके वापस कर दो। समझ रहे हो बात? यहीं पे पैसे इसके वापस कर दो। सर यहाँ पे फिर से अगर मैं राम को फेल कर दूं ना, जिसके पास 300 शेयर है, कहानी बदल जाएगी सर, बिल्कुल बदल जाएगी कहानी। देखिए bank account to share application, bank account to share application, sir कितने? वही 96,000।
Share application to equity share capital to, इसके बाद क्या आएगा, बैंक से पहले लिख देते हैं वापस, टू एडवांस ऑन अलॉटमेंट। ये कम से कम तीन घंटे की क्लास होना तो फिर मजा आ जाए। शेयर एप्लीकेशन, शेयर एप्लीकेशन में कितना आएगा 96, क्योंकि आधी बातें ना मेरे मन में ही रह जाता है और फिर वो फिर पेपर में आ जाता है। तो फिर इसके बाद 96, 96 के बाद ये आ जाएगा हमारा 10,000, अस्सी हज़ार। बैंक में कितने वापस, पहले एडवांस तो देख ले, एडवांस कितना होगा दस हज़ार, जो वापस पैसा बचा वो छः हज़ार। सर इसकी वर्किंग नोट अगर आप पूछेंगे तो मैं बोल दूँगा, बता दूँगा आपको कि भैया आपने बारह हज़ार मांगे, बारह हज़ार इंटू आठ छियानवे हज़ार दिए और आपके एडजस्ट हुए एप्लीकेशन पे सिर्फ दस हज़ार इंटू में आठ, दैट इज़ आपका अस्सी हज़ार, आपके एडवांस सोलह हज़ार बच रहे थे। अगर मैं आप सभी से कॉल कर लूँ अलॉटमेंट के पैसे, जा घर से पैसे लेके आ, तो वो सिर्फ दस के हिसाब से होता है, दैट इज टेन थाउजेंड। फिर भी आपके छः हज़ार रुपये एडवांस बच गए और लॉ और क्वेश्चन ने बोल दिया इसको क्या करो, रिफंड कर दो, तो मैंने इसको क्या कर दिया, यहाँ बैंक से रिफंड कर दिया। समझ में आई बात आपको? अब अगली entry, share allotment to equity share capital, ठीक है ना, और यहाँ पे आ जाएगा सर टेन थाउजेंड। और अगली एंट्री बैंक को एडवांस, बैंक के बाद advance to share allotment, sir यहाँ ज़ीरो, यहाँ दस हज़ार और यहाँ दस हज़ार। सर अगली एंट्री, इंटरेस्टिंग एंट्री, क्या होगा बस समझ में, कुछ जिन जो बच्चे समझ रहे होंगे उनको तो पता लग गया होगा। करेंगे share final call, final to equity share capital, again कितना आना है सर दस हज़ार, लेकिन जब बैंक में पैसे लेने जाएँगे तो बैंक में कॉल्स इन एरियर होगा दस हज़ार। अब देखो यहाँ का पैसा ना यहाँ एडवांस गया ही नहीं क्योंकि बीच में ब्रेक लगा दिया, तो भैया आप सीधा क्या करो माइनस इसको तीन सौ, ये अलॉटेड है ना, मैं लिख देता हूँ सर, आपने बताया तो है नहीं, मैं अलॉटेड लिख रहा हूँ यहाँ, तीन सौ गुना में एक कर दो सीधा, यानी सर तीन सौ गुना में एक कितने तीन सौ, तो ये आ जाएगा ninety seven hundred. Calls in arrear कितने तीन सौ to advance to share final call.
शेयर फाइनल कॉल कितने? दस हजार। देखिए पिछले सवाल और इस सवाल में कोई चेंजेस नहीं है, सिर्फ एक लाइन डालने की वजह से हमारे फाइनल कॉल का अमाउंट देखिए बदल गया है यहाँ पे। ये रहा आपके सामने। किसी को कोई दिक्कत? बच्चे कह रहे हैं सर जो मन में क्वेश्चन है अगली क्लास में करा देना हो। बताइए कोई डाउट नहीं? तो हमने क्या करा, कितने केसेस कर लिए अगर हम ध्यान से देखें। मैंने बिल्कुल बेसिक से लिया है, तो कोई बच्चा ऐसा ना समझे कि सर ट्वेल्थ में हमने नहीं करा था तो हमें समझ में नहीं आएगा, मैंने उसको कंसीडर करके किया है। तो देखिए पहले एक एग्जाम्पल ये किया हमने, मैं क्लास भी लिख देता हूँ क्योंकि जो एडिट करते हैं ना पीडीएफ को बोलते हैं सर पता नहीं चलता कौन से क्लास है। तो आज क्लास नंबर कौन सा है सर? ये क्लास नंबर फोर है, जीरो चार, तो वो अब कर लेंगे आराम से। एक ये हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, पाँच सवाल एग्जाम में आते हैं लेकिन हमने सात कर लिया आज, ठीक है। मैं ना इसका फॉर्मेट बनाऊंगा, आपके सामने जो क्वेश्चन है ना, आपके सामने आपके बुक का ही क्वेश्चन है। जिन बच्चों के पास बुक है, चाहे बच्चा किसी भी मतलब कि जिसके पास जे आर मोंगा है उसका इलिस्ट्रेशन दे रखा है, उसको मैंने क्वेश्चन नंबर वन नाम दे दिया। मैं आपके सामने ना इसका एक वर्किंग नोट बनाऊंगा। अगर सबने क्लास ले रखी है पुरानी वाली तो आपको लगेगा सर ये तो हमारा हो जाएगा बड़ा इजीली। तो चलिए फटाफट से वर्किंग नोट देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चन में, पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में कहता है कि मोनिका लिमिटेड है जिसका फॉर्म्ड है an authorise capital of rupees आपका फाइव लाख। तो ऑथराइज कैपिटल दे रखा है सर आपको, और ऑथराइज कैपिटल कितने का है? पांच लाख का, रुपीस पांच लाख। और कहता है कि इशू किए हमने दो लाख शेयर, और इसने कहा मैंने इशू कर दिए दो लाख शेयर रुपीस टू लाख का। अब याद रखिएगा ऑथराइज कैपिटल का कोई काम ही नहीं होता। और कहता है ये कि आपका equity share at par payable और इक्विटी शेयर पार पेबल है, ये नहीं बताया कितने का, इसका कैटेगरी बता दिया गया, आपको पता करना होगा। मैं इसे हटा देता हूं यहां से। इसके अंदर गिवन है आपका पच्चीस रुपए एप्लीकेशन, पैंतीस अलॉटमेंट, फ़र्स्ट पे बीस, और लास्ट कॉल कितने का है? फाइनल कॉल। तो आप जोड़ेंगे तो कितने हो गए ये? सौ रुपए का है। कहता है नेसेसरी journal entry करना है। तो देखिए ये तो सिर्फ़ और क्या हो गया? बेसिक सा एंट्री हो जाएगा ये। तो जो एंट्री आपसे होता जाएगा मैं समझाता जाऊँगा। आंसर ऑल्दो आपके इलिस्ट्रेशन के गिवन है और आंसर जब आपको गिवन है तो आप खुद भी कर सकते हो, इस बात का ध्यान रखना। क्योंकि जे आर सर इस क्वेश्चन वाली पीडीएफ में आपने कौन से बुक के क्वेश्चन सारे जी आर देखो मैंने कहा कि हम जो पढ़ेंगे ना, आपको ये नहीं लगना चाहिए कि कुछ अलग पढ़ रहे हो, और ऐसा भी नहीं लगना चाहिए कि सिलेबस हो रहा है नहीं हो रहा। पूरे दिल्ली के अंदर जो du के बच्चे हैं, मात्र एक ही बुक है इसका, वो है जे आर मोंगा, जो बच्चे प्रेफर करते हैं। अब इसी में से तैयारी करते हैं तो वो पूरी बुक तो हम कर ही रहे हैं, पहली बात। दूसरा, साथ के साथ जो टेन ईयर है, जैसे चैप्टर खत्म होगा फिर हम टेन ईयर करेंगे। तो हम दो चीज़ों को लेके चल रहे हैं, ध्यान दीजिए। एक तो पूरी की पूरी हम जे आर मोंगा बुक, जो भी क्वेश्चन दे रखे हैं मैंने पीडीएफ में मैं दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं स्लाइड में दे देता हूँ क्वेश्चन में, उससे आपका बेनिफिट होता है कि ये हर बच्चों को मैं एक ही सजेशन दूँगा कि आप ना बुक जरूर बाय करें। 500 और 600 रुपए के अगर चक्कर में रहेंगे ना तो फिर आपका नुकसान होगा, क्योंकि बुक के अंदर और भी चीज़ें मटेरियल होती है, जैसे थ्योरी हो गया पढ़ लिया आपने, कुछ एंट्री आपने रिवाइज कर लिया, आपने नोट कर लिया, आपने मार्क कर लिया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ पे पॉसिबल नहीं है। और वो बुक तो आपकी अगले साल फिर से बिक जानी है या जो भी है, बेचने के लिए नहीं, मैं कह रहा हूँ बुक आपके पास हार्ड कॉपी होना चाहिए। बाकी मैंने कहा आप देखेंगे अपने बुक का इलिस्ट्रेशन नंबर वन उठाइए, जिनके पास बुक है वो चेक कर सकते हैं कि इलिस्ट्रेशन नंबर वन और इलिस्ट्रेशन नंबर वन में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। अब चलिए, अभी तक मैंने बुक का हेल्प नहीं लिया था बिल्कुल भी और सीधा सीधा कर रहे थे। अब आ जाते हैं सर ये वाला सवाल। अब कितने बच्चे जितने भी लाइव हैं और ऑफलाइन वाले भी बच्चे तो कह रहे हैं कि सर ये तो हम कर लेंगे, अब लाइव वाले भी बता दें ये हो जाएगा नहीं हो जाएगा। और जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए उनको पहले पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी, तब आगे आपको समझ में आएगा। हाँ, जो भी मुझे सॉल्व करना है मैं बताता जाऊँगा, उसकी चिंता मत करो आप। अभी भी बच्चे पूछ रहे हैं कौन सा बुक लेना है। Sir J R Monga, J R Monga जो आपका सेमेस्टर वन में था, फंडामेंटल ऑफ corporate account के नाम से है। चलिए सर दूसरे सवाल पे चलते हैं। एक और सवाल आपके सामने।
दो करा दो। मैं सारे सवाल आपके सामने दिखाऊँगा, जो पीडीएफ में दिया है, आप जब यस बोलोगे तभी मैं आगे बढ़ूँगा। कहता है पहवान एक्टिविटी लिमिटेड है कोई, सॉरी एक्टिवेशन लिमिटेड है, nominal capital. Sir nominal capital का मतलब क्या होता है? एक ना मेरे माइंड में एक क्वेश्चन खटक गया पिछले वाले सवाल को देख के। आप शेयर एप्लीकेशन में बैंक में पेमेंट कितना लोगे बता सकता है कोई बच्चा? फटाफट बताइए। Bank account debit to share application, पहली एंट्री मैं सोच रहा हूं पूछ ही लूं, कौन बताएगा जल्दी बताइए। Bank account debit to share application कौन बताएगा फटाफट बताइए। पहली एंट्री बच्चों ने सबने दबा के जवाब दिया पचास लाख। आंसर देखिए, ये दो लाख क्या है, रुपए है। पहले हम अपन सौ से डिवाइड करेंगे, फिर ये बनेगा दो हजार। अब जो एंट्री आएगा दो हजार और गुना में पच्चीस, तो पच्चीस दूनी, इसलिए मैंने पूछ लिया। रुपीस में है वो, ये कॉमा लगा रखा है ना, रुपीस है ये, मैंने लिख दिया था ना वहां तो रुपीस में। रवि ने जवाब दिया पचास हजार। बैंक अभी भी बच्चे लगातार बोले जा रहे हैं सर बैंक में पचास लाख रुपए लिखो। पांच लाख, पांच लाख तो नहीं होगा ना? देखिए सामने लिख रखा है मैंने, शेयर लिखा है वो थोड़ा सा मैंने यहाँ लिख दिया था अमाउंट आपके लिए, आपके हेल्प के लिए मैंने लिख दिया था, ये रुपीस का सिंबल है, वहां मिसिंग था, तो आप इधर देख लीजिए, मैं तो वहां से पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको रुपीस में दे रखा होगा तो पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा नंबर में, फिर मल्टीप्लाई करेंगे, इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है। चलिए नॉमिनल कैपिटल किसे बोलते हैं? ऑथराइज कैपिटल को बोलते हैं सर। नॉमिनल कैपिटल बोलते हैं ऑथराइज कैपिटल, इसका कोई काम ही नहीं होता है। कितने दे रखे हैं यहाँ पे? पचास लाख। अभी कोई हैंड रेज का जवाब नहीं। बच्चे कह रहे हैं सर दस से होगा या सौ से होगा? हे भगवान, यहाँ पे इसका टोटल सौ हो रहा है ना, मैंने सौ से ही किया है। अच्छा ये पूछ रहे हो, मैंने सौ से ही किया है, वो डिवाइड मेरे माइंड में था, मैंने इससे किया है, ठीक है। चलिए, कहता है equity share ten rupees each होगा, इशू हमने करे दो लाख शेयर पेबल एट, अब यहां पे इशू कह रहा है कि हमने कितने शेयर किए हैं, दो लाख। ये रुपीस में नहीं है शायद ना, ये नहीं है रुपीस में, अलग कह रहा है ना कि ये ईच होगा, तो मतलब ये रुपीस में नहीं है। तो आपका इशू इशू कितना है? दो लाख। पेबल कहता है ढाई रुपए एप्लीकेशन पे, और क्या कहता है? ढाई रुपए अलॉटमेंट पे और पाँच रुपए फाइनल कॉल। ठीक है? All money payable on allotment was duly receive one share holder कहता है सारे पैसे ड्यूली रिसीव हो गए, one share holder fail to pay due on allotment 2500 share. सब मिल गए, बस अलॉटमेंट पे एक व्यक्ति था जिसके पास 2500 शेयर थे, वो फेल हो गया। आगे कहता है while another share holder who hold 2000 share paid for share write up. कहता है कि वाइल अनदर शेयर होल्डर, एक व्यक्ति ऐसा था जिसके पास 2000 शेयर थे, paid for the share write up in full. कहता है भैया यहीं पे एक व्यक्ति ऐसा था जिसके पास 2000 शेयर थे, उसने फुल दे दिए। फुल का मतलब इसने यहाँ का तो पैसा दिया और आगे का भी दे दिया। Make necessary journal entry of the company books, record the above transaction allotment share, show the company balance sheet, ignore the interest calls in arrear and calls in advance. तो अभी हम बैलेंस शीट का बात नहीं करेंगे, पहले तो हम बेसिक बेसिक एंट्री की बात करेंगे, फिर एक साथ बैलेंस शीट की बात करेंगे। अब जर्नल एंट्री कुछ बच्चों को डाउट हो सकता है कि सर इसका मतलब क्या हुआ ये वाला पॉइंट। तो पहली एंट्री क्या होगी sir, bank account debit to share application, कितने, 2.5 इंटू दो लाख, सर पांच लाख रुपए। अगली entry share application to equity share capital, कितने, share allotment to equity share capital, कितने, ये भी पांच लाख। अब जब बैंक में पेमेंट लेने जाएंगे तो एक व्यक्ति पैसा नहीं देगा, कितने, ढाई सौ इंटू में टू पॉइंट, पच्चीस सौ इंटू में टू पॉइंट फाइव, तो पांच लाख आने थे माइनस में ये हो गया। और एक व्यक्ति एक्स्ट्रा दे जाएगा, एक्स्ट्रा यहां का नहीं दे सकता, एक्स्ट्रा आगे का देगा, तो दो हजार गुणा में दस, पांच, तो सर दस हजार यानी पांच लाख दस में से पच्चीस सौ इंटू ढाई करेंगे तो कितने होंगे बताइए, पच्चीस सौ इंटू ढाई छः हज़ार दो सौ पचास। तो यहाँ पे जो आएगा वो आएगा कितना? दस हज़ार में छः हज़ार दो सौ पचास गए तो आपका आ जाएगा सैंतीस सौ पचास। तो पाँच लाख, यहाँ पे बहुत बच्चों को ना कंफ्यूजन हो सकता है। कॉल्स इन एरियर कितना आएंगे? सड़सठ सौ पचास। एडवांस, एडवांस आएगा दस हजार। टू क्या आएगा सर? शेयर अलॉटमेंट। कितने आएंगे शेयर अलॉटमेंट में? पूरे पाँच लाख दस हजार। नहीं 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 नहीं, गड़बड़ हो गई। मैं इस एंट्री को दोबारा करना चाहूंगा, थोड़ा बड़ा बड़ा। देखिए बैंक में आने थे पांच लाख, इसमें से एक व्यक्ति ने बोला मैं एडवांस दूंगा, तो उसके प्लस हो गए दस हजार, माइनस हो गए सड़सठ सौ पचास। इसकी डिटेल ये कैसे आया सर? दो हजार गुना में ये कैसे आया सर? पच्चीस सौ गुना में टू पॉइंट, समझे? अकाउंट डेबिट, अकाउंट डेबिट। अगली बात करते हैं, एरियर कितना था? तो एरियर डेबिट हो जाएगा, एरियर अकाउंट डेबिट। सर यहां पे अगर माइनस प्लस करते हैं तो पांच लाख कितना आ रहा था? सैंतीस पचास। एरियर कितना है? सड़सठ पचास। और टू शेयर अलॉटमेंट में कितने जाएंगे? दस लाख, सॉरी पांच लाख। एरियर में कितने जाएंगे? पांच लाख। और टू, टू किस में जाएगा सर? एडवांस। ये एडवांस दिया ना यहां, तो कॉल्स इन एडवांस यहां कितना चला जाएगा? दस हजार। अब शेयर आगे की बात करते हैं। Share final call to equity share capital, final call to equity share capital कितना होगा? दस हजार। Final call equity share capital पांच इंटू में यानी दस लाख, दस लाख। अब जब बैंक में पैसे लेने आएंगे तो दस लाख आने थे, जिसमें से फेलियर नहीं देगा कौन? ये वाला नहीं देगा ना, तो ढाई सौ पच्चीस सौ इंटू में पांच कितने हो गए? पच्चीस सौ इंटू में पांच कितने होते हैं?
बारह सौ, बारह पाँच सौ माइनस कर देंगे जिसने पहले एडवांस दे रखा था, कितने? दस हजार। तो दस लाख में से बाईस माइनस हो जाएगा तो नौ लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ। Calls in arrear, calls in arrear बारह पाँच सौ, calls in advance, calls in advance दस हजार और टू शेयर फाइनल कॉल। देखो सवाल बड़ा आसान था ये, लेकिन कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन था। कितना आ रहा है? किससे मल्टीप्लाई किया है? ढाई पाँच से ना? अच्छा ये सड़सठ पाँच सौ की जगह पे क्या आएगा? अच्छा ये गलत हो गया भाई, ये बासठ पचास आ गया, इसलिए मैंने नीचे लिख दिया है। ठीक है, वहाँ तो सही करा है मैंने टोटल। वैसे कह रहे मोनिका लिमिटेड पूरा नहीं है, तो डायरेक्ट एंट्री कर देंगे calls in arrear calls in advance, तो सीधा बैंक टू शेयर अलॉटमेंट कर देंगे नेट अमाउंट करके। भाई मुस्कान, आपके पास J R Monga text and assignment है, तो आपने सिर्फ पतली सी बुक खरीद रखी होगी, वो बहुत पुरानी बुक है, नई बुक खरीदें आप, नई बुक से काम चलेगा। पुरानी बुक वाले बच्चे पहले बता रहा हूँ, आपके exam में अगर कुछ भी ऊपर नीचे होता है तो उसके जिम्मेदार आप हैं। सिलेबस कहाँ का कहाँ आ गया। टेक्स्ट बुक जो कह रहे हैं ना असाइनमेंट वाला है, लेटेस्ट है आपके पास, तो J R Monga text and assignment है। समझ में नहीं आया कवर पेज भेज देना, मैं बता दूंगा कौन सी बुक लग रही है आपकी। सर कॉल्स इन एरियर तो क्रेडिट होगा। अब देखिए कॉल्स इन एरियर बिल्कुल क्रेडिट होता है, नहीं कॉल्स इन एरियर तो हमेशा डेबिट ही होता है, क्रेडिट कब से होने लग गया? तो मैंने डेबिट किया, देखो यहाँ भी डेबिट किया एरियर और यहाँ डेबिट किया। डेबिट का मतलब हमें तो लेने हैं ना उनसे, तो कॉल्स इन एरियर डेबिट होगा। आप सबकी बुक कहाँ है? अगली क्लास में बुक लेके आना फिर, क्योंकि आज मैं भी बुक नहीं लाया। पीडीएफ नहीं मिलेगी आपको इसके क्वेश्चंस की, बुक लेके आओ अपनी। सिर्फ क्लास की पीडीएफ नोट मिलेगी आपको, वर्किंग नोट की, क्वेश्चंस के बिल्कुल नहीं देंगे, क्वेश्चन हटा के देंगे। बुक खरीदो अपनी। जे आर मोंगा बुक का नाम है जे आर मोंगा।
बताओ क्या दिक्कत आई इसके अंदर क्वेश्चन में? मेरे हिसाब से तो पूरा इसमें क्या इशू है प्रिंटेड में बताइए। आप नियर बाय शॉप पे कहीं भी ले सकते हो ज्योति। मोनिका लिमिटेड। अब देखो जितना हमारे पास जानकारी था ना, हो सकता है कुछ अमाउंट मेरा मिसिंग हो गया हो, टाइपिंग एरर, पर इस क्वेश्चन के हिसाब से ये देख लो। और बुक वाला भी आपको समझ में आ जाना चाहिए, अगर इनकेस बुक वाला नहीं आता तो वो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो अभी थोड़े बहुत एरर मान लेते हैं कि हो गया है उसमें क्वेश्चन में, मैं तो इस क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ और ऐसा कर रहा हूँ, तो ये तो मान लिए अब 99% तो सेम ही है, हम क्वेश्चन के हिसाब से चल ही रहे हैं। मुस्कान कह रही है सौ रुपये ईच दे रखा है वहाँ पे, आपके इसमें नहीं है, तो मैंने मान लिया ना सौ रुपये ईच तो बन ही गया। सर इलस्ट्रेशन में पचास लाख है, आपको मैंने क्वेश्चन बदल तो दिया था वो वाला, आप उसकी चिंता मत करो, वो क्वेश्चन बदल दिया था जैसे मैंने कराया उसके हिसाब से आप देख लीजिए। पचास लाख वहाँ रुपीस का सिंबल नहीं दे रखा हो तो फिर पचास लाख ही लेंगे, ठीक है। अब पहले यहाँ की बात बताइए, इसमें कोई दिक्कत है तो इसमें बताइए कोई दिक्कत, फिर अगले सवाल पे चलें। बुक का नाम जे आर मोंगा, पूरा ही है ये, शॉर्ट फॉर्म नहीं है भाई, पूरा ही नाम है ये देखो, ये लिख लीजिए, और वीडियो जब रिकॉर्डेड मिलेगा तो आपको मिल जाएगा ये। अगले सवाल पे चलते हैं। हम्म बताइए। हाँ तो
वो अगले में प्रीवियस हो गया फाइनल कॉल।
तो फाइनल कॉल पे तो फेल होगा ही ना, तो ऐसा कहाँ लिखा है कि अगर शेयर होल्डर का नाम नहीं है तो फाइनल पे फेल नहीं होगा? मैंने कहा था कि वो पिछले दो शेयर होल्डर हो तो जुड़ के होगा, वो बात अलग थी, यहाँ पे बात अलग है। क्या कितना आएगा? नाइन सेवन सेवन आएगा, ये क्या आएगा?
डबल ज़ीरो।
डबल जीरो। चलिए कॉल्स इन एडवांस में टेन के कैसे आए? लिखा हुआ है कॉल्स इन एडवांस में टेन के, ये रहा, यहाँ पे एडवांस था, यही उठ के यहाँ आ गया। चलिए इस क्वेश्चन में क्या है पढ़ लेते हैं। ब्लू बर्ड्स लिमिटेड है, कहता है हमारा गिवन है एप्लीकेशन 25 35 25 ऑन फाइनल कॉल बैलेंस। तो सर हमारे पास कितने शेयर थे? दस हज़ार शेयर और सौ रुपये का एक है, तो सौ में से कितने का हिसाब हो गया सर? पच्चीस पैंतीस साठ और बीस पच्चीस पिछहत्तर का नहीं, साठ और बीस, तो ये कितने का बचेगा?
पंद्रह बैलेंस निकाल लिया। कैसे निकालेंगे? बैलेंस पता चल गया, क्योंकि उसने बोला एक शेयर कितने का है? सौ का। तो अगर सौ का एक शेयर है तो पूरा हिसाब किताब सौ बनना चाहिए, तो इसके हिसाब से हमने निकाल लिया। अब कहता है the application were receive nine thousand share, हमने नौ हज़ार शेयर का एप्लीकेशन रिसीव किया। These accepted, all money due were received except, कहता है कि भैया नौ हज़ार शेयर यानी दस हज़ार इशू किए थे तो नौ हज़ार आए, तो कौन सा वाला केस हो गया? Under subscribe. All money were duly receive except the call money, call money के ऊपर दो सौ शेयर के पैसे नहीं आए। Give journal entry, cash book भी बनाना है, journal entry भी करना है, record the transaction, the expense of shares amount दस हज़ार, इसमें और भी कुछ अमाउंट जोड़ दिए गए हैं। तो सर सबसे पहले क्या देता है क्वेश्चन में, मैंने इशू किए थे, मैंने इशू किए थे दस हजार, सर एप्लीकेशन रिसीव हुआ नौ हजार, सौ रुपये का शेयर था जिसका कैटेगराइज करें हम पच्चीस, पैंतीस, पच्चीस और पंद्रह, ठीक है, और पंद्रह। चलिए अब कहता है कि भाई सब पैसे मिल गए, कहता है all money were receive except the call money. Call money यहां से स्टार्ट होगा, तो यहां पे एक व्यक्ति फेल हुआ जिसके पास दो सौ शेयर थे, वो क्या हो गया? फेल। आगे कहता है कि journal entry record transaction, हमें कैश बुक भी बनाना है तो मैं अभी बना के दिखाऊंगा कैश बुक भी कैसे बनेगा। Expense on share issue amount दस हज़ार, दस हज़ार रुपये हमारा शेयर इशू पे एक्सपेंस भी हुआ, इसकी भी एंट्री करेंगे। तो पहली बेसिक बेसिक एंट्री तो कर ले हम, ये मैं करूंगा अभी, बस आपको ध्यान से देखना है, कोई बीच में कोई क्वेश्चन नहीं करेगा। Bank account debit to share application, जो हमने सीखा है पहले हम वो अप्लाई कर लेते हैं। कितने से होगा सर ये? नौ हज़ार इंटू में पच्चीस, यही होगा, तो कितने आ गए? दो लाख पच्चीस हज़ार। इसके बाद share application to equity share capital दो लाख पच्चीस हजार। अगली एंट्री पे आते हैं, bank account debit, sorry Share allotment to equity share capital कितने? कैसे आएगा? 90 के मल्टीप्लाई पैंतीस, तो तीन लाख पंद्रह हजार, ठीक है ना। अब आ जाते हैं बैंक में पैसे पूरे आएंगे, यहाँ तो कोई फेल नहीं हुआ। टू शेयर अलॉटमेंट तीन पंद्रह। यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट है जो मैं कर रहा हूँ उसके ऊपर, बुक में से आंसर देख के कोई ना बोले सर ऐसा होगा तो वैसा होगा, मुझे पता है बुक में क्या कर रखा है नहीं कर रखा है, हम बाद में उसके डिस्कशन करेंगे। पहले यहाँ तक जो हमने सीखा है वो सही चल रहा है। अगली एंट्री करेंगे हम share first call to equity share capital, और सर ये कितने होंगे, अमाउंट देखा जाए दो लाख। अब जब बैंक में पैसा आएगा तो पूरे पैसे नहीं आएंगे, दो पच्चीस में से माइनस हो जाएगा हमारा दो सौ इंटू में पच्चीस यानी पाँच हज़ार। सर ये पाँच हज़ार कैसे आया, दो सौ गुणा में पच्चीस, माइनस कर देते हैं, कितने बनेंगे, हाँ दो लाख बीस हज़ार। अब एरियर पाँच हज़ार और to share, to share allotment, to share allotment नहीं first call, first call, to share first call कितने, दो पच्चीस, दो पच्चीस। बच्चे कह रहे हैं सर तीन पचास है, भगवान। भाई आप पुरानी क्लासेस को रजिस्टर पे अच्छे से नोट करिए और अच्छे से समझिए। जब हमारा अंडर सब्सक्राइब वाला केस था तो जो एप्लीकेशन रिसीव होता है उसी से एंट्री करते हैं। तो एप्लीकेशन रिसीव हमारा नौ हज़ार है तो नौ हज़ार से हमने एंट्री करी है। पुरानी क्लासेस को बार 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 देखिए जब तक आपको समझ में नहीं आता। पंद्रह, मुस्कान आप पंद्रह क्या बोल रहे हो मुझे समझ में नहीं है। आपकी किताब में क्या लिखा है I don't, मुझे नहीं पता भैया, मैंने एक एग्जाम्पल लिखा है उसको देख लीजिए आप और इसके हिसाब से समझ के आपको करना है।
आप सब इधर उधर की बातें कर रहे हैं, ऐसा ले रखा और आंसर को देख रहे हो और आंसर को देख के मैच कर रहे हो। तो भाई आंसर को बुक के अंदर तो सौ चीज़ें, अभी मैं तो बेसिक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ अभी आपको। अभी मैं किसी का भी डाउट नहीं लेने वाला हूँ, जब पूरे सवाल हो जाएंगे मेरे तब मैं डाउट लूंगा। और इसके बाद अगली एंट्री आ जाते हैं, फाइनल कॉल ना, share final call to, share final call to equity share capital. दूसरा मैंने अभी कहा था आपको, मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूं, कुछ सवाल सेम भी होंगे और कुछ सवाल के मैं डिजिट को चेंज करूंगा। कॉपीराइट का इशू तो यही है ना कि भैया मैं पब्लिशर का सेम टू सेम सवाल नहीं लिख सकता, यही दिक्कत है थोड़ा सा। तो कुछ के ना मैं थोड़े बहुत डिजिट ऊपर नीचे हो तो बिल्कुल मैच करो, तो आप ऐसे मत बोल दो कि क्वेश्चन गलत है, नया क्वेश्चन है। आपके किताब वाले का वहाँ पे देख के आप अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कर सकते हो, ठीक है ना। कई बार टाइपिंग में रह जाता है और कई बार मैं क्वेश्चन जानबूझ के थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ उसमें मैं। तो सर यहाँ पे क्या आएगा सर, नौ हज़ार मल्टीप्लाई पंद्रह,
मल्टीप्लाई करना। एक लाख।
एक पैंतीस, ठीक है। और इसके बाद बैंक, सर बैंक में पेमेंट आना था एक पैंतीस, लेकिन पूरे तो आएंगे नहीं, माइनस
तीन
तीन हज़ार, कितने आएंगे, एक लाख बत्तीस हज़ार। तीन हज़ार कैसे आए, दो सौ इंटू में पंद्रह, कॉल्स इन एरियर और टू शेयर फाइनल कॉल और एक पैंतीस आ गया। अब हम ना कैश बुक बना लेते हैं। कैश बुक देखिए सर, कैश बुक में अगर हम ध्यान से देखें, पहले समझ लीजिए, जहां जहां बैंक लिखा है उसकी एंट्री करेंगे। ध्यान दीजिए, कैश बुक में सिर्फ जहां जहां बैंक लिखा है उसकी एंट्री करेंगे। तो कैश बुक में एक ये आने वाला है, जहां जहां बैंक लिखा है उसकी एंट्री करेंगे। ये वाला नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, एक ये आएगा, और ये भी नहीं आएगा, एक ये आएगा, ये भी नहीं आएगा, एक ये आएगा। तो जहां जहां मैंने टिक मार्क लगाया वो कैश बुक से रिलेटेड है। तो बैंक है, बैंक में पैसा आ रहा है तो टू में आ जाएगा ये। सर टू क्या आएगा, शेयर एप्लीकेशन। जो लेजर पोस्टिंग करते थे ना ग्यारहवीं में, बैंक में गए और टू शेयर एप्लीकेशन, और कैश बुक मतलब बैंक अकाउंट ही है ये। कैश बुक का मतलब बैंक अकाउंट ही बन रहा है ये।
अब आ जाते हैं यहाँ पे कितने, दो लाख पच्चीस हजार, ठीक है। इसके बाद टू, अब आगे चलते हैं तो यहाँ पे क्या है, टू अलॉटमेंट शेयर, ये कितना है सर, ये तीन लाख। और आगे बढ़ेंगे तो टू शेयर फर्स्ट कॉल, कितने फर्स्ट कॉल में, दो लाख बीस हजार। बैंक वाली एंट्री देखनी है आपने, सिर्फ बैंक वाली, जितना पैसा बैंक में आ रहा है। और उससे आगे जाएंगे तो यहाँ पे बैंक में एक लाख बत्तीस हजार, टू फाइनल कॉल एक लाख बत्तीस हजार। इसका टोटल कर लेंगे और टोटल करके लिख देंगे by balance, balance CD, by balance CD कितने,
Ninety two thousand.
Eight ninety two thousand, ठीक है। तो यही आ जाएगा एट नाइन्टी टू। अब ध्यान दीजिए, क्योंकि इस क्वेश्चन में बोला है कैश बुक बनाने को, तो अब मैंने एंट्री तो एक बेसिक कर दिया। जब कभी भी कैश बुक बोला जाता है ना तो हम पूरी जर्नल नहीं करते हैं। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, जब कैश बुक बोला जाता है तो हम पूरी जर्नल नहीं करते, यानी ये सवाल अभी गलत है। सही पता कब होगा, जब मैं जितनी भी एंट्री कैश बुक में जो करी गई है ट्रांसफर, उस एंट्री को ना करके मैं हटाता जाऊंगा। ये हो गया सही एंट्री। यहां से क्या हटेगा सर, यहां से ये हटने वाला है, ये हो गया सही एंट्री। यहां से क्या हटेगा सर, यहां से ये हट जाएगा, ये हो गया सही एंट्री। यहां से हटाएंगे क्या सर, यहां से ये हटा देंगे, सही। अब जाके ये जर्नल एंट्री क्या माना जाएगा हमारा, ठीक माना जाएगा। पहले समझ में आ रही है यहां तक बात? यानी जब कैश बुक बोला जाएगा बनाने को तो जर्नल एंट्री में जहां जहां हम बैंक लिखते हैं ना, उसको जर्नल एंट्री में ना लिख के सीधा कहां लिख देंगे हम। और ये आपको एंट-, मन में ही कैलकुलेशन करना होगा, ऐसा नहीं कि बोलो सर हम कैसे मिटाएंगे, हम वहां पे कैसे करेंगे, आपने तो मिटा दिया। मैंने समझाने के लिए बोला है कि जब कैश बुक होगा तो बैंक वाली कोई जर्नल एंट्री में नहीं होगा, वो सारी के सारी एंट्री कहाँ पहुंच जाएगी, कैश बुक में। ये इंटरनली आपको प्रैक्टिस से ही आ सकता है और कोई सिखा नहीं सकता आपको। जितने बार प्रैक्टिस करोगे, मान लो इसी क्वेश्चन को दो बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ऐसे करते हैं। एक और रह गया, the expense on issue of shares amount दस हजार। तो जब कभी भी issue of shares expense होता है तो issue of shares expense है और इसकी दो एंट्री होगी। एक तो हम पेमेंट करेंगे इसको, तो मैं दो एंट्री करने जा रहा हूं, इसकी साइड में ही कर देता हूं, यहां यहीं कर देते हैं, इशू एक्सपेंस टू बैंक गया, बैंक से पैसा निकल गया, कितने रुपए निकल गए। अब इसको पी एंड एल में भी भेजना है, statement profit and loss to issue expense कितने, तो सर ये दो एंट्री आपको और करना पड़ेगा। देखिए हाँ कर दिया मैंने, अभी लास्ट में किया एक्सपेंस वाली तो। सर फाइनल कॉल अमाउंट जो सॉल्व करके बताया है, बस बुक में क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे थे इसलिए। सर कितने? नहीं मुस्कान, मैं मिसबिहेवियर का नहीं कह रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि हम इसका वाला करेंगे और जो ये रहेगा इसी की हम चर्चा करेंगे पूरे सब्जेक्ट में। अभी मैं इतना बता दूं ना, कॉर्पोरेट अकाउंट ना बड़ा सब्जेक्ट है, मैं हर बार कह रहा हूं कि भाई बड़ा सब्जेक्ट है, मेरे से ज़्यादा ना आप लोगों का कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। मैं जितने सवाल दूंगा ना आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब देखो हमने कितने दिन लगाए, पाँच से छः दिन लगाए, और बुक के दो क्वेश्चन भी करने में मेरे को और कॉन्सेप्ट बताना पड़ा। बुक के स्टार्टिंग के दो क्वेश्चन, और बुक में तो समझो कितने क्वेश्चन है, शायद बत्तीस क्वेश्चन है, तीस से बत्तीस क्वेश्चन है, तो हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ तो आएगा ना। ट्वेल्थ जैसा नहीं है, मैं हर बार कहता हूं बच्चों को, लेकिन बच्चे बोलते हैं सर ये तो ट्वेल्थ जैसी एंट्री आ रही है। ट्वेल्थ में कहाँ इसके अंदर इशू एक्सपेंस की रेयर ही शायद देखा हो किसी ने, नहीं देखा हो। उसके बाद जितने भी आगे आगे क्वेश्चन में बढ़िएगा, तो मैं तो सजेस्ट करता हूं कि भैया आपकी इच्छा है। देखिए अब ये फिर से क्या आ गया, सवाल नंबर तीन ही थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन आ गया। ये सवाल नंबर तीन जो चौथा क्वेश्चन है, तीसरा कहाँ गया? अच्छा तीसरा ये था, दूसरा अच्छा पहला तो खुद ही कर लिया था। सवाल नंबर चार जो है ना, इसमें देखो एडवांस क्वेश्चन आ गया, अप्लाई अलॉटेड, हालांकि फेलियर नहीं करा। और सवाल नंबर पांच के अंदर देखोगे तो हर क्वेश्चन इसमें प्रेफरेंस शेयर आ गया। तो ना मैं इसको बोलूँ ना कि करने का सबसे आसान तरीका क्या है, जो मैं क्लास में करवाता हूं तो एटलीस्ट दो बार तो आपको करना पड़ेगा भाई प्रैक्टिस। एक बार करने से और एक बार सिर्फ क्लास देख के रजिस्टर में नोट करोगे तो नहीं होगा। एक बार मैंने करा दिया और एक बार घर पे आपको सेल्फ भी करना पड़ेगा, तब जाके आप पेपर लिख पाओगे। नहीं तो मैं पहले ही कह दूं पेपर नहीं लिख पाओगे। एक बार मैं दिखा दूंगा पिछली बार का पेपर, क्योंकि अभी कुछ हुआ नहीं है, लास्ट ईयर का पेपर ना मैं डाल दूंगा इसके अंदर, जो पेपर आए थे ऑनर्स प्रोग्राम के, आप देखना उसमें शेयर कैपिटल का कैसा क्वेश्चन, शेयर कैपिटल का तो सवाल ही नहीं पूछा गया था पंद्रह नंबर में, जिसके लिए मेहनत कर रहे हैं हम, उसका तो सवाल ही नहीं पूछा गया। सवाल आया था बोनस शेयर राइट इशू का, तो पेपर में डरा बिल्कुल भी नहीं रहा। आप अगर प्रैक्टिस रखोगे और ऑनर्स के अंदर जिस जो बच्चे सेमेस्टर चार के अंदर ऑनर्स मतलब कि जो सेमेस्टर दो में था ये ऑनर्स के बच्चों का, तो उनका पूछना एमसीक्यू आ गया था भैया चालीस से पैंतालीस नंबर का, तो तो वो एमसीक्यू में ही देख के डर के भाई ये कैसे करें, और बिल्कुल डिटेल लॉ पूछ लिया गया था उनसे। तो मैं इसलिए कहता हूँ किताब जब लोगे ना आप तो किताब में पढ़ोगे। जैसे मैं फॉर एग्जांपल कह दूं, कि what is the difference between the reserve capital and capital reserve, मैंने अपनी तरफ से बता दिया कि रिजर्व कैपिटल या फिर what is the security premium, लेकिन आपको याद तो नहीं होगा ना, वो आपको बुक से ही पढ़ना पड़ेगा। और ये चीजें ना आपके लाइफ में बहुत, जो बच्चा सीए करना चाहता है या सीए कर रहा है तो आपका इंटरमीडिएट, अगर आपने ईमानदारी से bcom कर लेते हो ना तो इंटरमीडिएट का अकाउंट्स खत्म हो जाता है, कोचिंग लेने की जरूरत नहीं है। इंटरमीडिएट तो आपका ऐसे हो जाता है, फाइनल के लिए लेना पड़ेगा इंटरमीडिएट ऐसे। जो बच्चा ग्रेजुएशन ईमानदारी से कहेगा तो इनकम टैक्स उसको नहीं पढ़ना, खत्म हो जाएगा। जो बच्चा ईमानदारी से ग्रेजुएशन, मतलब अगर ग्रेजुएट बंदा जो होता है ना, वो सीए का इंटर लेवल विदाउट कोचिंग के क्रैक कर सकता है, अगर बशर्ते उसने ईमानदारी से पढ़ा हो। बस फाइनल लेवल पे उसको कोचिंग की जरूरत पड़ती है, इसको ध्यान रखना। अगर मैं बोलूं जिसने बारहवीं ईमानदारी से शेयर कैपिटल को किया होगा ना, उसको इसके अंदर दिक्कत नहीं आएगी इतनी। अगर कोई एक दो एंट्री में बीच में डाल भी दूँगा ना तो आप तुरंत ग्रैब कर लोगे, तुरंत कैच कर लोगे कि अच्छा सर अच्छा ये तो पता है यहाँ से यहाँ से आया है। और ये कैश बुक वाले सवाल ना, अभी आप कुछ बच्चों को ऐसा लग रहा होगा अच्छा इसके अंदर ऐसे करते हैं, लेकिन आप याद करो ट्वेल्थ क्लास में आपने पचासों क्वेश्चन ऐसे किए होंगे जहाँ पे कैश बुक पूछा जाता है, पचासों क्वेश्चन ऐसे हैं जहाँ पे बैलेंस शीट पूछा जाता है, कई जगह पे ये एंट्री होता है ट्वेल्थ क्लास के अंदर। ठीक है, तो चलिए सर अगले सवाल को देख लेते हैं। काफी बच्चे बोलते हैं सर बुक ना ले ले, टेन ईयर से कर ले, सिर्फ आप जो पढ़ा रहे हो क्या वो इनफ रहेगा? तो मैं यही कहना चाहूंगा भाई मैं पढ़ा रहा हूं इनफ नहीं है, मैं सिर्फ आपको उतना ही पढ़ाता हूं। आप देखो जो आप किताब में याद करते हो, एक बार पढ़ते हो, पूरा पढ़ते हो खुद, अब जब उसको लिखने बैठोगे तो उसमें से आपको सिर्फ तीस परसेंट याद रहता है, बाकी सत्तर परसेंट क्या होता है भूल जाते हो। आप ट्वेल्थ को भी याद करो, आपको अकाउंट्स ऐसा नहीं कि जीरो कर दिया, आपको फिर भी बीस से तीस परसेंट याद होगा हिस्सा, सौ तो नहीं है। आप किसी भी चीज़ को पढ़ते हो ना तो बीस से तीस परसेंट रिटेन कर पाते हैं, सत्तर भूल जाते हैं। तो जब मैं पढ़ा रहा हूँ मैं भी हंड्रेड परसेंट पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आप इसमें से सीखोगे कितना, सिर्फ तीस परसेंट ही एफर्ट, बाकी सत्तर परसेंट लर्निंग आपकी होगी, आप कितनी प्रैक्टिस करते हो। मैं हर बार यही बोलता हूँ बच्चों के, भाई मेहनत आपकी लगने वाली है। मैंने तो सवाल किया, सवाल उठा के करा दिया, कॉन्सेप्ट आपने बोर्ड पे देखा, हाँ सर समझ में आ गया। तीन दिन क्या एक हफ्ते छोड़ दो, आप भूल जाओगे क्या था। और मैं गारंटी से बोलता हूँ जब हमारे ये चैप्टर आगे बढ़ते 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 जाएँगे ना तो ये चैप्टर बच्चों भूलते जाएँगे, क्योंकि इसी के जैसे सात से आठ चैप्टर हैं, इसी के जैसे सेम। आपका कौन कौन सा है मैंने गिनवा भी दिया था, शेयर कैपिटल है, बाय बैक है, बोनस है, राइट इशू है, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर है, इशू ऑफ डिबेंचर है, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर है। तो सात चैप्टर तो फिंगर पे है कि इसी से रिलेटेड ही है सारा, तो वो भूल जाते हैं। तो इसलिए प्रैक्टिस एकदम परफेक्ट रखना, नोट्स बनाना आपने अच्छे से।
गीता लिमिटेड ने कहा कि हमने साठ हजार शेयर दस रुपए का एक है, पेबल एज अंडर तीन एप्लीकेशन। अब यहाँ देखो मजे की बात क्या दे दिया इसने, डेट थ्री ऑन अलॉटमेंट मार्च दो, फर्स्ट कॉल पेबल जून दो, फाइनल कॉल पेबल नवंबर। अब यहाँ पे क्या पूछ लेगा ये, एप्लीकेशन रिसीव हमने किया इतना, हमने इशू कितने किए थे ये, तो ओवर सब्सक्राइब का केस हो गया। आगे कहता है कि भैया जिसने अप्लाई किए पाँच बीस उसको तो मैंने पूरे दे दिए, जिसने तीन साठ मांगे उसको कितने दिए, सिर्फ अस्सी। आपको याद होगा मैंने एक कॉन्सेप्ट करवाया था एडवांस वाले में, जब डिफरेंस हमारा ज़्यादा हो जाता है तो पैसा कहाँ तक चले जाता है हमारा, अलॉटमेंट को भी क्रॉस कर देता है। इसके बाद जिसने मांगे एक बीस उसको नील, इसका मतलब है सर उसको हमने दिए ही नहीं, उसको रिजेक्ट कर दिया, उसके पैसे क्या कर दिए हमने, वापस कर दिए। कहता है excess money receive on application utilise to do allotment and subsequent, इसका मतलब अलॉटमेंट पे भी यूटिलाइज करिए और उसके बाद भी करिए। तो क्वेश्चन खुद ही कह रहा है आपको कि अलॉटमेंट के आगे भी जाएगा। कहता है calls authorise by the article associate journal entry transaction assume all sums were receive ignore interest. Specially कह रहा है इंटरेस्ट को क्या करके चले, इग्नोर, जब होगा तो हम देखेंगे। तो अब मजे की बात और आसानी बात मैं ये बताऊं ना, इस क्वेश्चन में फेलियर नहीं है, किसी को फेल नहीं किया। तो सर इशू कितने हैं सर इसमें? सर इशू है हमारे नहीं छह लाख था, छह लाख, और एप्लीकेशन रिसीव कितने थे, दस लाख, और शेयर कितने का था, दस का। कैसे कैसे बोला गया,
एप्लीकेशन है तीन का,
एप्लीकेशन तीन तीन,
अलॉटमेंट है तीन का, फर्स्ट कॉल है दो का और फाइनल दो का।
ये ऐसे बनाया है। और मजे की बात आप ध्यान दीजिए कि इसके अंदर ना डेट दे रखा है, अगर इंटरेस्ट पूछता ये तब तो डेट का काम था, सवाल ने इंटरेस्ट पूछा नहीं तो डेट का कोई रोल नहीं रहने वाला। आपको डेट के अकॉर्डिंग सिर्फ डालना चाहते हो तो डेट डाल दीजिए, नहीं डालेंगे तो कोई ऐसी बड़ी आफत भी नहीं आएगी। अब यहां पे पहली एंट्री, पहली एंट्री क्या करेंगे हम, बैंक है ना, टू शेयर एप्लीकेशन, कितने करेंगे, एप्लीकेशन रिसीव दस लाख इंटू में तीन, तीस लाख, ठीक है। इसके बाद share application to equity share capital कितने होंगे, तीस लाख,
और भी होगा ना सर?
और भी होगा, हाँ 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 हाँ।
शेयर एप्लीकेशन तीस lakh to equity share capital कितने होंगे आपका? छह लाख तीन, अठारह लाख टू बैंक जिनके पैसे वापसी करने एक लाख बीस हजार इंटू तीन, तीन लाख साठ हजार। और टू, टू में क्या आएगा सर? टू में आएगा आपका, टू में आपका एडवांस। अब एडवांस की एक बार कैलकुलेशन कर लेते हैं सर। इस कैटेगरी का तो एडवांस है ना बस ज़्यादा, तो तीन साठ आपने मांगे तो तीन साठ के हिसाब से तीन कट गए आपके, तो कितने हो गए? दस लाख अस्सी हजार आपके माइनस हो गए सर कितने आपको मिले? सिर्फ अस्सी, अस्सी इंटू में कितने? तीन, यानी दो चालीस, तब भी आपके एडवांस बनते हैं पता है कितने? आठ लाख चालीस हजार। अब अगर मैं आपसे अलॉटमेंट मांगूँगा तो कितने मांगूँगा? ज़्यादा से ज़्यादा इंटू में तीन मांग लूँगा, फिर दो चालीस फिर मांग लूँगा। तो देखा जाए अब भी एडवांस कितना बच गया आपका? छः लाख। और अब भी मांग लूँ मैं तो कितने मांगूँगा सर? अस्सी हज़ार इंटू में दो मांग लूँगा, यानी सर एक लाख साठ हज़ार। तो अभी भी देखा जाए तो आपका बच रहा है कितने? चार लाख चालीस हज़ार। अब फाइनल कॉल भी अगर मैं आपसे मांग लूँ अस्सी हज़ार इंटू में दो तो कितने मांग लूँगा? एक लाख साठ हज़ार। अभी भी आपका बच रहा है कितना? दो लाख अस्सी हज़ार, दो लाख अस्सी बच रहा है, है ना, दो अस्सी। अब अब ये पैसा कहाँ रखेंगे? उसका तो रख ही नहीं सकते ना। तो सर ये जो बैंक का अमाउंट है ना ये नहीं आएगा। अब बैंक का अमाउंट हमें बदलना पड़ेगा, यानी बैंक के अंदर जो अमाउंट आएगा ना, आप ध्यान दीजिएगा, बैंक में हमारा जो पहले था तीन साठ तो रहेगा ही रहेगा और प्लस दो अस्सी ये भी हो जाएगा। तो जो बच्चे देख रहे होंगे बुक में ना तो उसकी कैलकुलेशन शायद समझ में ना आए, तो वो ऐसे हुआ है इसलिए मैं बता देता हूँ। तो कितने हो गए? तीन दो पाँच आठ छः चौदह, तो छः लाख चालीस हजार। अब देखो अलॉटमेंट का एडवांस सर, अलॉटमेंट का एडवांस तो ये है allotment two forty. Calls in advance इकट्ठा ही कर देते हैं, कॉल्स इन एडवांस तो दो है, एक ये और एक ये, तीन बीस टोटल करिए, आ रहा है या फिर नहीं आ रहा, मैच करिए, तीस लाख होना चाहिए, लिख तो दिया।
उसमें
हाँ तो यूटिलाइज, उसके बाद सब्सिक्वेंट भी बोला आगे भी करना है।
जी, जिसका जो डाउट है ना कि सर ये वाला पॉइंट नहीं आया, ये वाला पॉइंट नहीं आया, बताते जाइए, मैं उसको एक्सप्लेन करता जाऊंगा। नहीं, पॉइंट बताते जाइए, एक बार दोबारा देख लें। चलिए एक बार इसको मिटा के फिर से कर लेते हैं, ठीक है, एक बार मिटा के फिर से कर लेते हैं, फिर से करते हैं एक बार। देखिए सवाल में कहता है इशूड छह लाख, एप्लीकेशन रिसीव और दस रुपए का शेयर, दस रुपए का शेयर। अब दस रुपए के शेयर में क्या है हमारा, तीन रुपए, दो रुपए, सॉरी तीन रुपए, दो रुपए और दो रुपए। अब पहले बैंक में हम पैसा ले लेते हैं, bank account debit to share application. Sir bank में डेबिट होगा दस लाख से इंटू में तीन, दैट इज तीस लाख। अब एक एक स्टेप पे ना आपसे पूछता रहूंगा, आप बताते जाइएगा। इसमें किसी को डाउट है तो बताइए, इसमें किसी को डाउट है तो बताएं, इसमें किसी को डाउट फर्स्ट एंट्री में हमें एक्सेस मनी का यूटिलाइजेशन क्या है हमारे इशू का। पहले पहली पहली एक एक एंट्री करते जाते हैं। नो, सभी बच्चों ने बोल दिया नो। अब अगली एंट्री एडजस्टमेंट की करते हैं। क्या करेंगे हम, शेयर एप्लीकेशन पूरे तीस lakh to equity share capital इक्विटी के शेयर कैपिटल कैसे आएगा? छह लाख इंटू में तीन, दैट इज एटीन लाख। अब टू बैंक, सर बैंक में जिसके रिफंड किए हैं उसके बैंक, तो आप देखिए रिफंड इसके किए हैं एक लाख बीस हजार वालों को दिए हैं नील, तो इसके रिफंड किए, तो ये आना चाहिए एक बीस गुना में तीन, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, पहले वाला कैटेगरी तो बड़ा सिंपल सा है, दूसरा कैटेगरी देखोगे ना तो आपने ढेर सारा शेयर मांगा है लेकिन आपको मिला बड़े थोड़े से हैं, है ना। इसका मतलब आप पैसे घर से बहुत लेके आए। मान लेते हैं कि आप, मैंने क्या बोला, एक एक रुपए का शेयर है, एक एक रुपए का शेयर है आपका, आपको कितने शेयर चाहिए, आप मुझे पंद्रह रुपए दे देते हो, तो कायदे से देखा जाए तो आपको मुझे कितने शेयर देना चाहिए, पंद्रह। और फेस वैल्यू मेरा दस रुपए है, यानी पहले मैंने आपसे कितने मांगे, एक रुपए, बाकी के नौ मांगूँगा, लेकिन आपने पंद्रह के हिसाब से पैसे दिए तो मेरे पास कितने आ गए, पंद्रह। मैंने आपको शेयर एक ही शेयर अलॉट किया, तो अगर देखा जाए तो मैं आपके एक शेयर अलॉट करता हूं तो पूरे पैसे अगर रख भी लूँ तो दस से ज़्यादा तो रख ही नहीं सकता ना, क्योंकि आपका फेस वैल्यू कितना है, दस रुपये ही है। तो जो पाँच रुपये एक्स्ट्रा बन रहे हैं उसको तो मुझे वापस ही करना पड़ेगा। वही बात यहाँ पे आ गया। इसकी बेसिक सी कैलकुलेशन क्या है, मैंने टोटल पैसा जो इस कैटेगरी वाले ने, इस कैटेगरी को ध्यान से दीजिएगा बस, मैं सॉरी इस कैटेगरी को देख रहा हूं मैं, इस कैटेगरी को टोटल पैसा इस कैटेगरी को देख रहा हूं मैं, सिर्फ इस कैटेगरी का हिसाब लगा रहा हूं मैं। यानी सर इसने टोटल पैसा, टोटल अमाउंट जो दिया होगा ना इस कैटेगरी वाले ने, बोला होगा भैया मैं तो मांग रहा हूं तीन साठ, इंटू में तीन के हिसाब से दिया होगा, इसको गुना करेंगे तो दस लाख अस्सी हजार रुपए आए होंगे। मैंने बोला भैया तुम्हें ना एप्लीकेशन के पैसे मैं काट लेता हूं, एप्लीकेशन पे एडजस्ट हो जाएगा। तो एप्लीकेशन पे एडजस्ट कितना कर पाऊंगा, क्योंकि मैंने इसको अलॉट ही अस्सी किए हैं, अस्सी इंटू में तीन दो चालीस। फिर इसके अगर मैं एडवांस की बात करूं कि कितने एडवांस बच जाते हैं, एडवांस की बात करूं तो कितने बच जाते हैं, दस अस्सी और दो चालीस, माइनस करोगे तो क्या आएगा, आठ लाख चालीस हजार। अब इस क्वेश्चन में बोला कि जब किसी का एडवांस आएगा तो उसको अलॉटमेंट तक एडजस्ट करते जाना है, तो मैं माइनस करूंगा भैया अब चलो इससे अलॉटमेंट भी अगर मैं मांग लूं, अगर मैं इससे अलॉटमेंट को मांगता हूं तो इसके पास तो है अस्सी ही, अस्सी गुना में तीन ही मांग सकता हूं मैं तो, दैट इज मैं कितने मांग सकता हूं, दो लाख। तब भी इसके एडवांस बच गए सर, कितने बच गए, छह लाख। पहले इस बात को समझिए, यहां तक समझ में आ रहा है, कितने बच गए, छह लाख। अब मैंने कहा भाई चलो ये भी एडवांस मान लिया, क्वेश्चन अगर कहता है कि इसके एडवांस तक पैसे रखने, उसके बाद वापसी करने, तो मैं ये छह लाख उठा के बैंक से वापस कर देता। सवाल ने कहा excess money receive application was to be utilise toward allotment and subsequent. Subsequent का मतलब होता है अलॉटमेंट के बाद भी यूटिलाइज करना है। तो अलॉटमेंट के बाद अगर मैं यूटिलाइज करने की बात करूँ तो इसमें से पहले हम माइनस करेंगे। सर क्या माइनस करेंगे अलॉटमेंट के बाद? फर्स्ट कॉल। तो अगर मैं इससे शेयर फर्स्ट कॉल के भी पैसे रख लूँ, फर्स्ट कॉल के भी पैसे मांगू तो कितने मांगूँगा सर? अस्सी हज़ार। अस्सी हज़ार गुना में फर्स्ट कॉल देखिए कितने का, दो का है, तो मैं इससे मांगूँगा एक लाख साठ हज़ार मात्र। अगर मैं फर्स्ट कॉल के भी पैसे काट लूं फिर भी बच जाते हैं, कितने बच गए? चार लाख चालीस हज़ार। चलो मैंने बोला चलो मैं तुम्हारे फाइनल भी मांग लूं अगर मैं, तो फाइनल भी कितने बनेंगे आपके? अस्सी हज़ार इंटू में टू, यानी फिर से एक लाख साठ हज़ार। अभी भी इसके पैसे बच जाते हैं, कितने? दो लाख अस्सी हज़ार। पक्का यही आ रहा है ना, दो लाख अस्सी हज़ार। तो सर अब मैं क्या मांगू, इससे मांगने के लायक तो बचा ही ना कुछ ना। तो अब मुझे क्या करना चाहिए, इसके पैसे वापसी कर देने चाहिए। तो मुझे वापसी करने की बात करते हैं तो एक तो ये वाला पैसा वापस करना पड़ेगा, प्लस जो एडवांस आया वो वापस करना पड़ेगा। एडवांस कितना रहता है इसका? दो लाख अस्सी हजार। दैट इज अगर मैं वापस करने की बात करूँ तो दो बारह छत्तीस यानी तीन साठ और दो अस्सी कितने बन जाते हैं? छह लाख चालीस हजार। पहले इसमें बताइए डाउट, फिर मैं आगे स्टेप पे जाने वाला हूं। यहां तक बताइए सर। प्रो रेट पेपर में आता है प्रो राटा। अरे अभी पहले इस सवाल को देखिए, यहां तक डाउट है, पहले मैं इससे तो निपटूं। आपके ये सवाल जो है मैं इसलिए दोबारा मिटा के कर रहा हूं, नहीं तो मैं तो आगे बढ़ जाता। नो डाउट, क्लियर हो गया? क्लियर है। चलिए अब आ जाते हैं आगे। मैंने क्या करा, तोड़ तोड़ के एंट्री करता हूं मैं। मैंने कहा सर एडवांस होंगे आपके, एडवांस होंगे ऑन अलॉटमेंट। तो अलॉटमेंट के नाम का एडवांस क्या है सर? ये वाला है, दो चालीस लिख देंगे। Sir to first call advance मैं अलग अलग ही लिख देता हूं। First call although calls in advance लिख सकते हैं, कितने होंगे? और फिर सेकंड कॉल एडवांस या फाइनल कॉल एडवांस एक लाख साठ हजार। अब आपको टोटल करना है, क्या ये तीस लाख तीस लाख मैच हो रहा है? अगर मैच हो रहा है तो हम सही कर रहे हैं कैलकुलेशन, नहीं तो कहीं ना कहीं मिस्टेक है। अब क्लियर है सभी को?
बस इस क्वेश्चन में यही था जो जान था। इसके आगे तो क्या अलॉटमेंट का पैसा मांगोगे एडवांस कट जाएगा, फिर फर्स्ट कॉल का पैसा मांगोगे एडवांस कट जाएगा, फिर फाइनल कॉल का पैसा मांगोगे एडवांस कट जाएगा। किताब में जो दे रखा है ना वहां पे बच्चों को ज्यादातर ये सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता था, छह चालीस कैसे आ गया। सभी बच्चों का जवाब है सर क्लियर क्लियर क्लियर, ठीक है। अब फर्स्ट कॉल भी कर दें, हालांकि अब तो आगे कर ही पाओगे, अलॉटमेंट कर दें तो sir share allotment to equity share capital, sir share allotment to equity share capital कितने आएंगे? अगर देखा जाए तो आएगा यहां पे छह लाख इंटू में तीन यानी अठारह लाख। अब बैंक में जो पैसा आएगा अठारह लाख मिलने चाहिए, लेकिन एडवांस वाले नहीं मिलेंगे। एडवांस कितने? टू फोर्टी है ना, फेलियर नहीं है कोई, फेलियर यहां पे होता तो मजेदार क्वेश्चन हो जाता। तो दो सोलह यानी पंद्रह लाख साठ हजार। इसको कुछ बच्चे बोलते हैं सर नेट कर दो, मेरे पास जगह नहीं है, तो अब देखो मैं नेट कर रहा हूं, मैं नेट कर रहा हूं, क्या कर दूंगा मैं, शेयर अलॉटमेंट पंद्रह साठ। ऐसे भी किया जा सकता है, जरूरी नहीं है कि कॉल्स इन एरियर आपने दिखाना ही दिखाना मैंडेटरी है, ठीक है। फर्स्ट कॉल की एंट्री ऊपर करते हैं, क्या होगा, share first call to equity share capital, फिर से कितने होंगे, छह लाख इंटू में दो, तो मैं सीधा लिख दूं बारह लाख। अगर मैं बैंक में पेमेंट की बात करूं तो बारह लाख माइनस बारह लाख माइनस किससे करें सर माइनस, सर बारह लाख को हम माइनस कर देंगे सिर्फ एक साठ। अब देखो ये मजा आएगा आपको करने में, समझने में, क्योंकि मैंने यही एंट्री क्या करा, अलग करा। कुछ बच्चे कहते हैं सर एक ही बार लिख दो ना कॉल्स इन एडवांस सारा, तो फिर आपको यहाँ पे क्या करना पड़ता है, कैलकुलेशन। बात वही है, चाहे ऐसे करो चाहे ऐसे करो, ठीक है ना। तो बारह में से बचेगा तो कितने बचेंगे, दस चालीस। इसको भी मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ जगह ना होने की वजह से। शेयर फर्स्ट कॉल दस चालीस। फाइनल कॉल की तो आप खुद ही कर लोगे, सेम ही एंट्री होना है, बस वहां क्या लगना है, शेयर फाइनल कॉल। सभी को समझ में आ गया, क्लियर सर? यहाँ पे एक क्वेश्चन है, देखिए क्या कहता है और आगे कंटिन्यू में कहता है कि Mamta limited was floated with authorise capital. याद होगा मैंने ऑथराइज कैपिटल का एक नाम भी बोला था, फ्लोटेड कैपिटल। और वैसे भी ऑथराइज कैपिटल का कोई काम होता नहीं है, मैं यहां लिख देता हूं, यहां ऑथराइज कैपिटल सर सवाल में दे रखा है ऑफ ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार तो ऑथराइज कैपिटल है, और ये है हमारा 14% preference share floated with authorise capital, 14% preference share capital, ठीक है। पेबल एस कहता है उसको पेमेंट करना है तीस रुपए, पच्चीस रुपए, पच्चीस रुपए। तो इसका मतलब सर इसका जो पेमेंट करने का सिनेरियो है वो सौ रुपये था और सौ रुपये को कुछ इस कैटेगरी में बांट दिया गया। क्या क्या? पच्चीस रुपये, पच्चीस रुपये और पच्चीस रुपये फिर से, नहीं कितने कितने हैं, तीस, पच्चीस, पच्चीस है ना।
लास्ट में बीस आएगा।
अभी रुकिए, अभी रुकिए, अभी रुकिए, इसको पहले सही कर दें थोड़ा, यहीं लिख देते हैं। कहता है सौ रुपये का इस तरीके से रहेगा, इसको बांटा जाए तो कुछ ऐसे बटेगा आपका तीस, पच्चीस, पच्चीस और लास्ट में बीस। कहता है अलॉटमेंट पे पच्चीस, पच्चीस। The company also issue, company ने और भी इशू किए तीन लाख इक्विटी शेयर दस रुपए का एक पेबल एज फॉलो। यानी सर कंपनी दो दो चीजें चल रही है लेके। अब इक्विटी शेयर इसने इशू कर दिए कितने सर? तीन लाख, और कहता है दस रुपए का एक है, उसका पेमेंट हम बता रहे हैं आपको। उसका पेमेंट कैसे होने वाला है आपका तीन तीन दो वर रिसीव होल प्रेफरेंस शेयर, कहते हैं कि तीन तीन और दो, बैलेंस दो बच जाएगा, है ना। Application receive whole of preference share and three ten, जो इसका एप्लीकेशन रिसीव हुआ वो तो पूरा ही हो गया, बीस हजार है, दो लाख है, बीस हजार। लेकिन जो एप्लीकेशन रिसीव हुआ ना इसका इक्विटी शेयर वालों का, वो कितना हुआ?
तीन लाख दस हज़ार।
तीन लाख दस हजार। जो इसका एप्लीकेशन रिसीव हुआ है वो हुआ है सर तीन लाख दस हजार, ठीक है। Of the over subscription ten thousand equity share were application money return, यानी जो भी एक्स्ट्रा है उसको एडजस्ट नहीं करने वाले, उसको क्या करने वाले हैं? Return. All the money share was paid except the amount call चार हजार इक्विटी शेयर, उसने पैसे नहीं दिए। So cash book, journal entry, prepare balance sheet. तो अभी बैलेंस शीट नहीं, कल वाली क्लास के अंदर हम सबसे पहले बैलेंस शीट कर लेंगे, कल या परसों जो भी हमारी क्लास है पहले हम बैलेंस शीट कर लेंगे, अभी हम जर्नल एंट्री कर लेंगे और कैश बुक बना लेंगे, ठीक है। कल वाली क्लास में बताया था कैश बुक वाले में हम पहली वाली एंट्री नहीं करते हैं, ठीक है।
चलिए तो अब ना इस क्वेश्चन को एक क्वेश्चन मानिए और इस क्वेश्चन को दूसरा क्वेश्चन मानिए, तब कर पाएंगे। पहले मैं ये वाला क्वेश्चन कर देता हूं। सर प्रेफरेंस शेयर का कैसे होगा देखते जाइए। पहली एंट्री बैंक अकाउंट, मैं बैंक की एंट्री कर रहा हूं, बाद में मैं मिटा दूंगा। Bank account debit to preference share application, ठीक है ना। बस यहाँ पे ये चेंजेस हो गया। वहां पे क्या होता था शेयर एप्लीकेशन, यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर एप्लीकेशन। कितने आ जाएंगे सर? बीस इंटू में तीस, छह लाख। कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर इसमें ना प्रेफरेंस शेयर भी दे रखा है, क्या करें इसका, हम प्रेफरेंस शेयर दे रखा है तो कैसे करेंगे? तो भाई इसके अंदर बस इक्विटी के जैसा ही होना, अभी देख लेना आप, और कोई मेजर डिफरेंस है नहीं। इसके बाद आगे देखा जाए तो प्रेफरेंस शेयर एप्लीकेशन टू कितने परसेंट है? Fourteen percent preference share capital. बताइए किसी को डाउट इसमें, किसी को डाउट? अगली entry preference share allotment to fourteen percent preference share capital,
पाँच लाख।
पांच लाख है ना। कैसे पांच? दो इंटू में पच्चीस, पांच लाख। अगले बैंक वाली एंट्री मैं कर रहा हूं फिलहाल, bank to preference share allotment. अब हालांकि क्वेश्चन में देखोगे कहता है पच्चीस पच्चीस द कम, तीस अलॉटमेंट, पच्चीस first call and first call पे पच-, अलॉटमेंट पे पच्चीस और फर्स्ट कॉल पे पच्चीस। इसमें बोला नहीं है बैलेंस के बारे में जो हमने निकाला है ना ये, इसके बारे में, लेकिन हमने निकाल लिया तो इसकी एंट्री भी हम नहीं करने वाले क्योंकि सवाल में बोला नहीं गया। समझ में आ रही है यहां तक बात? आगे की एंट्री शेयर, और इसकी जगह लिख देते हैं कौन सा कॉल है, कितने रुपए आ जाएगा, यहाँ भी पाँच लाख। कुछ बच्चे समझ नहीं पा रहे पाँच लाख, तो उसके लिए मैंने ये लिख दिया।
लीजिए, ये खत्म हो गया। आप देखें तो ये सवाल हो सकता है, बाकी तो है ना। कैश बुक बनाने हैं तो कैश बुक बनाएंगे तो सभी का कैश कैश की एंट्री मिला के वहां पे डाल देंगे। बाकी के बताइए लिख सकते हैं सर? तो मैं नहीं, exam में प्रेफरेंस शेयर पूरा लिखिए तो बेटर है। देखिए इसमें बाकी का हो जाएगा तो बताइए फटाफट।
भाई वीडियो पॉज नहीं हुई थी, वो मैं अभी था नहीं यहाँ पे। क्या पूछ रहे हैं बच्चे? सर किसी टाइम क्लास होती है? सर किसी भी टाइम क्लास हो जाए। भाई शुभम शायद आप कल क्लास में आए नहीं थे, तो क्लास की टाइमिंग कल डिस्कस हो गई थी। और सर फोर्टीन परसेंट लिख सकते हैं? यस सर दो। और बाकी जो बच्चे बोल रहे थे सर कैश फ्लो ले रहे हो, मैंने कैश फ्लो हटा दिया, आपका कैश फ्लो बाद में ही होगा, बंद कर दिया कैश फ्लो। बिल्कुल दोनों की होगी, मैं अभी करूंगा, आगे भी एंट्री कर देता हूं मैं, ठीक है ना। अब एक काम करते हैं, जो बच्चे प्रेजेंट नहीं होते ना उन सबको लाइव क्लास से हटा ही देते हैं, ब्लॉक ही मार देते हैं, फिर ठीक रहेगा। ये बच्चे आते रहते हैं जाते रहते हैं, फिर बोलते हैं सर ये नहीं आया। जो regular वाले बच्चे आते हैं वही देखेंगे लाइव क्लास, बाकी जिनको रिकॉर्डेड है उसको प्योर रिकॉर्डेड ही मिलना चाहिए।
चलिए अब हम क्या करें, नेक्स्ट पेज पे करते हैं काम, ठीक है। मैं इसकी भी एंट्री करके कैश बुक कंपाइल करके दिखा देता हूँ एक क्वेश्चन का। तो मैं एक और एंट्री करने वाला हूँ। क्या था हमारा सर, दस रुपये का शेयर था और क्या बोला गया था,
तीन
तीन और तीन और दो, है ना।
तीन ऐसे पहले एप्लीकेशन
अच्छा तीन और फिर दो, और नंबर ऑफ शेयर इशू किए थे हमने,
फिर तीन तो तीन लाख इशू किए थे।
इशू किए थे हमने तीन लाख
तीन
और रिसीव किया था हमने
तीन
तीन दस, ठीक है, रिसीव किया था हमने तीन दस। ये था हमारा सवाल। इसकी जर्नल देख लेते हैं। कहेंगे हम bank account debit to share application और bank account debit to share application कितने से, तीन दस इंटू में थ्री, तो नाइन। इसके बाद share application to equity share capital, ये आ जाएगा नाइन थर्टी और ये नाइन लाख और टू बैंक वापसी कर देंगे कितने, तीस हज़ार। इसके बाद share allotment to equity share capital, यहाँ पे आ जाएगा हमारा नौ लाख और नौ लाख। फिर शेयर बैंक में पैसा आ जाएगा, बैंक टू शेयर अलॉटमेंट नौ लाख और नौ लाख। फिर share final call to equity share capital, final नहीं फर्स्ट कॉल ना, कितने आएंगे? छः लाख,
और इसको कॉपी।
छः लाख वो बैंक में आएगा ना। इसके बाद हमारा बैंक में जब पेमेंट आना था तो बैंक के अंदर कितने, छः लाख माइनस में चार हज़ार इंटू में कितने होंगे, दो आठ हज़ार है ना, five lakh ninety two thousand, arrear eight thousand और टू शेयर फर्स्ट कॉल छः लाख, ठीक है। अब कैश बुक बना लेते हैं। लास्ट क्लास में तो रफली करा था, आज फेयरली कर लेते हैं। Amount, amount cash book. Sir सबसे पहले यहाँ से उठाते हैं, पहली एंट्री बैंक वाली, मैं कट मारता जाऊंगा और उसको करता जाऊंगा। ये एंट्री हमें नहीं करनी क्योंकि हम इसे बैंक में ले जाएंगे। To preference share application, to preference share application कितने रुपए था सर? छः लाख रुपए, छः लाख। आगे देखते हैं सर, इसके बाद देखा जाए तो ये तो होगा, ये भी होगा, ये वाली एंट्री फिर नहीं करनी पड़ेगी। तो प्रेफरेंस शेयर अलॉटमेंट पाँच lakh, to preference share allotment पाँच लाख। फिर आगे देखा जाए ये तो करेंगे, ये एंट्री नहीं करना, प्रेफरेंस शेयर फर्स्ट कॉल पाँच lakh, to preference share first call पाँच लाख। अब आ जाते हैं इधर, ये वाली एंट्री नहीं करना, इसके लिए करेंगे to share application, share application नौ लाख तीस हज़ार। इसके बाद इस एंट्री में से एक ये वाली एंट्री के अंदर अगर देखा जाए तो अब जो अपन एंट्री करेंगे ना ये वाली, ये ऐसे नहीं होगी। इस एंट्री को हमें क्या करना होगा सर, इस एंट्री को करना होगा share application, To equity share capital, ध्यान दीजिएगा इसलिए मैं कर रहा हूँ इसको, नौ लाख नौ लाख ये होना चाहिए इसकी जगह। ये वाली एंट्री नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर बैंक इन्वॉल्व है और बैंक यहाँ क्रेडिट में चला जाएगा, बाय शेयर एप्लीकेशन, और वो कितने का सर, तीस हज़ार। समझे बात आप? यानी सर ये वाली एंट्री गलत है, इसकी जगह पे इंस्टेड ये करना है। सर ये एंट्री ठीक है तो ये एंट्री भी हमारा क्या है, नहीं करना, तो टू शेयर अलॉटमेंट नौ लाख। सर ये एंट्री ठीक है, इस एंट्री को इस ढंग से नहीं करना, इस एंट्री को ना इस ढंग से नहीं करना, तो ये वाली एंट्री गलत हो गई। इस एंट्री को मैं दोबारा कह कर रहा हूँ क्योंकि बैंक आ गया, तो इसको ऐसे कर सकते हो आप, arrear account debit to share allotment कितने का, यानी सर बैंक बैंक वाला अमाउंट को उड़ा देना है और उससे रिलेटेड एंट्री को भी रिफ्लेक्ट को ख़त्म करना है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा sir, to share first call, मैंने वहाँ अलॉटमेंट लिख दिया गलती से, उसको ठीक कर दूंगा अभी मैं, 592। अब यहाँ टोटलिंग करेंगे, चालीस लाख और बाय बैलेंस सीडी तीस हज़ार माइनस हो जाएगा तो उनतालीस लाख। ये आपको पूरा प्रोसीजर फॉलो करना है। अभी इसमें बैलेंस शीट इनफैक्ट हमने बनाया नहीं है। बताइए सर, कॉल की एंट्री उसने सवाल के अंदर बोला नहीं था कि आगे कॉल करना है, तो मैंने मान लिया, अजम्पशन लिया है, और इसके लिए नोट भी मैं आपको देना होगा कि आगे की नहीं मांगी जा रही है। मैंने ये अजम्पशन लिया है कि फाइनल कॉल कंपनी ने मांगा ही नहीं। आप सवाल में देखिए फाइनल कॉल का डिस्कशन नहीं था तो मैंने इसमें नहीं माना है, ठीक है। बताइए किसी का डाउट?
आठ हज़ार अमाउंट कैसे आया? फेलियर था वो, और दिखा देते हैं। यहाँ पे सवाल में मैंने बनाया था कि यहाँ पे कहता है कि चार हज़ार व्यक्ति फेल हो गया है कॉल पे। तो कॉल पे जब चार हज़ार व्यक्ति फेल हुआ तो चार हज़ार इंटू में दो, इस तरीके से आठ हज़ार आ गया। चलिए, तो इसके अंदर भी बैलेंस शीट रहता है, तो आप सवाल को जैसा पूछा गया उसी के हिसाब से जवाब देना है। कुछ बच्चे कहेंगे सर बैंक वाली एंट्री कर दी, एक्स्ट्रा ही तो किया है, कैश बुक में भी कर दिया, तो कटेगा तो नहीं मार्क्स, कट जाएगा मार्क्स उसमें, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा ये है, मैं इस क्लास को ज़्यादा लंबी नहीं, सिर्फ मैं क्वेश्चन क्वेश्चन एक बार आपको होमवर्क दे दूं। एक तो ये क्वेश्चन करना है छठा, प्रीमियम ऑलरेडी हम डन कर चुके हैं। आपको सात, मैं पढ़ूंगा नहीं, अब आपने पढ़ना ही है, ठीक है, फिर करना है। सात भी आपको करना है, आठ आपको अभी नहीं करना। तो आपका होमवर्क मैं दे देता हूँ सीधा, सात तक क्वेश्चन रहेगा आपका होमवर्क में। आपको कौन कौन सा करना है, छः सात और भी दे देता हूँ प्रैक्टिस के लिए। एक ग्यारह करना है, एक बारह करना है, तेरह भी करना है, चौदह करना है, चौदह तक करना है। कौन कौन सा बोला फटाफट बता दीजिए, मैं लिख देता हूँ यहाँ। छः सात ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो ये सवाल आपने करने हैं जो कि ट्यूसडे को, ठीक है। तो मैं क्लास ज़्यादा लंबी नहीं ले रहा, और ये सवाल आपको करना है, जिसका जो डाउट होता है वो डाउट आपको मिल जाएगा। सर क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे? कंटेंट में मिल जाएगा क्वेश्चन। आज का टॉपिक है हमारा शेयर फॉरफीचर का।
गुड इवनिंग।
लास्ट दो क्वेश्चन बाकी सारे सही है तुम तो सारे बार ज़्यादा मैंने तो सात ऐसे करा अब मिला लिया लेकिन बता दे अगर हाँ मेरे थोड़ा टाइम नहीं है ना।
चलिए पहले शेयर फोरफीचर स्टार्ट कर लेते हैं। शेयर फोरफीचर लास्ट क्लास में हमने बैलेंस शीट कर लिया था और एक ये सवाल दिया था जो बच्चों ने कहा था सर ये हुआ नहीं है हमारा सवाल, तो इसी के आगे लेके चलते हैं। आज का टॉपिक है सर शेयर फोरफीचर का। शेयर फोरफीचर, चलिए अब शेयर फोरफीचर में क्या था, सभी बच्चों का मैं कमेंट पढ़ रहा हूं, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ रहा हूं, मैं एक एक करके आंसर भी दे दूंगा। हमने शेयर कैपिटल के अंदर नॉर्मली हमने बेसिक स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हुए लास्ट क्लास में बैलेंस शीट और कैश बुक खत्म किया। आज शेयर फोरफीचर पे करेंगे। अदर देन कैश वाला हम सबसे लास्ट में कर लेंगे, ठीक है, या फिर हम डिबेंचर के साथ भी कर सकते हैं। तो शेयर फोरफीचर में है, है क्या मेनली देखा जाए तो सर शेयर फोरफीचर में होता क्या है, मतलब एग्जाम्पल से समझेंगे तो समझ में आएगा। पहले एक बेसिक सा क्वेश्चन ले लेता हूँ, एग्जाम्पल। एग्जाम्पल मान लेते हैं हमने इशू किया दस हजार शेयर, हमने इशू किया दस हजार शेयर और सपोज एप्लीकेशन रिसीव भी है दस हजार शेयर से, ठीक है ना। दस रुपए का शेयर है नॉर्मली जो रखते हैं हम, इस दस रुपए के शेयर के मैंने पाँच रुपए, तीन रुपए और दो रुपए। यहाँ पे मिस्टर राम फेल हो गया, इसने पेमेंट नहीं किया। अब यहाँ तक कि हमने बेसिक एंट्री एक बार देखते हैं क्या होगा। पहली entry bank account debit to share application, bank account debit to share application. Sir bank account debit to share application कितने होंगे ये? दैट इज आपका दस हजार इंटू में पाँच यानी पचास हजार। पहले मैं बेसिक करवा रहा हूँ, फोर फीचर करेंगे इसी के अंदर। फिर share application to equity share capital पचास हजार टू इक्विटी शेयर कैपिटल पचास हजार और पचास हजार। इसके बाद share allotment to equity share capital, ये होगा हमारा थर्टी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड।
भैया नमस्ते।
इसके बाद आगे देखते हैं sir, bank account debit, bank account debit to share allotment, ये आ गया तीस हजार। जर्नल एंट्री कर रहे हैं पहले सिंपल, तीस हजार।
उसके बाद शेयर फाइनल कॉल, बैंक में पूरे पैसे नहीं आएंगे क्योंकि एक फेल हो गया ना तो वो नहीं आने वाला। तो बैंक में सर कितने पैसे आएंगे? बैंक में राम के पास कितने शेयर थे नहीं लिखे, राम के पास मान लेते हैं 200 शेयर थे, तो 600 रुपए बैंक में नहीं आएगा, तो आना कितना था सर? 10,000 इंटू में तीन तीस हजार, छह सौ नहीं आएगा तो कितने आएंगे सर? उनतीस हजार चार सौ। एरियर ऑन अलॉटमेंट 600 और टू शेयर अलॉटमेंट तीस हजार, तीस हजार, ठीक है। आगे देखते हैं, शेयर अलॉटमेंट नहीं, share final call to equity share capital, to equity share capital कितने आएंगे सर? दस हजार इंटू में two, that is twenty thousand, that is twenty thousand. आगे देखते हैं, बैंक अकाउंट डेबिट। अब अगेन बैंक में बीस हजार तो आएंगे नहीं सर, बैंक में से माइनस करेंगे हम, क्या माइनस करेंगे? ये अगेन फेल होगा ये, यानी चार सौ, तो आ जाएगा उन्नीस हजार and calls in arrear, calls in arrear चार सौ और to share final call, final call बीस हजार, शेयर फाइनल कॉल बीस हजार। अब आप ध्यान से देखिए, जो मैं कहूंगा समझिएगा, आप ध्यान से देखिएगा। हुआ ये कि जो राम है हमारा, इस ये जो फेल होता है दो सौ शेयर देने में, ये फेल भ-, भले हो जाता है, लेकिन हमने इसको शेयर तो दे ही रहे हैं। शेयर देने का मतलब शेयर सर्टिफिकेट, शेयर सर्टिफिकेट का मतलब share capital, कैपिटल तो सर इसको मिल ही रहा है ना, शेयर सर्टिफिकेट share capital जो मर्जी बोल रहा हो वो तो इसको मिल रहा है। सर अगर हम इसे शेयर सर्टिफिकेट देते हैं तो इसका मतलब जैसे पहली एंट्री में आप ध्यान से देखिएगा, राम को यहाँ पे भी शेयर कैपिटल कितने का मिला? राम के पास 200 था ना, क्या इसके अंदर राम का शेयर जुड़ा होगा? जुड़ा होगा, यानी राम को यहाँ पे भी 2000 का सामान मिल चुका है, पैसे दे दिए ऑल दो अलग बात है। यहाँ पे भी राम का 2000 रुपए यहाँ पे भी जुड़ा होगा, कितने? अब मैंने ज्यादा लिख दिया, 200 2000 ज्यादा लिख दिया। राम का यहाँ पे 205 रुपए के हिसाब से, मैं बस ये सिंपल कहना चाहता हूँ, राम को यहाँ पे पूरे शेयर मिले, राम को यहाँ पे भी पूरे शेयर मिले और राम को यहाँ पे भी पूरे शेयर मिले, यानी राम को पूरे पैसे दे दिए गए, शेयर दे दिए गए और राम से पूरे शेयर के पैसे नहीं मिले हैं, तभी तो उसके नाम से कॉल्स इन एरियर आया। अब इतना करने के बाद हम फाइनली वेट कर रहे हैं कि भैया राम आप मुझे पैसे दो, राम मना कर देता है हम पैसे नहीं देंगे अब आगे। तो हम भी क्या करेंगे कि जो मैंने राम को शेयर्स दिए थे हम वो सारे शेयर्स उससे वापस ले लेंगे। तो राम को यहाँ पे शेयर दिया, यहाँ पे शेयर दिया, यहाँ पे शेयर दिया, यहाँ कितने का शेयर दिया? पांच रुपए का, यहाँ कितने का दिया? तीन रुपए का, यहाँ कितने का दिया? दो का। तो जितने भी हमने दिए थे उससे वापसी ले लेंगे। तो जब हम राम को शेयर दे रहे थे तो क्या कर रहे थे? क्रेडिट, है ना, क्रेडिट किया, क्रेडिट किया, क्रेडिट किया। जब हम उसके शेयर को वापस छीन लेंगे, जिसको फोरफीचर बोलते हैं, जब उसके शेयर को वापस ले लेंगे तो क्या करेंगे? डेबिट करेंगे। तो शेयर अगर मुझे राम का फोरफीचर करना हो तो एंट्री क्या होगा? शेयर फोरफीचर का मैं करने जा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। Equity share capital account debit. सबसे पहले तो ये समझिए कि equity share capital account debit हुआ क्यों, क्योंकि उसको मैंने पहले क्रेडिट किया था ना, तो अब डेबिट करके कंपनसेट कर रहे हैं। कितने सर? इसके पास 200 शेयर थे, उससे मैंने पांच रुपए भी वापस लेने हैं, तीन भी और दो भी। इसका मतलब सर 10 और 10 के हिसाब से देखा जाए तो पूरे 2000 रुपए के उसके कैपिटल वापस ले लिए जाएंगे, पूरे 2000 रुपए का कैपिटल वापस ले लिया जाएगा। पहले यहां तक देखिए कितने का कैपिटल ले लिया गया, 2000 का वापस। अब राम के शेयर्स हम उसके ना पैसे जो वो हमें देता है ना उसे हम फोरफीचर कर लेते हैं। फोरफीचर का मतलब है आपने मुझे मान लेते हैं कि आपने मुझे पांच सौ रुपये दिया, अब मैं कह रहा हूं कि आपसे बाकी के आपके पैसे बोल रहा हूं कि नहीं दूंगा, आपने मुझे पांच सौ दिया, आपसे मुझे लेने थे हजार रुपए और वो हजार रुपए आपको मैं वापस करता, समझना बात को। मैंने बोले भाई मुझे एक काम कर, हजार रुपए दे दो, आपने पहले पांच सौ दिए, मैंने बोला बाकी के भी पांच सौ रुपए दे दो, मैं इकट्ठा ही हजार वापस करूंगा। आपने वो बाकी के पांच सौ रुपए नहीं दिए, मैं कहता हूं कि भैया अब मैं आपके पैसे कुछ भी वापस नहीं करूंगा। यानी बेसिक सी बात करें तो जो शेयर होल्डर, जो शेयर होल्डर के पास जो शेयर होल्डर के पास, शेयर होल्डर ने कंपनी को पैसे दे चुका है, वो कंपनी उसके लौट आएगा नहीं। मुझे कमेंट में बताइएगा कि इस राम ने राम ने कंपनी को कितने पैसे दिए हैं? क्या ये तीन रुपए राम ने दिए हैं? नहीं, तो इसको तो जब्त कर नहीं सकते। क्या ये दो रुपए दिए हैं? नहीं। क्या ये पाँच रुपए दिए हैं? तो जो पैसा राम ने कंपनी को दे दिया है उसको हम शेयर फोरफीचर में करेंगे, और जब कंपनी शेयर फोरफीचर करेगा तो कहीं ना कंपनी का फायदा है तो क्रेडिट में आ जाएगा। क्या आ जाएगा सर? शेयर फोरफीचर। कितना शेयर फोरफीचर करेंगे? सिर्फ दस के हिसाब से, और सॉरी पांच के हिसाब से, जो कि आएगा हमारा कितना? एक हजार। और फिर इसके बाद फाइनली क्या होगा, जो इसके नाम से मैंने हर बार, देखो हर बार यहाँ पे मैंने क्या करा है, शेयर अलॉटमेंट, यानी मुझे लगा था कि राम पैसा देगा इसलिए मैं अलॉटमेंट को खत्म कर चुका हूं। यहां फाइनल कॉल, तो यहां पे लिखेंगे शेयर, शेयर अलॉटमेंट, ठीक है, नहीं शेयर अलॉटमेंट नहीं लिखेंगे, वो तो कैंसिल हो गया। यहां पे लिखेंगे कॉल्स इन एरियर, क्योंकि एरियर पड़ा था, यहां पे लिखेंगे कॉल्स इन एरियर। अब कॉल्स इन एरियर कितना, तीन और दो पांच, तो बड़ी सीधी सी बात है दो सौ गुना में पांच। अभी बहुत सारे सवाल करेंगे फिर हम समझ में आ जाएगा हमें। ध्यान दीजिएगा, फटाफट से ध्यान दीजिए। सर शेयर फोरफीचर का मतलब क्या होता है, जितना पैसा शेयर होल्डर ने दे दिया अब कंपनी उसके वो पैसे नहीं लौटाएगा, यानी कंपनी वो पैसा फोरफीचर कर रही है। तो यहां पे इसने सिर्फ पांच दिया तो पांच फोरफीचर कर लिया। शेयर कैपिटल डेबिट क्यों हुआ, क्योंकि उसके जितने शेयर दिए थे क्रेडिट किए थे देते टाइम पे, लेते टाइम पे डेबिट। शेयर फोरफीचर क्रेडिट क्यों हो गया, क्योंकि हमारे लिए फायदा है। शेयर फोरफीचर कितना क्रेडिट होगा, जितना उसने रुपए दिया होगा। कॉल्स इन एरियर जहां जहां फेल होगा उन सभी को जोड़ के हम कहां पे लिख देंगे सर, कॉल्स इन एरियर के अंदर। पहले इसमें देखिए कोई डाउट, पहला एग्जाम्पल मैंने किया है ये, बेसिकली शेयर फोरफीचर की एंट्री सिर्फ ये है। आने वाले जो मैं एग्जाम्पल में लूंगा उसमें सिर्फ शेयर फोरफीचर की एंट्री करने वाला हूं, ना कि पूरा। सिर्फ शेयर फोरफीचर की एंट्री करूंगा, पूरा नहीं करूंगा। पहले यहां तक बताइए कोई डाउट, यहां तक कोई डाउट, कमेंट में बताइए यहां तक कोई doubt. Abhishek no sir, calls in arrear होगा, हाँ कॉल्स इन एरियर ही तो लिखा है, नो, ठीक है। चलिए अब मैं ना कुछ छोटे छोटे बेसिक बेसिक एग्जाम्पल लूंगा, आपको जवाब देते जाना है। सर बेसिक बेसिक एग्जाम्पल, अब मैं पूरे सवाल नहीं करने वाला। एक और एग्जाम्पल देखिए, मान लेते हैं मेरा जो शेयर था इशू था हमारा दस हजार, दस रुपए का। अभी हम सिर्फ सिंपल फोरफीचर कर रहे हैं, प्रीमियम वाले की बात ही नहीं कर रहे। कुछ बच्चों के माइंड में हो सकता है प्रीमियम होगा तो कैसे करेंगे, तो उसकी बात नहीं कर रहे। तो सर यहाँ पे ले लिया हमने पांच रुपए, और पांच के बाद तीन रुपए या दो रुपए और तीन रुपए। अब दूसरा एग्जाम्पल है मोहन। मोहन यहीं पे फेल हो गया, इसके पास 500 शेयर है और मोहन ने पैसे नहीं दिया। कंपनी को गुस्सा आ गया, कंपनी ने बोले भाई तूने पैसे नहीं दिया, हम तेरे इसी जगह पे शेयर फोरफीचर कर लेंगे, मतलब हम तेरे से ये तो मांगेंगे ही नहीं। मतलब मोहन ने जैसे ही पैसे देने से मना करा, कंपनी ने बोला भैया अब तेरा शेयर फोरफीचर होगा, तू दे नहीं रहा पैसा। पिछले वाले एग्जाम्पल में क्या था, उसने यहाँ पैसा नहीं दिया, कंपनी वाला कोई बात नहीं तुम आगे तो देना, आगे भी नहीं दिया। कंपनी ने बोला कि भैया बस अब तुम ज्यादा टाइम तक हमें क्या कर रहे हो, पेमेंट नहीं कर रहे हो, तो आपका शेयर फोरफीचर हो जाएगा। तो यहां वाले एग्जाम्पल में देखिए कैसे होगा। सर यहां इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट होगा, equity share capital account debit, और सिर्फ इससे ये वाला कैपिटल मांगा गया था, ये मांगा गया था, यानी क्रेडिट, ये तो इसका कोई रिलेशन ही नहीं था, यहां तक तो पहुंच ही नहीं पाया, तो सिर्फ सात रुपए था, तो 500 इंटू में सेवन आएगा। ये ध्यान रखना, पिछले में क्या था, इससे ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, इसलिए 200 इंटू में 10 हुआ था। यहां पे सिर्फ यहीं तक मांगा, इसके आगे ही नहीं गया। 500 इंटू में सात, पैंतीस सौ। अब शेयर फोरफीचर की बात करते हैं, to share forfeiture. Sir share forfeiture कितना होगा, जितना उसने दिया, सिर्फ कितना दिया पांच, तो सर 500 इंटू में पांच, सिर्फ शेयर फोरफीचर में कितना चला जाएगा 2500। और कॉल्स इन एरियर में जो नहीं दिया, कॉल्स इन एरियर या अलॉटमेंट एरियर कह लो, कितने नहीं दिए सर, दो रुपए, तो 500 इंटू में दो, दैट इज आपका 1000। किसी को डाउट, ये है हमारा शेयर फोरफीचर। री इशू की अभी बाद में बात करेंगे। एक और एग्जांपल, पहले किसी को डाउट है बताइए यहाँ पे, किसी को इसमें डाउट नहीं? एक और एग्जांपल लेते हैं। हमने इशू किया, मान लेते हैं 5000, बट हेयर एप्लीकेशन रिसीव 6000, दस रुपए का, इसको ध्यान से देखेंगे हम थोड़ा, टेन का शेयर है, पाँच रुपए, चार रुपए, एक रुपए। मान लेते हैं सोनू फेल हो गया। कितने शेयर में सर? सोनू फेल हो गया, जिसके पास होल्ड करता था, ये होल्ड करता था 600 शेयर, 600 नहीं 500 कर देते हैं, 500 शेयर होल्ड करता था, ये फेल हो गया भाई साहब। और इससे हमने ये वाला तो फेल हुआ ही, हमने इसको यहाँ भी मौका दिया, यहाँ भी फेल हुआ। अब इसके बाद इसके शेयर फोरफीचर कर लिए गए, पहली कहानी। इसके बाद इसके शेयर फोरफीचर कर लिए गए। दो एग्जाम्पल सेम ही लेने वाला हूँ मैं, ध्यान से देखना, ठीक है। एक और लिख लेता हूँ इधर, इसी को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है ना, ताकि हमारा थोड़ा साफ सुथरा है। इसी को मैं दोबारा भी कराऊँगा, ओके यस, इसी को दोबारा भी कराऊँगा, बस इसमें फर्क ये रखूँगा, इसको मौका ही नहीं देंगे। दूसरे वाले एग्जाम्पल को मैं बताऊँगा, पहले इस वाले एग्जाम्पल को देखिएगा आप, ठीक है। Equity share capital account debit, equity share capital account debit, account debit. Sir equity share capital debit कितना होगा आपका? इसी का कर रहे हैं सिर्फ हम ना फोरफीचर की एंट्री कर रहे हैं, इशू वगैरह की नहीं कर रहे, सिर्फ फोरफीचर वाले उठा के एंट्री कर रहे हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा, इशू वगैरह की नहीं कर रहे हैं। क्या होगा सर? 500 इससे पूरा ही मांगा गया ना, ये भी इससे मांगा था, यहाँ फेल तो हो गया, और इसके बाद इसको अभी मौका दिया तो 10 है, तो सर 500 इंटू में 10। अब मजे के बाद देखिए यहाँ पे होल्ड लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? होल्ड। तो 500 इंटू में 10, दैट इज आपका 5000। इसका share forfeiture, to share forfeiture. Sir share forfeiture कितना होगा इसका? जितना इसने दे दिया। तो सर एक तो ये दे दिया इसने, और सर इसने एडवांस भी दिया होगा, क्योंकि जितना पैसा ये देगा उतना फोरफीचर हो जाएगा। तो मोटा मोटी टेंटेटिवली कैलकुलेशन लगाते हैं कि भाई सोनू तुझे मिला कितना था, सोनू तुझे मिला कितना था, तो जवाब आया उसे मिला था। तो हम देख लेते हैं भाई उसने मांगा कितना था, अप्लाई कितना किया था, मांगा कितना था, तो रेशो निकलेगा। और रेशो क्या होगा? फाइव इज टू six, five is to six. तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, फाइव इज टू सिक्स में देखा जाए तो इसके ऊपर हम मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इसका 600 आ जाएगा। कैसे आया 600 सर? 500 डिवाइडेड बाय 5 इंटू में 6, ये पहले हम देख चुके हैं। तो 600 शेयर मांगा, तो इसने टोटल पैसा जो दिया होगा ना वो 600 के हिसाब से दिया होगा। सर टोटल पैसा जो दिया होगा वो 600 के हिसाब से दिया होगा। अगर मैं यहाँ पे लिखूं टोटल तो कितना दिया होगा, इसने मांगा होगा भैया 600 इंटू में 5, दैट इज 3000। तो इसने मुझे कितने रुपये दिए, 3000 रुपए दिए। तो इसको फोर फीचर जितने इसने मुझे दे दिए उतने ही तो करूँगा, तो इसका फोर फीचर में चला जाएगा हमारा पूरा पूरा 3000 रुपए। सर 3000 कैसे, एक बार और समझाओ, मैं यहाँ करके मिटा दूँगा, ठीक है ना। मान लेते हैं कि भैया इसने टोटल पेमेंट दिया, टोटल पेमेंट दिया 600 गुणा में 600 गुणा में 5, 3000। इसका एप्लीकेशन पे कट जाता है कितना, 500 मल्टीप्लाई बाय 5, 2500। फिर भी इसका क्या रहता है, एडवांस रह जाता है 500। तो अगर मैं इसका डिटेल डालूं ना तो 2500 रुपए तो इसने जो एप्लीकेशन का दिया, प्लस 500 रुपए इसने जो एडवांस वाला दिया, तो ऐसे बना इसका क्या, 3000। बताइए कोई डाउट। इसके बाद टू क्या आ जाएगा, calls in arrear, calls in arrear. अब एरियर की बात करें ना तो यहाँ पे जो फेल होगा ना 500 इंटू चार में नहीं होगा। अगर मैं इससे कॉल कर लेता हूं ऑन अलॉटमेंट पे, भाई अलॉटमेंट पे पैसा ला, तुझे लाने हैं 500 इंटू में चार दो हजार, वो बोलता है नहीं दूँगा, तो एक्चुअली में ये 1500 रुपए देने में सिर्फ फेल हुआ। तो अलॉटमेंट पे 1500 रुपए देने में फेल हो गया और फाइनल कॉल पे डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि एडवांस गया ही नहीं, तो 500 इंटू में 1 तो 500, तो अल्टीमेटली ये जो फेल हुआ देने में कितना, 2000। ये एंट्री होगा। एक बार अभी और भी डिस्कस कर लेंगे इस पे, क्या कहते हैं। चलिए सर, इस सवाल के अंदर यूनिकनेस क्या है? यूनिकनेस ये है कि एडवांस के बाद भी फोरफीचर हुआ, एडवांस के बाद भी फोरफीचर हो गया है। एडवांस के बाद फोरफीचर की हम बात करते हैं तो क्या है सर, सबसे पहले यहाँ पे इसने इशू किए थे इतने और इतने, यहाँ पे इसने होल्ड किए, होल्ड का मतलब इसे मिला है। कितने मिले थे इसे सर, 500। 500 मिलने के बाद इसने मांगे कितने थे वो हमें निकालना है। इसने मांगा 600 था। पहले तो आप यहाँ तक एग्री करिए, सभी कमेंट में लिखिए कि 500 और 600 वाला फंडा समझ में आया तो मैं एक एक के स्टेप बाय स्टेप बढ़ूँगा। एक बार पहले बताइए 500 और 600 वाला, तब मैं स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने वाला हूं। 500 और 600 वाला बताइए,
भैया एक बार फिर से समझा देना।
500 और 600।
सिर्फ 506 रिपीट। चलो अब सब बच्चे बोल रहे हैं सर रिपीट करो रिपीट करो रिपीट करो, तो दोबारा ही कर देते हैं। इस एंट्री को तो नहीं मिटाऊँगा, लेकिन कैलकुलेशन जरूर दोबारा कर लेते हैं, ठीक है। देखिए फिर इसको अगले पेज पे लेके जाएँगे। मैंने सोचा मेरा थोड़ा सा समय बचेगा यहाँ, चलिए इसको छोटा करते हैं थोड़ा, ठीक है। कैलकुलेशन देखिए क्या हुआ, राम ने, राम ने, राम को अलॉटेड हुआ, अलॉटेड टू राम, राम को कितना अलॉटेड हुआ, अलॉटेड का मतलब मिला कितना, 500। कैसे पता चला राम को 500 मिला, क्वेश्चन में दे रखा है। तो हम ये देखते हैं राम ने कितना अप्लाई किया, Apply by, apply by Ram. तो हम ये चेक करते हैं कि राम ने कितना अप्लाई किया। तो अप्लाई की बात करेंगे तो सर रेशो में निकालेंगे, कैसे, 500 और इनटू में 500 इनटू में, इनटू में क्या रखें सर रेशो, इनटू में क्या रखें, तो रेशो जो यहाँ पे बन रहा है ना वो फाइव इस टू सिक्स बन रहा है। तो डिवाइडेड बाय आपका अलॉटेड है, तो अलॉटेड का रेशो 5 और इनटू में 6, तो इसको मिले 600। तो पहले आप यहाँ तक मुझे पक्का करके बताइए सर ये बात हमें समझ में आ गई है कि इसने मांगे थे 600 और इसे मिला 500, हाँ या ना कमेंट में जवाब दीजिए पहले यहाँ तक। अरे ये प्रोराटा प्रोराटा के चक्कर में मत पड़िए, बस आप कॉन्सेप्ट बताते रहिए, समझ में आए नहीं आए। प्रोराटा वगैरह के चक्कर में आप पढ़ेंगे ना तो फिर चैप्टर तो आपका हो गया। आप सिंपल सी बात करो, ये जो मैंने कहा ये समझ में आया कि नहीं आया यहाँ तक? जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा था पहले उनको क्लियर है, फटाफट बता दीजिए। यस, चलिए क्लियर है ये। अब हम क्या करते हैं, इसके पैसे का हिसाब करते हैं। ये तो शेयर का हिसाब हो गया था पैसे का। इसने भाई साहब टोटल पैसा पता है कितना दिया? भाई साहब इसने टोटल पैसा दिया कितने, पाँच सौ, सॉरी छह सौ मांगे थे ना। आप अपने आप को मांगो, आप शेयर होल्डर हो, आपने कितने दिए होंगे, 600 गुणा में भैया पांच रुपए का एक है, तो आपने मुझे दिए कि भैया मुझे तीन हजार रुपए का सामान दो। आपने कहा मुझे कि मुझे तीन हजार रुपए का सामान दो, मैंने कहा नहीं भाई साहब आपको तीन का नहीं दे सकते, हम आपको एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ दे सकते हैं 500 शेयर। तो इसका मतलब आपको मैंने सामान कितने का दिया, आपको सामान दिया 2500 का। आपने कहा सर मेरा तो एडवांस रह गया आपके पास, मैंने बोला बिल्कुल हाँ एडवांस रह गया। कितना एडवांस रह गया, पाँच सौ रुपए। जैसे ही आपका एडवांस रह गया, मैंने बोला चलो भैया आप कॉल कर लेते हैं आपसे, आप अलॉटमेंट का भी पैसा दे ही दो। आपने बोला भैया अब हमसे नहीं हो पाएगा। तो अलॉटमेंट का मांगा कितना? पाँच सौ और अलॉटमेंट का नंबर कितने का? चार। आपसे मैं दो हज़ार रुपये मांग रहा था और जिसमें से आपके पाँच सौ एडवांस था, तो अल्टीमेटली मुझे आपसे मांगना कितना चाहिए था? पंद्रह सौ, और आपने देने से मना कर दिया। तो मुझे बताइए, राम ने अलॉटमेंट पे पैसे देने से मना कर दिया जो कि है कॉल एरियर, कितने रुपए है? पाँच सौ इंटू में चार, दो हजार रुपए देने से मना कर दिया या पंद्रह सौ रुपए देने से मना कर दिया? बताइए कितने देने से मना कर दिया? दो हजार या पंद्रह सौ?
दो हज़ार पंद्रह सौ।
जवाब आ गया सर पंद्रह सौ।
पाँच कैसे आया? पाँच पाँच।
एप्लीकेशन।
इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना पांच,
अच्छा वो उससे।
हाँ पंद्रह सौ, ठीक है। तो सर पंद्रह सौ रुपये सभी का जवाब आ गया। अब मैं एंट्री करने जा रहा हूं, ठीक है। अब मैंने बोला राम तेरे पैसे हम फोरफीचर कर लेंगे, तो राम का कौन सा फोरफीचर होगा? जितना उसने दिया है, तो एक उसका एप्लीकेशन का पैसा फोरफीचर करेंगे जो कि ये है, और बोलेंगे भाई तूने एडवांस दिया, ये भी फोरफीचर कर लेंगे। तो इसका फोरफीचर एक एप्लीकेशन का हो गया, एक एडवांस हो गया, टोटल फोरफीचर में कितना चला गया? तीन हजार। और राम का मैंने बोला तेरा एडवांस जितना था वो क्रेडिट करेंगे, तो राम का एडवांस देखा जाए तो अलॉटमेंट एरियर, तो राम का एरियर देखा जाए तो पंद्रह सौ रुपये किसका था? अलॉटमेंट का। और देखते हैं भैया राम तू इसके भी पैसे नहीं देगा और तेरे पास कितने पाँच सौ शेयर है, तो तूने इसके कितने पैसे नहीं दिए होंगे? पाँच सौ, तो प्लस पाँच सौ, तो यहाँ दो हजार रुपये नहीं आए। तो टोटल करके हमारा ये एंट्री बन जाता है equity share capital account share forfeiture to calls in arrear, जो कि आपका पांच हजार पांच हजार मैच हो जाता है। बताइए अब कोई दिक्कत? अब कोई दिक्कत? क्लियर है? क्लियर? आगे चलें, चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं हम फटाफट से। सर अगले कौन से पॉइंट पे देखते जाइए। अब मैंने क्या कहा, अब मैंने इसको होल्ड की जगह पे, अब मैंने होल्ड की जगह पे नहीं।
तो सर यहाँ पे मैंने नाम बदल दिया, मैं तो सिर्फ वैरायटी करा रहा हूं। अगर यहाँ पे अप्लाई लिख दूं तो क्या फर्क पड़ेगा? क्या बिल्कुल फर्क पड़ेगा। और मैंने बोला तेरा शेयर यहीं फोरफीचर कर लेंगे, तब फर्क पड़ेगा, बिल्कुल फर्क पड़ेगा, ठीक है ना। सबसे पहली एंट्री क्या करते हैं sir, equity share capital account debit. Sir equity share capital कितने, पांच और चार नौ रुपए इनटू में। अब समस्या यहां आ गई, अब मुझे यह पता करना पड़ेगा राम का कितने शेयर फोरफीचर हो रहे हैं, सोनू का, मैं राम इतनी देर से कह रहा हूं, सोनू, सोनू का कितने शेयर फोरफीचर हो रहे हैं बताइए। सोनू के 500 शेयर फोरफीचर होंगे या सोनू के 500 की जगह 600 कर देते हैं इसको, थोड़ा बदलाव। सोनू के 600 शेयर फोरफीचर होंगे या कोई और नंबर सोनू के फोरफीचर होगा। तो ध्यान से देखिए, सोनू ने मांगे 600 थे, क्या उसे मिला भी 600 होगा? तो जवाब है नहीं सर, उसे 600 नहीं मिला होगा। इसका मतलब वेरी वेरी सिंपल, सोनू ने मांगे 600 थे तो मिला भी 600 नहीं होगा। तो हमें यह पता करना होगा कि भाई सोनू तेरे को मिला कितना। तो अगर हम इसकी कैलकुलेशन लगाएं तो देखेंगे भाई तू तूने अप्लाई किए थे, भाई तूने अप्लाई किए थे कितने, 600, तो तुझे अलॉटेड कितने हुए, अलॉटेड कितने हुए, तो जवाब आया सर 600 गुणा में, 600 गुणा में फाइव बाई सिक्स, यानी तुझे मिले 500 थे, तो तेरे सारा हिसाब तो 500 से ही होगा। तो इसका मतलब सर ये होगा 4500, ये होगा 4500। टू शेयर फोरफीचर, इसके शेयर का फोरफीचर करेंगे तो भैया यहाँ पे फिर से रेशियो डिफरेंस आ गया, फिर से रेशियो एडवांस वाली कहानी आ गई, तो फिर से यही कैलकुलेशन बैठेगी कुछ ना कुछ। मैं यही कैलकुलेशन सेम, इसलिए मैंने दोबारा नहीं करना, इसी को मान लेते हैं कि इसने टोटल पैसे कितने दिए होंगे, दिमाग में लगाओ। अगर इसने मांगे 600 से तो 5 के हिसाब से 3000 मिले 500 तो 2500 कट गए, तो एडवांस हो गया। तो शेयर फोरफीचर में एग्जैक्टली एकदम एकदम सेम 2500 और प्लस 500 एडवांस, तो कितने आ जाएंगे 3000। और टू अलॉटमेंट एरियर या calls in arrear, calls in arrear, इसने मना कर दिया कि मैं नहीं दूंगा, तो कितने देने में मना किया, तो भाई ऐसा मत कर देना 600 इंटू चार कितने होंगे, 500 इंटू में चार 2000, लेकिन एडवांस भी तो थे इसके 500, तो दैट इज इसके कितने 1500 रुपए, यानी अगर देखा जाए तो 1500। सर ये 1500 कैसे बना? अगर आप सवाल को देखोगे ना तो आप इसी एडजस्टमेंट को हूबहू यहाँ चिपका सकते हो, क्योंकि कहानी मैंने ऐसा रखा ताकि ये भी अप्लाई हो जाए। अब बताइए कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत इसमें? देखिए सवाल बदल गया, अब बोलेंगे सर सवाल बदल गया लेकिन आंसर क्यों नहीं बदला? क्योंकि कुछ मैंने नंबर ही ऐसा रखा यहाँ पे जिससे कि अप्लाई अलॉटेड पिछले वाला ही बन जाए, बस और कोई रीजन नहीं है।
बताइए कोई डाउट?
भैया इधर फाइव बटे सिक्स और इधर सिक्स बटे फाइव क्यों आया?
एक जगह अप्लाई है, एक जगह अलॉटेड है।
एक जगह अप्लाई और एक जगह अलॉटेड है।
हम्म। कॉल्स इन एरियर पंद्रह सौ में से आया, बता दो। पंद्रह में से आया।
वीडियो
बच्चे कह रहे हैं सर पंद्रह सौ। भाई पंद्रह सौ तो ऐसे आया ना, यहाँ देखिए कैलकुलेशन, मैं सिर्फ कैलकुलेशन, टोटल पैसा इसने दिया होगा तीन हजार, कैसे छह सौ इंटू पांच, इसको सामान मिला पच्चीस सौ, एडवांस रह गया पांच सौ, पांच सौ एडवांस रहने के बाद इसमें फेल हो गया, तो फेल जब हुआ ये तो इससे मांगे थे दो हजार, तो फेल तो ये पंद्रह सौ ही देने में हुआ ना, इस तरीके से ये पंद्रह सौ आया। बताइए आ गया। अब हम क्वेश्चन करेंगे। यहां तक बेसिक बेसिक हमने शेयर फोरफीचर का पार्ट कवर कर लिया, सिर्फ शेयर फोरफीचर था ये। इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, इसके बाद हम करने वाले हैं क्वेश्चंस, इसके बाद हम करने वाले हैं क्या, क्वेश्चंस। चलिए एक सवाल देखते हैं आपके सामने, ये सवाल क्वेश्चन नंबर बारह, डाउट भी था बच्चों का। चलिए कहता है Lakshmi industry limited fifty rupees each at a premium, अच्छा प्रीमियम वाला आ गया, फोरफीचर कहाँ हुआ, his share were forfeiture, allotment और अलॉटमेंट पे। चलिए अभी एक और कॉन्सेप्ट लेना पड़ेगा फिर हमें, यहां तक क्लियर है। अब प्रीमियम वाला भी फोरफीचर देखते हैं, या पहले सिंपल कोई क्वेश्चन दिख जाए। यहां फोरफीचर हुआ है, प्रीमियम नहीं है, फोरफीचर देख रहे हैं हुआ या नहीं हुआ।
है सर इसमें
इसमें री इशू,
फोर पीरियड है नीचे। ये फोर फोर
रीइश्यू भी है इसमें।
इसमें री इशू भी है,
रीइश्यू बाद में कर लेंगे।
सभी में री इशू भी आ रहा है। पहले री इशू निपटा लेते हैं और उससे पहले, हाँ पहले री इशू निपटाते हैं। अब अगला पॉइंट करने वाले हैं share forfeiture and reissue. Sir reissue का मतलब क्या होता है? री इशू का मतलब होता है दोबारा बेच देना, दोबारा बेच देना। जैसे मान लो ये कंपनी है और ये राम है, राम शेयर को देने में फेल होता है, तो जैसे ही राम शेयर को पैसे देने में फेल हो गया, कंपनी क्या करेगी, जो इसका शेयर सर्टिफिकेट है वो छीन लेगी और अपने पास रख लेगी। फिर कंपनी क्या करेगी, एक नए व्यक्ति को ढूंढेगी, एक नए व्यक्ति को ढूंढेगी। मान लो इसको मिल गया मोहन, इसको मिल गया मोहन, और इससे डील करके, और कंपनी क्या करेगी, ये वाले जो शेयर थे ना इससे छीने थे, इससे डील डन करके किसको दे देगी, जाके मोहन को दे देगी। तो अब हमने इसके शेयर्स को फिर दोबारा से लेके किसी और को दोबारा दे दिया मैंने, तो इसको बोला जाता है री इशू। तो री इशू का मतलब क्या है, हम पुराने वाले शेयर होल्डर से शेयर छीन लेंगे और नए वाले को दे देंगे, ठीक है ना। तो अब हम देखने वाले हैं सर री इशू का कॉन्सेप्ट, और एक सवाल जो हम कर रहे थे उसी तरीके से रखेंगे। मान लेते हैं मेरा इशू जो है, सपोज करो इशू मेरा दस हजार है और दस रुपए का एक शेयर है, दस रुपए का एक शेयर और री इशू है। सर यहाँ पे फिर से अगेन वही रखते हैं, पांच रुपए, तीन रुपए और दो रुपए। राम, राम मान लेते हैं तीन सौ, तीन सौ शेयर, तीन सौ शेयर होल्ड करता है, होल्ड करता है। तो यहाँ एडवांस वाला तो देख ही नहीं रहे, ये फेल हो गया और ये यहाँ पे भी फेल हुआ और इसके शेयर फोरफीचर हो गए और इसी के शेयर को मैंने री इशू कर दिए, री इशू कर दिए, किसको कर दिए, मोहन को कर दिए। सर मोहन को कितने रुपए में बेच दिया, तो मोहन को मैंने बोला ले जा भाई तू, और तू ले जा इसे आठ रुपए में, आठ रुपए पर शेयर, पर शेयर, आठ रुपए पर शेयर। सर शेयर को ना डिस्काउंट पे इशू नहीं किया जा सकता, लेकिन शेयर को डिस्काउंट पे री इशू किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। क्योंकि 10 वाला शेयर अगर मैं स्टार्टिंग में बोलूँ ना कि 10 वाला शेयर मैं 9 में बेच रहा हूं तो कंपनी लॉ हमें अलाउड नहीं करता। लेकिन एक बार किसी से आपने शेयर ले लिया, उसके बाद 10 वाले को आप 9 में भी बेच सकते हो, 8 में भी बेच सकते हो, लेकिन मैक्सिमम शेयर फोरफीचर अकाउंट तक ही बेच सकते हो, उससे ज्यादा का नुकसान नहीं दे सकते आप वहां पे। तो चलिए सर देखते हैं, री इशू की भी एंट्री सीखेंगे। पहला एंट्री, फर्स्ट एंट्री क्या होगा? Equity share capital account debit. Sir equity share capital account debit कितने आएंगे? 300। सारा मांगा है हमने इससे, 2 3, ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी, तो पूरे आ जाएंगे ये, यानी 10। सर 3000। Share forfeiture account, to share forfeiture account 300, सिर्फ इसने यही दिया 5, तो इंटू 5 1500। To calls in arrear, calls in arrear, हाँ जी,
इसमें अप्लाई नहीं निकाल अप्लाई इन एडवांस दिया
अरे इसमें था ही नहीं एडवांस,
इसकी होल्ड तो किया।
होल्ड से मतलब नहीं है, मैंने इसलिए जानबूझ के लिखा होल्ड। भाई अप्लाई अलॉटेड तभी होता है जब हमारा शेयर ज्यादा मांगे कम मिले, यहां तो 10 को 10 मिले हैं, चाहे होल्ड बोल दूं एप्लीकेंट तो यहां बस सिंपल रहेगा। अप्लाई अगर इसने बोला होल्ड 300 तो मिल मांगा भी 300 ही होगा इसने यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब री इशू का ध्यान से देखिएगा, मैं व्हाइट से कर रहा हूं री इशू। जब री इशू करेंगे तो मेरे पास बैंक में पैसा आएगा सर, बैंक में पैसा आएगा सर, बैंक में कितना पैसा आएगा, कितने का बेचने जा रहा हूं मैं, 8 रुपए का बेचने जा रहा हूं, तो बैंक में पैसा आएगा हमारा 10,000, 10,000 इंटू में 8, दैट इज आपका अकाउंट डेबिट। कितने? अच्छा 10,000 मैंने गलत लिख दिया, 300 लिखना है यहाँ, कितना लिखना है? 300, 300 लिखना है, 300 इंटू में 8, दैट इज 2400। और इसको कैपिटल पूरा देंगे, इक्विटी शेयर कैपिटल। सर अब यहां पे मेरे को नुकसान तय करना होगा, सर नुकसान कितना हुआ, तो आप ध्यान से देखिए नुकसान कितना हुआ। आपने 10 वाला शेयर कितने का बेच दिया? 8 का, तो यहां 2 रुपए का नुकसान हो गया। उस नुकसान की भरपाई, जैसे हम फायदा कमा रहे थे तो हमने शेयर फोरफीचर क्रेडिट कर दिया था, जब नुकसान होगा तो ऐसे ही हम क्या करेंगे, share forfeiture account, share forfeiture account debit कर देंगे। क्या होगा सर, 300 गुना में 2, तो यानी सर ये हो जाएगा 600 और इक्विटी शेयर में आ जाएगा टोटल 3000। ये हो गया री इशू। तो जब फोरफीचर होगा तो री इशू होगा, तो एक नया एंट्री जनरेट होगा फाइनल प्रॉफिट का। फाइनल प्रॉफिट का मतलब आपने अल्टीमेटली इस काम को करके क्या करा, तो सर मैंने 1500 कमाए, इस एंट्री का मतलब क्या है? पंद्रह सौ रुपए आपने कमा लिए और इस एंट्री का मतलब क्या है? 600 का नुकसान कर लिया। तो अल्टीमेटली यहाँ पे चला जाएगा share forfeiture account debit to capital reserve, to capital reserve. कितना जाएगा सर? पंद्रह सौ रुपए कमा लिए और माइनस में 600 का नुकसान कर लिया, दैट इज आपका जाएगा 900, दैट इज आपका जाएगा नौ सौ रुपए। ये हमारा शेयर फॉरफीचर। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर बीइंग नहीं लिख रहे, तो मैं बीइंग बता देता हूं। शेयर फॉरफिटेड और शेयर रीइश्यू और share forfeiture account transfer to capital account, मैंने बोल दिया है, बाद में वीडियो पॉज करके भी आप देख सकते हैं। पहले बताइए, पहले बताइए कोई डाउट?
जल्दी यार काम पता नहीं पुराना पुराना।
फुल फ्लैश जब तक छोटे नहीं होंगे तो फुल फ्लैश कैसे करेंगे? फुल फ्लैश पीछे देखा वहां पे दिक्कत आ गया, क्योंकि मैं पहले पूरे पूरे कॉन्सेप्ट करवा दूं आपको। फुल फ्लैश एक बार कॉन्सेप्ट होगा छोटे मोटे तो आपको ही दे दूंगा मैं, सारे फुल फ्लैश ही क्वेश्चन करूंगा फिर तो। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, इशू किया पांच हजार शेयर, दस रुपए का एक था, इसके अंदर तीन रुपए, पाँच रुपए और दो रुपए। यहाँ पे राम फेल हो गया, इसके शेयर ये यहाँ पे भी फेल हुआ, शेयर फोरफीचर लास्ट में हुआ, री इशू हो गया ओनली सर इसके 300 शेयर फेल हुआ, लेकिन इसमें से हमने सिर्फ 100 शेयर री इशू किया at the rate, at the rate मैंने नौ रुपए, एट द रेट नौ रुपए, पूरे शेयर री इशू नहीं किए, थोड़े से कम किए, ध्यान दीजिएगा। एंट्री क्या होगा, एंट्री क्या होगा, सबसे पहले होगा हमारा equity share capital, equity share capital sir कितने रुपए, तीन सौ शेयर इंटू में दस, तीन हजार। टू में शेयर फोरफीचर कितने लिए, इसने सिर्फ तीन ही तो दिए, तीन सौ गुना में तीन, नौ सौ। Two calls in arrear, calls in arrear कितने, बाकी के पांच और दो सात, तीन सौ इंटू में सात, दैट इज इक्कीस सौ, दैट इज इक्कीस सौ। कोई दिक्कत यहां तक समझ में आया, यहां तक क्लियर है। अब री इशू करते हैं, मैंने कितने री इशू किए इसमें से, सिर्फ सौ। तो बैंक में जो पैसा आएगा, जो बैंक में पैसा आएगा, bank account debit, bank account debit sir सौ शेयर का और एक शेयर कितने का, नौ का, दैट इज नौ सौ। यहां भी नुकसान है हमारा, दस वाला शेयर नौ में दे रहे हैं, तो शेयर फोरफीचर अकाउंट डेबिट, नुकसान होगा तो फोरफीचर को डेबिट करो, फायदा होगा तो क्रेडिट करो, तो इनटू में वन दैट इज सौ, और to, to equity share capital कितने, एक हजार। अब एक और एंट्री करना है जिसमें हमें लॉजिक लगाना है, ठीक है ना, एक और एंट्री करेंगे जिसके अंदर हमें दिमाग लगाना है। तो यहाँ से मैं पहले इसके बंद कर दूं, यहाँ करेंगे, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अगर देखा जाए नॉर्मली तो हमने नौ सौ कमाए और मेरा सौ का नुकसान हो गया, लेकिन आप इसको कंपेयर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते कंपेयर? क्योंकि ये कमाई है तीन सौ शेयर पे और ये नुकसान है सौ शेयर पे, तो हम दोनों को पैरेलल कंपेयर कर सकते हैं, तो इन दोनों का कंपैरिजन नहीं हो सकता। तो हमें ना प्रॉफिट भी निकालना पड़ेगा कि सौ अगर फोरफीचर होते तो कितना कमाते।
समझ रहे हो बात आप? तो हमारा जो प्रॉफिट है, यानी शेयर फोरफीचर से जो हमारा प्रॉफिट है, उस प्रॉफिट को पहले हमें सोचना पड़ेगा। क्या सोचना पड़ेगा सर? आपने कमाए 900, कितने शेयर पे कमाए? 300, और आपको जानना कितने शेयर पे है? 100 शेयर पे। तो कितने हो गए ये? 300, 300 रुपए हो गए, है ना, 300 कमाया। अब यहाँ से कंपेयर करोगे सर लॉस, लॉस अब कंपेयर होगा 100 रुपए का, यानी सर आपका फाइनली 200 रुपए का आपका प्रॉफिट हुआ। 200 का प्रॉफिट हुआ, वो चला जाएगा share forfeiture to capital reserve, share forfeiture to capital reserve कितना? 200। आपका क्वेश्चन आएगा सर यहाँ तो ऐसा कुछ नहीं किया आपने, तो यहाँ री इशू भी तो मैंने क्या करा, सारे कर दिया, मैंने बोला नहीं, चलो बोल देता हूँ, ऑल शेयर री इशू है। ये वाला वर्किंग नोट, ये वाला कैलकुलेशन तभी कामयाब है जब आपके शेयर कितने हो, कम री इशू हो, जब आपके शेयर कम री इशू हो। तो ये एक तरीके से कुछ बच्चे बोलते हैं सर ये फॉर्मूला है क्या? हाँ बिल्कुल, आपका एक्चुअल प्रॉफिट निकालने के लिए समझ लो कैसे निकालोगे एक्चुअल प्रॉफिट शेयर फोरफीचर से, जब आपके कम होंगे, आपका share forfeiture amount, share forfeiture amount divided by, divided by क्या होगा, डिवाइडेड होगा टोटल शेयर, टोटल शेयर जितना फोरफीचर हुआ है इनटू री इशू, री इशू मैंने यही किया है देखो, शेयर फोरफीचर अमाउंट 900, टोटल शेयर कितने थे 300, इंटू में री इशू नंबर, तो री इशू कितने थे 100, तो ये प्रॉफिट निकल के आ गया, तो ये प्रॉफिट निकल के आ गया। देखिए इस सवाल में कोई डाउट, ये थोड़ा सा अलग सवाल हो गया हमारा, कोई डाउट बताइए।
प्रॉफिट नहीं लिख सकता है।
हाँ अभी बेचेंगे ना, रुक जाओ। बच्चे कह रहे हैं सर 200 प्रॉफिट होगा, हाँ तो 200 ही लिखा है मैंने, क्लियर? चलिए
ये सब पेंडिंग है, थोड़ा बहुत बचा है। बैलेंस शीट वाला था ही तो वो वाले आए भी था। बैलेंस शीट वाला आए भी था। तो आए का है।
वही तो बोल रहा हूँ कितना पैनिक बढ़ा है और अभी ये भी हो गया। बैलेंस शीट वाला भी तो नहीं देता है ना। वो बच्चा है ना। तेरे पास है? मेरे को दे दे है ना। हॉटस्पॉट दे दे यार कहीं से। घर पे वाईफाई है। दूसरे का वाईफाई है। तो तेजी में कितना नोट कर रहा है वो। मैं देख बिल्कुल आराम आराम से। पेंसिल यार मेरे को कॉस्ट का भी बताना था।
चलिए एक और एग्जांपल, बच्चों का कहना है सर एक बार ये बता दो प्रॉफिट, मैं दोबारा प्रॉफिट बता देता हूँ। प्रॉफिट का कंसर्न क्या है कि जब कभी भी, ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी आपका शेयर फोरफीचर आपका हो जाए और जब उसको रीइश्यू करने जाए तो जितना फोरफीचर हुआ उससे कम रीइश्यू करें, जो भी फोरफीचर होगा उससे कम का रीइश्यू करेंगे तो उसका रिजल्ट क्या मिलेगा सर, जितना फोरफीचर हुआ अगर उससे हम कम का रीइश्यू करेंगे तो रिजल्ट मिलेगा कि हमें कंपैरिजन में दिक्कत होगी। यहाँ पे फोरफीचर था हमारा 300 और रीइश्यू भी आपका था 300, तो हमने फटाक से कम, कम, कंपैरिजन कर लिया, 1500 माइनस 600 बचा 900। यहाँ पे फोरफीचर कितना है 300, री इशू कितना है 100, तो अब कंपैरिजन नहीं बन पाएगा। तो जो फोरफीचर का आपका अमाउंट है उसको कन्वर्ट करोगे, कन्वर्ट करने के लिए फॉर्मूला समझ लो, कुछ भी समझ लो। तो मैंने शेयर फोरफीचर से जो प्रॉफिट कमाया कन्वर्ट किया, नौ सौ रुपए कमाई डिवाइडेड बाय 300 कर दिया तो एक शेयर पे कमाई हो गया। हमें जानना कितने शेयर पे, मल्टीप्लाई 100 कर दिया तो 300 शेयर पे कमाई पता चल गया, तो सॉरी 300 रुपए की कमाई हो गई। अब नुकसान की बात करें तो लॉस कैसे आया सर, आपको पता है 100 शेयर पे एक रुपए का नुकसान है तो 100 का नुकसान हो गया, तो अल्टीमेटली देखा जाए तो आपको 200 का बेनिफिट मिला और यही 200 रुपए आपका share forfeiture to capital reserve में चला गया। कोई दिक्कत बताइए। एक और क्वेश्चन देख लें, ठीक है, चलिए इशू किया हमने दस हजार, दस रुपए का एक, इसमें से दो रुपए, पांच रुपए और तीन रुपए। राम राम फेल हो गए। फेल कितने शेयर में? 500 शेयर में। ऑल शेयर, ऑल शेयर क्या कर दिए? री इशू कर दिए सर। अब यहां आसानी होगा, एट द रेट ग्यारह रुपए। अब हमने ग्यारह का बेच दिया, ठीक है। Entry equity share capital account debit. बताइए इसका सारा मांगा हुआ है तो सर कितने? 500 इंटू में 10 मतलब 5000। शेयर फॉरफीचर क्रेडिट होगा। To share forfeiture, to share forfeiture कितने होंगे? 500 गुना में, अब सिर्फ दो ही तो किए हैं तो कितने आ गए? 1000। एरियर में ये दोनों चला जाएगा। To calls in arrear, calls in arrear कितने हो गए? 500 मल्टीप्लाई 8 कितने हो गए? 4000। अब हमने इसको रीइशू कर दिया सर, तो बैंक में पेमेंट आएगा, बैंक में पेमेंट आएगा, कितना पेमेंट आएगा? 11 का बेचा है तो बैंक में पेमेंट आ जाएगा 5500। 11 का बेचा है तो बैंक में पेमेंट आ जाएगा 5500 रुपए। अगर बैंक में पेमेंट 5500 रुपए आ गया है हमारा, तो बड़ी सीधी सी बात है सर, बैंक में पेमेंट 5500 आया तो 10 वाला शेयर अब हमने 9 में तो बेचा नहीं, 10 वाला शेयर 11 में बेचा तो नुकसान तो नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे है फायदा। और फायदे को हम कहाँ लिखते हैं सर? टू सिक्योरिटी प्रीमियम। अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है टू सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा, एक इंटू में 500 रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम 500 और टू इक्विटी शेयर कैपिटल कितने का हो गया सर? इक्विटी शेयर कैपिटल 5000 रुपए का हो गया। अब जाते हैं कैपिटल रिजर्व में, तो अब हमारा फायदा यहाँ पे 1000 का, ये वाला फायदा का नाम अलग है तो इसे जोड़ना नहीं है। इस फायदे का नाम क्या है? सिक्योरिटी प्रीमियम। इस फायदे का नाम क्या है? शेयर फॉरफीचर। तो दोनों को ऐड मत कर देना। तो हमारा सिर्फ फायदा जो देखा जाएगा ना वो, वो share forfeiture to capital reserve जो होगा वो ओनली ओनली 1000, वो तो आपका दूसरे हेड में चला जाता है। तो यहीं तक ये रहने वाला है। बताइए कोई डाउट समझ में आया? तो मैंने ना छोटे छोटे एग्जाम्पल लेके कोशिश किया, अभी प्रीमियम वाला पार्ट डाला नहीं है, बड़े छोटे छोटे एग्जाम्पल लेके मैंने कोशिश किया है पहले आपको शेयर फॉरफीचर और री इशू का कॉन्सेप्ट डेवलप करूं मैं। अगर ये समझ में आ गया तो फिर हम फुल फ्लेज क्वेश्चन पे आएंगे, क्योंकि बीच में रुकने का फायदा है नहीं कोई।
कोई दिक्कत? सर हमने बेसिक से सवाल कर लिए, बेसिक के बाद कुछ एक सवाल किए हमने, और लास्ट क्लास में हमने क्या किया सर? लास्ट क्लास में हमने फोर फीचर और री इशू कर लिया था। कहाँ गया भाई? ये रहा, फोर फीचर करा था और हमने री इशू के भी केसेस देख लिए थे एंड री इशू। ठीक है, आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं इसके आगे। सर क्या करेंगे इसके आगे? Share forfeiture when issued at premium, when issued at premium, shares को फोरफीचर किया गया जब इशू किया था प्रीमियम पे, या कह सकते हो ओरिजिनली इशूड एट प्रीमियम। यहाँ तीन केसेस बन सकते हैं। Number one, number one, when premium not call and forfeiture. Number दो, when premium call, यहाँ कॉल से कंफ्यूज मत होना, कॉल का मतलब है मांगना। When premium call यानी मांगा एंड not paid. और last one, when Premium call and paid. जब मैं एग्जांपल लूंगा समझ में आ जाएगा, अभी ये तो हेडिंग ऐसे ही बना दिया मैंने, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल नंबर, इसका एग्जाम्पल इसके नीचे, एग्जाम्पल हमारा टेन प्लस टू का शेयर है, टेन प्लस टू का शेयर्स है और कुछ इस तरीके से है, कुछ इस तरीके से है। पाँच रुपये, तीन रुपये और चार रुपये। प्रीमियम जो है ना, मान लेते हैं पूरे बारह हो गए, प्रीमियम जो है यहाँ है, ये कुछ ऐसा है। कैसा सर? ये है हमारा दो रुपये शेयर कैपिटल का और दो रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम का, दो और दो इसका, ठीक है। मुद्दे की बात करते हैं sir. Share forfeiture when issued at a premium, जब प्रीमियम पे इशूड किया गया। कहानी देखिएगा, मैंने एक अजम्पशन लिया कि मिस्टर राम है जिसके पास 500 शेयर हैं, 500 शेयर हैं और वो ना अलॉटमेंट पे फेल हो गया, वो यहाँ फेल हुआ और उसका यहीं शेयर फोरफीचर हो गया, ठीक है ना। सवाल ये बनता है उसका शेयर फोरफीचर यहीं पे हो गया। चलिए सर, हम सीधा शेयर फोरफीचर की एंट्री करेंगे और मैं री इशू भी कर ही दूंगा, एंड री इशू आठ रुपए का, ठीक है। ये पूरा हमारा एक बन गया सवाल। चलिए पहली एंट्री, पहली एंट्री क्या करेंगे आपका, सीधा फोरफीचर और री इशू दो ही काम करने वाले हैं। पहली एंट्री, पहली entry share capital, share capital To share forfeiture to. अब फेल कहाँ हुआ अलॉटमेंट पे, तो एरियर ऑन अलॉटमेंट या शेयर अलॉटमेंट, वो आपकी इच्छा है। एरियर ऑन अलॉटमेंट, ठीक है। अब बताइए कौन बताएगा कि कितने कितने पैसे आएंगे? सर शेयर कैपिटल में बस 500 शेयर है। जी हाँ, 500 इंटू, क्योंकि इससे इसके बाद मांगा ही नहीं गया तो सिर्फ और सिर्फ 8 ही होंगे, तो 8 दैट इज 4000। शेयर फॉरफीचर की हम बात करें तो इसकी हम एंट्री करेंगे 500 इंटू में, सिर्फ इसने यही पेड किया है, दैट इज 5 रुपये, तो आ जाएगा 2500। और आगे की बात करें तो 500 इंटू में 3 दैट इज 1500। अब री इशू की बात कर ही ली है तो वो भी कर देते हैं सर, री इशू की बात कर ही ली है तो कर लेते हैं। Reissue bank account debit. और नुकसान हुआ क्या अगर आपने 8 का री इशू किया तो 2 रुपए का, तो शेयर फॉरफीचर भी डेबिट हो जाएगा, अकाउंट डेबिट, और 2 आ जाएगा equity share capital, to equity share capital. अब यहाँ पे आ जाएगा हमारा 500 इंटू में 8, मैं डायरेक्ट अमाउंट लिख रहा हूँ 4000 और 1000 और यहाँ पे 5000। थोड़ा से हम स्पेस बनाएंगे। अब क्या करते हैं हम, कैपिटल रिजर्व वाली एंट्री, क्या एंट्री करते हैं, share forfeiture to capital reserve. Sir share forfeiture और कैपिटल रिजर्व में कितना आएगा बताइए, कौन बताएगा शेयर फॉरफीचर में कैपिटल रिजर्व में कितने आएंगे, जल्दी जल्दी बताइए। शेयर फॉरफीचर और कैपिटल रिजर्व में क्या आने वाला है? 1500, 500, तो देखते हैं 2500 और 1000 का नुकसान, ये नुकसान है, ये लॉस है और ये फायदा है, तो दोनों को कंपेयर देखो, ये क्रेडिट है और ये डेबिट है, ये भी देखना है। तो सर 1500 तो माइनस करेंगे डायरेक्टली, अगर पार्टली इशू होता तब वो हम कॉन्सेप्ट लगाते कन्वर्ट वगैरह का।
बहुत सारे बच्चों ने जवाब दे दिया 1500 1500। रेनू 2500 नहीं आएगा, 1500 आएगा। अभिषेक 1500 आएगा। फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। किसी बच्चे को किसी तरीके का कोई डाउट है तो बता दीजिए आप। हमने फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया है। किसी बच्चे को किसी तरीके का कोई डाउट है फर्स्ट पार्ट में तो प्लीज़ बता दे, हम उसी हिसाब से बढ़ेंगे आगे। है किसी बच्चे को दिक्कत? जो ऑफलाइन बैठे हैं वो भी बता दें, है क्या दिक्कत आपको? नो। अभिषेक का जवाब आ गया नो, और आपका भी कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए case number two, sir case number two भी बनाएँ क्या? बिल्कुल, मैं एक ही जैसा सवाल रखूँगा सो दैट आपको क्लियरिटी मिले। अब देखो, अब, अब इस हेडिंग को समझते हैं। व्हेन प्रीमियम नॉट कॉल, यानी मांगा नहीं, एंड फोरफीचर। तो प्रीमियम तो यहाँ पे था, मैंने प्रीमियम तक पहुँचा ही नहीं, इससे पहले ही फेल हुआ और फोरफीचर, इसके हिसाब से मैंने कॉन्सेप्ट बनाया है। अगले पार्ट की बात करते हैं। एग्जाम्पल मान लेते हैं टेन प्लस टू, मान लिया जाए टेन प्लस टू और ये है पाँच रुपये, ये है हमारा छः रुपये, छः और पाँच ग्यारह, और ये एक रुपये। सर यहाँ का अगर देखा जाए तो मैं अब प्रीमियम यहाँ रख रहा हूँ, यहाँ प्रीमियम रख देते हैं, यानी दो रुपये सर सिक्योरिटी प्रीमियम के और चार रुपये सर शेयर कैपिटल के, ठीक है। अगेन मान लेते हैं राम 500 शेयर है और अब वो फेल जो हो रहा है, अब वो जो फेल हो रहा है यहाँ पे फेल हुआ एंड टू बी कंटिन्यू यहाँ पे भी फेल हुआ, now his share were forfeited, अब उसका शेयर फोरफीचर किया जा रहा है, ठीक है। और इस सारे शेयर को हमने री इशू कर दिया, थोड़ा ट्विस्ट करते हैं, री इशू करा हमने 300 शेयर एट द रेट 9, ठीक है। तो ये था सर हमारा क्या सवाल। अब आ जाते हैं इसके आंसर पे, इसके आंसर पे बस ध्यान से देखते जाइएगा, जितने बच्चे ना बस ध्यान से ऑब्जर्व करिए देखिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें ना आपको पहले से आता है, बस मैं रिकॉल कर रहा हूँ। मैं ये चाह रहा हूँ कि कुछ ऐसे बच्चे रह ना जाए जिनको नहीं आता हो और मैं आगे बढ़ जाऊँ, इसलिए मैं बस छोटे-छोटे एग्जाम्पल ले रहा हूँ और रिकॉल करता जा रहा हूँ। लेकिन ये सारे आपको टिप्स पे होने चाहिए तभी आगे बढ़ पाएंगे। चलिए एंट्री करते हैं। पहली एंट्री होगी share capital, share capital, capital account debit. इसको थोड़ा शॉर्ट में लिख दे क्योंकि स्पेस मुझे वहाँ के लिए भी चाहिए। Share capital account debit. अब सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट भी आएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट, और टू शेयर फोरफीचर, और टू हम लिख देते हैं calls in arrear, to calls in arrear. Sir to calls, अरे इसे क्या कर दिया, टू कॉल्स इन एरियर। अब अमाउंट देखिएगा, अमाउंट जो आएगा यहाँ पे हमने ये भी मांगा है, ये भी मांगा है, ये भी, तो शेयर कैपिटल का हिस्सा पूरा दस रुपये है, क्योंकि पाँच रुपये ये भी शेयर कैपिटल है, चार रुपये। अब देखिए शेयर कैपिटल पे मैं सर्कल लगा रहा हूँ, और सर ये it is also share capital, तो टोटल दस है, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा टोटल पाँच हज़ार। सर पाँच हज़ार कैसे आएगा, पाँच हज़ार कैसे आएगा, पाँच सौ मल्टीप्लाई बाय टेन। जिसको दिक्कत हो ना फट से कमेंट में हैंड रेज मत करिएगा, कमेंट में लिख दीजिएगा नहीं समझ में आया बस। सर सिक्योरिटी प्रीमियम इसने मांगा था, फेल हो गया, नहीं दिया प्रीमियम, तो उसे भी डेबिट करना होगा। पाँच सौ इंटू में दो यानी सर एक हज़ार, तो यहाँ पे आएगा सर पाँच हज़ार और यहाँ आएगा सर एक हज़ार। शेयर फोरफीचर में इस ये तो यहाँ फेल ही हो गया, तो सिर्फ यही दिए इसने, तो पाँच सौ इंटू में पाँच दैट इज़ पच्चीस सौ, और यहाँ आ जाएगा पाँच सौ इंटू में पाँच सौ इंटू में कितने। अब देखो यहाँ भी फेल था और यहाँ भी फेल था, दोनों को मर्ज करके लिख सकते हैं हम, तो सात लिख दिया हमने, तो पैंतीस सौ। सर ऐसे कर सकते हैं? बिल्कुल हाँ कर सकते हैं, अलाउड है। पहली एंट्री कर दी है, किसी बच्चे को समझ में नहीं आया हो मैं एक बार और समझाता हूँ इस एंट्री को।
सर एक बार और, तो यहाँ वाले में प्रीमियम तक तो पहुंचा ही नहीं, तो फोरफीचर टाइम पे प्रीमियम डेबिट होगा ही नहीं। यहाँ वाले में प्रीमियम तक पहुंच गए थे लेकिन प्रीमियम का पैसा उसने दिया नहीं, तो लेकिन जब मांगते हैं ना तो प्रीमियम क्रेडिट करते हैं, और जब प्रीमियम को हम क्रेडिट करते हैं ना, जैसे हमने इससे मांगा होगा, मांगा होगा तो मैंने क्या करा होगा, share allotment to equity share capital to security premium, ये कर दिया होगा मैंने, इसके नाम का ये एंट्री कर दिया होगा, लेकिन प्रीमियम का पैसा तो मिला नहीं, तो गलत प्रीमियम एंट्री करा होगा at the time of issue, तो इसलिए हम क्या कर देते हैं, इसको डेबिट कर देते हैं। लेकिन केस नंबर वन के अंदर तो प्रीमियम मांगा ही नहीं होगा। ठीक है, यहां तक क्लियर है आपको? बिल्कुल क्लियर। चलिए सर री इशू भी कर देते हैं, लगे हाथ री इशू कर देते हैं, तो बैंक में पैसा आएगा, bank account debit, bank account debit. Share forfeiture से भी नुकसान है सर, कितने शेयर करें री इशू, मात्र 300, तो 300 इंटू में 9 2700, 300 इंटू में 9 2700। इसके बाद आगे देखा जाए तो share forfeiture account debit कितने रुपए का नुकसान, 300, और to equity share capital, to equity share capital 3000, ये हो गया लो जी री इशू। अब कौन बच्चा बताएगा रिजर्व कैपिटल, कैपिटल रिजर्व का, सॉरी रिजर्व कैपिटल नहीं, यहां रखते हैं इसको, ठीक है। चलिए किसी को इसमें डाउट, इसमें डाउट फटाफट बता दीजिए, है किसी को डाउट? दोनों एंट्री एकदम साफ साफ समझ में आ रहा है। सारे अलॉटमेंट और कॉल्स इन एरियर को अलग अलग लिख सकते हैं, बिल्कुल सोनिया लिख सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पे लिख सकते हैं कॉल्स इन एरियर, और आप यहाँ पे लिख सकते हैं अलग से अलॉटमेंट एरियर के नाम से भी, और कंबाइन भी। सर री इशू रिपीट कर दो एक बार। मैंने री इशू में 300 शेयर बोले थे कि हम 300 शेयर री इशू कर रहे हैं, तो लो लिख ही देते हैं। तो सर ये आया 300 इंटू में 9, नुकसान एक रुपए का था तो 300 इंटू में 1 और कैपिटल में आ गया 3000 रुपया। बताइए कोई दिक्कत आएगा? क्लियर है? अब हम जाएंगे शेयर फोरफीचर में, है ना। चलो इसे ऊपर ही ले जाते हैं, एक पेज और ले लेंगे और क्या होगा।
एक पेज और ले लेंगे। अब हम इसको जैसे कि पहले हमने कंपैरिजन किया था ना 2500 माइनस हज़ार पंद्रह सौ, अब नहीं कर सकते हम 2500 माइनस तीन सौ, हम ऐसे नहीं लिख सकते 2200, क्योंकि ये शेयर फोरफीचर नंबर 500 है और ये 300 है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इस 2500 रुपए को कन्वर्ट करना होगा। तो 2500 को अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो सर 2500 और गुणा में 500 और इंटू में क्या आएगा 300, दैट इज आपका आ जाएगा कितना 1500, आपका आ गया 1500। तो अब आप कंपेयर कर सकते हैं, आपकी कमाई 300 शेयर पे थी 1500 की, और 1500 300 पे ही आप नुकसान कर बैठे कितना 300 रुपए का, यानी 300 शेयर पे अर्निंग फोर फीचर में 1500 और 300 शेयर पे नुकसान 300। तो अल्टीमेटली नेट का फायदा, नेट का फायदा करोगे share forfeiture to capital reserve. बहुत सारे बच्चे नए भी होंगे आज की क्लास में, तो मैं उन सभी से बोलूँगा कि आप इस क्लास में ना समझ में आए और वैसे भी नहीं आएगा ये वाली क्लास समझ में, तो पुरानी सारी क्लासेस सीक्वेंस में डाली हुई है, वो डेफिनेटली देखिए फिर हो जाएगा। ये 1200 और ये 1200, लो जी ये भी खत्म हो गया। यानी इन दोनों पॉइंट्स को कंपैरिजन करके देखते हैं तो ये समझ में आता है कि प्रीमियम अगर उससे हमने मांगा ही नहीं तो शेयर फोरफीचर नॉर्मल मैनर में हो जाएगा, लेकिन प्रीमियम उससे मांगा हमने और उसने प्रीमियम का पैसा नहीं दिया तो फोरफीचर के टाइम पे भी प्रीमियम को डेबिट करना होगा। इस सवाल को आप समझिएगा। अभिषेक का हजार बारह सौ सर री इशू से, री इशू से दोबारा बताना है। री इशू देखिए मैंने क्या कहा था, आप ध्यान दीजिए, यहाँ मैंने री इशू कितने शेयर करें यहाँ लिखा हुआ है। कुछ बच्चे इसको अगर नज़रअंदाज कर रहे हैं तो मैं लिख देता हूँ। तीन सौ ही शेयर, फोर फीचर कितने शेयर हैं सर 500, लेकिन री इशू कितने शेयर किए हमने 300। तो ऐसे सिचुएशन में हम बेचेंगे तो 300 ही, तो 300 को कितने रुपए में 9, तो ये आ गया 2700। और 10 रुपए वाला सामान 9 में बेच रहे हैं तो 300 इंटू में 1, 300 का हो गया नुकसान। इसके बाद इक्विटी शेयर कैपिटल में चला गया पूरे 10 रुपए 3000। नाउ ये जो 2500 रुपए हमने प्रॉफिट किया है, ये जो 2500 का प्रॉफिट किया है, ये पूरे 500 शेयर पे कमाई है। लेकिन री इशू तो हमने कितने किए हैं सर, री इशू मात्र हमने 300 ही किए हैं, तो हम कंपैरिजन नहीं बनता। हम कभी भी हाथी और घोड़े का कंपैरिजन नहीं कर सकते। यानी कहने का मतलब है कि सर ये हाथी है, ये बहुत बड़ा है, और ये छोटा है, ये घोड़ा, कंपैरिजन नहीं हो सकता। तो हमें इसको भी उसी के बराबर लाके खड़ा करना होगा। तो उसके बराबर लाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसको कन्वर्ट कर दिया। 2500 को अगर डिवाइड 500 से कर दे तो एक शेयर की कमाई आती है। हमने 300 से मल्टीप्लाई किया तो 300 शेयर की कमाई आ गई, तो यानी 1500। और ये चीज़ हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। और 1500 का हमारा इनकम था और तीन सौ का यहाँ नुकसान, तो बारह सौ रुपये share forfeiture to capital reserve में पहुंच गया। अभी एक और एग्जाम्पल लेंगे ना जो तीसरा है, तो फिर और ज़्यादा क्लियरिटी बढ़ जाएगी आप लोगों की कि अच्छा इसके अंदर ये करा जाएगा। मेरे हिसाब से मेरा मन कहता है कि अगले पेज पे चलना चाहिए, लेकिन मैं सोच रहा हूँ अगर इसी पेज पे हो जाए तो मज़ा आ जाए। क्यों? क्योंकि कंपैरिजन दिखाना ना ज़्यादा ज़रूरी है। एक पेज पे आपको कंपैरिजन दिख गया ना तो आपको रिवाइज करने में अच्छा होगा। चलिए इसको हमने हटा दिया। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। तीसरा सवाल लें, मान लेते हैं टेन प्लस टू। हर किसी को विजुअल ना हो तो बता देना, क्योंकि मे भी हो सकता है कि कैमरे के अंदर बोर्ड कैप्चर ना हो। वैसे मैं देख रहा हूँ सामने के कैप्चर तो है। अब इस सवाल को करते हैं कुछ ऐसे, सेम ही ले लेते हैं सवाल। कितना था? पाँच रुपये, और कितना था? छः रुपये, और कितना था? एक रुपये। ठीक है सर, ओके। यहाँ पे कर लेते हैं दो पार्ट में। दो रुपये क्या है? सिक्योरिटी प्रीमियम, और चार रुपये क्या है? Share capital. फिर से बुलाते हैं हम किसको? राम को। और कितने शेयर है? अब ये फेल यहाँ हुआ, फेल यहाँ पे हुआ ये, ठीक है, समझिएगा बात को। अब ये फेल यहाँ पे हुआ है और इस सभी के शेयर री इशू कर देते हैं। All share, all share reissue at twelve, बारह रुपये में बेच दिया। चलिए ठीक है, बारह में बेच दिया हमने। थोड़ा इसको हम इधर लेके चलते हैं दिखाने के लिए। अब पहली जर्नल एंट्री सर, पहली जर्नल एंट्री क्या होगी?
पहली जर्नल एंट्री, अब इसने प्रीमियम का जो पैसा था ना वो पेड कर दिया, फेल वो यहाँ पे हुआ है, तो आपका share capital account debit to share forfeiture और to calls in arrear, calls in arrear. Challenge देखिएगा, समझिएगा, 500 इंटू में पूरे 10 ही कॉल हैं तो 10 कितने हो गए 5000। अब हमेशा याद रखिएगा सिक्योरिटी प्रीमियम तो मैं आपसे बोल के ही एक्स्ट्रा लेता हूं कि सर ये एक्स्ट्रा पैसा ले रहा हूं मैं आपसे सिक्योरिटी प्रीमियम का, तो अगर मैं सिक्योरिटी प्रीमियम से आपसे एक्स्ट्रा पेमेंट ले रहा हूं तो बड़ी सीधी सी बात है वो मेरा पैसा है। तो फोर फीचर में ना हमेशा कैपिटल कैपिटल का पैसा जाता है, प्रीमियम का नहीं जाता, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो फोर फीचर में अगर हम बात करें क्या क्या जाएगा सर, सर फोर फीचर में एक तो ये कैपिटल जाएगा, सर फोर फीचर में एक ये कैपिटल जाएगा, और ये तो इसने दिया ही नहीं है, तो फोर फीचर में जो जाएगा वो दैट इज हमारा जाएगा 500 इंटू में 5 और 4 9, यानी सर ये 4500 रुपये जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। और सर कॉल्स इन एरियर में क्या जाएगा, सिर्फ एक रुपये जाएगा, 500 इंटू में 1 और ये आ गया 500। मतलब सर एक बात समझ में आई मुझे इस एंट्री को करने के बाद कि सर ये वाली एंट्री तो हूबहू पहली एंट्री जैसी हो गई नॉर्मल, यानी जब कोई प्रीमियम का पैसा दे देता है तो प्रीमियम का कोई लेना ही देना नहीं रहता हमारे फोर फीचर के टाइम पे, समझ रहे हो। एक एडवांस क्वेश्चन और कराऊंगा मैं इसके बाद, क्लियर है यहाँ तक सर। इसके बाद हम री इशू कर देते हैं सर, बैंक में री इशू हो जाएगा, bank account debit, sir bank में कितने का, 12 रुपए का, और सारे शेयर री इशू कर दिए तो 500 इंटू में 12, दैट इज आपका आ जाएगा अकाउंट 6000। और इसके बाद अगर हम करते हैं क्या, शेयर फोर फीचर तो होगा नहीं क्योंकि नुकसान तो है नहीं, तो टू शेयर कैपिटल और अब आएगा to security premium, share capital हमारा आएगा कितना, 5000 और यहाँ 1000। तो ये बन गई हमारी बात। अब अगली चैलेंज कौन सी है, अगली चैलेंज है हमारा कैपिटल रिजर्व। तो कैपिटल रिजर्व में हम कैसे भेजेंगे, वेरी सिंपल। कैपिटल रिजर्व में कमाई की बात करें तो कमाई 4500 का हुआ है, सारा शेयर ही रीइश्यू कर दिया, नुकसान कुछ नहीं है, तो share forfeiture to capital reserve, आप माइनस प्लस कुछ नहीं करेंगे, सारा पैसा चला जाएगा कितना, 4500 रुपये। यहाँ तक किसी का डाउट है तो प्लीज़ आप बता दें, फिर हम आगे एडवांस क्वेश्चन पे चलेंगे। एक क्वेश्चन लेंगे जहाँ पे खूब सारे प्रीमियम रखेंगे और फिर फेल करेंगे हम।
यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट है तो बता दीजिए। पैंतालीस सौ, सोनिया ने सही जवाब दे दिया। सर प्लीज़ एक बार रिवाइज करा दीजिए, मैं थोड़ा लेट हो गई। कोई बात नहीं, अभी बता देते हैं, क्लियर। अब देखिए मैं तीनों को एक साथ लेके चलूँगा, ठीक है, फिर हम देखेंगे, क्लियर। तीनों को एक साथ लेके चलेंगे, फिर हम देखने वाले हैं। तीनों में अगर आप चीज़ों को समझोगे, मैं इसको एक ही पेज पे लेके आ जाऊँ, एक ही पेज पे थोड़ा छोटा ज़रूर होगा लेकिन विजुअल तो ज़रूर करेंगे। आप सभी को पूरा विजुअल है, बताइए फटाफट। देखिए तीन केस मैंने आपके सामने रखा। पहले वाले केस के अंदर हमने प्रीमियम तक पहुँचे ही नहीं, उससे फेल हुआ और हमने उसका फोरफीचर कर लिया। तो इसमें शेयर फोरफीचर में प्रीमियम का कोई रोल ही नहीं रहा। दूसरे वाले केस में हमने प्रीमियम भी मांगा और प्रीमियम पे फेल भी हुआ, तो ऐसे सिचुएशन में प्रीमियम को शेयर फोरफीचर के टाइम पे डेबिट करना पड़ा हमें, प्रीमियम को शेयर फोरफीचर करते टाइम पे डेबिट करना पड़ा। तीसरे केस में प्रीमियम मांगा लेकिन ये फेल नहीं हुआ, प्रीमियम का पैसा इसने दिया, तो ऐसे सिचुएशन में सिक्योरिटी प्रीमियम का कोई रोल नहीं रह जाता शेयर फोरफीचर करते टाइम पे। लेकिन जब हम शेयर फोरफीचर में अमाउंट डालते हैं तो प्रीमियम का अमाउंट छोड़ करके डालते हैं, तो ये कंपैरिजन बनती है। सभी को क्लियर है ये? तो सर यहाँ पे एक और एडवांस सवाल लिया जाए इसमें, जिसपे दो तीन पे प्रीमियम रखेंगे, जिससे कि आपको पूरा सिनेरियो क्लियर हो जाएगा। हाँ सर ये सब अब क्लियर है, कितना प्रीमियम लेना है एक्चुअल में और कितना नहीं लेना है, क्लियर है? चलिए एक एडवांस सवाल लेते हैं। देखो कुछ बच्चे बोल ये भी सोच सकते हैं सर बहुत लेंदी ले जाते हो आप टॉपिक को, लेकिन ये चैप्टर ना सभी से कनेक्टेड हो जाता है, इसलिए मुझे करना पड़ रहा है। एक एडवांस सवाल लेते हैं, लेते हैं टेन प्लस में फोर लेते हैं, ठीक है, टेन प्लस में फोर, और अभी कॉल्स इन एडवांस वगैरह तो मैं डाल ही नहीं रहा इसमें। टेन प्लस में फोर, चलिए सर।
टेन प्लस में फोर, अरे ये बहुत बड़ा कर दिया। यहाँ मान लेते हैं कि तीन रुपये, यहाँ मान लेते हैं चार रुपये, कितने हो गए? चार तीन सात, यहाँ मान लेते हैं तीन रुपये, कितने हो गए? दस, और यहाँ मान लेते हैं दो रुपये, दो ही होंगे ना? ओके, चार मान लिया, ठीक है। अब प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा हूँ मैं, प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा हूँ मैं, और एक को फेल नहीं करेंगे हम, दो तीन व्यक्ति को फेल कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे प्रीमियम है, यहाँ पे प्रीमियम है to share capital and two security premium. Although यहाँ पे भी मैं रख सकता था एक रुपये, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है, वो आप समझ जाओगे, एक बेसिक समझ जाओगे। सर यहाँ पे है एक रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम और दो रुपये शेयर कैपिटल, और यहाँ पे आप समझ ही गए क्या बनने वाला है, एक रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम और तीन रुपये, ठीक है ना, चार हो गए, सब कुछ सही चल रहा है। अब हम फेल करते हैं, किसी व्यक्ति को लाते हैं, मिस्टर एक्स फेल हो गया, कितने शेयर से? 200 शेयर। उससे हमने मौका ही मौका, मौका ही मौका, और यहाँ शेयर फोरफीचर हुआ, ठीक है। मतलब वो 200 शेयर पे फेल हुआ, हम आगे तक उससे मांगते गए और फिर लास्ट में शेयर फोरफीचर किया। जैसे ही यहाँ पे आए तो एक व्यक्ति और आ गया मिस्टर वाई, ये भी फेल हो गया 300 शेयर। इस वाई को मैंने कोई मौका नहीं दिया, इस वाई को मैंने कोई मौका नहीं दिया, इसका यहीं शेयर फोरफीचर हो गया। समझ रहे हो मेरे सवाल को? इस वाई को कोई मौका नहीं दिया, मैंने यहीं फोरफीचर कर लिया। अब आ जाते हैं सर, अब आ जाते हैं मिस्टर जेड, इसके पास 400 शेयर और ये यहाँ फेल हुआ, तो आप समझ सकते हैं कि यहीं पे शेयर फोरफीचर हो सकता है इसका, ठीक है। अब कितने शेयर हो गए? 200, 300, 400, टोटल कितने हो गए? 900 हो गए। अब री इशू ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट लेना चाहता हूँ, हालांकि टाइम वक्त लग जाए लेकिन समझ में आ जाए। री इशू किए मैंने टोटल, बड़ा मज़ेदार सवाल बनाते हैं इसे, एक बोर्ड पे पूरा मिला है तो पूरा बनाते हैं। री इशू किया है हमने मान लेते हैं कि हमारे पास था दो तीन पाँच और चार नौ, री इशू मैंने किया है आठ सौ, आठ सौ करें नहीं सात सौ करते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए सात सौ share at the rate, at the rate कितने का sir, at the rate nine rupees का, और इंटरेस्टिंग कितने का, एट द रेट नाइन। अब सवाल आता है सर कि जो ये आपने री इशू किए हैं ये किसके हैं री इशू, सात सौ शेयर किसके हैं? तो मैं बता देता हूं, यहां पे जो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स है उसके दो सौ शेयर हैं, और सर मिस्टर वाई है, मिस्टर वाई है उसके भी दो सौ शेयर हैं सर, और सर मिस्टर जेड है उसके कितने बच गए तीन सौ। मैं बता रहा हूं ये बातें आपको सवाल में भी गिवन होगा ऐसे ही, तीन सौ है। और मैं लास्ट वाले के लिए तीन सौ ना बोल के बैलेंस बोल दूं, बोल सकता हूं मैं बैलेंस मिस्टर जेड का, ऐसे भी मैं बोल सकता हूं, वो आपको दिमाग लगाना है, ठीक है ना। यानी सर इसके पूरे फुल्ली इशू, इसके पार्टली और इसके भी पार्टली इशू। तो हम बड़े ध्यान से एक एक शेयर का फोरफीचर करने वाले हैं और एक एक शेयर को री इशू भी करने वाले हैं। सवाल हमने थोड़ा बड़ा बड़ा लिख के इसको कर दिया छोटा। क्लियर है क्वेश्चन हर बच्चे को क्लियर है तो हम आगे बढ़ जाएं। और इस सवाल में आपके सारे इफ बट क्लियर हो जाने चाहिए मेरे हिसाब से, तो अगर इसमें नहीं होता तो फिर तो दिक्कत है। क्वेश्चन हर बच्चे को क्लियर है, फटाफट कमेंट में बता दीजिए जो मैंने सामने क्वेश्चन बोला है क्लियर है तो हम आगे बढ़ें इसमें। क्लियर है, चलिए कुछ बच्चे बोल देते हैं तो उसी को मैं अजम्पशन लेके आगे बढ़ रहा हूं। अब मैं एक एक करके ध्यान से, बड़े ध्यान से फोरफीचर करूंगा। पहले मैं कहानी खत्म करूंगा किसकी, एक्स की। एक्स का फोरफीचर करते हैं तो हम करेंगे शेयर कैपिटल। कुछ बच्चे बोलेंगे सर इकट्ठा कर दें तो गलती के चांसेस बढ़ जाएंगे आपके। Share capital, share capital account debit to to. अब शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट, अब सबसे पहले तय करना होगा कि शेयर कैपिटल में कितना डेबिट, इससे सारा मौका दिया गया तो कितने, दो सौ गुना में यानी इनटू में दस, दो हजार।
सर क्या यहाँ पे शेयर कैपिटल को हम डेबिट करेंगे? तो अब हमें सॉरी सिक्योरिटी प्रीमियम को डेबिट करेंगे, अब हमें चेक करना होगा। सर क्या चेक करना होगा? चेक ये करना होगा क्या हमारे पास ये फेल कहाँ कहाँ हुआ, प्रीमियम पे फेल हुआ या नहीं हुआ? जी हाँ, यहाँ भी प्रीमियम पे फेल है, जी हाँ यहाँ भी प्रीमियम पे फेल है, और जी हाँ यहाँ भी प्रीमियम पे फेल है, यानी सभी प्रीमियम पे फेल हो गया। तो हमें इसका सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट को डेबिट करना होगा, यानी जहां जहां प्रीमियम पे फेल हुआ सबको जोड़ लेंगे, दो रुपये, एक रुपये, तीन रुपये और एक चार रुपये। तो सर इसका जो अमाउंट आएगा वो आएगा चार के हिसाब से और वो आ जाएगा आठ सौ रुपये। और to share forfeiture, sir to share forfeiture, forfeiture जितना पैसा भाई तूने दिया है उतना ही तो फोरफीचर करेंगे, इसने सिर्फ तीन रुपये दिया है तो दो सौ गुणा में तीन दैट इज हमारा छः सौ रुपये। और to calls in arrear, to calls in arrear, calls in arrear, sir calls in arrear में सारा आ जाएगा, यहाँ पे चार रुपए नहीं दिए, यहाँ पे तीन नहीं दिए, यहाँ पे चार, यानी सर कॉल्स इन एरियर में प्रीमियम को ऐड करके दिखाया जाता है अगर फेल हुआ है तो। तो कितने हो गए, चार तीन सात और चार ग्यारह, तो सर दो सौ गुना में दो सौ गुना में ग्यारह दैट इज आपका बाईस सौ। तो ये आपके बन गए पहले की कहानी। अब इसके भी री इशू कर देते हैं, कैपिटल रिजर्व सबका इकट्ठा भेजूंगा मैं, ठीक है, पहले मैं री इशू कर देता हूं। तो सर री इशू करते हैं इसका, री इशू कैसे होगा, बैंक में पैसा या री इशू भी इकट्ठा ही कर देंगे, है ना, एक ही साथ तो करना है, सात सौ इंटू में नाइन, तो री इशू भी इकट्ठा करने वाले हैं और कैपिटल रिजर्व भी इकट्ठा करने वाले हैं, ठीक है। चलिए एक्स का कहानी खत्म, अब वाई को लेके आते हैं दूसरे कलर में, मिस्टर वाई, वाई अब इसका करेंगे share capital account debit, share capital account debit. अब देखते हैं वाई का चेक करते हैं, वाई यहां फेल हुआ मतलब प्रीमियम का पैसा नहीं दिया, यहां भी फेल हुआ प्रीमियम का पैसा नहीं दिया, अरे यहां तो फेल ही नहीं हुआ क्योंकि उससे हमने आगे बढ़ने ही नहीं दिया, और ये वाला पे कर चुका है, ये प्रीमियम पे कर चुका है, तो क्या इसका सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा? सर हाँ, इसका सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा। सर कितना सिक्योरिटी प्रीमियम, पहले कैपिटल की बात कर लेते हैं, इससे यहीं तक मांगा गया है तीन चार और तीन, तो यहाँ ये भी कैपिटल तीन रुपए और ये भी कैपिटल पांच रुपए और ये भी कैपिटल दो सात रुपए, तो कितने होंगे इसके, तीन सौ इंटू में सात दैट इज इक्कीस सौ रुपए। बताइए कोई डाउट?
अब प्रीमियम का पैसा, जो पैसा प्रीमियम का दे चुका है उसको तो हम दिमाग से निकाल ही दे के फोरफीचर पे इंपैक्ट डालेगा, लेकिन जो नहीं दिया और वहाँ फेल भी हुआ है तो उसको लेंगे। तो सर ये वाला नहीं दे रहा और यहाँ फेल है, यानी सर 300 गुना में 300 गुना में एक, और वो आएगा सिर्फ 300 रुपए और टू शेयर फोरफीचर। जो पैसा भाई इसने दिया वो फोरफीचर, और फोरफीचर सिर्फ सिर्फ कैपिटल का पैसा होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो एक तीन रुपए और एक दो रुपए, ये तो प्रीमियम का पैसा दिया और यहाँ तो फेल ही हो गया पाँच, तो ये आएगा तीन सौ गुना में पाँच, दैट इज आपका पंद्रह सौ। और अगली बात, calls in arrear, calls in arrear sir कहाँ एक ही जगह पे तो फेल था तीन सौ, तो तीन सौ गुना में तीन यानी नौ सौ रुपये, आपका चौबीस सौ रुपये टोटल मैच हो जाता है ये इस तरीके से। आपका जिसका भी डाउट है बता दीजिए, तभी मैं आगे बढ़ूँगा इसमें। जिसका भी डाउट है बताइए, फिर मैं आगे बढ़ूँगा। दो के फोरफीचर हो गए सर, दिख नहीं रहा, ठीक है दिखा देते हैं अभी इसको थोड़ा सा। अब चेक करिए, अब दिख रहा होगा आपको। नाउ क्लियर है, नाउ क्लियर है। पहले विजिबिलिटी बताइए, फिर मैं दोबारा बता दूँगा। सिक्योरिटी प्रीमियम एक बार फिर देखिए, मेरे वर्ड को सुनिएगा। अगर आपने प्रीमियम का पैसा दे दिया तो कोई रोल नहीं है आपका। शेयर फोरफीचर में सिर्फ जाएगा कौन सा पैसा, शेयर कैपिटल का। दो बातें, अगर प्रीमियम का पैसा नहीं दिया है तो फोरफीचर के टाइम पे डेबिट भी होगा। मैं तीन ही बातें बोल रहा हूं, मैं तीन बातें बोल रहा हूं, इसको देखिए। नंबर वन, अगर आपने प्रीमियम पेड कर दिया है तो सर शेयर फोरफीचर में ओनली जाएगा हमारा शेयर कैपिटल। नंबर दो, अगर आपने प्रीमियम नहीं दिया है, नॉट पेड, तो सर शेयर फोरफीचर में ये डेबिट हो जाएगा। लेकिन सर ऐसा नहीं कि जितने सवाल में प्रीमियम है सबको, जहाँ जहाँ उसके कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है। तो इस पॉइंट में क्या था भाई, आ जाओ भाई मिस्टर, कौन है ये, कौन है ये, जेड, नहीं जेड नहीं, अभी तो इस पे आ जाते हैं, मिस्टर वाई, ठीक है, ध्यान दीजिए। मिस्टर वाई क्या कहता है कि मैं 300 शेयर के पैसे नहीं दूँगा, यानी मिस्टर वाई 300 शेयर के पैसे नहीं दे रहा, और कहाँ नहीं दे रहा, इस जगह नहीं दे रहा। तो भाई, और इसके बाद मिस्टर वाई को मैंने बोला बस तुमसे हम आगे नहीं मांगेंगे, तुम्हारे यहीं शेयर फोरफीचर कर लेंगे।
वाई ने बोला अच्छा कोई बात नहीं। अब वाई का हम डिटेल करेंगे तो वाई का यहाँ से यहाँ तक कैटेगरी किया गया है, तो वाई का शेयर कैपिटल कितना डेबिट होगा? कैपिटल कैपिटल छांट लो पहले, तीन रुपए और दो पांच रुपए, और इसमें तो दो था, इसके आगे का तो जाएंगे नहीं, तो दो, दो और दो चार और तीन सात रुपए। तो दैट्स वाई यहाँ पे कैपिटल डेबिट हो गया हमारा कितना सर, सात रुपए का। अब सिक्योरिटी प्रीमियम, सर ये वाला तो वाई ने प्रीमियम दे दिया तो इसका कोई रोल नहीं है, ये वाला वाई से मांगा गया था और इसने प्रीमियम दिया नहीं तो ये प्रीमियम डेबिट होगा, और यहां तक तो वाई को पहुंचने नहीं दिया तो प्रीमियम डेबिट कौन सा होगा, सिर्फ ये वाला होगा। तो इसलिए प्रीमियम डेबिट कितना हुआ, तीन सौ मल्टीप्लाई बाय वन। अब आ जाते हैं फोरफीचर, जितना पैसा वाई ने दिया वही फोरफीचर करेंगे। तो वाई ने ये भी चार दिए और ये भी तीन दिए, लेकिन मैंने आपको बताया कि फोरफीचर सिर्फ कैपिटल होता है, तो तीन और दो पांच, ये पांच है, कैसे बना, तीन प्लस में दो पांच। कॉल्स इन एरियर, सर यहां पे एरियर है तीन रुपए का, तो ये आ गया। बताइए समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर है? अब मैंने पूरा बता दिया, बताइए क्लियर है? बताइए आपको क्लियर है सभी को क्या करने जा रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब आ जाया जाए कहां सर, जेड पे, मिस्टर जेड, मिस्टर जेड, चलिए sir mister Z, mister Z है, यहां फेल हुआ और बाकी सब कुछ देता गया। तो सबसे पहले share capital, share capital account debit. Sir share capital में तो पूरे दस जाएंगे, कितने शेयर हैं, चार सौ इंटू में टेन, दैट इज आपका चार हजार। और अब बारी, बारी आती है सिक्योरिटी प्रीमियम को डेबिट करने का। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट होगा? तो जवाब अगर ये फेल हुआ है देने में तो होगा। एक यहां प्रीमियम था दे दिया, ये वाला तो डेबिट नहीं होगा। एक यहां प्रीमियम था दे दिया, ये भी डेबिट नहीं होगा। एक यहां प्रीमियम था नहीं दिया तो ये वाला डेबिट होगा। तो यहां पे कितना आएगा सर, चार सौ गुना में एक यानी चार सौ रुपए। अब बारी आती है टू शेयर फोरफीचर। चलिए सर शेयर फोरफीचर में वही पैसा आएगा सिर्फ कैपिटल का जो इसने दिया होगा, वही पैसा आएगा जो इस कैपिटल का पैसा किसने दिया होगा, जेड ने दिया होगा। तो सर कैपिटल का पैसा ये वाला तो दिया नहीं, यहां पे कैपिटल का पैसा दिया कितना, दो रुपए, यहां कैपिटल का पैसा दो, चार रुपए, और यहां कैपिटल का पैसा तीन, तो सात रुपए। तो सर ये आ जाएगा चार सौ इंटू में सात, दैट इज आपका अट्ठाईस सौ रुपए। और क्या आएगा, two calls, two calls in arrear. Sir arrear जो नहीं दिया तो चार रुपए नहीं दिया, तो चार सौ इंटू में चार, दैट इज आपका सोलह सौ। तो ये आ गया हमारा शेयर फोरफीचर।
मेरे हिसाब से इस एग्जाम्पल के बाद, क्योंकि अगर मुझे आप बोलो ना इस चैप्टर में ढेर एग्जाम्पल दो तो मैं देता जाऊंगा, आपका महीना भी निकल जाएगा, ख़त्म नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से जितना हमने ये किया है यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा शेयर फॉरफीचर का। एक्स में सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट में 400 आएगा, बाकी प्रीमियम तो दे दिया है एक्स ने। एक्स के डेबिट में 400 आएगा, नहीं जो दे दिया है बाकी प्रीमियम एक्स यहीं फेल हुआ है और लगातार फेल होता गया है, सिर्फ यहां नहीं फेल हुआ, एक्स यहां भी फेल हुआ है और यहां भी फेल हुआ है और लास्ट तक फेल हुआ है, ठीक है। तो इसलिए हमने लिया है सूरज, इसलिए लिया है मैंने। बिल्कुल एरियर में प्रीमियम भी लेना है हमें। क्लियर है यहां तक? बढ़ा जाए आगे, क्या री इशू कर दिया जाए? ठीक है, री इशू करते हैं। चलिए री इशू करेंगे तो bank account debit, bank account debit. अब ध्यान से देखिएगा सर, 700 शेयर री इशू हो रहे हैं तो 700 शेयर कैसे बने? एक 200 जमा फिर से 200 प्लस 300, ये तीनों के मिला के हमने कितने में बेच दिए? 9 रुपए में। तो कितने होंगे? 60, तो सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री हंड्रेड। अब नुकसान है तो यहाँ शेयर फॉरफीचर अकाउंट डेबिट किया जाएगा। नुकसान किसका है सर? पहले वाले का भी नुकसान, दूसरे वाले का भी नुकसान, तीसरे वाले का भी नुकसान। यानी सर 200, मैं ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रहा, टोटल 700 थे और इन सभी से एक एक रुपये का नुकसान हुआ तो दैट इज 700। और to, to equity share capital, to equity share capital 7000, to equity share capital 7000। बताइए जवाब, बताइए। पहले फोर फीचर भी के बाद री इशू पे ध्यान दें, मैं लिख देता हूं ये री इशू की एंट्री है, री इशू की एंट्री है। तो क्या री इशू में सभी बच्चों को क्लियर है? अब मजेदार चीज अब आएगा क्या? कैपिटल रिजर्व।
मजेदार पॉइंट अब आने वाला है कैपिटल रिजर्व। चलिए अब बड़े ध्यान से, सारे दिमाग में जितनी बातें चल रही हैं आपके, सब बातों को अलग करो। क्या इसको समझाने के लिए मैंने बहुत ज्यादा स्पेस रखा है। चलिए अब सबसे पहले ना हमारा कैपिटल रिजर्व का मतलब क्या होता है ये समझना। हमने शेयर्स को जब छीना और उससे जितनी कमाई हुई, और शेयर्स को जब दोबारा बेचा उससे जितने का नुकसान हुआ, उन दोनों के बीच में मैंने कुछ एक्स्ट्रा पैसा कमा लिए। जो पैसा कमाया जाता है इस तरीके का, बोला जाता है ये नॉर्मल प्रॉफिट नहीं है, ये प्रॉफिट है कैपिटल प्रॉफिट। इसलिए इस पैसे को पी एंड एल में ना डाल के हम कैपिटल रिजर्व में डाल देते हैं। समझे बात? अब हम एक एक करके देख लेते हैं कि किससे कितना कितना पैसा छीना। तो हम देख लेते हैं कि एक्स भाई तेरे से मैंने कितना पैसा छीना, तो एक्स से जो हमने शेयर फोरफीचर अमाउंट किया है कितना किया है, एक्स इधर आ जा 600, एक्स से कितने पैसे लिए 600। अब आ जाते हैं वाई से कितने लिए, वाई से वाई वाई 1500। अब आ जाते हैं हम जेड से कितने लिए, जेड से लिए मैंने ये रहा 2800। मैं इस पे आप सभी के थोड़ा सा समझने के लिए सर्कल भी लगा देता हूं सो that आपको क्लियर रहे, ठीक है, सो that आपको क्लियर रहे। एक तो सर ये है, सर एक ये है और सर एक ये है, ठीक है। ये सभी पैसे हमने शेयर फोरफीचर किए हैं। अब री इशू की बारी करते हैं। हमारा जो कैलकुलेशन होता है ना, कैलकुलेशन री इशू का दो तरीके से कैलकुलेशन होता है। एक तो डायरेक्ट उठा के माइनस कर देते हैं और एक पहले कन्वर्ट करते हैं फिर माइनस करते हैं। डायरेक्ट उठा के माइनस किसमें करते हैं, जिसके सारे शेयर री इशू हो गए हो, और कन्वर्ट किसका करके करते हैं, जिसके पार्टली शेयर री इशू हुए हो। समझ रहे हो आप? तो हमें अब पहले तो ये तय करना है कि सर हमें किसका डायरेक्ट माइनस करना है। तो सर जो एक्स था ना, इसका फुल री इशू हुआ था, इसका कितना री इशू हुआ था, फुल, तो इसमें कन्वर्ट ही नहीं करना। और दूसरा वाई है, इसका फुल नहीं हुआ, इसका पार्ट हुआ था, तो सर इसका प्रॉफिट कन्वर्ट करना है। और इसका भी क्या हुआ था सर, पार्ट हुआ था, तो कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने का क्या तरीका है, और सभी को भी कन्वर्ट कर दो तो देखो इसका तो कन्वर्ट करना ही नहीं है सर। अगर बोलो सर कन्वर्ट करके दिखाओ तो कन्वर्ट लोग कर देते हैं, डिवाइडेड बाय 200 और गुणा में 200, तो जवाब तो वही आएगा ना 600।
ठीक है ना? क्योंकि जब हम किसी नंबर को मान लेते हैं कि आपके दस रुपए आपके पॉकेट में है और आप पाँच टॉफी खरीदोगे तो कितने हो गए आपके, यानी दो रुपए का एक टॉफी, यानी अल्टीमेटली देखा जाए तो दो रुपए एक पे है। आपने ये सिक्स में, सेवन्थ में, फिफ्थ में ये सब करा हुआ है कि इतने लोगों की अगर इतनी इनकम है तो एक लोगों की कितनी इनकम होगी, सेम उसी तरीके से। चलिए सर इसमें कन्वर्ट करेंगे। जी हाँ, कमाई है पंद्रह सौ और कितने शेयर्स पे, तीन सौ पे, और री इशू कितने किए, दो सौ, तो यहाँ पे आ जाएगा सर हजार रुपए, यहाँ पे आ जाएगा हजार रुपए, यहाँ पे आ जाएगा हजार रुपए। अब इसको भी कन्वर्ट करना है, दैट इज आपका अट्ठाईस सौ और डिवाइडेड बाय चार सौ शेयर है और इसके री इशू हुए तीन सौ, तो कितने आ गए इक्कीस सौ, कितने आ गए इक्कीस सौ, यानी टोटल हम बता बात करें तो इक्कीस सौ रुपए हमारे आ चुके हैं इसके। तो ये ना जैसे मैं सिस्टमेटिक कर रहा हूं ना, तो स्टार्टिंग में सिस्टमेटिक करो, बाद में आप जैसे भी करना है आपको कर सकते हो। चलिए सर अब बात करते हैं नुकसान। अब बात करते हैं नुकसान की। नुकसान यानी सर नुकसान का मतलब क्या, लॉस। अब बात करते हैं किसकी हम, लॉस। सर एक्स से भी लॉस हुआ, एक्स के शेयर 200 शेयर बेचे और लॉस किस पे हो रहा है, री इशू पे। तो एक्स के 200 बेचे मैंने तो 200 का नुकसान, वाई के मैंने 300 बेचे तो इस पे भी एक रुपए का नुकसान 300, जेड के मैंने 400 बेचे, नहीं जेड के मैंने नहीं, इसके 200 बेचे हैं, इसके 200 बेचे हैं भाई 200, तो कितने का नुकसान, नुकसान 200 का। और इसके कितने बेचे मैंने 300, तो कितने का नुकसान, 300 का। अब एक एक करके नेट इनकम निकाल लेते हैं। अब पहले ये समझ में आया, नेट में निकाल लेते हैं, नेट में थोड़ा लंबा लेके जा रहा हूं मैं, लेकिन समझ में आएगा आपको। एक्स से नेट कमाई, एक्स से नेट कमाई, फायदा 600 नुकसान 200, यानी कितनी कमाई 400। वाई से नेट कमाई, फायदा 1000 नुकसान 200, 800। और जेड से नेट कमाई, फायदा 2100 नुकसान 300, तो कितने 1800। तो अब जो नेट कमाई आई ना वो 4 और 8 12, 12 3000। सर ये कमाई आ गई तो इसको उठा के भेज देंगे हम share forfeiture to capital reserve, और ये आएगा हमारा सर, ये आएगा हमारा कितना, तीन हजार रुपया, ये आएगा तीन हजार रुपए। सर इसका कोई डायरेक्ट करने का तरीका नहीं है, डेफिनेटली इसका डायरेक्ट करने का तरीका बताते हैं। डायरेक्ट कैसे करते हैं आप, आपकी टोटल कमाई कितनी है जोड़ लीजिए, ये तो करना ही पड़ेगा, इसमें डायरेक्ट नहीं जा सकते आप। आपकी टोटल कमाई कितनी है, 1600 और 2100, कितने बनते हैं, सैंतीस सौ रुपए। आपकी कमाई सैंतीस सौ और नुकसान री इशू के टाइम पे सात सौ, तो डायरेक्ट कर सकते हैं सैंतीस सौ माइनस सात सौ और तीन हजार आ जाएगा। बताइए, मैंने देखो ये डिटेल में भी किया और डायरेक्ट भी बता दिया, किसी को कोई दिक्कत है तो बताइए। क्रेडिट चार सौ, सात सौ, सत्रह सौ, बच्चे ने एक्स का बताया चार सौ क्रेडिट, वाई का सात सौ क्रेडिट। पता नहीं आपने सोनिया कहीं मिस्टेक किया है मुझे लग रहा है। आप यहां देख के बताइए किसी को कोई डाउट तो, यहां तक बताइए किसी को कोई डाउट तो। चलिए सिक्सटीन क्वेश्चन करा देते हैं, ठीक है। कहता है ये ऑफर हमने करे हैं, यानी सर इशू किए हैं। ये थोड़ा बड़ा सवाल है तो धीरे धीरे करना होगा। इशू किए हमने कितने, दस हजार। और कहता है सब प्रीमियम भी है हमारा बीस रुपए का और सौ रुपए का एक है, तो सौ रुपए का है प्लस ट्वेंटी। इसका पेबल कुछ ऐसे बनाया सर, कैसे इसका पेबल बनाया, ten on application, forty including premium, twenty, thirty और बैलेंस आपको निकालने को बोल दिया इसने, तो पचास, सत्तर, सौ, तो बीस बचा। यहाँ पे हमारा बीस रुपये तो सिक्योरिटी प्रीमियम है और बीस रुपये हमारा यहाँ पे शेयर कैपिटल है, ठीक है। कहता है holder चार सौ share fail to pay first call and after due notice their share were forfeited. The amount payable on second call were paid in full except the holder two hundred share fail to pay. कहता है कि भैया जो फर्स्ट कॉल का पैसा मांगा गया ना, तो एक होल्डर था, होल्डर का मतलब उसके पास शेयर है, एक व्यक्ति है जिसके पास कितने शेयर है, चार सौ, वो फेल हो गया। इसको हमने नोटिस दिया और शेयर फोरफीचर कर लिया। मतलब सर कहता है ये कि द अमाउंट पेबल, नहीं sorry, holder fail to pay first call after due notice their share forfeited. मतलब इससे हमने सेकंड कॉल मांगा ही नहीं, हमने इसका यहीं शेयर फोरफीचर कर लिया है ना।
आगे कहता है सेकंड कॉल का नंबर जब आया तो the amount payable second call except holder 200 share fail to pay, 200 share holder ने पैसे नहीं दिए, बाकी सबने दिए। अब आगे कहता है 250 ऑफ 400 शेयर, यानी सर 400 कैसे हो गए, इसकी बात कर रहा है। 400 में से 250 share forfeited were reissue, 80 paid up, और कहता है कि 50 पर शेयर, 50 पर शेयर मतलब कहा गया आपको 80 का शेयर कैपिटल दे देंगे, आप 50 दे दो, यानी 30 रुपए का यहाँ पे नुकसान हो गया, ठीक है। The final call were meet full including the arrear of second call, और जैसे फाइनल कॉल पे गए तो जो यहाँ पे एक व्यक्ति फेल हुआ है ना नया नया, जिसके पास 200 शेयर हैं, इसके शेयर को हाथ नहीं लगाया, फाइनल कॉल पे ये, ये पैसा भी दे गया, यानी फर्स्ट कॉल पे फेल हुआ और फाइनल पे दे गया, इसके शेयर फोरफीचर नहीं हुए हैं। Journal the transaction including the cash in the, uh, including, uh, cash transaction in the books of company, ठीक है। तो जर्नल सारा करना है, तो ध्यान से देखते हैं। पहली entry bank to share application, sir कितने शेयर है, दस हजार इंटू में दस, तो दस हजार इंटू में दस एक lakh. Share application to equity share capital कितने आएँगे आपके, दस हजार इंटू में दस यानी अगेन एक lakh. Share allotment to equity share capital to security premium, हाँ क्या मिस है, अच्छा एक लाइन मिसिंग है इसमें, अच्छा बच्चे भी बता रहे मैंने ध्यान नहीं दिया, यानी यहाँ पे एक लाइन मिसिंग हो गई। भाई कह रहे हैं कि एप्लीकेशन रिसीव जो है, अब मैं अब एक बात बताऊँ, वो मिसिंग है तो मिसिंग रहने दे या कर दूँ मैं इसको कंप्लीट। चलो आप बोल रहे हो कर देते हो, एक लाइन एप्लीकेशन रिसीव बारह हज़ार मिसिंग है तो बारह हज़ार कर देते हैं, अमाउंट ही तो बदलेगा। और एक्सेस एप्लीकेशन को बोला ही नहीं कुछ, इसने क्या करना है, रिफंड करके ख़त्म कर देंगे, है ना। देखो एक्सेस एप्लीकेशन का भी कुछ बोला है क्या रिफंड एडजस्ट के बारे में, दिखाना एक बार बुक, हाँ एडजस्ट करना है। कहता है बारह हज़ार अलॉटमेंट प्रोराटा, ठीक है, एक लाइन मिसिंग हो गई। तो सर यहाँ पे आएगा बारह हज़ार इंटू में दस, एक लाख बीस हज़ार। नहीं तो मैं इस सवाल को ऐसे ही कर देता, वैसे आप बुक से देख रहे हो तो ऐसे कर रहा हूँ, नहीं तो मेरा सवाल भी ख़राब नहीं है, वो भी बढ़िया सवाल है। एक लाख बीस हज़ार यहाँ से हटाइए, और यहाँ लिख देते हैं टू एडवांस ऑन अलॉटमेंट। तो कितने आ जाएंगे सर? ये तो आएगा एक लाख और ये आएगा बीस हज़ार। अब आ जाते हैं share allotment to equity share capital to security premium. ये सवाल पता है बढ़िया कब बनता? जब अलॉटमेंट पे कोई फेल होता। अलॉटमेंट पे कोई फेल ही नहीं हुआ तो मज़ेदार सवाल ही नहीं है सर, तो तो सिंपल ही बन गया। इनटू में फोर्टी, चार लाख, दो लाख एंड दो लाख। बैंक में पेमेंट चार लाख आने थे लेकिन माइनस ट्वेंटी के, इसका मतलब थ्री एट्टी और टू शेयर अलॉटमेंट, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, शेयर अलॉटमेंट थ्री एट्टी, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं शेयर फर्स्ट कॉल पे। Share first call to equity share capital. Sir first call देखा जाए तो बीस रुपये है तो दो लाख। अब एंट्री करेंगे बैंक में, तो सर बैंक में दो लाख रुपए पूरे नहीं आएंगे, फेलियर के नहीं आएंगे। चार सौ इंटू में बीस कितने होते हैं? आठ हज़ार। आठ हज़ार नहीं आएंगे तो इसका मतलब वन नाइन्टी टू। यहाँ आ जाएगा कॉल्स इन एरियर आठ हज़ार और टू शेयर फर्स्ट कॉल कितने? बीस हज़ार, बीस हज़ार, ठीक है। अब शेयर फोरफीचर करने को कहा गया है तो फटाफट शेयर फोरफीचर कर लेते हैं। क्या शेयर फोरफीचर में होगा? Equity share capital account debit. कितने शेयर सर? चार सौ। मांगा यहाँ से यहीं तक है तो इसका मतलब दस, बीस, तीस और बीस, पचास, तो सिर्फ पचास से मल्टीप्लाई होगा, दैट इज़ आपका कितना हो जाएगा? बीस हज़ार। और सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा नहीं क्योंकि पेड कर चुका है, तो शेयर फोरफीचर में आ जाएगा कितने? सिर्फ दस रुपये और बीस, तीस रुपये, यानी सर बारह हज़ार। और एरियर आ जाएगा to, calls in arrear, in arrear आ जाएगा कितने रुपए? सिर्फ यहाँ पे फेल है तो चार सौ इंटू में दो, आठ हज़ार। लीजिए जी, इसका फोरफीचर हो गया। अब चले हम अगले कॉल को मांगने, सेकंड कॉल को। तो share second call to equity share capital. अब जो मांगेंगे हम वो किससे मांगेंगे? पूरे दस से नहीं मांगेंगे। अब माइनस चार सौ यानी छियानवे सौ, छियानवे सौ इंटू में बीस कितने आएंगे ये? टू एटी एट, नहीं कितने आएंगे? वन एटी एट आएगा, टू एटी एट आएगा। कैसे? अगर दस हज़ार होता तो दो लाख बनता।
अच्छा तीस है सेकंड कॉल, ठीक है, two eighty eight, two eighty eight. चलिए सर कहानी यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। बैंक में जब पैसा लेने जाएंगे 288, तो 288 में एक शेयर होल्डर ने और मना कर दिया जिसके पास 200 शेयर थे, यानी 6000। तो इसका मतलब बैंक में आ जाएगा हमारे पास 282। सर यहाँ भी हो जाएगा calls in arrear, calls in arrear और to equity share capital, to equity share capital, और इक्विटी कहाँ से लिख दिया, share first call, share first call, तो यहाँ 6000 और आ जाएगा 288। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा विजुअल में भी ना हो, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, रीइशू नहीं, सेकंड कॉल है ना पहले, हाँ कहता है कि 250 शेयर रीइशू कर दिए 480 50, तो मैं ना रीइशू यहाँ कर दूं क्या, यहाँ स्पेस निकाल के रीइशू कर देते हैं हम, इसको ले जाते हैं इधर या इधर ले आते हैं, यहाँ रीइशू करते हैं, ठीक है, सेपरेट रीइशू। तो बोला इसने हमने सिर्फ 250 शेयर ही बेचे हैं, तो सर बैंक में जो पेमेंट आएगा वो 250 के आएंगे, लेकिन बोला कि आपको 80 देंगे, आप मुझे पेड करो सिर्फ कितना, 50, तो 250 इंटू में 50, तो कितने हो गए 12,500। शेयर फोरफीचर से नुकसान कितना हो जाएगा, 250 इंटू में 30, तो कितने हो जाएंगे 7500, और टू इक्विटी शेयर कैपिटल में चला जाएगा कितना सर, इक्विटी शेयर कैपिटल में पूरे 20,000, पूरे 20,000। ये हो गया हमारा सर री इशू। री इशू के बाद कैपिटल रिजर्व आ जाएगा, share forfeiture to capital reserve. अब हम ध्यान से देखें, यहाँ कैलकुलेशन कर रहा हूँ, अगर हम ध्यान से देखें तो हमने कमाया कितना टोटल सर, कमाया तो 12,000, बट ये 12,000 की कमाई है सर 400 शेयर पे, और हमने री इशू किया सिर्फ 250। तो अगर मैं कमाई की बात करूं, अगर कमाई की बात करूं तो कितना आएगा, 12,000 डिवाइडेड बाई 400 इंटू दो सौ पचास, पिचहत्तर सौ, पिचहत्तर सौ से कमाई हुआ, और नुकसान की बात करें तो 7500। तो यहाँ देखिए आ गया कैपिटल रिजर्व। अब मांगेंगे share second call, share second call, second है फाइनल है, Share final, share final call. तो सर शेयर फाइनल कॉल कितने से होगा? पहले तो हमारा सर छियानवे सौ चल रहा था, लेकिन ढाई सौ और ऐड हो गए तो अंठानवे सौ पचास, अंठानवे सौ पचास और इंटू में सर बीस, तो अंठानवे सौ पचास इंटू में बीस, तो ये आ जाएगा one ninety seven, one ninety seven और to equity share capital, to equity share capital one ninety seven. एक एंट्री लास्ट रह गया, उस एंट्री को एडजस्ट करते हैं अभी, ये लीजिए उस एंट्री को भी कर देते हैं। एक एंट्री लास्ट रह गया, लास्ट एंट्री क्या होगा? Bank account debit, bank account debit. Sir bank account debit करते हैं तो कितना आना था? 197 आना था सर, लेकिन एक शेयर होल्डर जो पहले फेल हुआ था वो एक्स्ट्रा देके जाएगा, यही तो कहा था सवाल में कि ये एक्स्ट्रा देके जाएगा, तो कितना देके जाएगा? पिछला फेल यानी 6000, तो प्लस हो जाएगा इसमें कितना सर? 6000, तो प्लस में 6000 कर देंगे, दैट इज़ 203, और यहाँ पे आ जाएगा to share second call, share final call, final call में 197 और नीचे आ जाएगा calls in arrear, calls in arrear, arrear 6000। तो ये सवाल होता है हमारा ख़त्म। अब पूछ लेते हैं किन किन बच्चों का क्या डाउट है। सर टॉपिक का नाम क्या है? यहाँ देखिए टॉपिक है हमारा, एक क्वेश्चन है शेयर कैपिटल का ही, जो काफ़ी बच्चों का डाउट भी रहा था, तो उसी को करने जा रहे हैं। होपफुली आपको क्लियर विजुअल होगा। मैं पढ़ देता हूँ एक बार क्वेश्चन। कहता है यहाँ पे ओवर कॉन्फिडेंस, नाम देखिए, over confidence company limited prospective offer यहाँ पे कर रहा है ये 2 लाख इक्विटी शेयर। तो मैं इशू लिख दूं, इशू 2 लाख इक्विटी शेयर कैपिटल, यानी इसने पब्लिक को इशू किया 2 लाख इक्विटी शेयर। मैं कलर चेंज कर देता हूँ थोड़ा। आगे कहता है 10 रुपए का एक है, 1 रुपए एप्लीकेशन, 3 रुपए premium, first call 3 after allotment, 3 month after allotment. ठीक है सर, यानी 10 का शेयर है और 10 रुपए की कुछ डिटेलिंग है। क्या क्या डिटेलिंग है सर? कहता है 1 रुपए एप्लीकेशन पे, कहता है 3 रुपए अलॉटमेंट पे, और ऑन फर्स्ट कॉल पे 4 रुपए, और कहता है फाइनल कॉल पे भी, यानी सेकंड कॉल जो भी है दैट इज 4। तो सर ये तो 4 4 8 3 11 और 1 12 हो गए, तो इसका मतलब सर यहाँ पे 2 रुपये का प्रीमियम है। कहता है अलॉटमेंट पे 2 रुपये का प्रीमियम है, तो अलॉटमेंट पे 1 रुपये का शेयर कैपिटल है और 2 रुपये का सिक्योरिटी प्रीमियम है, ऐसे रहा है ये।
चलिए इसको अच्छे से मैं एक बार समझाऊंगा भी आपको पहले क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से करेंगे, है ना सर। ऐसा क्या खास क्वेश्चन में, बिल्कुल खास तो है, खैर ये तो खास क्वेश्चन तो मैं बोलूँगा इसको, क्यों इसमें कॉल्स इन एरियर भी है और उसके ऊपर इंटरेस्ट का भी कैलकुलेशन सीख जाएंगे और एक सिक्योरिटी प्रीमियम का शायद एडवांस वाला भी आ जाएगा, फुल एडवांस, मतलब दो तीन चीज़ें सीख लेंगे, ऐसी बात नहीं है। चलिए आपके लिए थोड़ा प्रेजेंटेशन अच्छी कर दूं सो that आपको देखने में भी अच्छा लगे और करने में भी मन भी करे। आगे देखते हैं क्या कहते हैं। कहता है सब्सक्रिप्शन वर रिसीव, यानी शेयर जो एप्लीकेशन रिसीव था तीन लाख सत्रह हजार। तो क्वेश्चन में कहना है कि एप्लीकेशन जो रिसीव हुआ वो तीन लाख सत्रह हजार हुआ, that is आपका एक लाख सत्रह हजार एक्स्ट्रा आया, एक लाख सत्रह हजार एक्स्ट्रा शेयर के आ गए थे। अच्छा, कहता है शेयर ऑन तेईस अप्रैल एंड अलॉटमेंट तीस अप्रैल। हमने अलॉटमेंट जो करा, जो शेयर देने का काम किया थर्टी अप्रैल को, तो इंटरेस्ट ना जिस दिन से हम शेयर दे देते हैं उस दिन से काउंट होता है, जो भी एक्स वाई जेड है। कहता है share allotment, allotment full to applicant in full. कहता है to applicant paid in full, allotment full full किए, यानी इन रिस्पेक्ट चालीस हजार जिसने शेयर मांगे, अलॉटमेंट इन रिस्पेक्ट ऑफ चार हजार शेयर अड़तीस हजार। यानी कहने का मतलब ध्यान दीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां आ गया अप्लाई और यहां आ गया अलॉटेड। मैं बड़े शिद्दत से आराम से कराने वाला हूं इस सवाल को। कहता है जिसने अड़तीस हजार शेयर मांगे उसको मिला अड़तीस हजार, और इसके अंदर दो ऐसे व्यक्ति मिले, आ, दो एप्लीकेंट जिसके पास चार हजार शेयर थे, जिसके पास कितने शेयर थे चार हजार, वो सर पेड कर गया फुल, पेड कर गया full. Allotment of two third share applicant, मतलब टू थर्ड का मतलब हमारे पास एक साठ है, एक साठ वालों को एक साठ नहीं दिए, टू थर्ड दिए, तो टू थर्ड कितना होता है सर, यानी सर एक साठ का into two divided by three, two third, two third ही है ना, कितना है टू थर्ड, एक साठ डिवाइडेड बाय थ्री, एक मिनट, टू थर्ड है थ्री, ये आएगा कहता है allotment two third of share apply for rupees, जिसने इतने मांगे उसको टू थर्ड दिए। सर यहाँ कोई गड़बड़ी है, बुक में चेक करिए, नहीं है। चलिए निकाल लेते हैं। एक लाख छियासठ हज़ार आया और टोटल बनना है इसके बाद अलॉटमेंट वन फोर्थ जिसने मांगे दो हज़ार, तीसरा जिसने मांगे दो हज़ार उसको दिया वन फोर्थ यानी छः पाँच सौ, एक इकसठ। और आगे क्या कहता है, allotment one fourth of share apply for दो हज़ार। इस क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी तो नहीं है। एक बार जिनके पास ऑनर्स के बुक का सवाल है, ये bcom ऑनर्स का ही सवाल है, जिनके पास किताब है एक बार बता दीजिए ये लिखा लाइन ठीक है या कुछ एरर है। मुझे लग रहा है, मुझे एरर लग रहा है इसमें, क्योंकि 160 डिवाइडेड बाय 3 इंटू 2, या तो 160 पहले से ही हो, दो चालीस अड़तीस दो हज़ार दो अस्सी, कैश इकतीस हज़ार share applicant money receive with इकतीस हज़ार शेयर allotment was return date तीन ग्यारह। एक कैटेगरी मिसिंग है। जिन बच्चों के पास बुक है bcom ऑनर्स का एक बार देख के बताइए फटाफट, ये टू थर्ड है या नहीं है। प्रोग्राम में तो नहीं होगा ये सवाल। रुकिए मैं ही देख लेता हूँ, एक मिनट दीजिए।
किसी के पास बुक में सवाल है तो बताइए, आगे पीछे दे रखा होगा, यहाँ पे कुछ एरर लग रहा है, मुझे लग रहा है ये किसी और पेज का आ गया है। हाँ जी बताइए, किसी के पास ये क्वेश्चन हो तो। अदिति, हिमांशु, अभिषेक, हरिओम, वंशिका, शुभम, जितने बच्चे लाइव है एक बार बता दें ये क्वेश्चन है या नहीं। दीपक, इतने बच्चे लाइव हैं, बताइए कोई भी। ये है क्वेश्चन नंबर 24। चलिए इसके भी आंसर को कर ही देते हैं। शिट, चलिए कहता है यहाँ पे X limited issue a subscription fifty thousand, ten rupees each at a premium दो रुपए पेबल। तो हमने जो किया है, मैं वर्किंग नोट के थ्रू सीधा कर दूंगा। इशू किया है मैंने पचास हजार और दस रुपए का शेयर है जिसके ऊपर सिक्योरिटी प्रीमियम दो रुपए रखा गया है और पेबल कुछ इस तरीके से बताया है क्वेश्चन में। थोड़ा फास्ट करेंगे, तीन और पाँच और दो और दो, और यहाँ पे प्रीमियम इंक्लूडेड है, that is तीन रुपए शेयर कैपिटल और दो रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम। आगे क्या कहता है हमारा, एप्लीकेशन वर रिसीव सत्तर हजार रुपए, तो एप्लीकेशन रिसीव हमने कर लिया यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड रुपीज, शेयर है ये। The share were pro rata allotment basis sixty thousand, sixty thousand pro rata basis हुआ, मतलब हुआ क्या सर, हमारा जो एप्लीकेशन रिसीव है और अलॉटमेंट है कुछ इस तरीके से बना होगा। सिक्सटी थाउजेंड को प्रोराटा किया तो साठ वालों को हमने दे दिए होंगे पचास, और बाकी दस वाले के बारे में बताया नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली है कि उसको रिटर्न कर दिया गया जो कि आ जाएगा नील। आगे देखते हैं कि सर क्या कहता है, रिमेनिंग शेयर वर रिफ्यूड कर दिया हमने। Money over pay on application was due on some allotment Puneet who 500 share fail to pay allotment, और वो अलॉटमेंट का पैसा देने में फेल हो गया। His share were subsequently forfeited to first call, pay the first call. First call के बाद इसके शेयर क्या कर लिए गए, फोरफीचर कर दिए गए। His share were forfeiture after the first call. और राहुल who 800 share were allotted fail to pay two calls, दोनों कॉल देने में फेल हो गया। These share were forfeited subsequently final call. तो सर यहाँ पे दो बंदे फेलियर हैं, दोनों के मैं नाम लिख देता हूँ। एक तो बंदा कौन है सर, एक बंदा है हमारा फर्स्ट, फर्स्ट शेयर होल्डर जो है पुनीत, कहाँ पे फेल हुआ सर, यहाँ पे पुनीत फेल हुआ। और पुनीत ने क्या करे थे, 500 शेयर वर अलॉटेड, इसने अलॉटेड हुए थे इसे, तो सर इसका अप्लाइड निकालना पड़ेगा, है ना। और यहाँ पे दोनों जगह पे फेल हुआ है, जिसका नाम है हमारा एक नया share holder that is Rahul. और राहुल को भी क्या था हमारा, ये भी अलॉटेड था, ये 800। ठीक है सर, आगे देखते हैं। Out of the forfeited share thousand share were sold to Ajay, thousand share हमने अजय को सोल्ड किया, credit fully paid nine rupees, तो री इशू कर दिए हमने सर, री इशू कर दिए एक हज़ार शेयर, और वो भी at the rate of nine rupees. अब सर लेकिन फोरफीचर नाइन हमारे हज़ार से तो ज़्यादा है, तो अब आगे क्या कहानी कह रहा है, ऑल शेयर ऑफ राहुल, यानी राहुल के 800 थे तो इसके कितने रहे होंगे, सिर्फ 200, इसके रहे होंगे सिर्फ 200, जबकि इसके कितने थे अलॉटेड सर, 500 अलॉटेड थे। All Rahul share forfeited being included, pass the journal entry company above the transaction. हमें जर्नल एंट्री करना है तो मैं फटाफट से जर्नल एंट्री कर देता हूं, फटाफट करूंगा मैं, आप मैच करिएगा। देखिए bank account debit to share application, share application थोड़ा रफली कर रहा हूं मैं इस बात को, थोड़ा बस आप सुनते जाइएगा। कितने आए सर, सत्तर हजार एप्लीकेशन आए तो सत्तर हजार इंटू में कितने होंगे सर, तीन, यानी सर दो लाख दस हजार, दो लाख दस हजार। Share application To equity share capital, to bank से पैसा वापस, टू एडवांस, टू एडवांस। तो सर दो लाख दस हज़ार इक्विटी शेयर पचास ही दे सकते हैं, तो पचास इंटू में डेढ़ लाख और दस हज़ार को वापसी कर दिया तो दस हज़ार तीस हज़ार वापसी हो गए, एडवांस हो गया दस हज़ार और तीस हज़ार इधर आ गया एडवांस में, ये हो गया अलॉटमेंट। चलिए सर अब राहुल की भी कहानी समझ लेते हैं। तो सर राहुल ने, राहुल को अलॉटेड था सर, अलॉटेड था 500 शेयर, तो सर इसने अप्लाई जो किए होंगे, अप्लाई किए होंगे दैट इज 500, रेशो बनता है हमारा पाँच, सॉरी छः डिवाइडेड बाय पाँच, यानी सर 600 अप्लाई किए होंगे। टोटल पैसा जो इसका आया होगा वो आएगा 600 इंटू में तीन, दैट इज अठारह सौ रुपये। एडजस्ट उसके हो गए होंगे 500 इंटू में तीन, दैट इज पंद्रह सौ रुपये, तीन सौ बच गए एडवांस। अलॉटमेंट के पैसे मांगने जाएंगे 500 इंटू में सर कितने का था अलॉटमेंट, अलॉटेड 500 ही है, वो दूसरा है, राहुल पुनीत की बात कर रहे हैं, मैं राहुल लिख दिया मैंने, तो पाँच और तीन आठ दो, एक मिनट रुकिए। अब हम आ जाते हैं, चलिए सर इसका फर्स्ट कॉल की बात करते हैं। तो ये पाँच रुपये का अलॉटमेंट था, पाँच रुपये वाली एंट्री कर देते हैं, राहुल की जगह काट के पुनीत कर देते हैं। ये है पुनीत, ये है पुनीत, पुनीत। तो पाँच कितने थे भाई, भूल गया मैं, पाँच रुपये, ठीक है ना। तो पाँच रुपये मांगे हमने भाई, पच्चीस सौ रुपये लाओ, इसने बोल दिया नहीं देंगे, तो बाईस सौ रुपये इसका रह गया एरियर। चलिए अब शेयर अलॉटमेंट की एंट्री कर लेते हैं। तो शेयर अलॉटमेंट की एंट्री हो गई to equity share capital, to equity share capital, to security premium. Share है पचास हज़ार, पचास हज़ार इंटू में पाँच ढाई लाख, और पचास हज़ार इंटू में तीन डेढ़ लाख, और ये आ गया हमारा एक लाख। जब बैंक में पैसे लेने जाएंगे, जब बैंक में पैसे लेने जाएंगे तो बैंक अकाउंट में कितने रुपए आएंगे सर? बैंक अकाउंट में आने चाहिए थे हमारे ढाई लाख, लेकिन उसमें से एडवांस का पैसा नहीं आएगा। दैट इज़ कितना था, डेढ़ लाख। एडवांस का पैसा डेढ़ लाख ही है ना, ये साठ हज़ार है, तीस हज़ार है एडवांस, तीस हज़ार, तीस हज़ार, तीस हज़ार। एडवांस का पैसा नहीं आएगा कितने, तीस हज़ार। और फेलियर का पैसा भी नहीं आएगा कितने, फेलियर कितना है हमारा, बाईस सौ रुपये। तो सर कितने हो गए, माइनस करिए, ढाई लाख, दो लाख सत्रह हज़ार, दो सत्रह आठ सौ। और मैं डायरेक्ट एंट्री कर रहा हूँ यहाँ पे, शेयर अलॉटमेंट दो सत्रह आठ सौ, थोड़ी जल्दी करने के लिए। इसके बाद क्या करेंगे सर, शेयर फाइनल कॉल नहीं, first call, first call to equity share capital. अब यहाँ पे फिर से मांगेंगे हम पचास हज़ार, और कितने रुपए का था, चार का, कितने कितने का देखो, ये है हमारा दो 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 याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पे मांगेंगे दो रुपये, दैट इज आपका एक लाख, एक लाख, और यहाँ भी आएगा एक लाख। बैंक में जब पैसा लेने जाएंगे, बैंक में लेना कितना है एक लाख, एक लाख में से कितने माइनस हो जाएंगे जो फेलियर है। अब दो फेलियर है, एक 500 शेयर जिसके पास उसने दो नहीं दिए होंगे, और एक और 800 शेयर राहुल उसके भी दो नहीं दिए होंगे, तो दैट इज हज़ार रुपये और दैट इज सोलह सौ रुपये, तो छब्बीस सौ रुपये माइनस कर देंगे। एक लाख में से छब्बीस सौ माइनस करेंगे तो चौरानवे हज़ार, सत्तानवे हज़ार चार सौ, सत्तानवे चार सौ, ninety seven four hundred, to share final first call, to share first call sir ninety seven four hundred. इसके बाद बोला डायरेक्टली कर लो फोर फीचर, एक का फोर फीचर करना, इक्विटी शेयर कैपिटल दो मांगे नहीं है तो आठ रुपए के हिसाब से, तो पाँच सौ इंटू में आठ दैट इज आपका चार हज़ार। सिक्योरिटी प्रीमियम कर देंगे डेबिट क्योंकि ये फेल हो गया, तो पाँच सौ इंटू में दो दैट इज एक हज़ार रुपये। और to share forfeiture, share forfeiture की बात करें तो टोटल पैसा भैया इसने दिया था अठारह सौ रुपये, तो शेयर फोर फीचर में जाएगा अठारह सौ रुपये। To calls in arrear, calls in arrear, calls in arrear में एक सर यहाँ पे एरियर रहा था, ये कितना एरियर रहा था यहाँ बाईस सौ, और यहाँ पे एरियर हो गया हमारा एक हज़ार, तो बाईस सौ और एक हज़ार, बाईस सौ और एक हज़ार, बत्तीस सौ रुपये। टोटल चेक कर लीजिए मैच हो रहा है नहीं हो रहा, बत्तीस सौ प्लस अठारह सौ तो दैट इज हमारा इक्कीस, हाँ बत्तीस सौ प्लस में अठारह सौ, पाँच हज़ार, तो पूरे पाँच हज़ार मैच रहे हमारा। अब इसके बाद मांगेंगे क्या सर हम शेयर फाइनल कॉल, तो share final call to equity share capital. अब हम जो मांगेंगे पचास हज़ार से नहीं मांगेंगे, ये मांगेंगे हम उनचास हज़ार पाँच सौ शेयर से, इंटू में दो रुपये, तो उनचास हज़ार पाँच सौ इंटू में दो दैट इज निन्यानवे हज़ार। कितने आ गए ये निन्यानवे हज़ार। और अगली एंट्री होगा हमारा बैंक, बैंक में पैसा कितना आएगा, अगेन हमें निन्यानवे हज़ार मिलने थे लेकिन एक फेलियर हो गया जिसके पास आठ सौ शेयर थे, इंटू में दो सोलह सौ नहीं मिलेंगे, माइनस सोलह सौ माइनस कर देंगे सत्तानवे हज़ार चार सौ। और यहाँ पे फिर से आ जाएगा हमारा टू शेयर फाइनल कॉल सत्तानवे हज़ार चार सौ, डायरेक्ट एंट्री किया। अब शेयर फोर फीचर इसका भी कर लो, equity share capital account debit, आठ सौ शेयर थे इंटू में दस दैट इज आपका आठ हज़ार, टू शेयर फोर फीचर तो कितने दिए इसने, दो पैसे दे दिए थे इसने, अलॉटमेंट के दे दिए थे और फर्स्ट कॉल एप्लीकेशन दे दिया, तो अलॉटमेंट एप्लीकेशन देखा तो, तो तीन और तीन छः रुपये दे दिए, तो आठ छः अड़तालीस सौ, छः रुपये के हिसाब से अड़तालीस सौ रुपये share forfeiture, to calls in arrear, calls in arrear में आ जाएगा आठ सौ इंटू में चार दैट इज बत्तीस सौ। ये हो गया फोर फीचर। बैंक से री इशू कर दो सर, बैंक से री इशू करोगे हज़ार शेयर इंटू में नौ रुपये के हिसाब से, तो नौ हज़ार और शेयर फोर फीचर में नुकसान हो जाएगा हमारा हज़ार शेयर इंटू में वन दैट इज़ एक हज़ार रुपये, और to sir equity share capital यानी दस हज़ार रुपये। अब आ जाओ कैपिटल रिजर्व पे। कैपिटल रिजर्व की बात करें तो कैपिटल रिजर्व हमारा यहाँ पे थोड़ा सा छोटा करते हैं, सर आ जाओ कैपिटल रिजर्व पे। Capital reserve, sir capital reserve कैसे निकाला जाए? कैपिटल रिजर्व निकालने का तरीका अलग से है, राहुल का अलग निकाल लेंगे और पुनीत का अलग निकालेंगे। तो राहुल से मैंने टोटल जो कमाया है ना, वो पता है कितना कमाया? अड़तालीस सौ। और ये कितने शेयर थे? आठ सौ। तो आठ सौ शेयर पर नुकसान कितना हुआ? आठ सौ। तो इससे कमाई कितनी हुई हमारी? आठ हज़ार। आठ सौ कैसे नुकसान हुआ? यानी आठ सौ शेयर इसके री इशू करे, एक रुपए का नुकसान, तो दैट इज आठ सौ। पुनीत से जो टोटल कमाए थे ना शेयर फोर फीचर पे, वो कितने कमाए थे? अठारह सौ। और इसका नुकसान कितना हुआ सर? अगर अठारह सौ मैं बात करूं, ये पाँच सौ शेयर पे कमाए गए हैं और इसके दो सौ शेयर ही री इशू हुए हैं, तो अठारह सौ डिवाइडेड बाई पाँच सौ इंटू में दो सौ, तो सात सौ बीस रुपये, यही आएगा ना? एक मिनट देख लेते हैं, अठारह सौ डिवाइडेड बाई पाँच सौ इंटू में दो सौ, इसके दो सौ ही है ना, तो सात सौ बीस रुपये। तो इसके सात सौ बीस रुपये कमाए गए हैं। ये तो कमाई टोटल है, लेकिन अल्टीमेटली कन्वर्ट कर देंगे तो क्या आएगा? सात सौ बीस रुपये। नुकसान इसके कितने हो गए सर? दो सौ रुपये। तो इससे कितने कमाए? पाँच सौ बीस रुपये। तो फोर फीचर में कितना जाएगा? पिचासी सौ बीस रुपये। तो एंट्री करने जा रहे हैं, चेक कर लीजिए एंट्री आप। Share forfeiture to capital reserve क्या आया बताइए फटाफट, अगर आपकी किताब में क्वेश्चन है तो। पिचासी सौ बीस रुपये चेक कर लीजिए, जो बच्चे बोल रहे थे नहीं आया इसका, तो ये पिचासी सौ बीस रुपये होगा। बताइए डाउट। तो सर आज का टॉपिक बच्चे देख रहे होंगे शेयर कैपिटल, तो खूब सारे बच्चे नए भी हो सकते हैं, तो जो बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं, तो अब मैंने कहा था कि पिछले टॉपिक्स में जो भी पेंडिंग रह गए, बहुत सारे बच्चों के बोल रहे थे हमारे डाउट रह गए, डाउट रह गए, डाउट रह गए। पहले मैंने शेयर कैपिटल में एक टॉपिक जो छुड़वाया था, बच्चे पूछ रहे थे सर अदर देन कैश कब कराओगे, कराया ही नहीं आपने। तो मैं अभी अदर देन कैश खत्म कराऊंगा, इस चैप्टर को पूरी तरीके से खत्म करेंगे, पूरी तरीके से खत्म करेंगे, फिर धीरे धीरे करके इसी चैप्टर के आज डाउट निपटाएंगे। एक दिन में ना एक ही चैप्टर लेंगे हम, फिर एक संडे डाउट सेशन रखूंगा जिसमें पूरा ले लूंगा बाकी के दो चैप्टर के। तो जिन्होंने व्हाट्सएप पे डाउट भेजा है, नहीं हो पाए डाउट, तो मैंने कहा आगे आने वाले टाइम का मेरा कुछ कराने का तरीका अलग होगा, सारे क्वेश्चन करा दूंगा। इस चैप्टर में जितने भी डाउट होगा आप मुझे बता देना लिख के। पहले मैं अपना टॉपिक करा देता हूँ, that is other than cash, पूरे अपने एग्जाम्पल लेके करा देंगे और इसके भी कर लेंगे, है ना। तो चलिए सर आज का एक टॉपिक है, टॉपिक का नाम है अदर देन कैश, करते हैं स्टार्ट।
कहाँ से था अदर देन कैश का ढूंढ लेते हैं। ये रहा। अदर देन कैश। नहीं, आज नया चैप्टर नहीं स्टार्ट कर रहे फिलहाल। तो सर अदर देन कैश का मतलब क्या होता है, पहले ये समझ लेते हैं हम। देखिए, जैसे सपोज करिए कि ना एक एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है और इसने अपने शेयर इशू किए, इसने अपने शेयर इशू कर दिए। तो अगर इसने अपने शेयर को इशू किया है तो अब इसके शेयर अगर खरीद लिया नॉर्मल ने, नॉर्मल पर्सन ने, हम और आप जैसे लोगों ने, यानी पब्लिक ने, तो आप इस कंपनी के शेयर को खरीदने के लिए पैसा तो दोगे ही दोगे, है ना, आप पैसा तो दोगे इसके खरीदने के लिए। तो ये तो हो गया शेयर इशू विद कैश। कुछ ऐसा है कि कई बार हम शेयर को इशू कर देते हैं, लेकिन बदले में ना हमें पैसा ना लेके हम वहाँ से कुछ एसेट्स ले लेते हैं। सर एसेट्स में कुछ भी हो सकता है, लैंड एंड बिल्डिंग हो सकता है, फर्नीचर हो सकता है, तो अब जो है ना हमें कैश में पैसा नहीं मिलेगा, तो इसलिए इसका नाम पड़ जाता है सर अदर देन कैश। तो अदर देन कैश का मतलब हम कंपनी शेयर तो इशू करेंगे लेकिन वहां से पैसा नहीं मिलेगा, पैसा नहीं मिलेगा। तो ऐसे कितने ऐसे तरीके हैं जिससे कंपनी शेयर तो इशू करेगी लेकिन उसको पैसा नहीं मिलेगा। तो जवाब है कुछ एक पॉइंट्स है जो कि मैं लिख देता हूं। तो सर कितने तरीके हैं, तो वो सारे पॉइंट्स देख लेंगे और आज ये पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा हमारा, अदर देन कैश। जिनके जो डाउट है ना अपने अपने जो बच्चे लाइव में, तो रजिस्टर निकाल लीजिएगा, रजिस्टर में से ढूंढ लीजिए कौन से क्वेश्चन हुए नहीं हुए। आप क्वेश्चन बस कमेंट में लिख दीजिए, मैं देखूंगा और उसको फिर मैं कर लूंगा, ठीक है। सर सबसे पहला जो हम करने वाले हैं ना, वो करने वाले हैं सिंपल। सिंपल भी ना बोलूं तो व्हेन परचेज सिंगल एसेट्स, जब ना एक एसेट्स खरीदेंगे, कितने एसेट्स? एक एसेट्स, तो क्या ट्रीटमेंट रहेगा वो सीखेंगे। और दूसरा एक और टॉपिक होगा व्हेन परचेज बिजनेस। अब भाई हम क्या करेंगे, सामने वाले को बोलेंगे भैया तेरे एसेट्स नहीं खरीदेंगे, हम तेरी कंपनी को ही खरीद लेंगे, तो बिजनेस हो गया परचेज। एक और हो सकता है व्हेन पेड टू या when issue to underwriter, issue to underwriter. Sir क्या होता है जब जब टॉपिक करेंगे अभी समझेंगे सारा। एक हो सकता है इशू टू प्रमोटर, किसको इशू करेंगे? प्रमोटर। प्रमोटर कौन होता है? मालिक। तो हम एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बढ़ेंगे आगे, है ना। तो सबसे पहले हम बढ़ने वाले हैं, good evening sir, this is my first class. Riya first class है आपकी, कोई बात नहीं, सैटरडे से न्यू चैप्टर होगा, बिल्कुल समझ में आएगा आपको। ऐसा चैप्टर मैं सैटरडे को स्टार्ट कर रहा हूँ जो कि पुराने बच्चों को भी कोई दिक्कत, नए बच्चों को भी कोई दिक्कत ना हो, पुराने को तो होगी नहीं, ऑब्वियस सी बात है।
तो सर सबसे पहले इस टॉपिक को कवर करेंगे। सर इसमें क्या कोई पैटर्न और भी है? बिल्कुल जी, इसमें तीन तरीके के क्वेश्चंस बनेंगे आपके। नंबर एक, when share issue at par, दूसरा बनेगा when share issue at premium, और तीसरा when number of share, when number of shares comes in fraction, fraction. Sir इसमें इतने सारे टॉपिक हैं। जी हाँ, ये सारा पढ़ेंगे। मैं इस हिसाब से लेके चल रहा हूं कि आपने पहले कभी पढ़ा ही नहीं है, सारे पॉइंट्स को धीरे धीरे कवर कर लेंगे, ठीक है। ओहो, चलिए, ये तीन टॉपिक पढ़ने वाले हैं और मैं तीनों के ही ना अपने एग्जाम्पल लूंगा, बस आपको एग्जाम्पल समझना है। तो चलिए सर नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं पहला टॉपिक करने को, व्हेन परचेज पर्टिकुलर या वन एसेट। सर जब आप एक एसेट्स खरीदेंगे तो इसमें तीन केसेस हो सकते हैं। सर मे बी पॉसिबल है एट पार पे हो, एट पार पे मतलब सर देखो वेरी सिंपल, एट पार का मतलब point number one, example number one basically, example X Y Z limited purchase a machinery rupees one lakh ten thousand and issue fresh equity share at ten rupees each. तो भैया हुआ क्या है कि एक कंपनी ने शेयर इशू करा है और बदले में जो है ना क्या खरीद लिया, मशीनरी। अब पहली बात यहाँ पे दो लोगों के बीच में डील होना है, एक एक्स वाई जेड है और एक सेलर है। एक सेलर है, सेलर कोई भी हो सकता है, मान लेते हैं पी क्यू आर है। तो जो सेलर है ना इसके अनेक नाम है लॉ में, जो सेलर है उसके कई सारे नामकरण किए हुए हैं। जैसे इसको सेलर पी क्यू आर तो है ही है इसका नाम, इसको वेंडर भी बोल सकते हैं, इसको और क्या बोल सकते हैं, वेंडर, ये याद रखना है। तो आप सामान किससे खरीद रहे हो, एसेट्स खरीद रहे हो किससे, वेंडर से। तो सिंपल सी जर्नल एंट्री देखिए क्या होगा। जर्नल एंट्री होगा, आपने वेंडर से खरीदा, दैट मीन्स आप एंट्री करोगे, आपने मशीनरी खरीदा है तो एंट्री होगा machinery account debit, machinery account debit to vendor, अगर नाम ना दे रखा हो तो। सर आपने वेंडर से मशीनरी खरीद लिया, कितने का खरीदा, जवाब है एक लाख दस हजार। सर ऐसे सवाल में बीइंग लिखेंगे, बिल्कुल लिखेंगे, बीइंग लिखा जाएगा, बीइंग गुड्स लिख रहा हूं मैं, देखो मशीनरी परचेज फ्रॉम वेंडर। और मजे की बात बताऊं ना, जैसे ही लिखा मैंने मशीनरी परचेज फ्रॉम वेंडर मतलब उधार है। अब हम क्या करेंगे, अगली एंट्री वेंडर अकाउंट डेबिट। अब वेंडर को पैसा दोगे तो टू कैश आ जाएगा, पैसा तो दे नहीं रहे तो इक्विटी शेयर कैपिटल आ जाएगा। सर कितना, एक लाख दस हजार। और sir being share issue to vendor, लीजिए जी पहला केस खत्म।
एक बार सेकंड वाले बार करना है।
Vendor account debit, sir vendor को डेबिट क्यों किया, क्योंकि वेंडर को पैसे देने हैं।
और टू, क्योंकि उसको हमें पैसे नहीं देंगे, अब हम शेयर दे के निपटारा करेंगे उसका, समझे? उसको क्या दे देंगे हम? शेयर दे देंगे। क्लियर? किसी बच्चे को डाउट नहीं होना चाहिए वैसे इसमें तो, सिंपल बहुत धीरे धीरे कर रहा हूं मैं। अगला, when share issued at premium. Sir जब प्रीमियम पे इशू होगा तो क्या करोगे, देखते हैं ना। चलिए, कलर चूज कर रहे हैं, कौन सा कलर लें, उस कलर में मजा ही नहीं आ रहा, ये ले लेते हैं। चलिए एग्जाम्पल, सर एग्जाम्पल में क्या है? सर एग्जाम्पल में क्या बताओगे? ये लीजिए एग्जाम्पल, देखिए फटाक से लिख लेते हैं। ये है हमारा example at 10% प्रीमियम। बस पुराने सवाल और इस सवाल में एक बात को चेंज किया है। जब कभी भी आपका शेयर प्रीमियम पे होना, वेंडर को देना, तो आपको एक सबसे पहले फाइंड करना पड़ेगा नंबर ऑफ शेयर्स। क्या फाइंड करना पड़ेगा सर? नंबर ऑफ शेयर। वो कैसे फाइंड होता है? यहां लिखेंगे asset value after cash divided by issue price. Sir issue price क्या होता है हमारा? जितने का शेयर का फेस वैल्यू है उसके ऊपर प्रीमियम जोड़ दो, दैट इज इशू प्राइस। जैसे 10 वाला शेयर अगर 10% प्रीमियम है तो 11 रुपए।
मेरे वाले सवाल के अंदर सबसे पहले नंबर निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये किस पे है सर? क्योंकि ये प्रीमियम पे है। तो एसेट्स का वैल्यू क्या है? और मैंने ऊपर लिखा है एसेट्स वैल्यू आफ्टर कैश, दूसरे एग्जांपल में समझ लेंगे। तो सर एसेट्स का वैल्यू क्या है सर? एसेट्स का वैल्यू है हमारा एक lakh divided by issue price, एक शेयर कितने का है? दस का प्रीमियम और दस का दस परसेंट प्रीमियम और दस का था ग्यारह। तो यहाँ नंबर निकल के आ गया हमारा दस हजार। अब एंट्री जो पहली करने वाले हैं वो करने वाले machinery, machinery account debit to vendor, to vendor कितने रुपए सर? एक दस। सर बीइंग सेम लिखा जाएगा जो मैंने साथ में लिखा हुआ है, बीइंग सेम लिखा जाएगा यहां पे। अगली एंट्री समझते हैं सर, दूसरी एंट्री सर, दूसरी एंट्री, ओहो, वेंडर अकाउंट डेबिट, वेंडर को डेबिट किया टू इक्विटी शेयर कैपिटल और टू आ जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम। मुद्दे की बात है, वेंडर में तो आएगा एक लाख दस हजार, शेयर कैपिटल में ना ये जो आपने निकाला है ना दस हजार, ये वाला, इस दस हजार से दस को मल्टीप्लाई करना है, दैट इज आपका यहां पे आएगा एक लाख और यहां आ जाएगा दस हजार। काफी सारे बच्चे क्या करते हैं, एक लाख दस हजार पे ही दस परसेंट निकाल लेते हैं, तो आंसर आता है ग्यारह हजार, जो कि प्रीमियम गलत निकलता है। भैया इस एक लाख दस हजार में प्रीमियम इंक्लूडेड है, इसलिए हम डिवाइड कर रहे हैं किससे, ग्यारह से, समझे। तो ये हो गया हमारा जब हमारा शेयर इशू हो रहा हो एट ए प्रीमियम। तीसरा पॉइंट है जब हमारा शेयर पॉइंट में आ जाए। सर पॉइंट में आ जाएगा क्या मतलब, देखिए when number of shares in fraction, in fraction मतलब सर नंबर ऑफ शेयर्स जो है ना वो पता है किसमें आ जाएगा, पॉइंट में। देखिए सवाल, मान लो एक पल के लिए कि जो एसेट्स की वैल्यू है वो है एक लाख और सब कुछ एकदम समान, सब कुछ एकदम सेम, क्वेश्चन छोटा भी कर दे तो फर्क नहीं पड़ता। बस मैंने क्या करा वहां पे, एसेट्स का वैल्यू जो है वो कितने कर दिया, एक लाख। तो पहली एंट्री क्या होगी आपकी, मशीनरी अकाउंट टू वेंडर, और आएगा एक लाख, आएगा एक लाख। अब सर प्रीमियम पे इशू है तो आपने कहा पहले नंबर निकाल लो, बिल्कुल ठीक, मैं नंबर निकाल देता हूं यहां पे। तो जब नंबर निकालेंगे तो एक लाख डिवाइडेड बाय होने वाला है दस, नहीं ग्यारह, तो ये आ जाएगा नाइन नाइन नाइन, यही आएगा ना, nine zero nine zero आएगा,
Nine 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 point
nine zero nine zero point nine, ये आ जाएगा nine zero nine zero point nine आ गया। तो नंबर जो निकला है वो पॉइंट में आ गया। तो ऐसे सिचुएशन में पॉइंट के बाद जो भी आपका फ्रैक्शन आता है इग्नोर करना होता है। तो इसका मतलब सर अगली एंट्री कैसे करोगे, अगली एंट्री करेंगे वेंडर, वेंडर अकाउंट डेबिट, ये तो एक लाख ही रहेगा, टू इक्विटी शेयर कैपिटल, यानी इससे इनटू करेंगे हम, दैट इज आपका आ जाएगा नाइन जीरो नाइन जीरो और एक बार और जीरो, और टू सिक्योरिटी प्रीमियम, ये क्या होगा नाइन जीरो नाइन जीरो और इनटू में वन। अब सर अब कमी जितनी भी आएगी ना डिफरेंस आ जाएगा। सर कितने का डिफरेंस आएगा, जो भी डिफरेंस आएगा ना मैच कर देंगे टू कैश करके, और हालांकि ज्यादा नहीं दस बारह रुपए का डिफरेंस आएगा, यहां पे दस आ रहा होगा। तो ध्यान रखिएगा ये दोनों एंट्री इससे रिलेटेड है।
ये दोनों एंट्री इसकी है और ये दोनों एंट्री इसकी है। अभी एक और सवाल देखेंगे, मेरे मन में एक और क्वेश्चन है, इस पर रिलेटेड कर लेते हैं, क्योंकि कोई कसर नहीं छोड़ने वाले ना हम इसमें। X limited issue purchase machinery rupees one lakh forty thousand and company paid rupees ten thousand and accept bills payable, accept bills payable rupees 15,000 and overdraft and draft rupees 5,000. Issue equity share capital at the rate 10 each. सवाल देखिए कितने मजेदार है। यानी सर आपने बोला जब प्रीमियम पे इशू होगा, मैंने लिख दिया एट 10%, यानी मैंने जब बोल दिया प्रीमियम पे होगा तो पहले एक काम कर लेना, क्या काम कर ले, नंबर निकाल लेना। तो यहाँ अगर मैं नंबर निकालूं तो बोला जाता क्या है, एसेट्स का वैल्यू, ब्रैकेट में लिखा था after cash divided by issue price. Sir assets की वैल्यू है 140, लेकिन इसमें से हमने पेमेंट कैश भी किया है कितना, और सर माइनस कर देंगे एक्सेप्टेबल बीपी और माइनस ड्राफ्ट, एक ड्राफ्ट भी दिया है हमने। अब ये होगा डिवाइड किससे, तो सर अगर इसको 11 से डिवाइड करते हैं क्या नंबर आएगा, 10,000 आ जाएगा। समझे आप, इस तरीके का भी सवाल exam में पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं, अब अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर, journal entry. तो एंट्री होगा machinery account debit to vendor. Sir कितने रुपए होंगे वेंडर के अंदर? जी वेंडर के अंदर आपने कितने का मशीनरी खरीदा है ये मैटर करेगा, दैट इज 140।
मजेदार अगली एंट्री है, और सर बीइंग तो वही होगा शेयर इशू। अगली एंट्री होगा, हमने वेंडर डेबिट किया, वेंडर अकाउंट डेबिट और to equity share capital, to cash, to bank, to bills payable. Sir एक चालीस तो ये था, नंबर आपके निकले सर दस हजार इंटू में दस, दैट इज आपका एक लाख। बैंक कैश में पंद्रह दिए, जो ड्राफ्ट का मतलब होता है बैंक से पेमेंट है, तो बैंक में कितने दिए पांच, बिल्स पेबल एक्सेप्ट कर लिया कितने का पंद्रह का, कैश गलत लिख दिया, कैश दस है, कैश दस है। और फिर टू में आ जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम सर दस हजार इंटू में वन, दैट इज आपका दस हजार। मैच करिए डेबिट क्रेडिट। तो इस तरीके का भी सवाल पूछा, समझ में आई बात? कितने बच्चों को डाउट है बता दीजिए।
सेकंड वाली में दोबारा।
बच्चे ने कहा है कि सर ग्यारह हजार नंबर होगा, देख लो भाई ग्यारह आएगा दस आएगा, दस हजार ही होगा। किसी को कोई डाउट? क्लियर है? सेकेंड एंट्री में मैंने क्या करा, वेंडर को डेबिट कर दिया, भैया एक चालीस देना है, उसको दिया क्या क्या, सब क्रेडिट कर दिया, उसको शेयर्स दिया, उसको बैंक से पैसा दिया, उसको कैश में पैसा दिया, उसको बिल्स पेबल दिया, उसको सिक्योरिटी प्रीमियम दिया। क्लियर? सर न्यू स्टूडेंट कहाँ से स्टार्ट करें? न्यू स्टूडेंट शेयर कैपिटल का ही पहला चैप्टर कर लें और सैटरडे को न्यू चैप्टर जो कराएंगे वहां से स्टार्ट कर सकते हैं। Sir redemption of preference share वाले चैप्टर, अरे भाई गौतम संडे को मैं टाइम दूंगा आपको रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर के लिए, आज मैं सिर्फ इशू पे बात करेंगे हम, ठीक है ना, उसका भी डाउट लेंगे। तो सर ध्यान से देखें तो मैंने कहा था सर इस चैप्टर के अंदर एक ये टॉपिक है कंप्लीट, अगले पड़ाव पे आ गए हैं कौन सा, बिजनेस परचेज। सर टिक कर लेते हैं इस पे, अरे टिक। अब अगला बिजनेस परचेज।
बिजनेस परचेज। और सर ये इतना इंटरेस्टिंग है ना, बिजनेस परचेज पे तो आपके तीस नंबर का सवाल पूछा जाएगा exam में। जो आपका एमेलगमेशन एक चैप्टर है वो भी बिजनेस परचेज ही है, होल्डिंग जो है वो भी बिजनेस परचेज ही है। ये तीस नंबर का सवाल पूछा जाएगा इसमें। इशू प्राइस दस परसेंट प्रीमियम पे था तो ग्यारह हो गया था ईशा। दस रुपए वाला शेयर दस परसेंट प्रीमियम यानी फेस वैल्यू में प्रीमियम को ऐड ऑन कर देंगे हम, ठीक है। अब सर बिजनेस परचेज का डेफिनेशन बताओ आप, देखना एग्जाम्पल, मैं आपको एक बिजनेस की कहानी बता रहा हूं पुरानी बैलेंस शीट्स के थ्रू, ये थोड़ा हमें जल्दी समझ में आता है। चलिए मैंने लिखा यहां सर, मैंने यहां लिखा बैलेंस शीट, और you know ये लाइबिलिटी होता है और ये एसेट होता है, और ये बैलेंस शीट है पी क्यू आर लिमिटेड की, पी क्यू आर लिमिटेड की बैलेंस शीट है ये। Sir P Q R limited की बैलेंस शीट है ये, यस सर। अब इस बैलेंस शीट के अंदर का बता देता हूं, शेयर कैपिटल दो लाख रुपए, रिजर्व एंड सरप्लस तीन लाख रुपए, क्रेडिटर, क्रेडिटर पांच लाख रुपए, बैलेंस शीट का टोटल दस लाख रुपए। तो सर इधर भी कितना आएगा, दस लाख रुपए। यहां क्या क्या जानकारी है सुन लो सर। बिल्डिंग, बिल्डिंग पांच लाख रुपए, डेटर एक लाख रुपए, कैश पचास हजार रुपए, फर्नीचर तीन लाख रुपए। ये आपके पास जानकारी है। अभी कितने हो गए सर? अभी भी पचास हजार की कमी पड़ रही है। बैंक डाल देते हैं, बैंक पचास हजार।
अब हुआ ये कि एक व्यक्ति जो बहुत पैसे वाला है, जो कि पहले से ही किसी ना किसी कंपनी का ऑनर है, सर ये किस कंपनी का ऑनर है बता देते हैं, एक्स वाई जेड लिमिटेड का। इसने फैसला किया कि ये इस कंपनी को परचेज करेगा। तो कंपनी को परचेज करने का मतलब ये है कि उस कंपनी की आपको एसेट्स और लाइबिलिटी ले लेना है। अगर आपने एसेट्स और लाइबिलिटी किसी भी कंपनी का ले लिया तो माना जाएगा आपने कंपनी को परचेज कर लिया है। तो सर इस कंपनी को खरीदेगा तो एसेट्स और लाइबिलिटी, लेकिन एक बात ध्यान रखना है सर कि एसेट्स और लाइबिलिटी को खरीदते टाइम पे ये दोनों पार्ट शेयर कैपिटल और reserve and surplus assets liability का हिस्सा नहीं होता है। शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस लाइबिलिटी का हिस्सा नहीं होता है। यानी जब ये खरीदेगा इस कंपनी को तो इसके सारे एसेट्स ले लेगा और लाइबिलिटी में इन दोनों के अलावा लेगा। मान लो अगर डिबेंचर होता तो डिबेंचर भी ले लेता। Any liability, creditor, outstanding, debenture, bank loan, bank overdraft, कोई भी होगा सब लेगा। ये लेने का मतलब इसकी जिम्मेदारी हो जाएगी। इसमें से बस ये दोनों उठ के चले जाएंगे भाई, मालिक गायब हो जाएगा। इस, इस जगह पे कौन बैठ जाएगा आके, ये बैठ जाएगा, हो जाएगा इसका बिजनेस। तो भैया ये इस बिजनेस को खरीदने की बात कर रहा है, बड़ी बड़ी बातें। तो अब ये बिजनेस को खरीदेगा तो पहले पैसा तय करके बताएगा कि भाई मैं तेरे को कितने का खरीदूंगा, एक पर्टिकुलर अमाउंट तय करके बताएगा। और जो अमाउंट तय करके बताएगा उसको बोला जाएगा कि इसने इस कंपनी को उतने रुपए में खरीद लिया। और इसको थोड़ा सा घुमा फिरा के टेक्निकल लैंग्वेज में बोला जाएगा परचेज कंसीडरेशन इतना है। तो परचेज कंसीडरेशन मतलब जितने का इसका खरीद लिया सारा कंपनी, उसे बोलते हैं परचेज कंसीडरेशन। आप सिंपल सा, क्योंकि परचेज कंसीडरेशन एक टेक्निकल वर्ड है तो बच्चे उलझ जाते हैं, सर ये परचेज कंसीडरेशन नहीं आ रहा। भाई सिंपल सी बात है, आप सब्जी लेने भी जाते हो, आलू खरीद के लाते हो, दस रुपए किलो आलू है, दस रुपए दिया, दस रुपए व्हाट इज क्या परचेज कंसीडरेशन, यानी जितने का सामान आप खरीद रहे हो उसके बदले जो पेमेंट देने के लिए आप तैयार हो उसे क्या बोलेंगे, परचेज। तो सर यहां पे परचेज कंसीडरेशन के दो तीन ऑप्शन बोल देता हूं। पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन ये बोलता है मैं आपको छह लाख का छह लाख रुपए का इक्विटी शेयर कैपिटल दे दूँगा। दूसरा ऑप्शन कहता है मैं आपको पचास हजार ten rupees each equity share capital दे दूँगा। तीसरा ऑप्शन बनता है मैं आपको पचपन हजार, मैं आपको पचपन हजार, पचास तो नहीं कहते, इसको चालीस हजार कर देते हैं और इसको कर देते हैं पैंतालीस हजार। पैंतालीस हजार टेन रुपीज ईच वाला इक्विटी शेयर और साथ के साथ बीस हजार रुपए मैं दूँगा आपको कैश। यानी ये इसकी बातें हैं जो बोल सकता है, इससे बोल सकता है भैया तू इतना पैसा ले ले, या फिर बोल सकता है ये वाला पैसा ले ले, या बोल सकता है पैसा प्लस कैश ले ले, और बदले में मैं इसे क्या दूँगा, इक्विटी शेयर। अभी जितने भी इक्विटी शेयर है वो किस पे, एट पार पे। केस नंबर चार, देखो इसके अंदर हम जितना भी करने वाले हैं ना, इससे बाहर एग्जामिनर नहीं पूछेगा कभी भी। मैं सारे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा सब पॉइंट करा देता हूँ। मैंने कहा मैं आपको पचास हजार इक्विटी शेयर कैपिटल देने वाला हूँ एट टेन परसेंट प्रीमियम पे, ठीक है। तो भैया सबसे बेसिक सी बात है, हम इसके बिजनेस को खरीद रहे हैं तो पहला केस, हम इसके बिजनेस को खरीदने का मतलब सारा एसेट्स खरीदेंगे तो सारा एसेट डेबिट कर देंगे, यानी sir building, building account debit, debtor account, debtor account debit, cash account, क्या कैश भी खरीद लेंगे? हाँ, फर्नीचर अकाउंट डेबिट, बैंक भी खरीदने की चीज है बिल्कुल, वो भी ले लेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट टू, इसका लाइबिलिटी भी लेंगे, क्रेडिटर भी ले लेंगे, बदले में इसको परचेज कंसिडरेशन देना है, तो या तो मैं यहाँ पे शब्द यूज करूँगा वेंडर, या मैं यूज करूँगा परचेज कंसिडरेशन।
जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम पीसी भी बोल देते हैं। अब आप एक बात, सिंपल सी बात है, आपको जब किसी कंपनी को खरीदोगे ना तो आपको तीन बातें हो सकती है पॉसिबल। या तो आपको होगा प्रॉफिट, उस कंपनी को आपने सस्ते में खरीद लिया, या होगा ज्यादा महँगा खरीद लिया कंपनी को, या नो प्रॉफिट नो लॉस। अगर किसी कंपनी को सस्ते में खरीदोगे तो जो प्रॉफिट होगा ना, उस प्रॉफिट को हम कैपिटल रिजर्व मानेंगे। अगर उस कंपनी को हमने महँगे में खरीदा तो क्यों खरीदा महँगे में? ताकि हम पता है उस कंपनी की वैल्यू ज्यादा है तो उसको गुडविल मानेंगे। और जब सेम रेट पे खरीदेंगे तो कुछ नहीं मानेंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं सर अमाउंट लिख के कितने हैं, पाँच लाख, एक लाख, पचास हजार, तीन लाख और पचास हजार। क्रेडिटर पाँच लाख, हमने बोला प्रॉमिस कि आपको छह लाख का इक्विटी शेयर देंगे तो दैट इज छह लाख। अब आप ध्यान पूर्वक देखिए, एकदम ध्यान से देखिए, दोनों साइड मैच ही नहीं हो रहा। यानी सर इसका बैलेंस ना इधर ग्यारह है और इधर दस है, डिफरेंस है ना वो डेबिट में निकल रहा है। तो जो डिफरेंस होगा, हमने यानी महँगा खरीद लिया तो क्या क्यों खरीदा होगा, गुडविल अकाउंट डेबिट कर देंगे। और सर कितने रुपए का, एक लाख रुपए का। अगली एंट्री क्या करेंगे, वेंडर या फिर PC to equity share capital, that's it, खत्म जी खत्म, ये पहला केस कंप्लीट। सर बीइंग क्या लिखेंगे, बीइंग लिखेंगे assets acquire, all assets and liability taken, ये रहेगा बीइंग, और इसमें शेयर इश्यू टू वेंडर। किसी बच्चे को कोई समस्या? सर कैश बैंक का सिस्टम समझ नहीं आया। भाई इसके अंदर से बस हम मालिक को हटा देंगे, भाई तू निकल जा, बाकी बिजनेस मेरा है। तो पहले ये था पीक्यूआर लिमिटेड में और इसका बैंक खाता भी था पीक्यूआर लिमिटेड में। अब इसके बैंक खाते पे नाम बदल के कर देंगे एक्स वाई जेड लिमिटेड, तो बैंक तो मेरा ही हो गया ना, और उस कैश पे भी पूरा पूरा मेरा अधिकार हो जाएगा। फिर बच्चे कह रहे हैं सर ग्यारह लाख नहीं आएगा।
टोटल करिए पांच छ और इधर का टोटल दस लाख नहीं है क्या? छ छ साढ़े छ दस लाख, और इधर ग्यारह, इधर देखो ना ग्यारह आ रहा है, क्रेडिट क्रेडिट ग्यारह, और इधर एक का कम पड़ गया, तो ये बैलेंसिंग फिगर है। चलिए यहां तक समझ में आई बात। अगले पॉइंट पे चले। पॉइंट नंबर टू, अगर आप चालीस हजार शेयर दे दो तो क्या होगा? तो भैया चालीस हजार शेयर दे के देख लेते हैं। केस नंबर टू, अगर आप ना चालीस हजार शेयर देते हो ना तो एंट्री पता है क्या होगा, पहले सारे एसेट्स और लाइबिलिटी लेंगे, यानी सर ये वाली जो एंट्री है ना, पहले ये वाली एंट्री तो करना ही पड़ेगा, ये एंट्री तो हर हाल में, हर हाल में करना पड़ेगा। आ जाएगा यहां। ओहो, केस नंबर टू, तो पहले तो जब एसेट्स खरीदा तो इसी वैल्यू पे खरीदेंगे, अब जब टोटल करेंगे ना तो बस फर्क इतना रहेगा, इसको जो परचेज कंसिडरेशन है वो कितना आ जाएगा आपका फोर इंटू टेन, यानी तो यहां पे पाया जाएगा कि ये दोनों डिफरेंस आ रहा है। सर कहां डिफरेंस आ रहा है? तो अब देखोगे इसका डिफरेंस जो है वो कहां आ गया, क्रेडिट में। तो जब क्रेडिट में डिफरेंस आएगा तो मैच कर देंगे किससे sir, to capital, capital reserve, और ये लो आ गया एक लाख। अगली entry vendor to equity share capital कितने का दिया, यानी सर दूसरे एग्जाम्पल में मैंने इसको चार लाख में ही खरीद लिया और पांच लाख की कंपनी है, देखी जाए तो सारे एसेट्स दस का पांच का कर्जा भी पेड कर देंगे तो पांच की वर्थ रखता है, लेकिन मैंने कितने का पेमेंट कर दिया, सिर्फ चार लाख का। तो इसका मतलब सर हमारा हो गया फायदा, और जो फायदा होगा वो regular नेचर का नहीं है, वो होगा कैपिटल नेचर का, तो इसलिए जाएगा कैपिटल रिजर्व में। सर वेंडर का वैल्यू गिवन होगा हमेशा, बिल्कुल हमेशा गिवन होगा, या मैंने देखो यहाँ वेंडर का वैल्यू नहीं बता के नंबर ऑफ शेयर्स बना बता दिया, तो वो आपको समझना होगा। वेंडर का वैल्यू हमेशा गिवन होगा, वो समझना होगा। चलिए केस नंबर थ्री यहां करेंगे। Case number three, sir case number three कैसे होगा देख लो। क्या कहता है कि हम देंगे आपको पैंतालीस हजार शेयर और बीस हजार नगद। तो हिसाब किताब लगाएं तो पैंतालीस हजार शेयर दस रुपए का एक तो साढ़े चार लाख, और बीस हजार नगद मतलब इसको पेमेंट पड़ेगा चार लाख सत्तर हजार, ठीक है ना। तो सारे एसेट्स को खरीद लेते हैं। सर कौन कौन से एसेट्स खरीदोगे इसके? सब कुछ नहीं, खराब हो जाएगा। सारे एसेट्स खरीद लेते हैं। Building account debit, cash account debit, debtor account debit, furniture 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 account debit, bank account debit, to creditors और टू वेंडर और टू, बस अमाउंट लिखो पांच लाख पचास हजार, एक लाख, तीन लाख और पचास हजार, पांच लाख। और वेंडर को वादा किया है कि मैं आपको दूंगा कितने, चार लाख सत्तर हजार। तो चार सत्तर, कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकता है सर चार सत्तर कैसे आया, कुछ बच्चों को परेशानी हो सकती है। तो भैया मैंने प्रॉमिस किया, मैंने प्रॉमिस किया, क्या प्रॉमिस किया कि मैं आपको पैंतालीस हजार शेयर दूंगा दस वाले, तो मतलब चार पचास के शेयर हो गए, और बीस हजार नगद दूंगा तो दैट इज चार सत्तर ही तो हो गए। तो अब डिफरेंस जो है अभी स्टिल क्रेडिट में आ रहा है, तो किससे मैच करेंगे, कैपिटल रिजर्व तीस हजार, किससे मैच कर देंगे, कैपिटल रिजर्व तीस हजार।
अगली एंट्री क्या करेंगे सर? वेंडर अकाउंट डेबिट और टू आ जाएगा इक्विटी शेयर कैपिटल और to cash. Sir equity share capital में तो साढ़े चार लाख ही जाएगा और यहाँ बीस हजार और यहाँ चार लाख। लीजिए जी केस नंबर तीन भी डन। केस नंबर चार कर लिया जाए। केस नंबर चार, भाई थोड़ा ध्यान से नोट करना, मिक्स हो सकता है। केस नंबर चार, चौथे केस में ये अब देखा जाए, चौथा केस कहता है भैया मैं तुझे पचास हजार इक्विटी दूंगा दस परसेंट प्रीमियम पे, मतलब मैं तुझे पचास हजार इक्विटी दूंगा दस परसेंट प्रीमियम पे, तो मतलब सीधी सीधी सी बात है तुझे पांच लाख पचास हजार का सामान दूंगा मैं। तो यहां पे जो वेंडर में आ जाएगा वो आ जाएगा पांच लाख यानी पचास हजार का फेस वैल्यू और दस परसेंट यानी दस हजार का। यहां पे नंबर नहीं निकालना आपको प्रीमियम वाले केस में, पुराने वाले में आपको निकालना पड़ेगा। यहां तो दे ही रखा है, नंबर पहले से ही दे रखा है। अब यहां पे फर्क देखोगे ना तो डेबिट में आएगा, दैट इज आप मैच करोगे, आप चेक करोगे तो यहां पचास हजार का फर्क आएगा, वो गुडविल होगा। समझ में आई बात आपको? अगली एंट्री कौन सी होगी? बेसिक वाली एंट्री। सर अगली एंट्री कौन सी होगी, मैं यहां पे कर देता हूं। Vendor to equity share capital to security premium, amount आ जाएगा यहां पे पांच पचास, पांच लाख और पचास हजार। लीजिए जी लीजिए। सर कैपिटल रिजर्व कैसे आ गया? सर कैपिटल रिजर्व क्यों किया? आप किसी कंपनी को सस्ते में खरीदोगे तो फायदा हो गया, और जो प्रॉफिट आपका रेगुलर रूटीन नेचर का नहीं होता उसको कैपिटल रिजर्व में ही डाला जाता है, और जो बिजनेस का प्रॉफिट होता है वहां लिखा जाता है स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो हम बिजनेस परचेज कर रहे हैं, कोई छोटा मोटा काम थोड़ी ना कर रहे हैं, और ये रेगुलर नेचर का भी नहीं है, तो इसलिए कैपिटल रिजर्व में चला गया। मतलब सस्ते में खरीद लिया ना मैंने उस कंपनी को, तो फायदा हो गया, तो फायदा कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। हमारे दो केस खत्म।
दो केस खत्म सर। ये लीजिए, ये भी डन, टिक मार दो। अरे ये भी डन, टिक मार दो। प्रमोटर अंडरराइटर वाला यहीं करूंगा मैं, जगह है तो यहीं कर लेते हैं, या आगे करें, आगे करते हैं, नहीं तो फिर ना बच्चों को नोटिंग करने में बड़ी समस्या आती है। आज भाई पीडीएफ आया था, क्या नाम है अंडरराइटर? समझते हैं बात को, अंडरराइटर कौन होता है भाई साहब, अंडरराइटर कौन होता है? अब ना हमारे एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, और एक्स वाई जेड लिमिटेड ने डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, इशू करेंगे पांच lakh share at the rate ten rupees each. मतलब सर रुपीस के टर्म्स में देखा जाए तो पचास लाख रुपए का हम क्या करेंगे, शेयर इशू करेंगे। और भाई ये कंपनी जो भी शेयर वगैरह इशू करती है ना, वो किसके रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से करती है, किसका रूल फॉलो करती है? कंपनी एक्ट थर्टीन। और कंपनी एक्ट 2013 क्या कहता है कि मिनिमम सब्सक्रिप्शन आपका 90% होना चाहिए। सर 90% मतलब आपका 50 लाख का आप इशू कर रहे हो तो इसका 90% मतलब आपको 45 लाख रुपए तो हर हाल में बेचना ही बेचना है, या 45 लाख रुपए हर हाल में रिसीव करना है, कुछ भी हो जाए। अगर आपने चौवालीस लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए भी रिसीव किया तो आपकी कंपनी को इजाजत नहीं दी जाएगी कि आप शेयर को इशू करिए, यानी मिनिमम बाउंडेशन। अब भाई अगर नई कंपनी है तो कहां से बेचेगी? कोई नई कंपनी आ जाए आपके सामने, मान लेते हैं कि आ गया बिल्लू लिमिटेड, आप कहां से खरीदोगे उसके शेयर? पता ही नहीं भाई कौन सी कंपनी नहीं है, तो उसकी कंपनी कभी भी बिकेंगे ही नहीं उसके शेयर, तो वो कंपनी आएगी फिर वापस चली जाएगी। और आ, ऐसे क्या करे, बिल्लू लिमिटेड इस बार आई फिर बेची, नहीं खरीदा, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि एक भी नहीं बिकेगा। मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट सब्सक्राइब हुआ जिसमें मैंने भी पैसे लगाए, कुछ दिनों बाद कंपनी का नोटिफिकेशन आता है कि हमारे 90 परसेंट सब्सक्राइब ना होने की वजह से आपको शेयर नहीं दिए जा रहे, आपके पैसे वापसी कर रहे हैं। मैंने बोला ओहो, पैसे तो वापसी कर दिए इन्होंने, क्या करें। फिर दोबारा एक कंपनी आई टिल्लू लिमिटेड। मैंने क्या कहा कि भाई टिल्लू लिमिटेड में पैसा लगाया जाए, उसमें पैसा लगाया, उस कंपनी का 70 परसेंट शेयर सब्सक्राइब हुआ। जब 70 परसेंट शेयर सब्सक्राइब हुआ, कुछ दिनों बाद फिर नोटिफिकेशन आया कि भैया इस कंपनी के शेयर आपको नहीं मिल सकते। तो इस तरीके से मैंने दो कंपनी में लगाया तो कहीं ना कहीं मेरा फेथ हट गया, यार शेयर लगाओ पता नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, क्यों बैंक से पैसे निकाल के उधर डालो, उधर से इतने दिन बाद इधर आएगा, तो मेरा ट्रस्ट लूज हो जाएगा। तो इसके लिए लॉ मेकर ने बोला कि भैया आप ना कंपनी का अगर अनसब्सक्राइब होता है ना तो कंपनी आपका नुकसान नहीं है, मार्केट में सभी कंपनी को नुकसान होगा, क्योंकि एक कंपनी के ऊपर से भरोसा उठने का मतलब है सारी कंपनी से भरोसा उठ जाना कि भाई इसका भी क्या होगा नहीं होगा पता नहीं है, तो बार बार यही हो रहा है। तो इसके देख रेख के लिए हमारा आता है SEBI, security exchange board of India, SEBI. SEBI कहता है भाई ऐसे बार बार नहीं चलेगा, ऐसे तो बदनामी हो रही है, कंपनी एक्ट की भी बदनामी हो रही है। उसने बोला कि भाई तू ना एक ऐसा बंदा ले ले, पकड़ ले, एक ऐसा व्यक्ति ले ले जो तेरे शेयर को बिकवा दे, तेरी तो हैसियत है नहीं, तेरे को कोई जानता नहीं है, कोई नाम वाले कोई देख ले। यानी अब ये ऐसे व्यक्ति को ढूंढेगा जो पॉपुलर है मार्केट में, उसे सब जानते हैं, तो वो क्या करेगा, बिकवा देगा। सिंपल सी बात है, आप प्रोडक्ट बनाओ, बहुत अच्छी क्वालिटी के कपड़ा बना लो, आप कोई भी प्रोडक्ट बना लो, नहीं बिकेगा। लेकिन एक ऐसा बंदा पकड़ लो जिसकी मार्केट में पकड़ है, सबको जानता हो, तो एक दिन में खत्म कर देगा सारा माल आपका। तो ऐसे ही इसको बोला सेबी ने कि भाई एक काम कर, तू एक ऐसा व्यक्ति पकड़ ले जो कि तेरे शेयर को बिकवाने में मदद कर ले। तो जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है ना, वो ऐसा पर्सन ढूंढेगा। तो ऐसा पर्सन में ना सबसे ज्यादा जो पर्सन दिमाग वाला है वो है बैंक, और भी होते हैं लेकिन सबसे मेन होता है बैंक। बैंक के पास इतना सारा कस्टमर होता है, हर कस्टमर को बोलेगा अरे इस कंपनी का शेयर लो, बहुत ऊपर जाएगा, मुनाफा होगा। इनका काम ही होता है लोगों को इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देना। जब ऐसा होगा तो बैंक वाले शेयर को बिकवा देंगे इसके, लेकिन बैंक वाला शर्त रखेंगे, कंडीशन रखेंगे, भाई मैं ऐसी क्यों करूं, क्यों सरदर्दी लूं मैं तेरे शेयर बिकवाने के लिए, मेरा क्या फायदा, क्यों मैं ऐसा करूं। तो कंपनी को बदले में इसको देना पड़ेगा सर कमीशन।
और कमीशन जो देना पड़ेगा ना, वो देना पड़ेगा मैक्सिमम पाँच परसेंट से ज्यादा भी नहीं देना, पाँच परसेंट से कम में बातचीत कर लो। अगर शेयर का केस है, डिबेंचर का केस है तो ढाई से ज्यादा नहीं देना, ये लॉ में लिखा है। ये है शेयर पे, अगर डिबेंचर का केस होगा ना तो 2.5 से ज्यादा नहीं देना, ये लॉ में है। यानी आप पाँच परसेंट लॉ में मैक्सिमम लिखा है, आप चार में बात कर लो, तीन में बन जाए बात आपकी। तो जो ये बैंक है, बैंक क्या करेगा बताओ? बैंक से डन हो गया, पाँच परसेंट कमीशन की बात तय हो गई, तो बैंक को जो कमीशन मिलेगा ना, तो अब इसके शेयर्स बैंक कितने बिकवाएगा? सबको बोल बोल के, बोल बोल के कितने बिकवा देगा? पूरे पचास लाख। जब ये पचास लाख का बिकवा देगा तो इसे पाँच परसेंट कमीशन दे देंगे, दैट इज पचास लाख के ऊपर पाँच परसेंट कितना होता है? हाँ, ढाई लाख। ढाई लाख रुपए का बैंक को क्या दे देंगे, ले भाई तू कमीशन ले ले। अगर बैंक वाला ना नहीं बिकवाएगा ना इसका शेयर, तो बैंक वाले को खुद ही खरीदना पड़ेगा। भाई ऐसी कैसी गारंटी, ऐसे तो कोई भी आ जाएगा इधर उधर से, मैं बिकवा रहा हूं मेरे को दे कमीशन, और लास्ट में बोले यार बिका ही नहीं ये तो शेयर, कोई मतलब थोड़ी बनता है। तो जब इसको हम कमीशन देने की गारंटी देंगे ना बैंक वाले को, तभी लिखवा लेंगे भाई अगर बेचना ही बेचना है, नहीं बिकेगा तो तू मरेगा, तू देगा सारे पैसे मेरे को तो पचास लाख रुपए, मैं तेरे को ढाई लाख कमीशन दूंगा, साढ़े सैंतालीस लाख रुपए मैं तेरे से ले लूंगा, बात खत्म। और मुझे नहीं पता तू बेच चाहे मत बेच। तो ये एक तरीके से इस कंपनी के सारे शेयर्स को बिकवाने की जिम्मेदारी ले रहा है। जो किसी कंपनी के शेयर्स को बेचने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है उसी को बोला जाता है अंडरराइटर। तो अब समझ में आया अंडरराइटर कौन होता है? जो किसी कंपनी के शेयर्स को बिकवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है उसको बोलते हैं क्या? अंडरराइटर। तो सर अंडरराइटर को क्या मिलता है बदले में, ऐसा क्यों करता है ये? उसे मिलता है कमीशन। अब कमीशन दो तरीके से दिए जा सकते हैं, या तो पैसे में दे देंगे या बोलेंगे तेरे को शेयर ही दे देते हैं ना अपनी कंपनी का, वो डिपेंड सिचुएशन पे। तो सर अंडरराइटर का हो जाता है कमीशन। तो सर अंडरराइटर को देना पड़ता है क्या? सर इंडिया में बहुत सारे बैंक, आईसीआईसीआई बैंक, बहुत सारे बैंक ये काम करती है, और वो इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसलिए भी ले लेती है क्योंकि आपको पता है उसके पास बड़ा सारा पैसा है, कमीशन देना पड़ेगा। तो सबसे पहले उसे कमीशन देना है अंडरराइटर को, तो ड्यू करेंगे। एंट्री क्या होगा? Underwriter commission account debit, खर्चा है भाई मेरे लिए, और टू अंडरराइटर। सर लाइबिलिटी है, पैसा तो दोगे ना, तो इसलिए टू अंडरराइटर। सर कितना देना है, यही एग्जांपल कंटिन्यू करते हैं, ढाई लाख। तो यहां पे होगा बीइंग अंडरराइटर कमीशन ड्यू, समझे बात, अंडरराइटर कमीशन ड्यू। अब पेमेंट कर देंगे, बोलेंगे underwriter to equity share, it may be at par और प्रीमियम, वो डिपेंड करेगा, प्रीमियम पे होगा तो नंबर निकाल लोगे आप। लो जी, अंडरराइटर का कॉन्सेप्ट खत्म। अब लास्ट में एक एंट्री करना चाहते हो पी एंड एल में भेजने के लिए तो कर सकते हो, ऑप्शनल है। Statement profit and loss to underwriter commission, ये ऑप्शनल है सर, ये प्रॉफिट एंड लॉस में भेजने की है कि being under underwriter commission transfer to P and L, और ये being share issue to underwriter. समझ में आई बात? किसी को दिक्कत बताइए, फिर लास्ट कॉन्सेप्ट पे चलेंगे। किसी को दिक्कत है तो बताइए, लास्ट कॉन्सेप्ट पे चलेंगे। प्रमोटर, मैंने देखो सारे एग्जाम्पल करा दिए हैं, अगर आप सही से क्वेश्चन सवाल को पढ़ेंगे तो मतलब ही नहीं है कि आपका सवाल रुक जाए। किसी को डाउट बताइए साहब, किसी को डाउट? चलिए आगे चलते हैं, क्लियर है। चिंटू फर्स्ट केस समझा दो, अभी बता देंगे, दोबारा रिवीजन एक बार लेंगे ना, क्विक रिवीजन। अगला पॉइंट सर, अगला पॉइंट पे भी टिक मार लेते हैं, ये भी डन। लास्ट पॉइंट बच गया प्रमोटर।
सर प्रमोटर, सर शब्दों पे मत जाइए, शब्दों पे जाने के बाद बड़ा परेशानी होती है अकाउंट्स के अंदर। प्रमोटर का मतलब कौन होता है सर? मालिक। मालिक को क्या बोलते हैं? प्रमोटर। और मालिक का मतलब ऑनर, यानी जो ऑनर होता है, मालिक होता है, वो प्रमोटर होता है। और मैं दूसरे शब्दों में कहूँ तो किसी भी कंपनी, किसी भी बिजनेस का कर्ता धर्ता। अगर मालिक नहीं है तो बिजनेस बनेगा क्या? बन ही नहीं सकता। इसका मतलब जो ये मालिक है, किसी भी बिजनेस को बनाने में, मान लेते हैं एक्स वाई और जेड लिमिटेड कंपनी है, इस कंपनी को बनाने में इसी का दिमाग खर्च हुआ, सब कुछ इसी ने किया इस कंपनी को बनाने में, ये प्रमोटर है। लेकिन एक दिन ऐसा आता है जब कंपनी एक्ट 2013 कहता है भाई मालिक और कंपनी अलग-अलग है, दोनों क्या है? अलग-अलग है। एक्स इधर रह गया, इधर ले आता है, दोनों क्या है? अलग-अलग। यानी मालिक तू इस कंपनी के अंदर कितनी मेहनत करा है नहीं पता, लॉ के हिसाब से ये कंपनी एक अलग व्यक्ति हो गया और तू एक अलग व्यक्ति हो गया, तेरी इतनी ही औकात है कि तूने इसमें पैसे लगाए हैं और इस कंपनी के अंदर मेहनत किया है, और कोई औकात नहीं है, इसलिए तेरे को एक सुंदर सा नाम दे देते हैं प्रमोटर। इसका नाम क्या आप दे दिया? प्रमोटर। भाई अब इसने मेहनत, इसकी मेहनत अगर मैं गिनवाऊं ना, इसने सबसे पहले आइडिया सोचा, आइडिया सोचा, आइडिया सोचने के बाद इसने क्या करा, कंसल्टेंसी ली, कंसल्टेंसी ली और वहाँ पे इसने पेमेंट किया, बीस हजार रुपए का पेमेंट किया कंसल्टेंसी लेने में। उसके बाद कंसल्टेंसी लेने के बाद इसको, कंसल्टेंसी का मतलब क्या होता है? सलाह लेना, जो आपके दोस्त फ्री में देते हैं वो भी कंसल्टेंसी है। तो कंसल्टेंसी जो कि कितने का लिया, बीस हजार में, और बीस हजार का कंसल्टेंसी जब लिया इसने, अभी ये सोच रहा है मेरे कंपनी अभी बना नहीं है, उसके बाद इसने क्या करा, कंपनी के अंदर एमओए, एओए, बड़ी सारी डॉक्यूमेंटेशन की और इसने सब कुछ बहुत मेहनत करके यहाँ भी इसने तीस हजार रुपए खर्च कर दिए। और उसके बाद इसको इनाम क्या मिला, कंपनी अलग और तू अलग हो गया। यानी सर कंपनी ये सब करने के बाद, इतना काम करने के बाद कंपनी बनेगा नहीं, इतना काम करने के बाद कंपनी बनेगा नहीं। इसके ऊपर बैठा है आरओसी, रजिस्ट्रार्ड ऑफ कंपनी, और रजिस्ट्रार्ड ऑफ कंपनी सारी डॉक्यूमेंट को देखेगा, देखने के बाद बोलेगा यस फाइनल आपको हम दे देते हैं commencement of certificate incorporation, COI, commencement of incorporation देते हैं, आपकी कंपनी आज से पक्की हुई, अब अपने नाम के आगे आप लिमिटेड लगा लो और आपकी कंपनी बन गई है। और आज के बाद से मालिक तुम और कंपनी अलग-अलग हो, दोनों अलग-अलग हो गए। भाई कंपनी ये सारा काम करा इसने 20 जनवरी को और कंपनी का परमिशन मिला 27 जनवरी को। इसका मतलब कंपनी बना किस दिन कोई बताएगा तो 27 जनवरी को, और कंपनी पे खर्चा कब कर दिया इसने? 20 जनवरी को। तो कंपनी बनने से पहले ही खर्च कर दिया, तो इसको बोला जाता है प्रीलिमिनरी एक्सपेंस। प्री का मतलब पहले, लिमिनरी मतलब छोटे मोटे खर्चे। तो ऐसे खर्चे जो कि कंपनी बनने से पहले हो जाए, तो कई बच्चों को समझ नहीं आता सर ऐसे कैसे हो सकता है, कंपनी बना नहीं तो खर्चा कहां से होगा। तो भाई कंपनी बनने से पहले जो खर्चा हो जाए उसको क्या बोलेंगे, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस। और प्रीलिमिनरी एक्सपेंस और यही प्रमोटर को भी दिया जाएगा। तो सर प्रमोटर को, अब प्रमोटर अलग है, मालिक अलग है और बिजनेस अलग है, तो प्रमोटर बोलेगा मेरे डूब गए क्या ये पचास हजार? कंपनी बोलेगा नहीं नहीं, आपके ये पैसे डूबे नहीं, आपके दो ऑप्शन है, आपको हम कैश भी दे सकते हैं और शेयर्स भी देते हैं। तो कैश वाला फंडा तो सीख नहीं रहे, अब हम इसको क्या दे देंगे, शेयर दे देंगे। तो पहले हम प्रमोटर का पैसा ड्यू करेंगे, यानी सर पहली एंट्री करेंगे preliminary expense, expense account debit, खर्चा है और किसको देना है, टू प्रमोटर, और इसको आप इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस भी कह सकते हो। इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस शॉर्ट में लिख रहा हूं थोड़ा मैं, और इसे ना समझ में आए तो प्रमोटर एक्सपेंस भी कह सकते हो, ठीक है ना। वैसे इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस कह लो या प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कह लो। सर कितने रुपए खर्च कर दिए इसने, तो ये पैसा हो गया ड्यू, ये पैसा हो गया due being preliminary expense due. अगली entry sir promoter Account debit to equity share capital. खत्म कहानी, खत्म कहानी। लो जी हो गया। किसी बच्चे को डाउट, पांच परसेंट कैसे आया राजलक्ष्मी? पांच परसेंट कानून में लिखा हुआ होता है और मैंने लिखा भी था, उसका पांच परसेंट निकाला है, सवाल में गिवन होगा। अभी पिछले सवाल पे ही है। इस वाले स्लाइड पे बताओ डाउट, मैं पिछला सवाल करता जाऊंगा और पूछता जाऊंगा, या एक बार क्विक रिवीजन हो जाएगी अभी। क्विक रिवीजन कर ले, चलो पहले एक आध सवाल भी देख लेते हैं भाई, मन का थोड़ा सा ना, जो इसमें सवाल मैंने दिए नहीं थे होमवर्क में ना, वो कर लीजिएगा प्लीज। देखिए यहाँ पे क्या कहता है इस सवाल में कि कंपनी लिमिटेड एक्वायर कर रहा है एक ऑफिस को, कॉस्टिंग इतने रुपए का खरीद लिया जैन बिल्डर से और पेमेंट कर दिया उसने चौवन सौ रुपए फुल्ली पेड इक्विटी शेयर सौ रुपए का एक, also determine number of share if issue premium पे। तो ये सारा काम कर सकते हो, ठीक है, हो जाएगा ये भी। चलिए सर आप करिएगा एक बार ट्राई ना, डेफिनेटली होगा। मैं एक बार रिवाइज करा दूं क्योंकि मैंने कोई कसर अपनी तरफ से तो छोड़ा नहीं। चलिए फटाफट से रिवाइज करते हैं इस टॉपिक को। फटाफट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। क्या sir other than cash, other than cash, cash क्या होता है? अदर देन कैश का मतलब होता है जब कभी भी हम शेयर्स या डिबेंचर इशू कर देते हैं किसी को भी, बदले में हम उससे एसेट्स खरीद लें या बदले में उस कंपनी को ही खरीद लें, या अंडरराइटर कमीशन को पैसा देने के बदले शेयर दे दें, या फिर प्रमोटर को उसके खर्चे देने के बदले हम शेयर दे देते हैं, उस टॉपिक को बोला जाता है other than cash. Other than cash में पहला है, अगर हम किसी एसेट्स को खरीदते हैं तो बदले में जो हम उसको पेमेंट करेंगे वो होता है कंसीडरेशन, एट पार भी हो सकता है, एट प्रीमियम भी हो सकता है, और कई बार नंबर जो है ना फ्रैक्शन में भी आ सकता है। चलिए पहले केस को डिटेल में जानते हैं। व्हेन आपका सिंगल एसेट्स खरीदते हैं, सिंगल एसेट्स जब खरीदते हैं ना, जब एट पार, तो सिंपल सी बात है, मेरे वाले एग्जांपल में क्या लिखा है कि मैंने एक एसेट्स खरीदा है दैट इज एक लाख दस हजार का दस रुपए का एक शेयर एट पार। तो पहले करेंगे machinery to vendor. Sir vendor is who, vendor जिससे हम सामान खरीद रहे हैं वो वेंडर होगा, तो क्या हो गया मशीनरी टू वेंडर। अगली एंट्री वेंडर को इक्विटी शेयर दे दिया मैंने, बात खत्म।
अगला पॉइंट मैंने प्रीमियम पे करा है। जब कभी भी आप प्रीमियम पे करोगे तो एक सवाल एक बात का हमेशा सदैव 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 ध्यान रखना है। क्या रखना है सर कि जब कभी भी आप प्रीमियम पे इशू करोगे तो आपको क्या निकाल लेना चाहिए सर, आपको नंबर ऑफ शेयर्स निकाल लेना चाहिए पहले। नंबर ऑफ शेयर्स का फॉर्मूला क्या है, assets value after cash divided by issue price. Number price निकालने के बाद अब सारी मल्टीप्लिकेशन इसी से होंगी कि क्या इससे होंगी सर आपकी नंबर ऑफ शेयर्स जो भी मल्टीप्लाई होगा, इक्विटी शेयर भी और सिक्योरिटी प्रीमियम। पहली एंट्री हमने करा मशीनरी टू वेंडर, इसके बाद हमने करा वेंडर। वेंडर के बाद आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे ना, वेंडर के बाद जब आप ध्यान से देखोगे ना तो यहाँ पे क्या लिखा है सर, यहाँ पे लिखा हुआ इक्विटी शेयर। कैसे आया इक्विटी शेयर, दस हजार जो नंबर निकला इंटू में दस। सिक्योरिटी प्रीमियम कैसे आया सर, दस हजार इंटू में एक रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम, ये हो गया हमारा। दूसरा, जब आपका किसमें आता है सर, जब आपका फ्रैक्शन में आ जाए, जैसे कि मैंने यहाँ पे सवाल बदल दिया, कितने शेयर इशू किए हुए हैं, सिर्फ दस हजार, एक लाख के एसेट्स खरीदे, दस परसेंट प्रीमियम पे नंबर निकालने गए सर यहाँ पे, तो क्या हुआ, एक लाख डिवाइडेड बाई ग्यारह करते ही नंबर किसमें आ गया, फ्रैक्शन में आ गया सर। नंबर जैसे फ्रैक्शन में आ गया तो टेंशन हो गई। क्या टेंशन हो गई कि पॉइंट में, पॉइंट वाले बाद के डिजिट को खत्म करना है हमेशा। पहली एंट्री तो समझ में आ गया ये होने वाला है। अगली एंट्री की अगर हम बात करें तो क्या होगा, vendor to equity share security premium, यहां तक बात ठीक है, लेकिन जो नंबर फ्रैक्शन में आया है इस फ्रैक्शन को किससे लिख देंगे सर, इस फ्रैक्शन को हम कैश में लिख देंगे। किसी को कोई दिक्कत? पहला केस खत्म। किसी को दिक्कत है तो बता दीजिए, किसी को कोई दिक्कत है तो बता दीजिए। फर्स्ट केस खत्म।
ये एक बार ये कैश वाला तो कैश वाला
कैश डिफरेंस है इन सभी का डिफरेंस, हाँ डेबिट क्रेडिट का। अगले पॉइंट पे आते हैं सर। अगले पॉइंट में है कि अब मैंने एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन लिया कि हम जब कभी भी एसेट्स को खरीदते हैं तो सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम पे इशू नहीं करते, बदले में कुछ कैश भी देते हैं। तो यहाँ पे मेरे सवाल के अंदर क्या था कि हमने एक एसेट्स खरीदा, एसेट्स खरीदने के साथ साथ मैंने क्या करा, उसको कैश भी दिया, उससे बिल्स पेबल भी दिया और उसको ड्राफ्ट भी दिया और दस परसेंट प्रीमियम पे बात बनी। तो सबसे पहले नंबर ऑफ शेयर्स कैसे निकालोगे सर, एसेट्स का वैल्यू, उसमें से जो जो चीजें दे दिया उसको माइनस कर दोगे, यहाँ नंबर आ गया, मेरे सवाल के अंदर नंबर आ गया दस हजार। तो वेंडर को ये दे दिया हमने और टू वेंडर में ये आ गया इक्विटी शेयर दस हजार से मल्टीप्लाई, कैश, बैंक, बीपी जितने का बीपी था और सिक्योरिटी प्रीमियम भी यही मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगला पार्ट बनता है sir business purchase. Business purchase करना बड़ा ही सिंपल है। देखो बिजनेस परचेज के अंदर क्या होता है कि हम सामने वाले बिजनेस को खरीद लेते हैं, तो दो चीजों को नहीं खरीदा जाएगा, क्या, रिजर्व एंड सरप्लस और उसका कैपिटल नहीं खरीदा जाएगा, जैसे मैंने इस एग्जांपल में करा हुआ भी है। जब सामने वाले बिजनेस को सारे एसेट्स में से लाइबिलिटी माइनस करेंगे तो इस बिजनेस की औकात की मैं बात करूं तो दस लाख में से पांच लाख माइनस करोगे तो पांच लाख है। अगर उसे छह लाख दे रहे हो तो आपका उसमें इंटरेस्ट है, गुडविल के पैसे दे रहे हो। अगर उसे चार लाख दे रहे हो तो उस कंपनी को आपने सस्ते में खरीद लिया, तो क्या निकल के आएगा, कैपिटल रिजर्व, जो कि मैंने इन सारी एंट्री में आपको बताया हुआ है।
अगली बात कर लेते हैं सर, अगली बात के अंदर manager underwriter commission. Underwriter commission के अंदर ये ड्यू का है और ये पेड का है। अंडरराइटर कमीशन में क्या होता है सर? अंडरराइटर वो होता है जो हमारी कंपनी के शेयर्स को बिकवाने के लिए ठेकेदारी लेता है, उसको हम बोलते हैं इतना देंगे, उसे क्या बोला जाता है? अंडरराइटर। और अंडरराइटर को हम क्या देते हैं? कमीशन। और ये पांच परसेंट मैंने सेबी के रूल के अकॉर्डिंग बताया, डिबेंचर में ढाई होता है और इसमें कितना होता है सर? पांच। बाकी सवाल में ऑलवेज आपको कैलकुलेट करके मिलेगा, आप चिंता मत करिएगा। तो अंडरराइटर कौन होता है सर? अंडरराइटर वो व्यक्ति होता है जो किसी कंपनी के शेयर्स को बिकवाने में हेल्प करता है, बदले में उसे कमीशन देते हैं। और वो कमीशन जो दिया जाएगा वो कितना भी हो सकता है, वो आपका डिपेंड करता है कि क्वेश्चंस में, और लॉ पांच परसेंट से ज्यादा परमिट नहीं करता, डिबेंचर के केस में ढाई परसेंट से ज्यादा परमिट नहीं करेगा। एंट्री पे ध्यान दीजिए, पहली entry underwriter to underwriter, ये खर्चा है इसलिए डेबिट, ये लाइबिलिटी है, देना है क्रेडिट। अंडरराइटर लाइबिलिटी को खत्म कर दिया, क्या दे दिया? इक्विटी शेयर कैपिटल। और इस खर्चे को आप इस प्रॉफिट एंड लॉस में भेजना चाहो तो भेजो, नहीं तो कई बार नहीं भी भेजा जाता। लास्ट प्रमोटर, प्रमोटर कौन होता है सर? प्रमोटर कंपनी का मालिक, और मालिक और कंपनी दोनों अलग-अलग होते हैं, तो जो प्रमोटर मालिक खर्चा कर देता है कंपनी के इनकॉर्पोरेट होने से पहले, उसे बोला जाता है प्रमोटर या incorporation expense. Entry preliminary expense या इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस टू प्रमोटर और प्रमोटर टू इक्विटी शेयर। ये पूरा का पूरा हमने क्या कवर किया? अदर देन कैश। किसी को डाउट है तो आप पूछ लीजिए।